कि दन हलो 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 आप सभी बच्चों को एमर का बहुत बहुत नमस्कार स्वागत है दसूपर उमीध 2.0 बैच में जिसमें हम आज पढ़ने वाले हैं कम्प्लीट रोडेशनल डानेमिक्स तो कितने लोग एकदम ही जोरदार तरीके से त्यार हो के आए हैं रोडेशनल डानेमिक्स को कम्प्लीट करने के लिए और कहां कहां से लाइफ देख रहे हैं फड़ा फट जल्दी जल्दी बताते कहां कहां से लाइफ देख रहे हैं और एकदम जोरदार तरीके से त्यार हो के आए हैं और आज आपने रोडेशनल मोशन कम्प्लीट करने के ल हलो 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 आप सभी बच्चों को हैमार अ पूरी भारत वर्स से करोरों की संख्या में जनता हमसे जुड़ चुकी है तो पूरी भारत वर्स से सारे जनता जुड़ चुकी चलिए और यहन वीडियो कलियर है तो चलिए आज का कारेकरम सुरू करते हैं और सबसे पहले आपको बताते हैं कि आज का हमारा complete lecture का goal क्या है तो सबसे पहले देखिए साब हम करेंगे PhD in moment of inertia moment of inertia में हम आपको कराएंगे पूरी PhD पूरी PhD कराएंगे 50 से जादा सवाल कराएंगे बिल्कुल जोरदार तरीके से feel कराएंगे और उसके बाद पहला break हम आपको देंगे कुछ 730 और 8 के अराउंड ठीके साब उसके बाद हम सुरू करेंगे feel and moksh inner torque and pure rotation and connected body rotation जो rotational dynamics होती जो हम torque वेगरार लगाते हैं कुछ torque को पहले feel करेंगे torque के बहुत सवाल करेंगे और किसी एक body को किसी fixed axis of rotation से जब हम घुमाते हैं उसकी dynamics और connected body rotational motion की dynamics को समझेंगे 35 से ज़्यादा सवाल करेंगे लगात 40 सवाल करेंगे इसमें और फिर आपको देंगे break number 2 ठीके उसके बाद रफ्तार भी थे मारे star in rolling motion हमारा third goal है रफ्तार भी थे मारे star in rolling motion rolling motion के सवाल नीट में बहुत जादा पूछे जाते हैं pure rolling motion on inclined plane pure rolling motion on horizontal surface इस तरह के सवाल बहुत सारे नीट में पूछे जाते हैं और आज मैं तुम्हारे सामने यहाँ पे घरा होगे बोल रहा हूँ कि जितने नीट के किताब आज तक लिखे गए हैं यह जितने ही नीट में आज तक सवाल पूछे गए हैं कलम यहां रख दूँगा मैं नहीं तुम भी और जिस option पे हाथ रख दोगे न वही option सही होगा इस level पे जाके मैं आपको पूरी पूरा rolling motion समझाऊँगा सारे PYQ करा दूँगा सारे PYQ and सारे possible varieties of questions and then end game of angular momentum and toppling end game of angular momentum and toppling toppling उसके बाद 30 plus से जादा numerical हम यहां करेंगे 30 से भी जाद है मैं तो ऐसे रफ डाड़ लिख लिए 30 से भी जादा numerical है तो यह सारी चीज़े आज हम कभर करेंगे बहुत ही जोरदार तरीके से इसमें मैं आपको बहुत सारे animation भी दिखाऊंगा बहुत सारे game भी खेलेंगे visualize कराने के लिए बहुत सारी चीज़े में लेके आया हूँ तो आज होगा महादंगल ठीक है आज होगा महादंगल तो कारे करम सुरू किया जाए कारे करम सुरू किया जाए हाँ बहुत सारे stimulation भी होगा बहुत सारे game भी मैं तुम्हें खिलवाओंगा चलो थोड़ा सा demo देता हूँ मैं तुम्हें कौन-कौन से game भी खेलेंगे हम लोग चलो देखो यह देखो कुछ ऐसे game है मैं तुमसे पूछूँगा इन तीनों में से situation में से क्या हो सकता है यह torque का सवाल है मानलो 20 kg का object है 20 kg का object है और बीच में मैंने इसको hinge कर दिया अगर मैं यह दोनों support हटा दूँ तो यह इधर गिरेगा इस तरफ गिरेगा कि balance रहेगा यह सारे सवाल आपसे पूछे जाएंगे बता हो क्या लगता है किस तरफ गिरेगा मुझे लगता है उस तरफ गिरना चाहिए यह सही होगा चेक करें अरे देख दो number मिलके मुझे एक दम सही है तो बहुत सारी चीज़े आज होने वाली है बहुत अच्छे तरीके से सारे कंसेट में आपको सिखाऊंगा ठीक है ठीक है तो शुरू करें आज का कारेकरम थोड़ा सा पेसेंटली लेक्चर देखिएगा बेटा लेक्चर थोड़ा सा पेसेंटली देखिएगा मजा जाएगा चलिए तो आज का कारेकरम सुरू करते हैं, एक छोटी सी लाइन तुम्हारे लिए, पहले सब्र का फल मीठा होता था, पहले सब्र का फल मीठा होता था, आज कल, पहले सब्र का फल मीठा होता था, आज कल सब्र करने पर फल किसी और का हो जाता है, इसलिए सब्र नहीं करे, संघर्स क करे और अपनी जान के लिए जान लगा दें नीट जई का जो आपने सपना देखा। एक ओलन्हें जाने का उसके लिए जान लगा दें अप्सक्ता क्रीके से जान लगादे छलिये न पहले सब्र का फल मीठा होता था, अब सब्र करने पर फल किसी और का हो जाता है, इसलिए सब्र नहीं करें, संघर्स करें, और जोरदार तरीके से जान लगा दें, अपनी जान नीट जई के लिए, चलिए, शुरू करते हैं, देखो, राम लाल बहुत दिन तक पढ़ाई लिखाई किया, उसको कोई नौकरी नहीं लगा कहीं पे, तो बेचारा गरीब भूखा, भिखारी नंगा इंसान, राम लाल नौकरी ढूंड रहा था, तो वो गैस एजनसी में गया, और मालिक से बोला कि मैं श्लिंडर डिलिवरी का नौकरी करना चाहता हूँ आपके पास, तो गैस एजनसी के मालिक ने बोला कि ठीक है रख लो, तो ये रहा स्लिंडर, और गैस एजनसी के मालिक ने बोला, कि स्लिंडर डिलिवर करने तुम्हें जाना है, तो इसको जब लेके जाना, तो घसीट के मतले जाना, इसको घु यह रहा था कि पहले इस स्लेंडर को लिटा दिया जैसे जानके कि इस तरीकेसे चाले जारहाथ था पहले इस सिलिंडर को क्या किया उसने लिटा दिया देखो इस सिलिंडर को क्या किया उसने देखिए ध्यान से इस सिलिंडर को क्या किया ऐसे लिटा दिया और फिर क्या किया इस सिलिंडर को इस सिलिंडर को क्या किया थोड़ा सा थोड़ा सा देखिएगा ध्यान से ऐसे लिट कि इस लिंडर को क्या किया ध्यान से देखिएगा थोड़ा सा कि ऐसे लिटा दिया है अब देखो यह घूम क्यों नहीं रहा भाई भूम जायार कि ऐसे लिटा दिया और इस तरीके से सिलिंडर को ले जा रहा था लेकिन मकान मालिक ने उसको कैसे घूमानी के लिए बोला होगा मतलब सिलिंडर के मालिक ने उसको कैसे घूमाने के लिए भोला था उसको क्या reflect मारना यह अपने आप घूमते हुए चली जाएगी अपने आप घूमते हुए चली जाएगी यह पर तो जिब वह से गुमाई चार्व कि थे बोला था अजब राम लाल ने इसकोसे खुमाया क और क्ष ранझे समय पिस एसको इसे कुमे इस और डिल Caroline इसको एसे लिटा दिया फिर इसको एसे खुमायाς उल्टा किया ऐसे किया फिर इसको ऐसे लिटाया जब इस तरीके से वो लेके जा रहा था तो इसको घुमाने का कस्ट जादा हुआ लेकिन अगर रामलल सीधा रख के छोड़ देता ऐसे तो इसको घुमाने का कस्ट कम होता और उस घुमाने के कस्ट को ही हम नाम देते हैं, एक physical quantities represent करते हैं, जिसको बोलते हैं, moment of inertia, जिसको हम क्या बोलते हैं, moment of inertia, जिसको हम बोलते हैं, moment of inertia, किसी एक body का moment of inertia, एक ही तरह का हो सकता है, कि बहुत अलग अलग तरह का हो सकता है, फटा-फट बताईगा, किसी भी एक body का moment of inertia, एक unique होता है, कि बहुत अलग तो इसलिब तरीक मोब डंडा लेके चलते हैं ना जन्डा लेके चलते आई यहां कोई बदमासी नहीं करेगा नहीं तो मिझे डंडा लेका हूँ का है और यहां पर मैं क्या कर दिया है गत्ता-लपेड दिया है अगर सकत insult नहीं कि entrada में data말 रहा हूं लेकिन इसी डंडे को अगर मैं यहां से पकर लूँ तो में क्या लग रहा है सभाई वाला हूं मैं बहुत मारूंगा इसी डंडे को अगर मैं यहां से पकर लूँ तो मैं इसे घूम भी नहीं रहा है यकीन मानो क्या तुम इस वात को फील कर पा रहे हो पेन हो रहा ह एक हाथ से तो मैं इसको घुमा भी नहीं पारो अधर कर रहा है अब रश मेशन कोुमा भी नहीं कि उप्वत ऐसी बोड़ी का जिसका माँस इतना ही सेम है अगर मैं यहां से पकरकर लूं यहां से मैं घुमाना चाहरा हूं तो मुझे बहुत ज्यादा कस्ट मैंने सिस्टं का मास्ट किया यह सिस्टं का गुमा रहा था तो मुझे कस्ट जादा हुआ कस्ट जादा हुआ घुमाने में उसी कस्ट का नाम है moment of inertia जब किसी body को हम translational motion में लाते हैं तो उसको translational motion में लाने में जो कस्ट होता है किसी body के translational state को change करने में जो कस्ट होता है वो होता है inertia जैसे बहुत पतला आदमी है तो उसको बहुत असानी से अब ले जा सकते हैं बहुत मोटा आदमी है तो उसको बहुत मुश्किल से घसीट सकते हैं उसको ट्रांसलेशनल मुशन कराना मुश्किल होता है तो अगर बॉडी के अगर बॉडी को बॉडी के ट्रांसलेशनल क्थेकर में न चाह करना चाहें तो जो क्रूल थोता है वह तै हुए मोमेंट आफ इंेर्सिया अगर यहां से घुमाऊं तो इसको घुमाना बहुत अशान है यह से घुमाऊं तो घुमाना थोड़ा सा पनातान कुछ है तो अक रीधिय। सब्सक्रиниल्म जारas अलग मेर्ड हो सकता एक वह सकता है कि सिंगल वाड़ी का एक शिंगल बाड़ी का मोमेंट अफर्मिनिशिया है एक जार अलग अलग वैल्यू हो सकता है धैसे एक रोड है इसको यहां सो घुमाने का स्टल के यहां सो कह स्टल रहाए यहांस पुमाने का स्टल कि स्टल लोगे ससे पकर 얼마나 सव्रॉल्ग को होने का घॉस्टल से जुन्वाइब नार श्रोसा 750 और मतलब यह हुआ किसी एक बोडी का मुमेंट ओफ इनर्सिया का एक हजार अलग अलग वैली हो सकता है वह इस बात में डिपेंड करता है कि एक्सिस ओप्रोटेशन आपका क्या है एक्सिस ओप्रोटेशन क्या है सहज में आई यह बात अब दूसरा सवाल मैं आपसे पूछता है अपने सेंट्र ओफ मास पर आया कि एक डिस्क्रीट सिस्टम का सेंट्र ओफ मास कैसे लिखते हैं सर आर्ची म वेक्टर इस इकूल तू एम और रवन वेक्टर प्लस एम टौ आटू वेक्टर बटा म1 प्लस एम तू यह लिखते हैं अच्छा आज आज आप मुमेंट पढ़ेंगे किसी भी डिस्क्रीट सिस्टम का मुमेंट अधियर से कैसे लिखते हैं I is equal to discrete system मतलब combination of point mass का moment of inertia होता है मोनर रवन का square इसका derivation भी तोरह सा feel करा दूंगा M2R2 का square and so on किसका calculation असान है center of mass का की moment of inertia का चलो बताओ किसका calculation करना असान होगा center of mass का की moment of inertia का कले सेमस्ट can किसका सब्Ta कि मोमेंटम का चले यहना होता है यह बिता होता हैट हाथ सेंटर यह वोगह एक पलेगा मतलब आगे माइनसभी हो सकता है लेकिन रहता है पॉजिटीभ रहता है यह बहुत ही जोड़ार बात बताई है पॉटसां बुक् Mut thats असा नहीं हो सकता, इसकですね और यह त्ब कभी नहीं होता ,कभी नहीं होता अच्छा और मादलो यह origin है यह X axis है यह Y axis है और यह Z axis है। यहां पर कोई пар olsun M One यह आप बर आशए में घरले रहाँ आँस। इसका उडिस्टौ मतलब आपने reference ए चेंटर 05 मास का कलकुलेशन एक o पोईट्स होता है। ऑर शिस्टम हिला दिने वाले बात बताता हूँ, एक जुरदार बात बताता हूँ, क्या, moment of inertia calculation एक line से होता है, about, about axis of rotation, और axis of rotation एक line होगा, जैसे मान लो कि यहाँ पे कोई mass M1, यहाँ पे कोई mass M2, यह x axis है, यह y axis है, तो हम moment of inertia, यह z axis है, हम moment of inertia, किसी axis से निकालेंगे, अगर हम moment of inertia y axis से निकाल रहे हैं, तो हमें origin से distance नहीं देखना, y axis सीधा perpendicular distance लेना है, y axis सीधा perpendicular distance लेना है, यह होगा आपका R1, यह होगा आपका R2, तो एक point से distance देखना easy है, कि एक line से distance देखना easy है, फटा-फट सोच के बताओ, एक point से distance देखना easy है, कि एक line से distance देखना easy है, अरे बेटा, टेंशर अगर option में होगा, तो टेंशर जरूर टिक करना, लेकिन अगर टेंशर option में नहीं है, तो उसको scalar ही लेंगे, टेंशर आपके syllabus में पढ़ना नहीं होता, मानलो, नीट में सवाल आगया, चार option में, आपको टेंशर का ही दिखी नहीं रहा, तो क्या लिखोगे, scalar लिखोगे, लेकिन टेंशर अगर दिख जाए, तो ये टेंशर भी होता है, नोन आइसो ट्रोपिक सिस्टम के लिए टेंशर होता है, ठीक है ना, तो state line से distance देखना easy है, point से distance देखना मुस्किल है, मतलब ये तो तय बात है, कि center of mass से बहुत जादा असान calculation होने वाला है, moment of inertia का, क्या ये बात feel आया है कि नहीं है, हाँ, किन-किन बातों पर moment of inertia depend करता है मुझे comment करके बताइए, किन-किन बातों पर moment of inertia depend करता है, क्या mass पे करता है कि करता है, औव्यस सी बाते से mass पर करेगा, औव्यस सी बाते mass पर करेगा, जितना ज्यादा mass होता उसको घुमाने का कस्त तो उतना ज्यादा ही होगा ना, हाँ, distribution of mass पर करता है, मतलब कितना mass और कि अपने कहां लिया उस पर डिपेंड करता है अब मान लो किसी एक का मास इन है जैसे सिस्टम मैंने अभी आपके लिए बनाया था यह सिस्टम मैंने आपके लिए बनाया था है ना देखो यह सिस्टम है यह सिस्टम है और उलेविप 7 को ऐसे हमाना चाहता है हूं ऐसे डियो सिस्टम करके यहां से पकरके तो इसको घूमाना मुस्किल है क्यों कि यह मेरा एक्सिस साथ जाह से में घुमा रहा हूं मेर ज्यादा तर मास में अपनी बॉल करती हैं जबंद करते हैं कितना मासह हुथ ज़ृत जयादा सिस्टम है और काल嗎 एक्षीस अभी उफ्रोटेसरों से काला तो एक्षीस भी रुटेशन से बहूत दूल ऐसे। गवह सफाय क्रमचारी उल भार जादा हो चलो अब क्या हुआ सरी मास मास प्ले बता छ कि भोल होते हैं इसे को अलकुत आजया जाऊब भोल भीया अगया एससे लिकर जाओंगे तु तो इसे जाओ होगे तो बताओ क्या होगा दियुक्त PhD को मोमेंट आसे बहुत जाना ऑट तो तो बहिए ऐसे एसे लफ्या नंदा जया तो फ्ल बहुत नंदब ट्रता है कितना मास और कितना धूहरत ज oğlum यह जो की नहीं विश्चित साने की तना मास है और मास citizen से कितना दूर है और प्वाइंट मास सिस्टम के लिए पॉइंट मास प्वाइंट मासundeER सिस्टम के लिए मुमेंट ओफ इनर्सिया जो होता है वो होता है बेटा M1 R1 का स्क्वाइर प्लस M2 R2 का स्क्वाइर प्लस M3 R3 का स्क्वाइर प्लस यह किसका हो गया कॉंबिनेशन ओफ पॉइंट मास सिस्टम का किसका point mass system का अब discrete का बोले तो discrete का बोले तो continuous system का बोले तो continuous system का moment of inertia होगा छोटा सा mass का लिखेंगे छोटा सा di is equal to r square into dm यह होगा sir moment of inertia integrate कर देंगे total system का हो जाएगा continuous के लिए लगाएंगे पॉइंट के लिए यह लगाएंगे क्या यह बात क्लियर है क्या यह बात आपको समझ आया फटावट सवाल देखते हैं यह देखिए यह देखिए यह यह रहे हैं यहां बुड़े हां बुड़े हां आइरन हैं इसको इस से दोनों सिस्टम को हमने घुमाया है किसका मोमेंट ऑफ इनर्सिया ज्यादा होगा फटावट बताईए किसका मोमेंट ऑफ इनर्सिया ज्यादा होगा यह दो पर एक्जाम में नहीं आता अरे बोले बईया तो एक्जाम से दो मीने पहले कहें बढ़ाई शुरू कियो और पढ़ार आना थोड़ा सब दो चार मिने टुक को हम सब बढ़ाएंगे सारे सवाल करांगे अब आता ही कोश्चन कोश्चन खेलना शुरू हो जाओंगे उतना ही वोड़े दो चार मिनट रुक जा अब बताने सवाल से दूट मे आते ना अब मुख नीट में दोस्व में अच्चे से नेटामत बनो चला बताओ किसका moment of inertia से जादा होगा तो देखो जितना iron उतना इसमें iron लगा उतना लक्री से लगा इसमें ज्यादा स्पास है और इसमें ज्यादा स्पास त्मशा त्मश्य मैंस व्पास तो moment of inertia रहे हैं सबस्सके हैं यह नीट का पुछाओ सवाल और grammy किया सवालाइब देखते हैं नीट का सवाल करें अब रफ्तार देखो रफ्तार देखो चलो यह बताओ अंदर बाहर एलण यहाँ उसका मास ज्याद मैंस पास वाला मास लकडी का क्समझा यह बात किसा मुमेंट विनर्ष्य जादा होगा दोगा거나 क्या बगहरी बच्छे टेंसे गरे का अब क्या हुत जोड़दार अब आओ मज़ा आएगा बेटा कोई बात नहीं जो इसको रफ्तार देखी नहीं फिल आया अब रफ्तार देख यह मैंने सवाल बहुत तग्रा बनाया है देख ध्यान से बहुत अच्छा सवाल लिखा है नीट में ऐसे लेंगवेज करके सवाल पूछे जाते हैं है ना देख पर सवाल अप्रीन रॉड है मासें लेंथ 2L एक रॉड है यह रहा रॉड जिसका लेंथ माइनल से लेकर के ल तक है मतलब 2L लेंथ है यहां से यहां तक लेंथ क्या है बेटा टुवे लेंथ अर्दम मुमेंट अफिन अफिन रॉड एवाउट एक्सिस 1 2 3 & 4 रिस्पेक्टिवली बिच अफ दक फॉलएंग रिलेशन इस करेक्ट ठीक है यह रॉड है यह 2L लेंथ का रॉड है ठीक अपर कॉन से एक्सिस के बाउट मुमेंट अफिन अफिन सब से कम होगा चलो इससे ये भी फण निंपरता कि Mass इधार रहे कि इधार है हम यह नहीं देखते हैं जब हम यहाँ से Mass देखूंगा न्हीं सक्षिस अप्रोटेशन से मैं देखूंगा Mass अगर मैं अगर लेंथ लिmore है तो इधर से यहां से यहां तक L distance और यहां से यहां तक L distance मतलब mass L distance दूर है हम सिर्फ यह देखते हैं बुजारा बात अब सुनों यह X is equal to 0 सबसे कम moment of inertia 2 के बाउट होगा क्यूं क्यों क्योंकि सबसे कम moment of inertia 2 का होगा यह सभसे जादा किसे बाउट होगा तो मास 12 best stands तक है कहा तक है 12 distance सब्सेंस व्यार मुमिंट और शिया फोर के बंवाउठ होगा यह गलत अब July कैसा महसूस हुआ कि और कीशा में सबसे जादा मोमेंट फेस का उऔर होती जिस एकसिस से मान सबसे जहादा दूर तक होता है, क्या होता है, मास सबसे ज़ादा दूर तक होता है, तो यहां से मास सबसे ज़ादा दूर तक है, clear, अच्छा बताओ, क्या moment of inertia, I1 और I3 में compare किया जाए, तो कैसे देखोगे, सर, I1 से यह L by 2 पर है, और यह यहां से L by 4 पर है, तो इस से इस वाले से, I3 से moment of inertia कम होगा, क्यों कम होगा, क्यों क्योंकि यहां से distance यहां का देखो, और L by 2 से इसका distance देखो, यह ज़्यादा दूर होगा, समझ में आ रहा, समझ में आ रहा, ओ ऐसे भी तुम्हें अंदर में जा की इतना mathematical देखनी की जोओत नहीं है, तुमने सबसे कम और सबसे ज़्यादा देख लिया, उसी से तुम्हारा answer आ गया, सबसे कम और सबसे ज़्यादा देख लिया, इसी से तुम्हारा answer आ ठीक है, तीन का अगरे को कम होगा, क्योंकि लवाई 4 पर नहीं बेटा, यह लवाई 4 पर है, प्लस लवाई 4 पर ठीक है, प्लस लवाई 4 पर ठीक है, प्लस लवाई, देखो, सेंटरों मास से सबसे कम, उसके पास एक्सिस यह है, तो उससे ज़्यादा, फिर यह एक्सिस दूर गया, मता कॉन से एकसिस के बाउट इसको घुमाना इजी होगा यहां से पकरके इसको ऐसे घुमाना इजी होगा कि यहां से पकरके घुमाना इजी होगा तो देखो इस एकसिस पर पूरा का पूरा एरन का मास आ गया तो ज्यादा तर मास इस एकसिस के पास है तो I1 आपका कम होगा और I2 आपका जादा होगा, क्या ये बात आपको समझ में आगे, एक बहुत बढ़िया सवाल पूछा जाता है, ट्रेंगुलर सीट का, ट्रेंगुलर सीट का बहुत बढ़िया सवाल पूछा जाता है, चलिए हम आपको बना के दिखाते हैं, ट्रेंगुलर सीट का बहुत बढ पूछे जाने वाला सवाल है सबसे जादा डाउट में पूछे जाने वाला सवाल है ठीक है अब देखना देखना एक एक्सिस यह बनाया मैंने और दूसरे एक्सिस मैंने यह बनाया है इसके भाउट मैं इसको ऐसे घुमार ह aggreg ऐसे कुमार हो मोमेंट ऑफ ने साई-टो आए और सित्क की निकाल दिया जाएगी कि फेटा तुम को समझा है ये बहुत जरूरिए आई इसकी न तूड़ जाएगा तो नया जाएगा लिंकिन समझ प्रेज नहीं आएगा तो बहुत ज्यादा दिक्कत आजाएगी चलो बताओ किसे करोगे किसके बाउट पॉमेंट अविने से जादा होगा कौन सा लोजिक लगाओगे अब एक ही सिस्टम है अब एक ही सिस्टम को हमें दो अलग अलग एक्सिस से घुमाना है तो किसका की पास ज्यादा तर मास चिपका हुआ हुआ है कौन से ईक्सिस के पास ज्यादा तर मास कि दृब का पॉन मतलब आई तू का मोमेंट ओफ इनर्शिया कम होगा इंशे बोल चमका की नहीं चमका जोरदार चम्चम क्या नहीं चमका सर, आइट्यू के पास यहां से यहां तक मास तक नमम्टू नहीं दूर पास है तुम हमेशा दूर तो देखते हैं। तूम उल्टा भी तो सोच सकते हो। छॉस्था जी देदे क machinery अच्छा मांस जीतना दूमेंट डूरा मोमेंट अफिएसरिया धना ज्यादा। ओर माहस जुप मैंब पहस होगा मोमेंट फ़्यूस उतना कमुऊंख हूंzt the moment of inertia of a body depends on moment of inertia of a body depends on mass of the body yes the distribution of the mass of the body yes the axis of the rotation of the body yes tensor kya ho jayega all of these bhaat chota sawaal lekin have a silly mistake up ko nai karna kya bhaat jorddar tari kya system ka shali shali you look at the rotational inertia rotational inertia ko hi haa moment of inertia kehte hain of disk about the geometrical axis does not depends upon moment of inertia of a disk about geometrical axis does not depends upon but the answer kya hooga diameter mass distribution of mass speed of rotation jaldi bata yeh kispa depend nahi karta hai sir maat diameter pe to karaga obvi si baathe size berjaya ga jit pal jayega diameter berga file jaga moment of inertia berjaya ga mass pe karta distribution of mass pe karta hai speed of rotation pere nahi karta hai to answer kya ho jayega chao ta bhoati sandar tariqe se jordar java deti chalo a pente 2012 ho bhaiya bhole bhaiya nita wale bhaiya a pente 2012 the moment of inertia of the body guarda uradhenge kya bola the guarda uradhenge chale ya dekha the moment of inertia of the uniform circular disk is maximum a button axis perpendicular to this and passing through this axis of moment of inertia sabse sada hooga kis axis of moment of inertia sabse zada hooga chal dek idar chal dek idar chal dek idar dek idar samaj yaa pere a to a dham center pere ab center se dhekho ge to mass art distance peter idar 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 aur r pere aage r pere piche se fark niprta moment of inertia skeler hoota hai toh tum bolou ge is axis se mass art distance pere hai khatam okey yahaan se dhekho ge to axis yahaan se pass karra hai beach se sabse zada moment of inertia b se hooga kyun kyunki b wale axis se eger tum dhekho b wale axis se dhekho to sir mass yahaan se yaha tuk 2r tuk hai b ke about lock kar diya jaya answer hooga aapka c answer hooga aapka c answer kya ho jayega c kiske bout hooga mass jahaan se sabse zada dure hooga mass jahaan se sabse zada dure hooga mass sabse zada dure is b points se hai to b points se hoonay ki wies answer kya chala jayega aapka c clear ekdom jordar jordar chali aapka c c you can eat new 2019 need 2019 either dek kind moment of inertia about center of mass and perpendicular to the line about center of mass and perpendicular to the line to of body system में इसका मास एक मुण इसका मास इस दोनों सिस्टम का कहीं बीच में होगा center of mass हाँ सर बीच में होगा center of mass अगर एम टू की value जादा है तो एम टू के पास होगा यहां से अगर center of mass का location देखे आर वन तो यह हो जाता है M2 आरबटा M1 प्लस एम तू आपने center of mass निकाला होगा यहां से देखे तो यह हो जाएगा R2 बराबर M1 R बटा M1 प्लस M2 क्या यह क्लियर है अब इन दोनों के लाइन जॉइनिंग के परपेंडिकुलर एक्सिस से आपका क्या करेंगे तो सबसे पहले इसका मोमेंट आफ इनर्सिया लिख लेंगे तो आई बराबर इसका मोमेंट आफ ने से आएगा M1 और इसका स्कॉाइर मतलब M2R बटा M1 प्लस M2 का होल स्कॉए प्लस यम्-टू और यहार मतलब M1 आप्टा M1 प्लस M2 का होल स्कॉए यहां से आप चाहें तो आसकॉए और M1 प्लस M2 का होल स्कॉए common निकाल के बाहर ले जाएंगे इसको को यह एंसर सइए का इन सर्य इसमें मैं जबाब दीजे क्या यह नोग रट्टा तो यहां से डारेक्ट आप लेके जा सकते हैं कि सेंटर ओफ मास्स के अबाउट मुमेंट अफिन से होता है सवाला यहां अपल्रिक लेकाउट थीइज पर सवाल ना लेकिन इंटा सवाल बना यह है कि हम्हें पदऊख अब यह इसको याद रखना है इसको याद रखना है इसको याद रखना है इसको याद रखना है चली इंसर निकली बेटा कलम लेके बैठो कलम लेके बैठो क्लम लेके बैठो क्या इंसर आ रहा है दूसरा जवाब आ रहा है कि सब का दूसरा जवाब आ रहा है फटाबर देख लेते ह निकालना पर चाहिए तुम्हें स्पीड निकालना चाहिए तुम्हें बहुत जोड़दार बहुत जोड़दार चल अलागा सवाल देख थी पॉइंट मास प्लेस्ट एट कॉर्णर ऑइकुलेटरल ट्राइंगल देन फाइन मुमेंट ऑफ इनर्स एबाउट गिवेन एक्सिस प्रोटेशन का एक्सिस प्रोटेशन यह अब बैटा क्या तुम मुझे इजाज़त देते हो कि मैं इसको तुम्हें तोड़ा फील कराके दिखा दू इजाज़त है कि सीरा एंसल निकालना बताओ इजाज़त है कि नहीं थोड़ा सा फील करके बहुत मेरे से चीज बना के ल इस और यह क्या कह रहा है कि ईसक्सित प्रोटेशन की प्लें राएक पर्पंडीकिलर यह बताये ज्रहānूं में प्लेन के पनिबिकलर यह बताया ज्रहают लक्यूष यहिस स्पमें करड्लिकू tava रोटकि क्यों कि बीटा सुनद्थो जयत गे में परपिंडीकल Congressman Partner की बीश़ता रहा इस जी екसे देखते हैं यह बोड के प्लेयन में ट्रेंगल रखाए यह देखो यहいきます और एक्सिस देख पारे मेरे हाँ तुमें ऐसे अब घुमा कैसे रहा है ऐसे ऐसे घुमार है तो उसे एक बात बताओ अगर यह पॉइंट मास है क्योंकि लिखा है पॉइंट मास इसको पॉइंट मास है तो यह पॉइंट मास क्या पूरा का पूरा इसी एक्सिस पर आ गया तो इस अगया है आप सब्सक्राइब दिखाओ लो गुमागे दिखाता हो तुम्हें ऐसे घुमेगा ऐसे घुमेगा अम मुझे बस इतना बताओ कि इस दो का मुमेंट ओफ इनर्शिया क्या होगा इनर्शिया जाएगा इन का मुमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा जीरो बचे का किसका इस चलो इस एक्सिस से नोहीं यहां से डिस्टेंश लेंगे कि एक्सिस और रोटेशन से परपंडिकूलर डिस्टेंस लेंगे अगर यह एंगल 60 है तो यह आजाएगा रूट 3a by 2 तो मुमेंट ओफ इनर्सिया हो जाएगा M into root 3a by 2 का whole square तो यह हो जाएगा M 3a square by 4 कितने लोग का यह जवाब आया कितने लोग का यह जवाब बताइए कितने लोगा जवाब आया है देखिए ना समझ आया अच्छे से अब चलिए अब चलिए एक जोड़दार चीज़ दिखाते हैं अब क्या दिखाएंगे अब मैं एक्सिस अप्रोटेशन और कैसे कैसे बना सकता हूं बहुत भराइटी का बना सकता हूं देखिए नेक्स सवाल ट्रेंगल है तीन अब्जेक्ट को मिलाने वाला लाइन जो है इसे को तुम प्लेन बोलेंगे हां और यहीं से एक्सिस पास कर रहा है इसके बीच और इस पॉइंट मास से मासम मासम और मासम तो इसके अबाउट आपसे पूछा है मोमेंट ओफ इनर्सिया क्या होगा एक्सि का मोमेंट ओफ इनर्सिया क्या हो जाएगा लो अपूमेगा कैसे वो देखो भाई साहब ले को दूब का वाप आप अईगले ऐसे गुमेगा लिख्तुमे का इसे गुमेगा विख्त मजाए की निया एक्दम ऐसे गुमेगा गले गोग धे तो यह अब रोटेशन पहले का होता जाएगा इसका तो, प्लस इसका हो जाएगा M into a by 2 का whole square plus m into a by 2 का whole square तो यह जाएगा m a square by 4 plus m a square by 4 तो यह हो गया m a square by 2 क्या मैं सही लिख रहा हूँ m a square by 2 कितने लोग का जवाब आया है हाँ सही है एकदम सही है एकदम सही है आप चल नेक्स सवाल देख 3 point mass place the corner of equilateral triangle of side a and point mass का mass m find moment of inertia parallel to the plane इसके about moment of inertia क्या होगा चली बताइए किस एक्सिस के about moment of inertia क्या होगा एक्सिस कहां से पास कर रहा है ध्यान से देखेगा यह एक्सिस ऐसे पास कर रहा है तो सर अगर ऐसे पास कर रहा है देखे ध्यान से देखेगा ऐसे पास कर रहा है पुरा का पुरा मास एक्सिस आप रोटेस्टन पी आ गया और यहां से हम देखें, तो यह हो जाएगा, A y 2 मानता है कैंकि नहीं? मानता है कि नहीं? मानता है कि नहीं? 5 m2 by 4, moment of inertia is nothing but 5 m2 by 4, इसमें किसका moment of inertia 0 हो रहा है? सर इस वाले का moment of inertia जीरो हो रहा है क्या जोरदार तरीके से एकदम डन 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 चल यह आगे देखे आगे देखे एक मिट एक मिट रुक जेए पहले यह सवाल करें इसको आप फील कर पा रहे हैं अभी तक आपने कौन से सवाल किये थे पैरलल टू दा प्लेन वाल एक्सिस था कहां एक्सिस था पैरलल टू दा प्लेन वाला एक्सिस था अब देखेगा एक्सिस कहां जा रहा है एक्सिस कहां जा strong दे geschा आ देखिए कि इस पॉइंट मास से पास कर रहा है इसका मोमेंट आफ इनिर्शिया हो जाएगा जीरो इसका हो जाएगा में स्कुएर और इसका हो जाएगा में स्कुएर तो मुमेंट आफ इनिर्शिया आएगा टू एमें स्कुएर भूल मानता है अरे हां याना हां याना बॉल मानता है मानता है भाई साहब इसको फीली नहीं आता था बच्चे को सरक कैसे पास कर रहा पर्पेंडिकुलर ले ऐसे पास कर रहा है कि ओ सॉरी कोई बात नहीं अरे फील इन आ रहा, अरे फील का बाप आएगा भी, फील से बात अब उपर उठ चुकी है, वोल फील का बाप आए कि नहीं आया, फील आए कि फील का बाप आए, एक बच्छा कैरा है सर इसको रिपीट कर दो, ले करता हूंने देख, पेटा ये कुलेटरल ट्रेंगल है, और एक्सिस ये प्लेन मना, इस प्लेन के पर्पेंडिकुलर ऐसे जा रहा, अब घुमाओ, तो अब ध्यान से धीरे से देखोगे, तो ये एक्सिस एक मास से पास कर रहा तो पूरा यहां आ गया, ये ए डिस्टेंस बोड़ ये ए डिस्टेंस, देखो न, इस एक्सिस से यही तो पर्पेंडिकुलर klai है, तो इस मास का डिस्टेंस ए और इस मास का डिस्टेंस, ऐसे गुम रहा, देखो ऐसे गूम ऐसे गूम रहा, समज में आया बीटा, समज में आया, चलो, आगे चलते हैं, अब एक सवाल है ये, इसको करके दिखा दो फटाफट, ये सारे सवाल जो आपने किया नहीं सबका मिक्चर है, थ्री पार्टिकल ही चोप मास हैं, प्लेस रे थ्री कॉर्णर अफ एक्लेटरल ट्रेंगल अफ साइड आई, बीच अफ दा फॉर इस करेक इसका जीरो इसका जीरो और इसका हो गया था रूट थी बाई टुए दिस्टन्स, वाज माया कि नहीं है, मोमेंट अवने से बाउट एक्सिस पासिंग थ्रू वन कॉर्णर पर्पेंडिक उटे प्लेन इस टूमेल स्कॉर्णर तीनों सवाल का कॉंबिनेशन है, आल अफ द लेखते। स्कॉरर वाले सवाल क्या कहना चाह रहा ? स्कॉरर वाले सवाल यह कहना चाह रहा कि एकस्कॉायρ बनाया है ! एकस्स कहां से पास कर रहा ! elect्स स्कॉरर थ प्रिंटिंग ये गलत हो गई है, ये तुम्हारा पैरलल टू प्लेन है या पर्पेंडिकुलर टू प्लेन है, तो बेटा ये है पर्पेंडिकुलर टू प्लेन, अब इस पर्पेंडिकुलर टू प्लेन कहां से एक्सिस पास कर रहा है, सेंटर से, प्रसा एजिम करो, सेंटर स इस एक्स से ह्र पॉंब्ध मास के डिस्टस कितना है सर्ष ह्ये डाइय डाइगूनल का अधा कि अधा देखे में क्॒लीट एगोनल होगा इसका साइड लेंथ यह यह कोई ए दीया हो तो यह होगा root 2a root 2l sorry root 2l तो यह हो जाएगा root 2l का आधा 2 तो क्या बनेगा बोलो l by root 2 क्या बनेगा l by root 2 तो इस axis से जितना इसका distance होगा देखो न यह square है देखो यह square है ठीक बेटा यह square है यह से axis पास कर रहा यह सारे के सारे point mass same distance पर है हाँ तो एक का निकाल के 4 से गुना कर दो एक का क्या होगा mass और यह वाला distance आपका आ रहा l by root 2 का whole square तो यह हो जाएगा 4 ml square by 2 तो यह हो जाएगा 2 ml square कितने लोग का जवाव है 2 ml square अरे बहुत सांदार बे बहुत सांदार मजा आ गया मजा आ गया अब इसका देख यह डाइगोनल से पास कर रहा पासिंग थ्रू डाइगोनल पासिंग थ्रू डाइगोनल अगर मैं लिख दू जाएगोनल पास कर रहा है इसे अगर इसे पास कर रहा तो यह तो दो नो जीरो जाएंगे अब बचेगा यह दो नो इस एक्सिस से पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस ही आ जाएगा बेटा, L by root 2, क्या हो जाएगा, L by root 2, तो मुमेंट ओफ इनर्सी आएगा, L by root 2 का whole square, ऐसे दो objective दो से गुना कर दो, तो मुमेंट ओफ इनर्सी आ जाएगा, simple L square, क्या रहा जवाब, इस वाले सवाल का क्या रहा ML square, अरे आग लगा दिस वे, जोरदार बेटा, जोरदार, ML square, अब देखना सवाल, अब देखना सवाल, आगे और जोरदार सवाल आने वाले हैं, यह मुमेंट ओफ इनर्सी आइबाउट, इस एंड एंड पर्पेंडिकुलर टू लाइन, यह रोड है, यह क्या है, रोड है यहां तक continuously distributed है, तो इसका moment of inertia इस axis से कैसे निकालेंगे, तो तुम्हें थोड़ा सा बस integration का feel देदेता हूं, कि यहां से x distance पर जाएंगे, और dx मोटाई का हम एक width काट लेंगे, जिसका mass हो जाएगा कुछ dm, तो इस छोटे से, ध्यांस देखिएगा, इस छोटे से mass का, distribution का feel देता हूं, क्योंकि वहां पर अगर variable density दे दिया, variable density दे दिया, तो बेटा फस जाओगे, समझ में आए कि नहीं है, variable density दे दिया, तो बेटा फस जाओगे, तो दिखो यहां पर, मालनो density है, density है lambda, that is mass upon length ही है, तो मुझे बताओ, अगर एक unit length का mass lambda है, m upon l, lambda, mass per unit length, mass per unit length, क्योंकि rod का mass तो उसके length में होगा न, mass per unit length क्या है, lambda, mass per unit length क्या है, lambda, ठीक है, mass per unit length क्या है, lambda, तो इसका छोटा सा mass का, छोटा सा moment of inertia, di लिखने का formula क्या बताया था, sir, distance यहां से x square into dm, तो x square और dm की value क्या होगी, तो एक unit length का mass अगर lambda है, तो dx length का mass क्या होगा, sir, dx length का mass होगा, जो mass होगा, वो lambda, into dx हो जाएगा, lambda की value वहां से रख सकते हैं, आप, mass upon length, lambda की value रख देंगे, into dx is equal to di, तोनों तरफ आप integration करते हैं, di का integration आई, यहां से m by l constant है, पूरा rod का mass और length constant है, बहार आजाएगा, integration होगा, x square into dx का, यहां जाएगा, m by l, x square into dx का integration होगा, x का power 3 by 3, limit कहां से रखेंगे x का, 0 से लेके l तक, तो 0 से लेके l तक रखेंगे, तो यहां जाएगा, ml square by 3, क्या जाएगा moment of inertia, ml square by 3, क्या समझ में आया ये बात, ml square by 3 समझ में आया, ml square by 3 कैसे आ रहा, अचा-चा, square के से lö250ौぎ से क्होंता है से लॉट को इस ऐख्सिस सब्राइशन के आप ups कि खुमाता हूं ऐसे एसे रोड को मां से weird ऑर लन्फ तेले मास इम ओर लंड में ओछ लNG कीस तो पहले रोड कैसे गूम रहा था तो एंड के बाउट गूम रहा था पहले रोड कैसे गूम रहा था एंड के बाउट गूम रहा था देखो एंड के बाउट गूम रहा था ऐसे इस रोड का जो लेंथ है कि एक्सिस और रोटेशन से परपेंडिकुलर है इस इस रोड का इस इसको मैं ऐसे ऐसे ना गुमा के इसको तुरा ऐसे टेरा कर दिया और ऐसे गुमारों देख ऐसे गुमारों ऐसे देख ऐसे गुमेगा अगर एक्सिस सेंगल ठीटा बना रहा है तो इसका इधर वाला आएगा L cos theta और यह आएगा L sin theta इस L cos theta एकसिस पर चिपकने की बज़र से इसका moment of inertia हो जाएगा 0 और इसका moment of inertia आजाएगा I बराबर M L sin theta का whole square into 1 by 3 ML square भी 3 तो होता है यह M यह length और यह 3 तो यह हो जाएगा 1 by 3 M L square sin square theta इसको logically भी आप check कर सकते क्यों sin आएगा मांनो वेटा अगर मैं एक logic लगा हूं कि एफ theta 0 अगर theta 0 होता मान लोगे theta 0 होता अगर theta 0 होता तो rod कैसे होता तो अगर theta 0 ले गए तो rod पूरा का पूरा access of rotation पे चिपक जाएगा अगर theta 0 लोगे तो rod पूरा का पूरा पर चिपक जाएगा तो इसका moment of inertia क्या जाएगा जीरो आ जाएगा इसका moment of inertia क्या जाएगा जीरो आ जाएगा और सब्सक्राइब थीटा 90 होता तो अगर तुम थीटा 90 लेते थीटा 90 लेते तो रोड पूरा का पूरा एक्सिस और रोटेशन से पर्पेंडिकुलर होता तो moment of inertia आता एमेल स्कॉएर वई थीरी क्या यह दोनों लॉजिक इसमें वेरिफाई हो रहा हां तो जो डेरिवेशन तुमने निकाला है वो सही है लेकिन इसको रटना नहीं रटना क्यों नहीं है क्योंकि अगर सवाल ऐसा द रोड के लेंगल नहीं दिया का से दिया है रोड के एक्सिस और रोटेशन से एक्सिस और रोटेशन से एंगल ठीटा नहीं है एक्सिस और रोटेशन के परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ किया उससे एंगल हमें ठीटा दे दिया तो अब क्या होगा अब लॉजिकली जो तु एकदम जुरदार एकदम जुरदार एक एरह सब 3 कहां से आया है भाइसाब तों कहां से आया पहले यह बता X square का integration करूंगा तो X का power 3 2 3 आएगा बेटा X का power 3 but 3 आएगा समझ मैं आया चलो अब देखो इस सवाल को करके दिखवा और non-uniform rod of density lambda is equal to lambda not x. Then find moment of inertia about x is passing through end and perpendicular to the length of rod. इस rod के length से, इस rod के length से perpendicular x is pass कर रहा है यहां से. इस से हमें moment of inertia निकालना है. Rod uniform नहीं है. Rod uniform नहीं है. क्या है rod का density? Rod का density दिया हुए lambda is equal to lambda not x. अब इसका moment of inertia निकाल के दिखाओ तो हम मानें. यह need में exact सवाल ऐसा आ सकता है. और कई बार आया भी है. फिर क्या करें? तो x पे जाईए. dx मोटाई का एक length assume करिए. जिसका छोटा length का छोटा mass dm होगा. एक unit length का mass को हम lambda कहते हैं. एक unit length का mass अगर lambda not x है. तो dx length का mass क्या होगा? lambda into dx. unitry method से समझे. unitry method से. lambda क्या है? तब लेमडा एक unit length का mass है. एक unit length का mass. तो dx length का mass हो जाएगा lambda into dx. तो यहाँ पर रख देंगे lambda into dx. छोटे से mass का छोटा सा moment of inertia dI. बराबर x square into dm. dm की value उपर हमने लिख लिए. तो यह x square lambda into dx बराबर होई हो जाएगा dI. दोनों तरफ integration करिए. इधर हो जाएगा आपका I. lambda not है. लेमडा not है. यह lambda not. तो लेमडा not integration के बाहर चला जाएगा. क्योंकि वो constant है. यह x. एक मिट कुछ गलत लिखा है क्या? आहां हां सॉरी सॉरी सॉरी. I am sorry बेटा. I am sorry. I am sorry. जल्दी बाजी में गलती हो गया. सॉरी. यह lambda है. lambda है तुम्हारा lambda not x. तो छोटे से length dx का mass हो जाएगा lambda into dx. जहां पर lambda की value रखेंगे. हम lambda not x into dx. बेटा, lambda खुद है lambda not x. लेमडा खुद है lambda not x. तो छोटा सा mass DM क्या रहा? lambda not x into dx. DM की value क्या आया है? lambda not x into dx. confuse मत होई है बेटा. confuse मत होई है. तो यहां पर क्या हो जाएगा? एक. छोटा सा DM mass का छोटा सा moment of nature di आया हैगा. x square into ये dm. dm की value होगी lambda not x into dx. जब दोनों तरफ integration करोगे तो di का integration आई. और यहां पर lambda not बाहर x into x, x का power 3 into dx. अब x के power 3 का integration क्या होगा? तो x के power 3 का integration होगा x का power 4 by 4. x के power 3 का integration होगा lambda not बाहर x का power 4 by 4 moment of inertia. सर्व, limit क्या रखेंगे x का? तो x की value 0 से L तक रखेंगे. 0 से L तक रखेंगे. अब यहां पर 0 से L तक अगर आप इसका limit रखेंगे तो यह होगा lambda not L रखेंगे तो L का power 4 बटा 4. क्या यह moment of inertia का जवाब आपका आया है? हिरी हां बिल्कुल सही. अब मुझे यह पताए क्या यह dimensionally सही है? क्या यह dimensionally सही है? अगर यह बतापाओ आँ गे ना तब आएगा मझा. क्या यह dimensionally सही है? मोमेंट औप इनसरी का dimension क्या होना चाहिए? मोमेंट औंसरी होते है जीरो क्यों लिया क्योंकि यह समझे संफ यह है तो एकस चपसे चोटा वैल्यू से सबसे बरा वेल्यू ल इसके बाहर थोर रही नहीफ क्या यह डाइमेंस्टन अली सही है यह बत आप आओगे तो मजा आज आएगा typically nesse सही है, yes, this is dimensionally correct, yes, dimension is correct, but how, because lambda naught is not a density, lambda naught यहां से देखो, lambda naught है lambda by x, यहां से lambda naught है constant है, lambda naught होगा lambda by x, lambda क्या होता है, mass per unit length, तो lambda naught हो जाएगा mass बटा length का square, तो lambda naught को रखोगे mass बटा length का square और यह length का power 4, कट के क्या हैगा, mass into length का square, कई बच्चे कह रहें, नहीं, बेटा, यह dimensionally 200% सही है, no, it's wrong, बस बेटा, बस, इसी चीज़ का इंतिजार था, रुक जा, कराता हूँ, कराता हूँ, बस, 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 कराता हूँ, यह dimensionally 200% सही है, बता देता हूँ, lambda naught, यहाँ पर L रखोगे, तो L का power 4 by 4 आएगा, चल बताता हूँ, यहाँ पर क्या लिखा है, non-uniform rod of density, lambda बराब लेम्डा naught X, अगर तुम यहाँ से dimension analysis करोगे, तो है lambda बराबर lambda naught X, तो lambda naught क्या हो जाएगा, lambda by X, लेम्डा क्या है, इस तरह रॉड का density, density होता है mass upon length, क्योंकि rod 1D है, तो यह हो गया mass upon length और X का एक length आएगा, ठीक है सर, अब इसका check करो, तो लेम्डा का density, लेम्डा का dimension क्या रखोगे, M by L square, M by L square into length का power 4, तो L का power 4 से L square कटेगा, तो यह length का square आगया, dimensionally 200% सही है, dimensionally 200% सही है, कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं, गलती हो जाती है, कोई बात नहीं, क्या आपको समझ आया, mass देखो नहीं, यह lambda not a constant है, सवाल में लेका होगा, where lambda not is constant, lambda not, not a density, density lambda है, lambda is equal to lambda not X, ऐसे सवाल दिये होते हैं, ऐसे सवाल दिये होते हैं, अब आते हैं, रिंग के moment of inertia, एक जोड़दार चीज बनाईए, जो मैं तुम्हें दिखाता हूं, आओ, एक जोड़दार चीज बनाईए, एक बात बताओ, एक point mass का, इस axis of rotation से, अगर distance R है, तो moment of inertia क्या होगा, इस axis of rotation से, एक point mass का moment of inertia हो जाएगा, MR square, अगर आप इस axis of rotation से, इस point mass को ऐसे घुमाओगे, तो moment of inertia क्या होगा, MR square, और जो moment of inertia, point mass का होता है, वही moment of inertia, रिंग का होता है, आखिर क्यूं, राइव करके तो आप लही आएगे, लेकिन यहाप एकदम जोड़दार animation मैंने बनाए, एकदम अच्छा सा feel करने के लिए, मैंने मदलब नहीं, हमारी team ने बनाए, मैंने नहीं, इतना वरा animator नहीं हूं, हमने इस point mass को मैं, इसी mass को खीच खीच के एकदम लमरा लमरा के बड़ा कर रहा हूं, अब देखेगा क्या होगा, अब देखेगा क्या होगा, भाई साहब, feel का, दादा जी आएंगे, अब मुझे ये बताओ, कि जब मैं इसको खीच के बड़ा कर रहा था, तो mass change हुआ, नहीं, mass तो हुआ ही है, क्या, इस mass का distance change हुआ, axis of rotation से, moment of inertia से क्या होता है, mass और mass का distance, axis of rotation से, moment of inertia से क्या होता है, mass और mass का distance, axis of rotation से, अब मैं क्या कर रहा है, इसको खीच-खीच के बड़ा कर रहा, जब ये बड़ा हो रहा था, तो क्या, इसका mass change हो रहा हूँ, उसी को खीच रहा हूँ, कि क्या मास टोरधा नहीं हो रहा है है कि मास करेंग डिस्टेंग जिराह जो पूछ रहा है तो पूंच रहा है और अश्लीöt का बालब कि । देख। थेख कैसे बात ही कर दी तुमने अब फिल के दादाजी आएंगे आप वह फिल के दादाजी आएए के नहीं है कई तर इस से ना तो इसका मास जिंज वह रहा क्योंगे आप कि इसी को लंब आ रहे हो और नहीं इस मास्ट का इस एक्सिस ऑफ रोटेशन से डिस्टेंज ज़ींज वहा देखो न और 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 हरसी दी आगना डाइग्राम त्रिडी है ने डाइग्राम जीए यह तुम्हारा शेंटर है अब धैको मैं बनाकर दिखाता हूं प्रव ऄगूँ यहापर क्या हो रहा रहा हूं यह खुद्ध देको सब्सक्राइशन तो यह पॉइंट मास था देंखो फैल रहा है देखो ऐसे ऐसे फैल रहा है आप एसे ऐसे फैल रहा है अब यह क्या बने किया रिंग बनी गया और यह तुम्हारा सेंटर ओफ मास है तो यहां से हर सरकंफ्रेंस के पॉइंट का डिस्टेंस के आर तो ना तो मास चेंज हुआ ना ही मास का डिस्टेंस चेंज हुआ समझ आया कि नहीं आया बताओ तो मोमेंट अफिनर्स एक अगा मोमेंट आफिनर्स या होगा एम्र स्कॉर्ए यहां पर मास है थोड़ा थुरा और मास थुरा और मास थुरा और मास एड होते गया उसी मास को खीशता चला गया कितना मास M और कितना दूर हर मास का पॉइंट र डिस्टेंस पर ही है कितना मास का पॉइंट ना ही मास का डिस्टेंस हुआ तो क्या होगा एंसर? MR स्क्वार चेंज होगा मतलब मोमेंट ओफ इनसर क्या होगा? MR स्क्वार समझ आये कि नहीं है? चलिए अब एक बात बताईए सर आपने बताया कि पॉइंट मास का मोमेंट ओफ इनसर जो होता है अगर यहां से R distance पर एक मास M तो इसका मोमेंट ओफ इनसर यह होगा MR स्क्वार और आप कहरें इसी को फैला के इसी को फैला के अगर मैं रिंग बना दूँ क्या बना दूँ? रिंग बना दूँ तो इसका मोमेंट ओफ इनसर इस एक्सिस के अबाउट भी MR स्क्वार ही होगा अच्छा सर इस एक्सिस अब रोटेशन पे अगर इसी रिंग को फैला फैला के ऐसे खीच खीच के अगर मैं सिलिंडर बना दूँ तो सर कहना क्या चाहतो एक बर दिखा दो आओ दिखातो क्या कहना चाहतो एक बर दिखातो एक रिंग लिए बेटा और इस रिंग को यहां रख दिया अब उसी रिंग को खीच के और बढ़ाया या उसी के जैसा रिंग और रख दिया उसी के जैसा मैं रिंग रखता जा रहा हूं तो चलो मैं मगतिं लगां कि तो कितने हो में सब मानता है कि 7 अगर मैं एक रीखल लिखना हूं लुख सा ही तीसरा ऐन्रहत रिडिके इसा है तो स्दंश किया विद्य चल ठीक है अब यह क्या हो गया सघ्ष हो गया को ऑलो सिलिंडर्आग साथ दस फ्रिंब का मासे रिंक kale भालव टो ली के बराभर होगा उस ट descriptive है ब्रूफ कर दिया मैं फिर से तुम्हें सम्झाना चाहता हो कि मैं क्या कहना हूं कह रहा हूं देख बेटा मैं यह कह रहा हूं समझना कि यह एकसिस है और यहां पर सेंटर ऑफ माच से पास करता हुआ एक्सिस रिंग बना एक रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्सी आगर मैं मर्श कॉईर लेता हूं तो ऐसे ऐसे कितने ट्रमय हो रहे हैं सर ऐसे टोडल दस-विंड और प्लान हो जाएगा लुए यह अब जा सूरी मारे इंसर थे इंवाप्सक्वाइर का मास उक्त contents में इंस सफ्रीट का मास और मैंना टो है तो अगरुल गर्लिसम अ की मुविन्टे दश हो जाएगी ंचर बता पसंद आय Works है कि पसंद आये कि नहीं ये चीज़ बताओ कि तुम्हें दिखा कि नहीं आंखों के सामने कि एक्षूल में जो रिंग है वही हॉलो सिलिंडर है हो क्या रहा है कि मानलो एक रिंग का मास है में तो दो रिंग का मास 2 एम 3 एम 4 एम 5 एम 6 एम 7 एम 8 एम 9 एम 10 एम है तो टोटल टेने मास हो गया तो टेने में स्टेन एम आर स्कॉयर अब बता एक दम ही एक दम ही तकरा वाला फील आए कि नहीं है कि पिलके दादा जी आगे है कि कि एक पॉइंट मास और आर कि उसमास का डिस्टन्स अब एक सिस्टन्स का डिस्टन्स क्या होगा एक सब्सक्रोटेशन से जीरो तो आर की वेलू जीरो रखेंगे अच्छा माले यह एक सब्रोटेशन है मास यहां पर अब इस मास को उठाके मैं यहां रख दूंगा तो और क्या होगा जीरो तो मुमेंट अफिनेट से क्या हो जाएगा जीरो यह कह रहा है कि एक सिस्ट पर अगर मास आ घेलो क्यों होगा लगजब करते हो यार समझ आया, समझ आया, अभी देखो, अभी तो और धंगल होगा, अब मुझे बताओ, कि ring का moment of inertia जादा होता है या disk का, किसका moment of inertia जादा होता है, ring का की disk का, जैसे मान लो यह मैंने disk बनाया, और यह मैंने बनाया ring, तो अगर central axis से हम देखें, central axis से हम देखें, तो किसका moment of inertia जादा होगा, ring का की disk का, क्या difference है दोनों में, ring और डिस्क में क्या difference है आखिर, ring और डिस्क में क्या difference है, जड़ा feel करके बताएं, ring और डिस्क में क्या difference है, तो सर देखो, ring में तो सारा मास R पर है, और डिस्क में तो मास पास चिपक गया, तो moment of inertia, ring का जादा किया मानते हैं आप हां मानते आप हां तो रिंक का मुमेंट आफञे जाधा होगा या डी स्कisfय का एगर слышv ot हां दोनों का मास सेम है डिस्कका कम होगा बिल्कुल सही ये बेटा क्यूंकि डिस्क में मास 0 से लेके partner डिस्टेंस तक distributed है लेकिन रिंग में मास सारा का सारा आर डिस्टेंस पर है तो रिंग में अगर सारा मास आर डिस्टेंस पर है तो इसका मोमेंट ओफ इनर्सिया मार इसकोर होगा लेकिन यहां पर सारा मास आर पर नहीं है जीरो से आर पर है तो इंटिग्रेशन करके निकालत से हैं तो यह हो जाता है हमारे स्कॉए भाई टू क्या क्लियर है यह बात अब मुझे बताओ जो डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या वही सॉलिड्स रिंडर का भी होगा बच्चे को फील नहीं आता कि सर यह वाले फिल नहीं आ रही कि हॉलो स्लिंडर follow cylinder का moment of inertia ring के moment of inertia के जैसा होता है center of mass and perpendicular to the plane क्योंकि यह plane के तो perpendicular है न ले यह plane के perpendicular है और solid cylinder का moment of inertia देखिए गध्यान से solid cylinder solid cylinder का moment of inertia disk के बराबर होता है कैसे आई यह दिखाते है क्या आपको feel आता है नहीं आता है तो अब आएगा अब आएगा अब आएगा अब आएगा फिले देखिए जब मैं एक disk से और उसी के जैसा disk add करके cylinder बना रहा था तो इसमें mass का distribution change हुआ क्या axis of rotation के respect में जैसे अगर यह axis of rotation अपलेते हैं जैसे यह axis of rotation लेते हैं और उसमें एक डिस्क बनाते हैं और अगर आप यह axis of rotation लिखते हैं उसमें ऐसा ऐसा बहुत सारा disk add करते हैं तो है तो तुमारा disk ही न इस axis से उपर आरभाई टू, नीचे आरभाई टू, आगे आरभाई टू, पीचे आरभाई टू disk जैसा distribution है तो disk और चोटी चीज, है चोटी चीज, लेकिन बनाएं बहुत मेनस से तुमारे लिए तो बहुत चोटी चीज है न, तुम तो बड़ी-बड़ी cinema देखते हो जिसमें इतना high dating होता है, हमारे लिए तो तुमारे लिए तो यह एकदम पिद्दी जैसा चीज है, लेकिन, लेकिन, बना बहुत मुश्किल से है, तुम बस इसमें ये फील करो, ये फील करो, कि disk का distribution इस एक्सिस से और cylinder के mass का distribution इस एक्सिस से same ही nature करा, बस मेरा समझाने का इतना ही उद्देश है मेरा समझाने का इतना ही उद्देश है हुग है कि स्देशन जा रहा है एक पर चलो ये तो फेल आ गया है ये तो फेल आ गया की इस हमको आ roule ठा vallahi जा पर ईब जा तेरी छोध्रमी प्रेगी और इस लिए परएगि उपने घोड़र जोड़र और की वेमेशन लेकि से कम होता है सिन्टर ऑफ मास के अब हैतो अगר को ईलेता हूं तो उसके अब जाएगा इतना बढ़ जाए गार असके लिए तुम्हें को calculated टेरिवेशन नहीं करना इसके लिए एक थियूरम है जिसको कहते हैं पैरलल एक्सिस थियूरम जिसको कहते हैं पैरलल एक्सिस थियूरम क्या कहता है पैरलल एक्सिस थियूरम माल लीजिए कि सेंटर आप मास से एक एक्सिस पास कर रहा है उसके बाउट मुमेंट ओफ इनेशि यहां आई हो आया यह दोनों पर लिटे फ्लेन के प्रपेंडी फॉलस्टर लिटे दफलेन गे प्र पेंडी फॉलस्टर लूसी फाउर्न से हिसा न। तो parallel एक्सिस theorem में parallel एक्सिस थूरम है द llegó in parallel axis theorem में हम जो दोनों両े दिए आयु है parallel axis theorem में हम जो दोनों Zak puppet लेते हैं वह plane से parallel और होना चाई की perpendicular होना चै मैं जो सवाल कह रहाँ ध्यान सुनना कभी गल्ती नहीं करे parallel axis theorem में जोह हम दो एक्सिसेस लेते हैं वह फ्रन तके पार्लल होता है कि पर्पेंड्डी कुलर होता है स Willis जोह में दो एक्सिस लेतें एक सेंटर ओव मास्स से और किसी ओ से वाज कईता हुआ वो plane के parallel होना चाहिए कि perpendicular होना चाहिए अच्छे सोच के जवाब देना मजा जाएगा plane के parallel होना चाहिए कि plane के perpendicular होना चाहिए रस्मी कह रही perpendicular इसका गुपता कह रही है plane के perpendicular होना चाहिए perpendicular होना चाहिए तभी लगेगा perpendicular होना चाहिए प्रपेंडी कुलर होना चीज़, सुनो बेटा, कोई ऐसा कंडीशन नहीं है, यह युलब्हकिश कोई रिलेसिटन नहीं होता, मैं जान बुझ के आपसे पूछ रहाता, रिटीशन नहीं होता, वो प्रेयरल भी हो सकता है परपेंडी कुलर भी हो सकता गजब गजब वक्चोनर हो एकदम तो मूँ कहीं कि देख समझा रहा हूं समझना भी नहीं है जल्दी भी है हमको आता भी कुछ नहीं है गधे बच्चे देखो यह दो एक्सिस है एक पास कर रहा से और दूसरा कहीं दूसरे पॉइंट उसे पास कर रहा हम इन दोनों में पहल यहाँ से पास करना चाहिए और इस ऑक्सिस से पैरलेल होना चाहिए लेकिन यहतो जो प्लेंट टूसरे के पैरलेल होना चीwegen पैरलेल अक्सिस थिरम कहता है कि जो गोवन आएक दूसरे की भाल्यक्स सिर्व varied प्ररद करने का मतलब है कि तुर चैरा जो दो एक्सिष ले रहे हो और रहे हैं वह एक दूसरे से पार्ल'll होना चाहिए ले चोप ही ही यह अर्ण लियग कभड़ बोनेल्ट कुट एसली 95Star gosto waiting team कम up का से पास करना तो सर, center of mass के बाउट minimum होता है, और इससे जादा होता है, तो कितना जादा होता है, माल नो दोनों parallel की बीच में distance d है, तो i o बराबर होगा, i cm में md square हम add कर देते, जहां पे d है distance between these two axes, distance between, यह जहांपर d क्या है distance between axis क्या clear है यह बात एक गलती करके तुम्हें चीजें तो समझ आ गई होंगी एक खारी एक गलती करके तुम्हें चीजें तो visualize हो गई होंगे मुझे पता है वले यह गलती किया लेकिन चीजें तुम्हें visualize हो गई अब आओ इधर देखते हैं परिपंडिकुलर एक्सिस थिवरम क्या कहता है, कि तू एक्सिस, तू एक्सिस must be parallel to the plane of object, क्या इसमें object के plane से relation होता है? हाँ, तू एक्सिस must be, must be parallel to the plane. यहां पे क्या object के plane से relation होता है हाँ यहां पे जो दो object बनाते हैं हम axis बनाते हैं यहां पे जो हम दो axis बनाते हैं वो object के plane से पास करना चाहिए कैसे? ऐसे पर एक ऐसे प्लेंबात है दोनो प्लेंब से पास करना चाहिए और पर्पेंडीकुलर टो इच अधर अब यहां पे एक अबजेक्ट लिया हमने, तो एकसीज जो एक दुसरे है कि यहां पे जो अप्जेक के प्लें इस पास करा है और सब्सक्राइब ये तुम्हारा इसके बाउट आएगा कुछ i x और यह आएगा तुम्हारा i sorry sorry iz यह आएगा तुम्हारा कुछ i z और यह आएगा तुम्हारा i x यह दोनों एक्सिस पैरलल टू प्लेन है यह एक्सिस कैसे है पैरलल टू प्लेन और तीनों ही सेंटर ओफ मास को कट कर रहा है एक संजेट वरी गुड़ बटा जिवर अश्य बेटा एक बात बताओ मान लो एक एक्सिस में यह लेता हूँ सोच के बताना थो यह लेता हूँ और इससे मोमेंट ओफ इनर्से निकालता हूँ कुछ i1 इससे मोमेंट ओफ इनर्से निकालता हूँ i1 अब एक एक्सिस यह लेता हूँ और इससे moment of inertia से निकालता हो कुछ I2 I2 तो I1 ज्यादा होगा कि I2 ज्यादा होगा I1 ज्यादा होगा कि I2 ज्यादा होगा सोच के बताना जड़ा I1 ज्यादा होगा कि I2 ज्यादा होगा I1 ज्यादा होगा कि I2 ज्यादा होगा तो आप कह सकते हैं कि I1 ज्यादा होगा क्यों क्योंकि I1 एक्सिस से यह सारे के सारे मास R distance पहले हैं लेकिन जब तुम I2 एक्सिस ले रहे हो तुम एसा नहीं लग रहा कि सर मास तो चिपक गया इस एक्सिस पर मतलब मास इस एक्सिस से थोड़े पास-पास आ गए और ऐसे देखोगे तो मास तो दूर-दूर चले गए मास दूर-दूर चले गए देखो नहीं एक पॉाइंट पर टच कर रहा और यह तो पूरा-पूरा डाइमीटर पर चिपक गया आइटू कम होना चाहिए पिल्कुल सर आइटू कम वोना जाय अब्व्यसी बात है कम होना चाहिए तो मतलब i,z और I,x की वैल्यू कम होगी i,y के compare मे क्योंकि यह perpendicular to the plane है । और ये थीवरम यही कहता है कि जो दो parallel है i,x औ, i,z. उसके about moment of inertia का sum आई वाई के बराबर होगा अब इन दोनों में से मैं तुम्हें बस एक ही चीज़ सिखाऊंगा कि सबसे ज़्यादा useful कौन है किसको सबसे ज़्यादा use करोगे तुम parallel axis theorem को कि perpendicular axis theorem को सबसे ज़्यादा useful कौन होगा सबसे ज़्यादा useful कौन होगा पर्पेंडिकुलर एक्सिस थियूरम की पैर्लेल एक्सिस थियूरम यह बता। पर्पेंडिकुलर एक्सिस थियूरम की पैर्लेल एक्सिस थियूरम ज्यादा यूसफुल कौन होगा। पैर्लेल की पर्पेंडिकुलर। अब अब्यस्टी बात है कि यहां पर जो हम दो एक्सिस लेंगे वो प्लेन के पैरलल होना चाहिए और एक परपेंडी को लगाना चाहिए मतलब हम प्लेन लेंगे हम रॉड में तो लगाई नहीं सकते अब रॉड में तुम प्लेन कहाँ सिलाओगे नौट बैली टुड़ रॉड कर डॉड सॉलिट इस पर सॉलिट इसिस ओ पैरलल करने जादा यूज खरेंगे कौण पैरलल ज्यादा यूसफ़ल है वरी गोड जादा मेन मैं उसके इकस से एकस कर रहा इसए एकसिस को निकाल के यहाँ से पास करा दो उससी है एकसिस को निकाल के में यहाँ से पास करा दो शुर्वन थैजशन का इसंतर गया मतलब 2 तो टूडी 3 ती का कंडिशन मतल़ हो रूठ अब क्यू जाएगा तुम यह देखो कि इसको celebrate कराने के लिए हमको plain लेना परेगा क्या लेना परेगा परेगा जिसमें दो excusesm plane प्रपेंडि कुलर लेंगे और एक parallel लेंगे अब solidus में plane का है से यह और राण प्लेइड अरे वैसे नहीं होता यह बता यहां से जो x pass कर रहा ऐसे ऐसे और ऐसे तीनों x's के बाऊन की वा तुस्ष में भुविय्न होता थो वैलिड है डिस्क में प्लेन होता तो वैलिड है वहाँ बतो एकदम मज़े आए कि नहीं हैं चमका की नहीं चमका यह दोनों तूरम तुमको एकदम extreme happiness दिया कि नहीं दिया बता इसमें मैंने गल्ती करके सिखाया और मैंने बोला कि इसमें object के plan से कोई relation नहीं होता यह road में लगेगा लगेगा तों पर लगेगा चाता पर लगेगा तुमघए पर में लगेगा लेकिन यह वहीं लगेगा जहां पहले नहीं है तart में नहीं है तो इसमेंश का पीन इसमें वे पलिधा भाट अगेज, अगेज, अब हमको यह बताओ, हमको बताओ, कि अगर हम रिंग के लिए देखें, तो center of mass and perpendicular to the plane से देखें, center of mass and perpendicular to the plane, तो यह moment of inertia आएगा, MR squared done है, हाँ सर, अगर, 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 हम axis of rotation, tangents ले, कहाँ से ले है, tangents ले, आई हो, यह दोनों perpendicular to plane है, यहां से यहां अगर तुम आओ, तो इन दोनों में क्या difference है, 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 तो देखो, हम यहां से देखें, यह ring है, ऐसे गूम रहा, तो यह MR squared आया है, यही तो MR squared है, यह तो MR squared है, और द क्या पर्णि क्या गूमा देख Vall avrin कैसे सखुम्तर देको यूना इसको तुमें स्थेस्टारी मान लो सपना खुम्द रास मतलब्व ऐसे गूमगा भी डीरे मैं तुम्हें घुमांकर दिखा तो ऐसे ऐसे, तो इसके बाउट मुमेंट अफिनेर्स से ज़्यादा होगा कि कम, सर ज़्यादा होगा, कैसे निकालोगे, पैरलल एक्सिस थियूरम यूज करोगे, क्या यूज करोगे बेटा यहाँ पे, यहाँ पे यूज करोगे पैरलल एक्सिस थियूरम, क्यों पैरलल एक्सिस थि स्ma λεुका भिलास यह बोलो आम एम और डिस्टेंस्ट आर अमर इसकोर तो क्या हो जाएगा तूम ए philosophy कुरेबटा इधर देखो सब्सक्राइब एसे पास कर रहा है इसके खाट तो मुवेंट ईक्ता और जाएगा इस एक्सिस के आगगा हाँ हमें इसके बाट निकालना तो यह काम करो ना, इस axis के बाउट हमें पता है, यह perpendicular to the plane MR square होगा, और हमें इस ix के लॉग निकालना है, हमें यह parallel to the plane हम z ले लेते हैं, तो हमें पता है कि ix plus iz बदाबर MR square होगा, और जितना ix होगा उतना iz होगा, तो हम 2 ix लिख सकते हैं, बदाबर MR square, तो ix is equal to हो जाए passing through center of mass, passing through center of mass, कि यह भी center of mass ते पस्त कर रहा है, passing through center of mass, तो इन दोनों में फर्क क्या है, सर यह passing through center of mass and perpendicular to the, ah sorry, parallel to the plane, parallel to plane, यह diameter बन गया है, यह क्या बन गया है, diameter बन गया है, यह क्या बन गया है, diameter बन गया है, और उसी तरीके से, अगर मुझे parallel to the plane ओ से pass कर रहा, तो इसके about moment of inertia, क्या होगा, तो हम कैसे निकालेंगे, हम parallel axis theorem use करेंगे, क्या use करेंगे, parallel axis theorem, parallel axis theorem क्या कहता है, कि IO बराबर, ICM plus MDA squared, हमने यहां भी parallel axis theorem use किया है, और यहां भी किया, यहां भी वही IO बराबर ICM plus MDA squared, यहां भी IO बराबर ICM plus MDA squared, यहां पे यहां पे दोनों एक्सिस कैसे हैं parallel to the plane तो यहां पे आईयो हो जाएगा बेटा MR square by 2 क्यों क्यों कि center of mass parallel to the plane है और यह हो जाएगा बेटा MR square तो यह हो जाएगा आपका 3 MR square by 2 ये मंधारी से बताएं है यह कर दिखाऊंगा आज रोटेशन को रोटेशन कर करके दिखाऊंगा और यही नहीं गी एंबल मोमेंटम दखाऊंगा और यॉज ओप पुन्ली आपने देखा तो जांब में पुल्य रेस में ब्लॉप ओमता है मैं तुम्हें रूटेशन बीढ़ोंगा पुल्ली गूमने के साथ साथ ब्लॉप कैसे नीचे एक सब दिखाऊंगा सब लगिन उसके लिए सब लिए थोड़ा थोड़ा समय चाहिए होगा समय समय है बेटा समय है आराम से देखिए ये लिक पर पेंडी कुलर उ और यह एक्सिस पर्पेंडिकुलर टुदा प्लेन है, कैसे घूमता है पर्पेंडिकुलर टुदा प्लेन, देखिए, ओ मागो, तो फिजिक्स, देखिए, थ्री डामेंशनल फील, ऐसे घूमता है, सर यह तो ठीक है सरकंफ्रेंस पर्पेंडिकुलर प्लें से घूम रहा है और सेंटर से कैसे घूमता है यह यह पूरा का पूरा सेंटर से पास कर रहा है कोगे सर यह डिस्क है तो क्या हुआ रोटेशन तो देख रोटेशन तो देख कैसे यह सेंटर से घूम रहा है और यही ए देख भाई इसी एक्सिस को उठाके मैं यहां रख दूंगा तो क्या होगा देख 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 यही तो है देख कैसे घूम रहा हूं पहले क्या हो रहा था सेंटर से घूम रहा था मुमेंट ऑफ निर्सिया तो खूब निकाला है आज एक्चुल में देख कि कैसे उझते socio मैं इसे घूम रही है कि अब आउट दिखाता हूं अबाए दिकाता हूं सब्सक्राइब से पार्लल टु प्लेन हैं इस पार्लेल टू प्लेंन आपर्लल टू फ्लेन हैं हाँ सरल टू पलेन है इसके अबाउट कैसे घूमता है देखो ऐसे घूमता है ऐसे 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 तर मालो यह डिस्क है मालो किसर यह डिस्क है तो इसका मोमेंट आफ इनर्सिया क्या होगा बताव मोमेंट आफ इनर्सिया क्या होगा अच्छे से विजुलाइज करके बताव मोमेंट आफ इनर्सिया क्य नहीं तो बहुत मारता हूं मैं याद रखना कहां गया डंडा यहीं है मैंने पास हाँ इसका मोमेंट अबने से बता इमार स्कॉार वाई टू कहने वाले बच्चे एक दम गलत है अगर यह डिस्क ले लू तो MR2 by 4 is the correct answer because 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 एक मिनीट हां एक मिनीट यह डिस्क है यह डिस्क है एक्सिस पासिंग थुरू सेंटर ओफ मास एंड पर्पेंडिकुलर टू द प्लेन तो मोमेंट आफ इनर्सी आएगा बेटा डिस्क है यह डिस्क MR2 by 2 यह परहाया था आपको डिस्क का तो यह क्या हो जाएगा MR2 by 4 यह कैसे घूमता है देखिए यह ऐसे ऐसे घूमता है डाइमीटर के वाउट कैसे घूमेगा देखिए डाइमीटर के वाउट कैसे घूमेगा क्या आपको अच्छे से विजुलाइज हुआ अब आता हो यहां यहां पर इन में बताओ अगर यह डिस्क है इस एक्सिस से घूम रहा पैरलल टुदे प्लेन है कि पर्पेंडिकुलर प्लेन है यह पैरलल टुदे प्लेन अब इसका moment of inertia इस एक्सिस से बता कितना होगा और घूम कैसे रहा भी दिखाता हूं देख कैसे घूमेगा भाई साब गल्ती मत करना यहां से जो एक्सिस पास कर रहा था यहां से ऐसे जो घूम रहा था उसके about moment of inertia मैंने तुम्हें निकालना सिखाया है तो इन दोनों में parallel axis theorem use कर लो यह दोनों axis parallel है तो i is equal to हो जाएगा icm plus mr square icm जो यहां से पास कर रहा है सेंटर हो मांस ऐसे जब गूम रहा था diameter से तो यह था mr square by 4 plus mr square तो यह हो जाएगा 5 mr square by 4 हाँ अरे बहुत जोरदार भाई दिल ने लूट लिया तूने तो चल अब इसका बता इसका बता passing through and perpendicular to plane सही है क्या हाँ सर लिखा भी है आपर तो हमने लिखा भी है passing through and perpendicular to plane यह बता सर यहां पर लगा दो यह मान लो कि इसका सेंटर है कहां यह इसका सेंटर है और ऐसी तो सेंटर इसका इस सेंटर के बाद यह से घूम रहा था आई यह बरावर हो जाएगा आई ची अम प्लस एमार स्कुर्ड तो यह हो जाएगा एमार स्कुर्ड वयंट यह मार स्कुर्ड दो अशवाण करते स्वाल करने मतलब यह रिंग था इस में से कह रहा कि यह रिंग था और कह रहा कि इस से ना हमने क्या किया है 30 डिगरी सेक्षन काट के आधिया रिंग रिंस और फिरी इसको ऐसे घुमार तो मुमेंटव इनिट्स या क्या होगा है लैutral किया जवाब देते इसमें बच्चे गलती करते हैं जैसे अंजली कुस वहां गलती कर रहे हैं बहुत सारे बच्चे गलती कर रहे हैं नाम नहीं पर पारों अगंद गोंद लक्की बहुत सारे बच्चे गलती कर रहे हैं बहुत सारे बच्चे भाई साब बात ऐसी ए कि रिंग जैसा ही मोमेंट of inertia रहेगा लेकिन मास तो कम हो गया ना सोच़के मास तो कम हो गया ना सब्रस्कुण के मुगा मुंघ्ड उमेंटव को स्कुर्ण één है इसका मास बता कितना होगा सर इसका मास अगर M है 30 डिग्री सेक्शन काटा है तो टोटल होता है तीना साथ डिग्री सरकंफिर्स का मास अगर M है तो 30 डिग्री उसका बारहमा हिस्सा है अरे भाई तूरू कंसेप्ट तो अब मुमेंट आफ इनर्सिया जो होगा होगा एम डैस आर स्क्वाइर क्योंकि है यह रिंग ही तो मास आएगा एलेवेन इम बटा बारा और आर स्क्वाइर यह कंसेप्ट हुआ न बेटा सर अगर हम इसी का मास एम माने तो तो देखो नहीं मर्सक्वा होगा तो तुम जो जवाब दे रहे थे वह एकदम लल्लू राम वाली जवाब दे रहे थे क्या हुआ अरे जा सर ऐसा अपने कराया था क्लास में और लाठी मार मार के सिखाया था गेमर स्क्वाइर जवाब देना है तो एकदम गद्धे रामलाल वहां यह बताया था कि एक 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 अगर circular arc हो जिसका mass m radius r o angle theta हो तो उसका moment of inertia हो जाता है m r square मैंने परहाया था ये एक दम सही है लेकिन इसमें arc का mass m दिया है arc का mass m दिया है इसमें ring का mass m था और 30 degree काट के हटा दिया तो बजे हुए पाट का पूछा है और जा जा अरज्या जा अरज्या अरज्या घबराना नहीं घबराना नहीं गलती करके ही हम सही सीखते है अरज्या गलती कर दी छोटी बच्ची होका समझ गहना यह इंपहर्टेंट है समझ गहन यह इंपहर्टेंट है समझ गए लिए अचली आगे बरता है चली आगे बरता है रहा है है Jaemoda can do time can do in मैं तोलों में ज्यादा मोमेंट किसका अगर इन दोनों मैं से ज्यादा मॉमेंटव अफिनियस किसका फिर मांस ढोगा मैं एह जी कि सबस्कgonecemos इसका मॉममेंट अभी इसा का बिसका मॉमेंटव इस सहाधा होगा हाउलोग का इसा लिय कि सबस्का曲थ मुमें੍ने से होना चाहिए। पर होगा और मास M है तो सौरा मास उसके सर्फिस पर है और सॉलिड का स्वी दम स्टीटसे लेकर तो अगर सॉलीड के से अक्सिस पास करा रहे हो तो सॉलीड का मास से सर्फिस तक एक ताम uniformly distributed है येस तो hollow sphere का moment of inertia उसके center of mass से होता है two by five MR square जब की hollow sphere का होता है two by three MR square तो ज्यादा होा नौ five मोटा ये two by five MR square और वो होता है two by three MR square कर अब अक रगह इसंटर से ना पूंच़के सर्फ से पूछो तो सर्फियस का मतलब यह सब्चक्राइए ऐसे थाख वम्रा ठीठ एकिद्शनरी कि यह हां कि ओम रहा बढ़िया घुम्रेशंय भढ़ियग इच्वे और स्ञाएखव आ जो को प्लत कर दिया कि है कोई बात अब रूत से कोओंने का होता है मतलब क्या होता है संट उनकरƯह होता है ऐसे कूंता है एसेजेखंगता है कि ऐसे लिखता है ऐसे होता है और कि और ऐसे घूमने का मतलब क्या होता है इस तरीके से घूमने तो यहां से मुमेंट उफिनिसर क्या हो जाएगा यहां से ओसे लांट आप उसे मुमेंट उफिनिसर देखेंगे तो यह जाएगा आई-सीय एम ब्लस है इमर इसक्वार आई-सीय इम बता है आई-सीयं सब्सट ऑगे यहां पर स्कॉर्ट और प्लस by 3 आप समझ रहें में किसके लिए यह उलो के लिए ज्याधा होना चीशाइब तो देखो टूँए और यह उजाएगा फाइब लिए फाइब यह फाइब देखो यहां पर सॉलिट स्पेर में यह सेंटर ऑब मास है और यहां बेख़े तो आई-व बढबर होगा ICM plus MDA square यह हो गया बेटा 2 by 5 MR square plus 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 यहां से यह आएगा MR square तो यह हो गया तुम्हारा 527, 7 बटा 5 MR square समझ आया समझ आया समझ आया clear एकदम, बढ़िया समझ आया चलिए, अब सवाल खूब सारे पूछे जाते हैं नीट में कैसे, चार hollow sphere को ऐसे चिपका दिया और यह axis of rotation है तो net moment of inertia क्या होगा फटा फट देखेगा, इसका moment of inertia और इसका moment of inertia तो center of mass वाला होगा और इसका circumference वाला होगा मतलब अब लिख सकते हैं 2 in 2 क्या यह hollow sphere है तो hollow sphere का moment of inertia क्या होता है सर जादा होता है, मतलब 2 by 3 simple सा है hollow sphere का जादा होगा, तो जादा तभी होगा जब नीचे छोड़े से डिवाइड करोगे plus 2 circumference वाला होगा, तो circumference वाला क्या हो जाएगा 5 वटा 3, देखो ने, MR square add करोगे तो 3, 2, 5, 5 वटा 3 तो सर अमरे स्कॉयर कोमन निकाल लो उपर 4 और 10, 14, 14 वटा 3 मानता है ये बात, 14 वटा 3 वटा 3 वटा वटा वोल, एकदम सही वेटा, एकदम सही, 14 वटा दिन, 7 वटा 5, 14 वटा 3 hollow है, hollow है, hollow है, hollow का जादा होना चाहिए तो जादा होता है 2 by 3, solid अगर है तो 2 by 5 चाहडा बटा, चाहडा बटा, चाहडा बटा, चाहडा बटा, हाँ, 14 by 3, yes, 14 by 3, yes, अब यहां देखो, यहां देखो, यहां पर दो hollow Sphere है और एक के और से पास कर रहा, अब यह करके दिखाओ, मान जाओंगा अगर तुमने सही कर दिया ना, तो, salute, 14, yes, यह करके दिखाओ, चलो करो देखते हैं तुम कर पाते हो कि नहीं तो सर्नेट मोमेंट ऑफ इनर्सी आ जाएगा आइवन प्लस आई टू आई वन आ जाएगा आपका लुट वे तो फाइब टिरेंगा इसक्वेर एक ही हां फाइब टिरींगर स्कॉयर और दूसरे का होगा तो घूब ट्रींगर स स्क्वेर प्लस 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 नाइन मारे स्क्वेर है को मोमेंट ओफ इनर्शिया हो जाएगा तीन ले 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 लेते हैं पन पास दो साथ और सथाइस सत्ताइस और साथ चौटिस थर्टिफॉर वाइट यह मारे स्क्वेर आया बहुत सही बे बहुत बच्वेर गलत आ रहे है स्तोला बाइस हाहा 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 हाहा। देस बटा तीन तताइस है मार स्कॉयर वाइट नाइन कैसे आया वह सही बेटाबास बहुत जोरदार बहुत जोरदार आ इसका तो छिलीर होगा कि अब इसका निकालने के लिए से क्या करेंगे के इसके सेंटर आफ मास से निकालेंगे और यहां से प्रले अगर रेडियस और है तो यह डिस्टेंस हो जाएगा ठीक या तो हम लिए यह वाला नहीं समझ आया अब बोलो आया डमरू बजाओगे यह डमरू बजाओगे ऐसे कैसे नहीं आएगा रिपीट कर दिया ना कि अब बोला आए की नहीं आया इसको फील चाहिए अब भाई साथ कितना फील भूबे देख फील देता हूं तुम्हें चल ऐसे समझ ऐसे दोनों चिपकावा ठीक और ऐसे घूमरा सिस्टम ऐसे ऐसे घूमरा चिपके अब आगे है फील था इंक्यू आया फील तो भाई साथ तोड़ा अच्छे से ऐसे नहीं ऐसे नहीं अब आया फील भाई साथ इसके बाउट घूमेगा ना यह एक्सिस ऑप है वो तो तो तुरी आ रहे है तो डी की वेलू तुरी आ रहेगी ना अब सुनो अब तुम्हारे यह स्क्वाइर फ्रेम है क्या बटा स्क्वाइर फ्रेम इसका मोमेंट ऑफ इनर्सिया पूछा है एकदमी जुरदार तरीके से बताऊंगा मजा आजाएगा देखके यह रो प्रेंट के सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्सिया पूछा है इस एक्सिस के अवाउट जो किस प्लेन के पैरलल पास कर रहा है कहां से पास कर रहा है प्लेन के पैरलल पास कर रहा है मैं तुम से दिखाओं अगर तुम इसको स्कॉयर मान सकते हो तो मान लो ऐसे पास कर रहा दे कि ये जो रोड है पूरा का पूरा एक्सिस पे आ गया बता है ना ये जो रोड है वो पूरा का पूरा एक्सिस पे आए की नहीं है बोल ये जो रोड है पूरा का पूरा एक्सिस पे आए की नहीं है बता हाँ सर एक्सिस पे आ गया तो अगर मैं इस चारो रोड का नाम दे ले लो, इसका i2 ले लो, इसका i3 ले लो, इसका i4 ले लो, तो net moment of inertia में इसका moment of inertia i1 की value, plus i2, plus i3, plus i4, Lit है गा 0, इसका आएगा ml2 by 3, इसको i3 बोल देता हूँ, इसको i4 बोल देता हूँ, इसका आएगा ml2 by 3, और i4 आएगा ml2 स्कुर्ण ऐसा अगर तिन में यस्पर 2 पाच थी जंजत नहीं कोई पट पट नहीं सीधा अंसर फ्वाइवστ एल ऐसी इसे थे अ इस ऐसे रींजन से इस वे ?L distance पर है, इस羅ड का हर एक point L distance पर है। यह मानता है कि नहीं मानना बता। तो वाई साब, यहीं तो किया। इस axis से, यह end से घुमेगा। यह end से घुमेगा, तो ml2vida 3, ml2בׂ 3,–3 और इस iç 이וח box झाफ का हर एक point ऑपांस जैसा होगा। बता हाए ना Dir booked यह गिस बदाले आग से आगें की सबं दीस इंटु बाररक कैसे हुआ सब्सक्रीजिक के अब 1-न कईफ टेज टीस इंटु बारक कैसे हुआ certificus 2016, सूट टैसे टूरलूक को तो टूर अब कितने का यह इन राइग पिकने में ब्रूपoramaुद कर दो तू थीBob कितने परावर हिस्से में बगाटेगा 12 हिस्से में तो तीस रीड़ का मास हो गया M बटा 12 कहां दिमाग लेकिश क्या है कि समझ आया ठीक है देख भाई देख देख नहीं आया तो बताता हूं इस एकसिस से इस रौड का डिस्टेंस बता कितना है इस एकसिस से इस रौड का डिस्टेंस बता कितना है कि यह क्या हो गया कि अज़ितना बताना इस एकसिस से इस रौड का डिस्टेंस बता कितना है या कि ऐसे एकसिसरी रोड से गुम्रास हैुम्रा हैुको ऑलना अध्यार घुर सोड़ाइं व्यूरे week mira ऐसे गुम्रा सिय गुम्रा के युपर गुम्रा टो टो एकसिस पास कर रहे हैं सेंटर आप मास न प्रपेंडी। यूरिटपिद Ulric अगलत लिखाए पासिंग तरूस सेंटर एàn 2 एकसिस पासिंग तूरु सेंटर यह एक रोड के लेंज सेपास कर रहा था यह पासिंग तूरु के तूसें तर आनड पर पेंडिकूले अब बता इसका मोमेंट ऑफ इनर्सिया क्या होगा तो सुना बच्छे से सबसे पहले मैं यह कह सकता हूं कि इस ओसे मोमेंट ऑफ इनर्सिया चार गुना एक रोड का जो मोमेंट ऑफ इनर्सिया होगा वही एंसर आएगा कि ये हमें ये कह सकते हो निया है कि मैं ये कह सकते हो पहले एक स्टेप इप आई मेना स्कॉर फ्रेम ए ऐस इस्ते मोमें टो एक रॉड का आएगा जो एक रॉड का आएगा उसको मैं चार से मल्टिप्लाई कर दूगा हाँ है ना उसको मैं चार से मल्टिप्लाई कर दूगा हाँ है ना हाँ चार से मल्टिप्लाई कर दूगा सथी के चार से मल्टिप्लाई कर दोगे ओकेज ओकेज अब एक का कैसे निकालोगे तो अब देख एक पास पर रहा होता, तो एक रॉट का इसी का मोमेंट ऑफ इनर्सिया क्या होता, इसी का, सब M ŧ कवी 12, अगर इस सेंटर ऑफ मास से आप एक इमेजनरी एकसिस मानो, तो ये मोमेंट ऑफ इनर्सिया में पता है, तो सिर्फ इसी रॉड के लिए इन दोनों में पैरल एक्सिस थूरम लगा सकता हूँ क्या ये डी डिस्टेंस पर है हाँ तो क्या इस रॉड के लिए एक रॉड के लिए क्या मैं ये लिख सकता हूँ कि I C M प्लस M D SQUARE क्यूकि हमें मोमेंट आफ इनर्स रहा किस के लगा हूँ हमें मोमेंट ऑफिनर्स सँ इस से का इस बाउड निकालना गा और हमें इस रॉड का का इस थीक है आईसे म क्या होता है आपको याद होना चाहिए यहां तक L है तो आधा L by 2, L square by 4, अब यहां पर जब LCM लेंगे तो 12 आ जाएगा LCM, यह आप ऐसे कर सकते हैं न, यह 4 से काटेंगे तो 3, 13 M L square by 3, प्लस M L square, तो 3 नीचे LCM आ जाएगा, तो 4 M L square by 3, 4 M L square by 3 answer आना चाहिए, बिल्कुल, 4 M L square by 3 answer आना चाहिए, 13 by 3 M L square गलत है, 4 M L square by 3, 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 हां बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही, मज़ा आगया साब, मज़ा आगया, यह आप गया तुम्हारा आगया, net moment of inertia, net moment of inertia, moment of inertia, अब half ring about center of mass, यह NEET में कई बार पूछा जाग चुका है, किसका moment of inertia आप पूछ रहा है, half ring का, यह half ring है, इसका moment of inertia, अगर mass M है, और radius R है, तो इस O से, मतलब इस center से, पास करने वाले axis से कितना होगा, आई-ो, आई-ो बताओ, मैं जो पूछ रहा हूँ वो बताओ, बस, बागी का काम हम बाद में देखेंगे, मुझे बस इतना बता दो, कि इस axis से moment of inertia क्या होगा, बस इतना बता दो, एक दो बच्चे को समझ नहीं आ है, बताता हूं बेटा, बताता हूं, देख, अराम समझ, अराम समझ, देख, मेरी बात सुन, ये तेरा system है, चार रोड का, ठी सोच से पांसिंग थुउ सेंस्तर परपिंडी कुलर तु मुखके पिले तु इतना बता। है कि में यह चू संफ के यह संफ है है यह City से हूँ से है इस एक्सिस से एक रोड का मौमेंट ओफ इनर्षी ऐंगा हो तो चार से गुना कर दू तो इस नेट मौमिंट ओफ इनर्सी आइगा की नहीं ये बतादे बस इतना समस्झ में आय की नहीं है अगर तुम्हें यह समझ मे आया अब सुन मेरा उद्ध्दस से की एक रोड का इस एक्सिस से निकालनों बस हां तो एक्सिस ऐसे पास कर रहा है और एक रोड यहां पर मुझे बताईए कि एक रोड का सेंटर ओफ मास से पास करने वाले एक्सिस से क्या मुझे मुझे मुमेंट ओफ इनर्सी आता है निकालना हां यह सेंटर और यह तो यह डिस्टे रहा था, जितना एक rod का होगा, उतना ही चारों rod का होगा, अब मैं यहां से पूछ रहा हूँ, तो एक rod का, तो MLS कर भी बारा और हमें इस के about चाहिए, तो हम यहां पे क्या करेंगे, I, O, बराबर लिखेंगे यहां से, यहां से, एक rod का एक rod का i cm plus m d square एक रोड के लिए only one rod i cm तरह आगे ml square भी 12 plus m l by 2 का whole square अब ये को जो तुमने calculate किया वो एक रोड का है चार से गुना कर दो समझाया बेटा अब तो लिख दे बेटा हाँ समझाया अब तो बोलने समझाया चल अब देख सुन आदेर रिंग का center of mass हाफ रिंग का center of mass कहां होता है हाफ रिंग का center of mass होता है 2R by pipe है आदेर रिंग का center of mass कहां पे होता है 2R by pipe है और center से center से moment of inertia होगा MR square मुझे यहाँ से पूछा है moment of inertia of half ring about center of mass and perpendicular to the plane and perpendicular to plane मतलब center of mass एक्सिस तो पास कर रहा है लेकिन यह perpendicular to the plane है जैसे मैं अगर तुम्हें इसका feel देलाना चाहूँ तो आप feel भी कर सकते हैं जैसे यह half ring है यह half ring है दिख रहा half ring आज सर यह half ring है half ring का moment of inertia यहां से क्या होगा मर सकार हाफ रिंग हो यह full ring ओ रिंग रिंग जैसा distribution यहां से क्या होगा पूछा है यह देखो पर्पेंडिकुलर प्लेन कैसे करेंगे तो सर आई ओ बराबर icm प्लस mds हमें आई वो पता है मर स्कार हमें icm चाहिए mds को इधर लेखो md की वेल्यू क्या होगा 2r by pi 2r by pi whole square is equal to icm बता मज़ा है कि नहीं है खूब सारे सवाल इस पर पूछे जाते है कूप सारे सवाल इस पर पूछे जाते हैं यह रहा है क्लियर रहा है चलो कि चलो अब देखो लगातार जड़ी किस चीज का जड़ी पी वाई क्यूका जड़ी AIPMT prelims 2003 पेटा अच्छे से सवाल समझना फिर सौल करना पहले सवाल पर अच्छे से थीन रोड अफ लेंद ल थीन रोड अफ लेंद ल मास M मास M बेंड अट इस मिड़ पूइंट बेंड अट मिड़ पूइंट इंट टो हाफ so that the angle between them is 90 degree the moment of inertia of the bend rod about an axis passing through the bending point passing through the bending point and perpendicular to the plane defined by the two half of the rod plane defined by the two half of the rod अब देखना ध्यान से ये rod है इस rod का इस के बाउट सेंटर अब मास के बाउट moment of inertia क्या होता है rod का center of mass से moment of inertia क्या होता है सर, rod का center of mass से moment of inertia होता है ml square by 12 अब हो क्या कह रहा कि इसको मोर दिया हमने bend कर दिया आधे मिस्से में और एक दुसरे से 90 degree पर हमने ऐसे मोर जोड दिया अब ये जो plane बन रहा है इस plane के perpendicular ये axis लगाया सर ठीक है तो अब क्या होगा moment of inertia आधा आधा रोड हो गया अब ध्यान सुनना ये length लवाई टू इधर और लवाई टू इधर पहले ऐसे था देखना बड़ा अच्छे तरीके समझारों देखी ऐसा रोड था ऐसा रोड था center of mass axis पास कर रहा लवाई टू इधर लवाई टू अब अगर माल लो इस लवाई टू जो उस तरफ उसको चिपका दू में इसी पे तो अब moment of inertia क्या होगा जो पहले था क्योंकि भाई साहब ये इधर हो या इधर हो कोई फरक नहीं परता है घूमना तो इसको लवाई टू लेंध पर ऐसे इथा ना अभी देखो क्या है लवाई टू पूरा का पूरा इम मास लवाई टू लेंध पर distributed है अब इसको तुम खोल के इधर रखो या इधर रखो एक ही बात है या तुम 90 डिगरी पर रखो एक ही बात है का तुम को फील आहाए की नहीं बेटा जंक से होच के सकता मूमेंट ये अगर आया होगा तो ज्वरदार वेल आहीं होगा तूम ऐसे रखो अल्य यस या ऐसे रखो या ऐसे रखो एक ही बात मुमेंट अविनेर से क्या होगा एम लेस्ट करीब बारा जब तक तुम इसको चिपकाओगे नहीं न एक्सिस ऑप रोटेशन पे तब तक कोई फरक नहीं पड़ता ऐसे थाना देख ऐसे थाना हाँ जाय की नहीं है हां सी जाक नहीं इसको नहीं परसेंट नहीं हंड़ी परसेंट बच्चो का जब आप सी अच्छे से पील करा है एम टी तोजार चे थे मोमेंट अविनेर से अफ द इनूफॉर्म सर्कुलर डिस्क अफ रडियस आर और मासम अबाट इन एक्सिस्ट टॉच अबाल नक्सिस्ट लिस्क अठिस्ट टुमेटर अनॉर्मल टु दा नॉर्टन इनुट्ट नोट डामिटर स्रकंफृरिंस है थार कंफृरिन्स अ टू पर्टेश कर रहा है कि शरकंफ निकाला हुआ है यहां से होता है हं और टाचिंग दस रॉंफरेंस और नॉर्मल नॉर्पर मता उटए अनॉन औरे मेट ऑल filament यूळे क्या होगा वाइस अहां से होता है मुमेंट ओफ इनराइज ऐसे मेंट स्वॉवर्ट रॉयर कर देंगे तो 2 X 3 MR इस्कॉयर आना चाहिए कोनी यह रहल 2 x 3, 1 मैं टेक्वा, 3 x 2, sorry, 2 x 3 नहीं, mR square by 2, plus mR square, क्या आगा एंसर, C, C आगा, बहुत बढ़िए, चले आगे बढ़िए, क्या देखे, AIPMT 2005, the moment of nes of the uniform circular disk of radius R and mass M passing through the edge of the disk and normal to the disk, edge of the disk, moment of nes of the uniform circular disk of radius R and mass M, about an x is passing through the edge of the disk, edge of the disk, and normal to the plane, आड़े, यही तो आरा 3 y 2, D answer आएगा, 3 x 2, वही सवाल है, अलग-अलग language भी लिख दिया, AIPMT 2005, identical spherical cell, spherical cell का मतलब होता है, hollow sphere, hollow sphere का मतलब होगा है, 2 x 3 mR square, hollow sphere है, 2 x 3, A is your correct answer, 4 mR square, A is your correct answer, yes, 4 mR square, बहुत असान है, बहुत असान है, बहुत असान है, एक काली आपने center से और दो काली आपने circumference से, circumference से होता है, 5 x 3, उसको 2 से multiply किया तो, 10 x 3 आगया, बहुत easy, radius of duration क्या होता है, radius of duration is a point, a point where whole mass, whole mass of the system, system, can be assumed, to calculate moment of inertia, whole mass का, whole mass को किसी एक point में मान सकते हैं, a point where whole mass of the system, can be assumed, to calculate MOI, to calculate MOI, definition समझेगा, a point where, a point where, a point where whole mass, of the system, can be assumed, to calculate MOI, हम system के mass को जहां पर मानते हैं, उसको हम center of mass कहते हैं, कि radius of duration कहते हैं, उसको क्या कहते हैं, तो center of mass का concept, moment of inertia के लिए valid नहीं है, यह तो center of mass ही हो गया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सक्षम सर्मा, बहुत चोरदार जबाब, सुन ध colony, center of mass पर mass मान के आप moment of inertia नहीं निकाल सकते हैं, लिख ले, center of mass पर mass को मान के moment of inertia नहीं निकाल सकते, Center of mass कई और valid हो गालेकिन moment of inertia नहीं है, तो क्यों ऐसा क्यों नहीं है, दिखाता हूँ, एक बात बता, कि इस पूरे रोड़ का सेंटर मासं कहा है शैक क्या रॉंग है इसमें बतातो तुम्हें समझ नहीं थो रोंन हो गया दी आरा पिछले वाले में कर लेते हैं सौल अरे भाई सबस्टरिकल सेल है तो तुर सॉलिड़ेस्पेर माना होगा, सॉलिड़ेस्पेर का शॉलिड़ेस्पेर नहीं है यह अलय मानले, कौन जाना साकर क्या है तो moment of inertia हम सारा mass यहाँ पर माल लेंगे तो point mass हो जाएगा तो moment of inertia आना ची Mk square और चुकि हम जानते कि end k about moment of inertia होता है ml square by 3 mass से mass कटेगा तो k बराबर आजाएगा आपका l by root 3 मतलब l by root 3 distance पर सारे rod का mass माल लू तो end k about moment of inertia यह आजाएगा तो क्या radius of gyration axis of rotation पे depend करता है या radius of direction axis of rotation पे depend करता है yes strongly depends upon axis of rotation depends on axis of rotation yes this strongly depends on axis of rotation strongly depends on axis of rotation अब यह सवाल है 90% बच्चे गलती करते इसमें एक बार पढ़के देखिए मजाज आएगा 2 ring of same mass and radius r दो ring है जिनका mass same है and radius r placed with their plans perpendicular to each other their plans perpendicular to each other मतलब एक ring को और इस plane में रखा है तो दूसरे रिंग को ऐसे रखा है दूसरे रिंग को ऐसे रखा है समझ आ रहा है दूसरे रिंग को इस तरीके से रखा है अब बोला है रिंग आफ सेम मास और डिशार प्लेस्ट बित प्लेइन पर्पेंडिकुलर चुछ इधर और सेंटर और कॉमन सेंटर कॉमन तो भाई साहब एक तो रिंग पूरा का पूरा ही सेक्सिस पर आगया देखो यह वाला रिंग तो इसके बाउट मुमेंट अफ नर्सी हो जाता है रिंग का अमरे स्कॉर भी टू और एक रिंग अब लेनी से परपेंडी कुलर तो यह हो जाएगा इमरे स्कॉर तो यह टोटल मुमेंट ऑफ इनर्सी आ गया तो फिरी भाई टू एमरे स्कॉर और अगर हम कहीं के डिस्टन्स पर सारे रिंग को मान लेता है के डिस्टन्स तो वह जाएगा एम के स्कॉर इस एकॉल टू एमर स्कॉर टो एम से एम कटेगा तो के इसकोल टू आ जाएगा विल्कुल निकाल होगे तुम्हें लगेगा कि सी ही एंसर आना चाहिए लेकिन आप एक बलंडर मिस्टेक है जो मैंने तुम्हारे साथ रिपीट किया जानम बचुक्तु पयासी वात नीए मैं सवाल करा हूं को एक आप दो परसंट का बच्चे का एंसर आ रहाएं D, डी आ रहा है, इसमें गल्ती कहां हुई है, देखो, जिस एक्सिस से तुम्हें रेडियस अब जाहिए होता है, कबसे पहले उस एक्सिस पर जाके, उस एक्सिस के बाउट मोमेंट ओफ इनर्सिया निकालते हो, तो यह ए पर सारे मास को एजियूम कर लेते हों तो जब सारे मास को के डिस्टेंस पर एजियूम करोगे तो सिस्टम में दो रिंग है है एं मोरे मास का तो एक्शल मास यहां पर आएगा टू फेंट इमके स्क्वाइर ओजा अरे जा अरे जाज जाज तो नीचे चला जाएगा तो के स्क्वाइर इकोल टू थिरी बाई फॉर पार इसक्वार तो के आज आएगा पेटा रूट थिरी आरबाई-2 क्योंकि रूट 4 is 2 तो correct answer is T कैसा लगा सवाल सिस्टम हिला डाला जिंगा लाला चलो यह बार बार आ रहा है बहुत important सवाल हमें कराना है यहां पर बार बार आ रहा है लेकिन इसको मटाते हैं यह सवाल करके बताई एक बड़िया सवाल बनाया मैंने एक बड़िया सवाल बनाया है यह खुद लिए वर करके दिखाए यह तो मानेंगे ख़ाल पढ़िये रिखा एक रओड है यूनिफॉर्म जिसका मास-म है लेंथ 2 आ यह रौड है रॉड का बेटा मास है टू एम आई सौरी मास-म और लेंथ है यह रॉड है राइट अन उनिफार्म डिस्क आफ मास-म एन रडियर ए एक उनिफॉर्म डिस्क है, जिसका मास M है और रेडियस R है, जिसको इस तरीके से अटेच किया है, तो सर ऐसे घुमाओगे कैसे, अरे ये एकसिस हो गया तुमारा, ऐसे घुमेगा, तो एंड के बाउट इस रॉड के लिए तो सर एमेल स्कॉयर भी थिरी होगा तो रॉड का मुमेंट ऑफ निर्शा लिखो एम मासम है क्या मासम लेंद क्या हो जाएगा सर्ट टू आर इसका लेंद हो गया बटा थिरी यह रॉड का आएगा और अगर इस डिस्क का देखोगे तो डिस्क का मासम रेडियस आ रहे तो इसके आउट मुमेंट ऑफ निर्शा निकालना आता है यहां से ऐसे पास कर रहा यहां से इसे पास कर रहा यह लेंख होगा आपका और यह लेंख अमारा एकचल में डी होगा तो सर हम यह D कैसे निकालेंगे यह 2R है क्या यह R है क्या तो पाइथागुरस theorem से D हो जाएगा आपका root under 2R का square प्लस R square R square प्लस 2R का whole square आरे हाँ तो यह हो जाएगा root under 5R तो plus ring का disk का mass M और D हो जाएगा तुम्हार root 5R root 5R का whole square यह calculation बैठेगा तो यहाँ से हो जाएगा M दो का whole square 4 4MR square by 3 प्लस MR square by 2 प्लस 5MR square LCM ले लोगे तुम 6 जब 6 LCM लोगे तो यह आजाएगा तुम्हारा 8 प्लस यहाँ पर आगया 3 प्लस पांच अक तीस तीस तो तीस और तीस और तीस और आट तीस तीन एक तालिस 41 by 6 MR square 41 by 6 MR square एक बार देखी थी वो खुस हो गई थी वाह हर जल स्टाइल कहरी एक बार देखी थी तो खुस हो गई थी देखी नए गाए भी 3 अब मजह आए की नहीं है सवाल में मजह आए सवाल में बढ़िया सवाब अब जो तुम कहा रहते निस सर उसमें गलत हो गया solid sphere ले लिया था गल्ती से आपने, अब मैं सच में solid sphere दे रहा हूँ, ले, solid sphere दे रहा हूँ, each of mass, mass p and radius q, arrange in sony figure, then moment of energy, अब निकाल लोगे, same question है, लेकिन, pattern same है, लेकिन system में थोड़ा सा बदला हो है, system में थोड़ा सा बदला हो है, क्या है, पहले hollow sphere लेके solve किया था, यह solid sphere, next द square of side b, the moment of energy of the system about and exists, about and exists one of the side of the square, one of the side of a square, सुनो ध्यान से, सुनो ध्यान से, यह तुम्हारा diameter 2 है, तो इसका radius हो जाए गए, एक sphere लिया जिसका radius है, एक और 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 sphere लिया of a square of side b तो square का mass क्या है square का mass क्या है square का mass कि side का mass कुछ नहीं है यह massless rod है यह sphere का mass है 4 sphere of diameter 2a और simple sphere हो तो आप solid sphere ही लेंगे the moment of inertia of the system about an axis one of the side of the square इस square के side से moment of inertia आप से पूछा है इस square के side से आप से moment of inertia पूछा है अब कैसे निकालो को बताओ इसका moment of inertia हो जाएगा 2 by 5 ma square इसका इस अकेले का क्योंकि यह sphere से तो axis center of mass से पास कर रहा यह axis इसके center of mass से पास कर रहा तो यह भी हो जाएगा 2 by 5 ma square यह दो स्फेर का हमने लिख लिया मानता है यह बात ठीक है अब इसका अगर तुम लिखोगे तो इसका इस axis होता तो 2 by 5 आता 2 by 5 मारे स्वाइर आता कोई दिक्कत नहीं है लेकिन तब आता जब axis यहां होता तो कोई बात नहीं इस axis के रहोट निकालना है तो parallel axis theorem लगा तो यह distance भी हो गया खाटो कर सकते हैं 2 by 5 मारे स्वाइर इसका और parallel axis theorem लगा होगे तो अबीद sa algun इंबी आसके एसे कितने fall学anda आसे इसे म्लटिप्लाइं कर दो बस तो टू रंड। ऑई लगरे ने मारे स्वाइर चायेगे और बाई-व्य है इम स्कॉर यहां पर यह आईगा 2 को अंदर ले जाओगे, तो 4 by 5 MR square, और यहां 2 जाएगा तो 2 MBA square, 4, 4, 8 MR square, 8 MR square by 5 plus 2 MBA square, radius आद A दिया है तो 8 MBA square by 5 plus 2 MBA square, यह रहा आपका जवाब D समझ आए है बेटा? समझ आए है बेटा? हाँ, yes, D is the correct answer, very good very good, बहुत बढ़ी है, D is your correct answer D is your correct answer, बस थोरे से सवाल और बचे, बस ज़्यादा सवाल नहीं बचे rectangular plate का moment of inertia पे हम पहुँच गए, थोरे से सवाल और बचे है ना, उसके बाद हम आपको break देंगे, बिलकुल 20 मिनट बाद हम break देंगे, 20 मिनट का माना टार्गेट है, moment of inertia गरदा उड़ा देते हैं, अब देख सवाल, find the moment of inertia, of a ring, shown in a figure, about an axis AB, इस axis से, इस ring का moment of inertia निकाल के दिखाओ तो मान जाओं, solid और hollow ना दिया हो, और simple solid sphere लिखाओ, तो solid sphere लेंगे, uniform sphere लिखाओ, तो solid sphere लेंगे, cell लिखाओ, तो hollow sphere लेंगे, cell लिखाओ, तो hollow sphere लेंगे, ठीक है, चलो, यह बहुत सुंदर सवाल है, सुनना अच्छे से, अब तुम अगर, इस axis के बाद, moment of inertia निकाल रहे हो, आईए भी, center of mass यहाँ पर है, हाँ, और इस axis, जो कि center of mass and parallel to the plane है, उसका moment of inertia तुम अगर निकाल लो, तो क्या parallel axis theorem यह कहता है, जहाँ पर D यह हो गया, कि यही तो parallel axis theorem होता है, तो सर एक बात बताओ, ring यहाँ रख दोगे, और कई और से जाके moment of inertia से निकालोगे, हाँ मेरी मर जी, क्या मैं इसा नहीं कर सकता हूं, यह स्कॉयर है, और एक massless rod ऐसे लगा दिया, और बोलूगा कि इसको मैं गुमा रहा हूं, ऐसे, कुछ भी, ऐसे ऐसे गुमारों, ऐसे यहाँ पर रिंग चिपका दिया, बोला ऐसे गुमाऊंगा, ऐसे गुमाऊंगा, और रिंग यहां रख दिया, यह massless rod ऐसे ring यहां रख दिया, और ऐसे गुमारों, कहीं भी axis ले जा सकता हूं, जरूरी है क्या की, axis हमेसा body के अंदर से ही पास करे, जरूरी है क्या की, axis हमेसा body के अंदर से ही पास करे, नहीं, नहीं, तो बताए, इस ट्रेबर आप, moment of in-ness निकालता हो, यह आपको पता है MR2 4 होगा हां क्योंकि परलेल तो प्लेन है अच्छा रिंग है रिंग है तो 2 होगा डिस्क होता तो जवाब आएगा 3 MR2 2 बदर चमका की नहीं चमका बदर चमका की नहीं चमका है वहुत बढ़िया 8229 4 identical thin rod each of mass M 4 identical thin rod h of mass M square frame square frame a square frame moment of inertia of this frame about an axis through the center of the square and perpendicular to the plane ये निकाल दिया हाया मने passing through the center and perpendicular to the plane already done already done next AIPMT 2011 the moment of inertia of the thin is uniform rod of mass M and length L thin uniform rod of mass M and length L about an axis passing through its midpoint and perpendicular to its length is I naught ये चोटा सा not है यहाँ पर गोला कि center of mass से उसका moment of inertia passing through center and perpendicular length of rod is I naught ये तो होता है M L square by 12 लेकिन उसने I naught दिया this moment of inertia about an axis passing through one of its end and perpendicular to the length one of its length as a and perpendicular to the length one of end and perpendicular to the length ये क्या होगा सब M L square भी 3 होता लेकिन M L square भी 3 कही option में नहीं है इसलिए नहीं है नहीं है बेटा कि हमें parallel axis theorem यूज करके निकाल ला है यह हो जाएगा L by 2 तो आप लेंगे लिखेंगे आई यो बराबर ICM plus M D square ICM M L square यूज नहीं करना I naught दिया है M length हो by 4 distance से axis पास करा तो इसके about moment of inertia क्या होगा बताओ फड़ा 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 करो बेटा मजा आजाएगा calculate करो मजा आजाएगा moment of inertia इस axis के about moment of inertia मजा आजाएगा अब बहुत असान है इस एंड के about हमें पता होता है अगर मान लो यह ओ मानते हो यह मैं O-S-M मान लू तो पहरे लेक्सित्रम लगा देंगे दुनों किस परफ तो यह होजाएगा इसके बाउट ज्यादा होना चीज़ तो I O-10 बराबर I O plus M L square by 4 और I O-10 होता M L square by 3 M L square by 3 बराबर I O plus M L square by 4 तो यहां से मिल जाएगा आई ओ बराबर M L square by 3 minus M L square by 4 यह जाएगा तर्टी बार चामें सेक्ते M L square by 12 लवा रहा है यह तो है पहली बार है दोबारा नहीं खून है मेरा फवारा दोट पहुचाती है मेरे दिल को मैं इंसान हूं आभारा नहीं कि वह तो यह इंसर आहां इंसर गलत आ रहा अचा क्या गलती है बतां क्या गलती है बताओ गलती गया है मैंने parallel axis theorem गलत लगाए क्या येस हमने parallel axis theorem का concept ही गलत लगा है क्यों भई parallel axis theorem का concept गलत ही हुए क्योंकि parallel axis theorem तभी लगता है जब एक axis center of mass से पास कर रहा हूँ एक axis अगर center of mass से पास कर रहा है तभी आप parallel axis theorem लगा सकते नहीं तो नहीं लगा सकते ओरे हाँ यार ये तो बात ही भूल गया था हाँ तो i cm is equal to sorry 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 i o is equal to i cm plus md square लिख सकते हैं तो यह हो जाएगा ml square by 12 plus m अगर end से ly4 है तो यह भी ly4 हो जाएगा ly4 का whole square यह सही जवाब आएगा अच्छा सर वैसे भी यहापे ly4 का whole square करोगे तो ml square 16 आएगा आपने यही गलत किया था ओहो तो भी यह गलत आएगा यह मेरा printing mistake हो गया था क्योंकि मुझे पहले से बताते ही गलत ही है तो गलत में और गलत कर देगा तो क्या ही फरक परता है गलत तो गलत होता है तो याद रखिएगा घृच क्या याद रखना है एक रोटेशन एक सेंटर ऑफ मास से पास करना ही चाहिए तब ही आप अभी आप पैरलल एक्सिस तूरम लगा सकते नहीं तो अब पैरलल एक्सिस तूरम नहीं लगा सकते हैं मतलब यह पैरलल एक्सिस तूरम लगाई ही मैंने गलत है पैरलल एक्सिस तूरम में कोई भी दो एक्सिस नहीं ले सकते आप जो एक दूसरे के पैरलल हो पैरलल एक्सिस तूरम में एक एकसिस सेंटर अफ मास से पास होना ही चाहिए, एक सेंटर अफ मास से पास होना ही चाहिए, प्र इदेंटिकल थिन रोड, इच अफ मास M and लेंद L, are joined to form a square frame, moment of inertia of this frame about an axis, passing through one corner and perpendicular to the plane, passing through one corner and perpendicular to the plane, अब सुन ध्यान से, ये चार रोड मिला के मैंने system बनाये, and perpendicular to the plane, इस से पूछ रहा, अब सुन, जादा इसमें बकलोली नहीं करना, क्या तुम्हें ये वाला moment of inertia से याद है, passing through center and perpendicular to the plane, ये तुने निकाला था अभी-अभी, पता याद है कि नहीं है, नहीं याद है, तो निकालना, वैसे अभी-अभी आपने निकाला है, 4 ml square by 3, 4 ml square by 3, तो हम यहाँ से इसके पूरे सिस्टम का जो center है, उसको हम center of mass बोल देते हैं, या कुछ भी, ओ ही बोल चलो, ओ बोल, ये o dash हो गया, तो क्या मैं यहाँ पे parallel axis theorem यूज कर सकता हूँ, पूरे सिस्टम का ये center of mass है, हाँ या ना, पूरे सिस्टम का ये center of mass है, हाँ या ना, तो मैं लिख सकता हूँ, i o dash बराबर, icm पलस 4 mda square, अब बताएं यहाँ पे 4 mda square क्यों लगाया, क्योंकि जब भी मैं, जब भी मैं moment of inertia लिखूँँगा, जब भी मैं moment of inertia लिखूँगा, parallel axis theorem के लिए, तो मैं लिखूँँगा, icm, क्या है ये, क्या है ये, center of mass, पूरे system का center of mass है, moment of inertia, plus mda square, लेकिन इसमें system का mass क्या है, system का mass तो 4 m है, तो 4 m लिखना पड़ेगा, यह हमने निकाला था, 4 ml square by 3, plus 4 m, d की value बोल, तो d की value हो जाएगा, l by root 2, यहां रख दे, l by root 2 का whole square, बेटा, जब धंग से solve करोगे, तो यह आ जाएगा, तुम्हारा, नीचे 2, तो 2 आ गया, तो यह काम करें, चार से 2 cancel करें, तो उपर 2 आ जाएगा, तो 4 ml square by 3, plus 2 ml square, 3, 2, 6, 4, 10, 10, बटा 3 ml square, बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है, एक सवाल और इसमें पूछा जाता है, कि हमने क्या किया, square frame ले लिया, क्या ले लिया, square frame ले लिया, और इसका moment of inertia, एक diagonal से निकाल दी, ऐसे, यह बताओ, इसके about moment of inertia क्या होगा, passing through center of mass, passing through center of the system, and about one of its diagonal, about one of its diagonal, अब कैसे निकालोगे, अब सुनना अच्छे से, बढ़िया सवाल है, क्या यह वाला angle 45 होगा, हुआ, तो ऐसा हम नहीं नहीं कर सकते है, कि हम ये माने, कि एक rod है ये, और ये rod, इस axis से 45 degree angle बना जया हो, और ये rod will be 45 degree angle बनाए हो, क्या हम लिख सकते है, moment of inertia, अब और 4 into, एक रोड का मुमेंट ओक्रींट्स यहाँ फोर run 2 एक друзья का मूमेंट ओक सब्रोड़ करेंगे शेल थी तो फॉर्मूला होता है और यहां से इंगल दिया है तो पर्पेंडीकुर्लरएफेक्टिव कंपटिरम नंट होगा सॉसाइट स्क्वाइब समय कॉश्ट quick forward भी बराबर होती है तो 4 ml square by 3 into यह square है तो वन अपन रूट टूक्ल इसकार वन अपन टू आएगा तो यह आएगा 2 ml square by 3 यह आपका आया है जवाब एक बात बताऊं अगर मैं इसको दूसी तरीके से कर दूतो देखना है मरिस्टार अगर मैं ये बिना concept लगाए मैं ये concept ही use ना करूँ और मैं direct कर दूँ तो सर एक्च्छल में यही concept होता है direct कैसे कर दोगे है मैं स्टार हो क्या हाँ मेरा ही नाम है कर दू कर दू direct कर दू direct अभी अभी तुमने देखा कि ऐसा axis ऐसा axis जो इसके center से and perpendicular to the plane पास कर रहा हो उसके about moment of inertia हमने देखा था इस o से ml square by 4 ml square by 3 ये निकाला था भी हाँ ये तो बड़ा आसान है इस center से हमने निकाल दिया था जो perpendicular to the plane है अब मैं क्या कर रहा अब मैं क्या कर रहा दो axis ऐसा बना रहा हूँ क्या ये वाला axis दूसरे color से बनाने मुझे क्या ये वाला axis और ये वाला axis plane के parallel है और perpendicular to each other है हाँ से square के case में ये अगर x axis मानते हो ये y axis मानते हो तो ये दो एक दोसरे के diagonal से पास करें दो डाइगोनल से पास करें तो perpendicular हो गया and parallel to the plane हो गया हाँ और ये है passing through center and perpendicular to the plane ये parallel है ये parallel है और ये perpendicular है क्या हाँ आप्वियसी बात है कि ix plus iy बराबर होगा 4 mls square by 3 तोरी 4 mls square by 2 ix plus iy दोनों बराबर होगा कि दोनों डाइगोनने ली तो है तो ये हो जाएगा 2 ix बराबर 4 mls square by 3 ये 2 से 2 कटेगा तो ix बराबर आगया 2 mls square by 3 बोले हां क्या आया है 2 mls square by 3 क्या कहते हो रामलाल तुमको समझ में आया कि नहीं यह तो है भाई साब यही तो है पर पर पेंडीकुलर एक्सिस्थूरम यही तो समझा है कि दो एक्सिस पासिंग तुरू प्लेन करकले सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब इन दोनों और इसके प्रेंड के बपेंडीकुलर ऊब भी तो खतम का नहीं इसके अधा कर दो इंचर दो शटाइब है अरे याद कर डिस्क में स्वारें में हो आप स्कोरा पिस्माइश क्षें ज्पर अंदी में हो गार पारों बाई और क्या बताkey और आ यारो मेर्य और क्या बतारा झारा हूं कि यहार को अधै है एक है आहीयोर है को लिख हैगा ला अधि शॉले है ले test अगर नहीं वह आना तो बहुत मारूंगा यहीं पे, यह करके दिखा, फिरी अइदेंटिकल सॉलिड स्फेर इच अब मासे में एडियो सार, प्लेस ना कॉंटेक्ट, गॉंसीडर एक्स एक्स एड विच इस पासिंग तो इसेंटर आप तो इस्फेर आसो इन फिगा, कीए तो आउट इनार इस फिर का निट मोमेंट और सी निकालना, स्फेर कैसा है सॉलिड, स्फिर कैसा है, सॉलिड एकनकर निकात बानू, यह करके दिखा, कहां तीन होगा tooni होगा भैई, कहां, तो तीन ही तो लिखा ए आरे यह इस लिप आप पेन है इतना तो बच्च्चा अभी समझता है तो नहीं समस्ता गया चोटी बच्ची है गया यहां तो इसका फिल नहीं आया अरे भाई साब बोल तीन रहा था लिख में गलती से दो दिया वह पें कभी स्लिप कर जाता है अब मैं तो कह रहा हूं कि मैं इस तीन लिखता हूं ऐसा बोल कि अजमी से टीन का डिफ्सट चेंज से एससे तीन लिखताा अब और पणिकभी से लिग देता हूं हमेंसे भी अग्षिक आई दो कैसे लिखते हो मैं नहीं बताओं गाल बताओं गांगए घिंतीं सिखाने थोटें आ आओं मैं से लिखतां तीन अब चल करके दिखा अब सू तो सर इसका मुमेंट अफिने से तो एक बार सॉलिड है तो टू बाइफाइव एमार स्कॉर प्लस टू बाइफाइव दो तो यह आज़ेगा दो तो आज़ेटी आज़ाएगा हां और तीसरे के लिए क्या करो क्या करोगे करके देखा आज़ेयर अश्यक्ति आज़े यहां रख दो गातों गया तीसरे के लिए कि आखरो बता तो तीसरे के लिए कर सकते गया यहां से डॉट एट लाइन ऐसे खीच लेते हैं इसके बाउट जो इस एस एस स्पेर का सेंटर ओफ मास है व्में पता है 2 x 5 mmR², हाँ, प्लस इस एक्सिस से मुझे एक्चुल में निकालना है, तो यह परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगे, लेकिन यह होगा कितना, यह होगा कितना, प्रान निकल जाएगा तेरा, यह होगा कितना, md² तो तू लिख ले, लेकिन यह जो d है, जो इस एक्सिस, जो इस एक्सिस, और इस एक्सिस के बीच में आएगा, वो कितना होगा, तो भाई साब, बड़ा आसान है यह बनाना, क्योंकि आप यहाँ पर कह सकते हैं, कह सकते हैं, कि सर यह, यह और यह कुलेटरल ट्रेंगल बन और यह रेडियस आर, तो हाइड जो होगा न, डी, वो इसका पर्पेंडिकुलर कंपोनेंट होगा, रूट 3 इंटू, टू आर बाई टू, तो सर यह स्टू से टू कट जाएगा, यह रूट 3 आर आएगा, अब रूट 3 आर का होल स्कॉयर रखोगे तो 3 आर स्कॉयर आएग तो 3 आर स्कॉयर तो यहां से नीचे 5 पांच यह 15 और 6, 21, 21 वाई 5 इमार स्कॉयर हाँ, बताव मजा आया कि नहीं बेटा, मजा आना चाहिए, मजा आना चाहिए, बताव सवाल करके कैसा महसूस हुआ, एकदम नया पन आया कि नहीं है, देखो, एक आर रेडियस का सॉलिड अगर तुम यहां से एकसिस पास करा देते हो, तो इस दो का तो निकालना बहुत असान हो गया, लेकिन इस तीसरे का कैसे निकालोगा, तो तीसरे का उसके खुद के सेंटर से में पता है, और हमें यह वाला परपिंडिकुलर डिस्टेंस है, यह से निकालेंगे तो इसका से इसका सेंटर इसका सेंटर मिला के को लेटरल ट्रेंगल वना, यह होगा तुम्हारा 2R क्योंकि यह रेडियस यह आर है, यह साथ डिगरी है, तो यह डिस्टेंस हम आहां से निकाल सकते हैं, इस स्फेर का इसके अबाउट पता है, तो हम इसके अबाउट जो तुम्हारा XX- इसके लिए, इस स्फेर के लिए हम पैर्लल एक्सिस थिर्म लगाएंगे, तो हम डि बरावर 2R ली था, नहीं बेटा, यह एक्सिस है, यह तुम्हारा एक्चुल में एक्सिस है, जिसके बाउट तुम्हें चाहिए, और इस एक्सिस से तुम्हें पता है, तो प्रपेंडिक कर देखते तुम्हारी को स्थिक नीट में कुछ भी नहीं नहीं आएगा सवाल का लेंग्विज नहीं आएगा जो की यहां है जो कि पिछले सवाल में भी था उससे पहले भी था और अभी भी इसको करके दिखा आइच प्कुर आफ्य कर के दिखा 4 identical uniform rod each of mass same length L are joined to a common point O as shown in a K moment of plains of the system about in a x is passing through O and lying in the plane of the rod lying in the plane of the rod lying in the plane of the rod drauf about in a x is O and lying in the plane of the rod इसी प्लेन से पास करहा है मतलब रॉड का चार रोड जो और है इस रॉड और इस रॉड में एंगल जॉड साथ डीगरी का और एक्से उसी प्लेन में ही है हां छो डॉलेnd मे रख की इसको ऐसे खुंब हा रहे हैं अच्छो क्योंकि उस एक्सिस से चारो रोड एक जैसे रखें एक रोड का मुमेंट ऑफ निसी आएगा एमल स्क्वाइर भाई थिरी क्योंकि एंड से दिया हुआ है प्रेंगल में हम ले लेते हैं मेल स्कुराइर थिरी और से सक्वाइर थिडिए परिंडिकुलर इस एक प्लेंड में तो यह एंगल्य एक परिंडिकुलर ने है यह प्लीन में फोर्प एमल स्कॉयर भाई थिरी कॉसट जाए गरूठ त्री भाई टू तो तो ठीट करूठ रूट थिए चार आए गने ची इन तूनुओ सुस्टम मैं समझाता हूँ सुनू यह रॉड है कि यह रॉड है है मैं कि एक से इंगल 10-40 मोत शो सब्कुल सही बात है वह आपकी अंडरेस्टेंडिंग है सब कुछ आते हुए सवाल नहीं कर पाएंगे एक रॉड यह ले लिजे बस यह एक सब्सक्राइब के एंड से सिंटर पास कर रहा हूं हमें इस रॉड का वाई एक्सिस के बार मुविंट ओफ निकाला ही तो वने निकाल के दिखा है एक का तो हो जाएगा दूसरे कैसे करेंग जैसा यह वैसा यह और क्या वैसा ही तो रखा है कि इसी प्लेल में तो ऐसे रखा अब एक रॉड यह और एक रॉड यह थोड़ा सा इमेजनेशन चाहिए थोड़ा सा इमेजनेशन चाहिए इतना तो करा दिया भाई ml square by 4 3 ml square by 2 कैसे निकाल रहो भाई कैसे निकाल रहो भाई मेरे इसका आएगा एक का आएगा ml square by 3 क्योंकि end से है और ये वाला component लेंगे तो 30 degree बना रहा तो इधर cause वाला component y के perpendicular x आएगा एक सुरा ये plane बन रहा देखो ये x-axis है ये y-axis है पूरा और रोड ऐसे रखा है ये ऐसे y-axis के बाट गुमेगा y-axis के बाट रोड ऐसे से गुमेगा ये इंगल तुम्हें 30 दे दिया सिंपल सी बात है तो एक का निकाल के 4 से multiply करो कि चारो रोड उसी तरीके से रखा है समझ आया है चारो रोड उसी तरीके से रखा है समझ आया है अब चलो रेक्टेंगुलर प्लेट का moment of nation निकाल के दिखाते है रेक्टेंगुलर प्लेट का हां जिसे मानलो बेटा एक रोड है ये जिसका मास है ठीक क्या ये एक रोड है जिसका मासे में एक और रोड है जिसका मासे में एक और रोड है जिसका मासे में एक और रोड है जिसका मासे चो कि एंड की अबाऊट का मोमेंट ओफिनिस से क्या होगा अंड के अब आउट एक रॉड खा मोमेंट ओफिनिस से सिर्फ एक का पूछ रहाओ एक का बता ज्या मोप्वेंड हो है और अंब चार mad tarde rest मुँमें और इसे क्या है एक रोट मेंट का मुमेंट सीने पयाई जो के आठाअ ये Egypt अच्छा में क्या करता हूं इसको इसके साहं चिपका देता इसको भी चिपका देते हूं तो इस टोटल सिस्टम का मोमेंट ऑफिनेर से क्या हो जाएगा तो टोटल सिस्टम का हो जाएगा चार एमेले स्कॉएर भाई थिरी और चारों मिलके क्या एक रेक्टेंगुलर प्लेट बन गया इसका लेंथ कुछ एल हो गया और एक का विर्थ बील हो गये तो यहां से यहां तक विर्थ यह टोटल हो जाएगा मालो टोटल मालो कुछ भी ओगया तो इस पूरे सिस्टम का चारों मिला के तो मुबेंट ऑफिनेस हमने निकाला है तो प्लेट का मास कितना है सर एक रोड का एम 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 तो सर यही तो आपका प्लेट का मास होगे एम डैस तो प्लेट के मास को एम डैस रख दो लेट के मास को एम डैस रख दो तो यहां एम डैस एले स्कॉर भी थ्री मतलब यह हुआ कि जो रोड का मुमेंट ओफ इनर्शिया होता है वही प्लेट का होता है जो रोड का मुमेंट ओफ इनर्शिया होता है क्या वही प्लेट का होता है mode and plate ka moment of inertia same इसımızı निभी लेमें बनाकि दिखातू, देखो मैं बनाकि दिखातू हूं, यह तुम्हारा ROY है, यह है, अब तु देख, अब तु देख, यह मुमेंट अवे रौड है, यह रौड है, हाँ, बदा मुमेंट अवे अवे रौड है, सर MLS कर विद्धिरी, अब मैं क्या कर रहा हूँ ध्यांस देखना, मास को इस एक्सिस के बाउट फैला रहा हूँ, क्या जब मैंने इसको फैला आया, तो एक्सिस पर आगे लिटा दि सब्सकोर Wow के लिग graphics 5 पिसमास को फैला रहे हो फिसाप और मेड़ा स्जेंज नहीं होगा नहीं कि ऐसे ध्यूता मास्सेंaat Solarisa changing को आखर के प्रसाइब के दिखातों मास् craft ऑनति इस जेंडी के थया ना आकर के दीखातों देखना मजहाएगा देखना यह ररॉड यह अपना शुन सादो मास फ्याल होग देखना बता मुमेंट और विश्रचेंज होगा की भूगा jeśli नहीं उह नहीं पर एकषिस को तो सेंटर रोड के सेंटर ले आहिए प्रऴुक्त अब मैं मास को इस तरीके से ले जा रहा हूं बता मुमेंट अफिने साथ चेंज होगा की नहीं कि मुमेंट अफिने साथ चेंज होगा एक्सिस यहां है रॉड यहां है मुमेंट अफिने साथ चेंज होगा सर अब बता मुमेंट अफिने से चेंज होगा की नहीं और प्विस्टी बात है सर यह मांस तो धीरे धीरे एकसेश के पास आ रहा है मोमेंट अफ़िश से चैंज होगा सर बताओ कि ओमागो चुरू फिजिक्स अब बताताम मोमेंट फिजिज जी रहे हो गया ऐसा नहीं है कि हम रॉड को इधा तो ले जा तो मुमेंट फिजिज निई होगा देखो ना चेंज होड़ा की नहीं हो रहा लेकिन लेकिन अगर मैं मास को ऐसे खोलूँ ऐसे ऐसे खोलूँ ऐसे खोलूँ तो मास को मैंने क्या किया क्या एक्सिस से दूर ले गया क्या नहीं एक्सिस से दूर तो नहीं ले गया देखो मास ऐसे रखा है मास ऐसे रखखा है, अब मास को मैं ऐसे खोलू, क्या मैं मास को ऐकसिसां से दूर ले जा रहे हूं? एकसिस के पास ला रहे हो नहीं? क्या एकसिस पर inclined क्या? रहे हैं? यह तो rod जैसा ही distribution उपर फैल गा एकसिस परूष परूश पए. प मास पास बढ़ छाएंगगा, तो किस चीज पर डीपेंड नहीं करेगा, के एपर की बीपर बता इसटी पर डिपेंड नहीं करेगा एपर की बीपर सर डेकू अगर आप इसको व्यला के ए बढ़ाओगे तो मासइक जाएगा मुमेंट अवन्य से डिपेंड नहीं करेगा और इसके अबाउट जो आपका मुमेंट आफ इनर्सिया होगा वोगा वन बाइटी एम ए स्कॉयर बता मानता है कि नहीं मानता अब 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 दम नहीं चरम सुक्य अनुबूती हुई की नहीं हुई साहब प्लेट का और रॉड का मुमेंट आफ इनर्सिया बिल्कुल सेम होता है इस हिसाब से अगर आप इस एक्सिस के बाउट देखोगे तो आप ऐसा कह सकते हो कि एक जो रॉड का मुमेंट आफ इ इसने सुपर नीचे गया है तो बेजरूद करेगा तो बताओ के इस रोट का मौमेंट का मुमेंट ऑबिट का मुमेंट आफ इनर्सिया इस रग्टेंगुलर प्लेट का मुमेंट आफ इनर्सिया होंता वण बॉन वाइट मैड़ अइंबे स्कोर म्űडर भाइट क्या येस बेटाब, येस लो, सर, अब इस तरीके से अगर आप करा ही रहे हो, तो एक बात बताओ, अगर मैं ऐसा एक्सिस बना लूँ, ये स्कॉयर प्लेट है, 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 इस स्कॉयर प्लेट का मोमेंट ओ इनर्शी या, पासिंग त्रू सेंटर ओप मास और पर्पेंडिकुलर तो प्लेन गया होगा पासिंग त्रू सेंटर ओप मास और पर्पेंडिकुलर तो प्लेन पासिंग त्रू सेंटर ओप मास और पर्पेंडिकुलर तो प्लेन यह साइड लेंटल है इसके वह आता है निकालना अभी तो निकाला है इसके वाउट यह और जैसा यहाइस एस रोड जैसा यह घूगा तो सर्व हमें पता है कि इस axis के बाउट होगा ML square by 12 इस axis के बाउट होगा ML square by 12 ये तुम्हारा IY हो गया ये तुम्हारा IX हो गया तो perpendicular axis थूरम लगाओगे तो तुम कह सकते हो कि अगर ये Z axis है perpendicular to the plane तो IZ बराबर होगा ML square by 12 प्लस ML square by 12 यह हो जाएगा, ml square by 6, this is moment of inertia of the square plate, perpendicular to the plane, and passing through the center of mass, perpendicular to the plane and passing through the center of mass, yes, perpendicular to the plane and passing through the center of mass, अच्छा, हाँ, तो अगर मैं आप से पूछू, कि क्यूब का moment of inertia क्या होगा, भाई साहब कहां से कहां पहुचा दिया, अब तू देख, बेटा, feel, feel, कही लोगा ऐसा पूछ सकते हैं, सवाल नहीं आएगा, नीट में क्यूब का, आ सकता है, क्यों नहीं आएगा, खूब सारे सवाल, conservation of angular momentum बने, अब अगर मैं तुम से पूछू, एक क्यूब है, solid cube, solid cube, of mass same and side length, इसका moment of inertia, इस axis के बाउट क्या होगा, सोच के बताओ, क्यूब का moment of inertia, साब क्यूब का, क्यूब का moment of inertia स्याओ, नहीं समझा रहा है, एनिमेशन देखो, जो मैंने बनाया है, ध्यान से देखो, एक plate है, इसका तो MLS square V6 होगा, इसका भी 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 M मैं मास एम माल लेता हूँ सबका मास माल नो में ने में बोल दिया मेले स्कॉर्प फिसक्स होगा इसका मुमेंट विने से मल क्रेशिक्स होगा कि हाँ प्यारे लाल रादा मोहन इसका मुमेंट उफिनेस्टि यह। स्कर्षा कर्षा साइड लेंद्द का एल्ए थैमिल इसकर वेиком पर थैं कुप नौ्ट कुम विन्ट शुक्स होगा यस एक क्यूब का मॉमेंट ऑफर я के इस के क्यूब का मॉमेंट ऑफर अजशी हाओ एम अल स्कुर्वाइग सिक्षा होगं बिल्कुल सर आप कहे रहो इस क्यूब का मोमेंट आफ इनर्सिया जिसका साइड लेंद एम है और मास में उसका मेले स्कॉर बेशिक्स होका हाई क्यूब का मेले स्कॉर बेशिक्स हो आज बताओ रादेलाल मोहन प्यारे कैसा एणिमेशन है फिद आया की नहीं है अगा कि विल के सथा अब मुमंट आवंगा मुमंट oven fod प्रफॉघ स्कॉर्प मास एंड़ ए जिल्प है अच्छा एजलेंथे एवाउट वोनव इट्स डाइगोनल स्क्वायर प्लेट का मुमेंट ओफ इनर्सिया एक डाइगोनल से पूछा है घबराना मत बिटा मज़ा जागा सवाल करने हम घबराना मत इससे पूछा है चिंता मत कर एक बात बता तूबस सैंस यह तू यह कह सकता है जितना मुमेंट ओफ इनर्षिया इस के वाउट होगा उतना ही मुमेंट ओँख से इस के वाउट ओगा और स्कॉर होने वैसे यह परफेंडी कॉलर है हाँ और Ix plus Iy बराबर Iz हो सकता है अगर Iz तुम इससे perpendicular to the plane लोतो अगर इसको perpendicular to the plane बोलोगे हाँ और ये तो तुमने भी निकाला कि ML square by 6 है और ये diagonal ये diagonal बराबर होंगे तो सर 2 Ix होगा तो सर Ix बराबर आ जाएगा ML square by 12 सर लेकिन एक square plate का moment of inertia passing through center of mass and parallel to the plane हमने निकाला था जो diagonal से पास नहीं कर रहा तो सर ये आया था ML square by 12 और आप कहे रहोंगे अगर एक्सिस diagonal से भी पास कर जाए तो भी आयागा ML square by 12 ये तो पहलेल एक्सिस थुरम से निकाला है भाई तो IIT वालोंने की मान लोग की square plate लेते हैं square plate लेते हैं square plate लेते हैं मज आ जगा सवाल करने हैं वाई सब बोला था मैंने 50 लेकिन मैंने 50 से ज्यादा सवाल moment of inertia पेकरा दिये अब देखना उसने बोला कि कोई एक्सिस है है कोई एक्सिस है है एक्स एक्सिस और यह वाई एक्सिस यह वाई एक्सिस है यह वाई एक्सिस है और सेंटर से सेंटर से यह एक्सिस पास कर रहा है पैरलल टुद अप्लेन center से yi axis pass कर रहा है parallel to the plane sea yi axis pass कर रहा है parallel to the plane जो कि x axis teta angle बना रहा है parallel to the plane तो इसके about moment of NEAR से माले Legacy मालो theta angle पे i theta तो i theta का graph theta के साथ क्या होगा i theta के graph theta के साथ क्या होगा то i theta का graph theta के साथ यह बनेगा मतलब इस axis को आप इस एक्सिस को आप यहां रखे तो बताएं मोमेंट ओफ इनर से क्या आया था इमानदारी से बताईए और इसी एक्सिस को अगर आप घुमा के ऐसे कर रहे हैं और डाइगॉनल पे लिया तो में लस्कोर भारा ऐसे कर देंगे तो में लस्कोर यहारा यकीन बानिए किसी ठीट पर रखके काई भी माली यहां पर ठीटा पर रख लेते हैं इससे पर्पेंडीकुलर एक एकसि लेके और यहां पर प्लेंगे जो पर प्रपेंडीकुलर आएगा उसके साथ पर थिवरम लगा सकते हैं मतलब यहैं मतलब यह समझने वाला यहां पर तोड़ा लॉजिक लगाना है कि डाइमींटर के बाउट में इसके बाउट इसके बाउट इसके बाउट इसके बाउट किसी भी एंगल प्यासे एक्सिट में घुमाता जाऊंगा मुमेंट ओफ इनर्से इसके प्लेन और सेन्टर ऑफ मास से महां से रहेगा बताओं मज़ें आए कि लिए अपने ऐसाँ यह अच्छे मॉडूल में कीटाब होता है और हंडेड पर्सेंट बच्चे इसको पूछते हैं हां इडर पर्सेंट बच्चे हिसको पूचते हैं किसी सिस्टम से छोटा डिस्क से एक बरे डिस्क से छोटा डिस्क कट करते हो, from a disk of radius R and mass m, a circular hole of radius R, whose rim passes through the center is cut, देखो, a disk of radius R and mass m, एक डिस्क है, जिसका radius R है और mass उसका m है, a circular hole of diameter R, R diameter है उसका, मतलब उसका radius क्या हो जाएगा, radius हो जाएगा R by 2, टाइमिटर आर, whose rim passes through center is cut, whose rim passes through center is cut, यहां से एक ऐसा disc cut किया है, जिसका circumference इसके center से pass कर रहा, जिसका circumference इसके center से pass कर रहा, वो काट के हमने बाहर निकाल दिया, तो इस system का moment of inertia मेरे से पूछा है, इस axis came out, इस axis came out, then find moment of inertia of the remaining part about the disc, perpendicular to the axis passing through its center, क्या करोगे, तो remaining part का जो moment of inertia होगा, remaining part का जो moment of inertia होगा, वो होगा, complete ring, और रिंगे डिस्क, complete disc, disc minus removed disc, removed disc, about oh, removed disc जो यह है, उसका moment of inertia होगा, और जो complete disc था, complete disc था, उसका moment of inertia होगा, तो complete disc का moment of inertia होगा, MR square by 2, complete disc का moment of inertia है, इस axis के about क्या होगा, MR square by 2, minus, removed disc कौन सा है, तर यह वाला removed है, इस removed का, हमें किसके about moment of inertia से देखना है, तो सर पूरे system का इसके about देखा है, remaining part का इसके about आएगा, तो remaining बराबर total minus removed part का इसके about देखना है, लेकिन removed disc तो यह बनेगा, इसका center of mass इसके खुद के center से निकालना easy है, उसके बाद हम इस दोनों में parallel axis थुरम लगा देंगे, ठीक है, तो एक बात बताओ, अगर radius आधा काटोगे, तो कितना mass कटके जाएगा, सर, mass तो इसके area में distributed है, अगर pi r square का mass m है, तो pi r square by 4, radius आधा तो area 4 होगा, तो इसका mass area one fourth कटके जाएगा, तो इसका mass m by 4 होगा, क्या यह तुम समझ रहे हो, क्योंकि mass कहाँ है, area में, तो यह हो जाएगा half mass m by 4 into radius r by 2 का whole square, क्योंकि इसका radius क्या बनेगा बेटा, इसका radius है r by 2, diameter r, तो radius r by 2, तो यह तो आपने लगा दिया, removed part का scale out, फिर m d square कर दो, तो mass बोलो क्या है, m by 4, और d बोलो क्या है, r by 2 का whole square, r by 2 का whole square, यह आएगा, इसको लिखेंगे बेटा हम, m r square by 2, minus, जहान से देखिए, यह हो जाएगा 16, यह हो जाएगा 32, तो यह हो जाएगा m r square by 32, minus m r square by 16, क्योंकि दो का whole, उसका 4 चाच चुका 16, दो कल उसका 4 चुका 16, 32 ही आएगा, तो sir, 32 अगर हम LCM ले ले, 32 LCM ले ले हम अगर, तो यहाँ आजाएगा आपका 16, minus, 32 है तो एक और यह आएगा 2, minus 2, 16 में से तीन जाएगा, तो तेरा बटा, 32 से m r square, तेरा बटा, 32 से m r square, b is your correct answer, यह समझ आया, रोजिन पार्डिन रोड़र रवीट, क्या आपको यह समझ आया बहुत अच्छे से, 13 by 32 m r square, अब मैं आपको बता देता हूँ, बता देता हूँ, जिससे pi r square, complete पूरे disk का mass m था, तो एक unit area का mass क्या होगा, बच्चे को इसी में दिक्कत आता है, सर, m बता pi r square, एक unit area का mass ही हो गया, अब इसका area क्या हो गया, pi r by 2 का whole square है इसका area, इसका mass हो जाएगा, m बता pi r square, into pi r square by 4, pi r square से pi r square कट गया, m by 4 is your answer, कितना easy है, जितना area कट के जाएगा, उतना mass कट के जाएगा, जितना area कटके जाएगा उतना mass कटके जाएगा और यह हमें formula लगाना है remaining part बरावर complete part minus remote part बस ध्यान ही रखना है कि complete part का escape out और जो removed काटा है उसका भी moment of inertia इसी के बाउट लिखना है हम तो इसके बहुत असानी से निकाल सकते हैं फिर पैरल एक्सिस तुरम लगाएंगे हम रिमूट वाले पार्ट में पैरल एक्सिस तुरम लगाएंगे रिमूट वाले पार्ट में पैरल एक्सिस तुरम लगाएंगे यह है मुमेंट ओफ इनर्सिया का second last question चलो करते हैं second last question बहुत बढ़िया बहुत दिमाग लगा कि खुद मैंने सवाल बनाया है फीक है भई तो करते हैं आओ इसको करते हैं इसको from a uniform square lamina of mass M and side L uniform square lamina square lamina मतलब एक square है यह पूरा पूरा square lamina है जिसका mass M है और side length L है a circular hole of diameter L by 2 diameter L by 2 whose rim passes through the center of the square is cut diameter अगर L by 2 है तो इसका radius L by 4 होगा क्या यहां से L by 4 radius का ring काट दिया L by 4 radius का disk काट दिया सोरी और उसको बाहर निकाल दिया L by 4 radius का और moment of the remaining part of the square about an axis perpendicular to the plane lamina and passing through center mass perpendicular to the plane and passing through center mass इससे पूछा है तो सबसे पहले तो यह बता mass कितना कट के जाएगा सुनना complete इसका area L square का mass M है तो A की unit area का जो mass होगा M by L square होगा तो इसका area हो जाएगा pi radius L by 4 L by 4 का whole square तो M बता L square into pi L square by 16 L square से L square कटेगा pi M by 16 इसका mass होगा तो जो disk काट के बाहर निकाला है उसका mass है बेटा pi M by 16 है clear है? यह देख लो pi M by 16 इसका mass है ठीक है? तो moment of inertia जो remaining part का होगा complete minus removed complete minus removed complete का moment of inertia क्या होगा? तो इस पूरे complete का moment of inertia आएगा M L square by 12 नहीं 6 perpendicular to the plane है M L square by 6 ठीके सर M L square by 6 removed का कैसे निकालोगे? तो removed में है क्या? disk है तो disk का इस O D F से तो मैं लिख सकता हूँ असानी से हाँ बताओ क्या होगा? तो सर half M होगा pi M by 16 और radius L by 4 है तो L by 4 का whole square यह आएगा तुम्हारा disk के खुद के center से लेकिन हमें निकालना इस O से है तो इन दोनों में parallel axis theorem लगा देंगे parallel axis theorem mass pi M by 16 into यह distance हो गया L by 4 तो L by 4 का whole square यह पूरा term बनेगा और जब इसको solve करेंगे आप ध्यान से तो यह कुछ answer आएगा आपका पहला थोड़ा सा mathematical calculation है थोड़ा सा mathematical calculation है यह वाला चीज आपको ध्यान रखना है यह वाला चीज आपको मतलब यह ध्यान नहीं रखना है यह concept आपको ध्यान रखना है whole square की side को touch करेगा कैसे side को कैसे touch करेगा uniform square lamina M mass M length L है इसका length L है a circular hole of diameter L by 2 whose rim passes through center इसका rim इसके center पर पास कर रहा इसका diameter L by 2 है मतलब यहां से यहां पूरा L by 2 है तो radius तो L by 40 होगा पूरा L by 2 है ना आरे हाँ हाँ sorry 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 I am sorry बेटा I am sorry सही कह रहा हो यह total L by 2 है तो इसका आधा L by 2 होगा हाँ ऐसे होगा पूरा सही कह रहा हो sorry एकदम सही पैचाना तुमने एकदम सही एकदम सही सही बोल रहो एकदम सही एकदम सही एकदम सही यह पूरा L है तो आधा L by 2 होगा और L by 2 इसका diameter है यह हो जाएगा L by 4 एकदम सही इसको touch करेगा साइड और सेंटर दोनों को touch करेगा ठीक है अब थोरा सा आपको LCM लेने का part रहे गया क्या LCM आप calculate कर पाएंगे चलो break दे देते हैं कि इतना time हो रहा यह सवाल आप कर लेना बहुत easy है यहाँ पर moment of inertia inverse ratio of diameter आएगा तो यह हो जाएगा D2 by D1 एक बार करना यहाँ पर लिख दे तो मैं ब्रेक ब्रेक वन अब टू आप टू एट फिप्टी तो फिर हम टॉर्क का कहानी शुरू करेंगे करा दिये में आपको कम से कम कर दिये सवाल मेंने मोमेंट ऑफ इनर्सिया में बहुत जौरदार तरीके सब मोच सारे विराइटी मैंने आपको कर दिये यह सवाल कर लिजेगा यह आपका होमवर्क है और ब्रेक अप टू एट फिप्टीन पंदर मेंट का ब्रेक है अनाम से मिलते हैं धन्य बाद आपका बहुत-बहुत कि अभी बहुत कुछ देखना वाकिये तुम्हें कि अभी बहुत याओता से मिलते हैं धन्य गवितिक्त जास विम्हें कर दो नहीं कि अभी और छ्रेक अमगा यह वह आपका इब से जाँ शेखना तो आपका इंपका और लाबसेग। कि अपका बहुत-वत-बहुत सबस्त्स कुम्हें झाल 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 हलो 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 चलो यह सवाल तुमने सॉल्व किया पटापट बता दीजिए क्या यह सवाल आपसे सॉल्व हुआ बहुत असान है कोई खास बात नहीं बहुत असान है अब ध्यान से देखिए आपको दोनों डिस्क का मास सेम है थिकने सेम है डीवन डीटू आर देंसिटी ऑफ दे मैटरियल अब साथ डिस्क ए और बी रिस्पेक्टिवली दिन दा रेशियो ऑफ दे मुमेंट ऑफ इनर्सिया लिखेंगे तो आपको तो मास के टर्म से पता हाफ एं एका रेडियस का स्कॉयर ब मल्टिप्लाई और नीचे पाई से मल्टिप्लाई कर देता हूं उपर और नीचे दोनों तरफ हम पाई से मल्टिप्लाई कर देते हैं तो क्या होगा सर यह तो बन रहा एरिया और नीचे भी बन रहा है, दूसरे disc ऴैयरी, अच्छा, disc जो है न, उसका बोलाए कि, थिकनेस दोनों disc का same है, मालनों, थिकनेस इसका कुछ है x, मुटाई, मुटाई बेटा थिकनेस, वोकर दोनों disc का थिकनेस x है, तो उपर भी एक से multiply लिए और नीचे भी X से multiply करतो हो ये हो जाएगा total volume आ या अच्छा volume into mass क्या होता है density बरावर हम लिक्ते हैं mass upon volume density बरावर हम लिखते हैं mass upon volume तो volume को क्या लिख सकते हैं Sir volume is equal to हो जाएगा mass by density यहाँ पिर इस पूरे वॉल्यूम को लिख सकते हैं, मास बाई डेंसिटी, पहले डिस्क का मास अगर हम M लेते हैं, मास अपॉन डेंसिटी नीचे आ जाएगा, D1, एक मास और था तो मास स्कॉर्ण, यहाँ पर यह हो गया, वॉल्यूम, वॉल्यूम को लिख सकते हैं, मास अपॉन डेंसिटी, तो यह हो गया मास दूसरे डिस्क का, और यह मास अपॉन था, तो M स्कॉर्ण, D2 का स्कॉर्ण, मास दोनों का से में कट जाएगा, D2 वाई D1 इंसर आ गया, D2 वाई D1 इंसर आ गया, बहुत असान है, बहुत असान है, ठीक है, बहुत असान है, एक पर करके देखिए, बहुत है बहुत असान है यह, ठीक है, अब चलते हैं, क्लास के दूसरे पडाओ में, अब हम यहाँ पे, एक्चुल में, रोटेशनल मोशन कैसे होता है, यह समझेंगे, अभी हमने जो सेक्षन कंप्लीट किया है, अब हम रोटेशनल डानमिक समझेंगे, अब रोटेशनल डानमिक को समझने से पहले, हम समझता है, ट्रांसलेशनल मोशन क्या होता है सबसे पहले, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, प्योर ट्रांसलेशनल मोशन क्या होता है if every part of the particle is moving with same translational velocity then object is in pure translational motion अगर कोई ऐसा object जिसके हर point का velocity एकदम सेम हो हर point का object के हर point की velocity क्या हो सेम हो तो हम कहते हैं कि वो जो particle है वो translational motion में है actual में हम आपको दिखाते हैं translational motion कैसे होता है pure rotational motion क्या होता है if every particle of the body moves in a circle of radius r of every particle of the body moves in a circle of radius r center of all the circle center of all the circle lies on a straight line which is called axis of rotation which is called axis of rotation समझ नहीं है न कोई दिख्कत नहीं है यहां समझो मैं तुम्हें समझाता हूँ सबसे पहले तो यह देखो सबसे पहले तो यह देखो बटा एक मिट बस एक मिट रुको यह वाला चीज है यह देखो जिसे मालो यह rod है ठीक है क्या है यह rod है यह rod है अब अगर मैं इस rod को rotate करा हूँ इस axis के बावर तो देखना rotate कैसे करेगा यह rotate कर रहा अगर मैं इसके velocity को थोड़ा कम कर दूँ इसके velocity को मैं क्या करता हूँ थोड़ा कम कर देता हूँ रेस्ट मिला के इसके velocity को थोड़ा में कम करता हूँ ठीक अब देखना मैं क्या कर रहा हूँ पहले तो इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ रोड थोड़ा छोटा कर लिया हमने ठीक है अच्छे दीखे और और इसको स्पीड थोड़ा कम कर दिया अब देखना क्या हो रहा है यह रोड़ क्या कर रहा है इस सर्कुलर पाथ में घूम रहा है तो रोड़ का हर एक पॉइंट एक सरकल ट्रेस कर रहा रॉड का हर एक पॉइंट क्या कर रहा सरकल ट्रेस कर रहा तो क्या हम कह सकते हैं कि रॉड का हर एक एक पॉइंट चर कुलडर मोशंद कर रहा हम और ऊस्रлять का सिंटर और हां रपॉंट के सर्कुलर का ऑए। igator's सर्कुलर पात का सिंटर यहां हर पॉइंट का सर्कुलर पात हर पॉइंट का पाथ कैसा बताओ , दियां हर से सक्षरा्ट का रॉड के हर पॉइंट का पात कैसा है। सफ्राइं नहीं है को मैं तो इपिंद सब्सक्राइब है और ऊसी सर्कल का संद्र का है इए हम पर इंसी को हम कहते हैं ऐख चांद कि आपटेसिन ह Одने डि ऐखेंग अभी एधाझी स्विधकि फोडेसिनak यह है आपका एक्सिस ओफ रॉटेशन, एक्सिस ओफ रॉटेशन है, यह भी एक सर्कूलर पात में गूम रहा है, यह पॉइंट भी एक सर्कूलर पात में गूम रहा है, और हर सर्कूलर पात का जो सिंटर है, वो इसको हम कहते हैं, एक्सिस ओफ रॉटेशन, उसको क्या कहते ह गुम राहती, सर्कुलर न कि रोटेशनल न ये बता रिवातानन फॉलेस, सर्कुलर सक्षाइँ और रोटेशनल न मेम या रोटेशनल न पॉश्त में रोटेशनल पॉश्ते हैं, लेकिन्-अिस न पdersफ कर रहा है तो कई वार यह पूछते हैं ओधे रहों कि 2 wr is the difference between circular motion and rotational motion circular motion क्या होता है जब कोई एक point object circle के circumference पर घूमता है तो उसको कहते हैं circular motion लेकिन जब कोई एक rigid body है हर particle circular path पे चल रहा होता है उसको हम कहते rotational motion तो Rod circular motion नहीं कर रहा बैटा Rod circular motion नहीं कर रहा Rod कर रहा है rotational रोटेशनल मोशन रोड कौन सा मोशन कर रहा है रोटेशनल मोशन लेकिन रोड का हर एक पॉइंट क्या कर रहा है सर्कूलर मोशन रोड का हर एक पॉइंट क्या कर रहा है सर्कूलर मोशन रोड का हर एक पॉइंट क्या कर रहा है सर्कूलर मोशन सर जो एक्सिस आप रोटेशन है जो एक्सिस आप रोटेशन है क्या वो रेस्ट में रहता है येस जो एक्सिस आप रोटेशन है जो एक्सिस आप रोटेशन है देखिए ये रेस्ट में रहता है और सारे पार्टिकल अलग-अलग विलोस्टी से गूम रहा तो देखिए इसकी विलासिटी है 1.4, इसकी विलासिटी है 2.95, सब की विलासिटी अलग अलग होती है, लेकिन सब की, सब की, टांसलेशनल विलासिटी अलग अलग है, लेकिन रोटेशनल विलासिटी सब की सेम है, अभी रोड हैं, अभी रोड हैं, थोई दिर बाद रोड होगा, के इлекंवेश्टोइभ देधिक हे सब करेements कि सबने एंगल सेम भूल किया मतलब ratational motion एक ऐसा motion होता है सुनिए दर्यान से मज़ायएगा this motion होता है सब का सरे इंगुलर विलासिटी से चलता है सब का огमेगा क्या होता है बेटा से मुत लेकिन सबकी linear velocity, linear velocity सबकी linear velocity क्या रहती है? different रहती है अर उसका जो axis of rotation होता है वो wrist में रहता, axis of rotation किसको कहते हैं? object के सारे point एक circular path पे चलते हैं और उस circular path के center को हम क्या कहते हैं? उसी circular path के center को हम axis of rotation कहते हैं बना ये पूरा फील आये की नहीं आया तो रही चलाए रोक दिया देख देख एक्जेक्टली यहां पर आके देखो मालनों कभी यहां पर था और जब आ यहां पर आपको समझ में आये की नहीं है क्या आपको यह फील अया कि आपको यह चीज भी लाइड है चलिए ठीक है और आम अच्हेसे विजिविणाई कराथे आपको ठोरा और अच्छे से विजुणाऋई देखे बेटा, यहाँ पर मैं आपको समझाना चाह रहा था, यहाँ पर मैं आपको समझाना चाह रहा था, देखे, मैं आपको अच्छे समझाता हूँ, जैसे ये एक रोड, दो रोड, तीन रोड, चार रोड लिए, ठीक है, ये हमने चार रोड लिए, ये हमने चार रोड लि होगी इसके हर कि विलस्टी जो ये यहां पर मैंने हिंग चामाइधा यही पर रोटेट करे लें इसको हिंग यह आगे गूमता भी रहेगा इस लिए इसा कि आगे जा रहा इसको कहते हम इसको कहते हम देखो इसको कहते हम प्योर ट्रांसलेशन इसी को कहते हम प्योर ट्रांसलेशनल मोशन प्योर ट्रांसलेशनल मोशन इसको हम कहते हैं प्योर रोटेशनल इसको हम कहते हैं प्योर रोटेशनल और इसको क्या कहेंगे यह कहां चला गया बाई सब यह निकल गया इस इस definition को अब पढ़िए इस definition को मजाएगा every particle देखिए, every particle of the body moves in a circle, center of all the circle lies on a same straight line which is called axis of rotation, अब इस definition को परके मुझे बताईए आपको feel आया की नहीं आया, यह आर गलत लिखा था, अब इस definition को परके बताईए कि आपको feel आया की नहीं आया, pure rotation का मतलब क्या है, अच्छा एक बात बताईए, pure rotation motion में axis of rotation, body के अंदर होगा कि body के बाहर भी हो सकता है, तो ध्यान से सुनिएगा, every point of the body is moving with different velocity, but same angular speed about the fixed axis of rotation यह मैंने अभी बताया, axis of rotation, axis of rotation, may be inside or outside the body, inside or outside, मुझे लग रहा है कि इसके बएसे यह slow हो गया, मैं इसको हटा देता हूँ, stimulation बंद कर देता हूँ, इसको बंद कर देता हूँ, नहीं तो बोड नहीं चल पाएगा, yes, इसको भी बंद कर देता हूँ, बहुत हेवी stimulation है, बहुत दिक्कत हो रहा बोड को चलने में, इसको हटा देते हैं, यह तो रहने दो कोई दिक्कत नहीं, axis of rotation may be inside or outside the body, और अब आगे न, outside the body, outside the body, अब axis of rotation body के अंदर भी हो सकता है, और body के बाहर भी हो सकता है, clear है, rolling motion क्या होता है, rolling motion होता है, combination of translation plus rotation is called rolling motion, देखेगा यहाँ ध्यान से, यह मैंने rod लिया, rod की इस point की velocity v1, इस point की velocity v2, इस point की velocity v3, अगर सारे point की velocity same है, तो body को हम कहेंगे pure translational motion में, अगर body का कोई एक point हम fixed कर दे, वो हम point fixed कर दे, तो उसको कहते है, fixed axis of rotation, इसके बाउट यह body घूमेगा, जब इसके बाउट body घूमेगा, तो हर point एक time interval में same angle travel करेगा, लेकिन हर particle different linear velocity से चलता है, जिस linear velocity का scalar form होता है, v बराबर r omega, लेकिन इसका vector formula होता है, tangential velocity का r vector cross omega vector, क्या इस बात को आप मानते हैं, क्या इस बात को मानते हैं, क्या इस बात को मानते हैं, क्या आपको यह वाली बात feel आई, यह vector form में लिखता है r cross omega, इसका animation भी बना है, बहुत जोड़दार दे को बेड़े, यह axis of rotation है, और rod ऐसे घूम रहा है, यह particle इस circle पे घूम रहा है, यह particle इस circle पे घूम रहा, अलग-अलग particle, अलग-अलग circular path पे चल रहे हैं, सब की angular velocity सेम है, सब की angular velocity क्या है, सेम है, लेकिन different है इसकी tangential velocity, कौन सी velocity different है, tangential velocity, अब होता है, two body का, rotational, two body का connected rotational motion, connected rotational motion पे बहुत पर सवाल पूछे जाते हैं, जैसे cycle है तुमारा, अब cycle पे जिस पे तुम paddling करते हो, cycle पे जिस पे तुम paddling करते हो, उसका पहिया थोड़ा बड़ा होता है, जिस पर exactly तुम paddling करते हो, पेर रखके चलाते हो, और वो chain के थुरू, cycle का यहां, काटे लगे होते हैं, और उस पे chain फसा होता है, और उस chain के थुरू, पीछे वाले wheel पे, एक छोटा सा circular fixed wheel होता है, जिस से connected होता है, और उस से rim के थुरू बड़ा पहिया connected होता है, तो बड़े पहिया को तो अभी हटाओ, इस तरीके का path होता है, जब इन दोनों का connected motion होता है, तो माल लीजिये, इसका radius r है, और यह omega 2 speed से घूम रहा, इसका radius small r है, और यह omega 1 speed से घूम रहा, तो what is the relation between omega 2 and omega 1, omega 2 and omega 1 का relation बताईए क्या होता, क्या दोनों same speed से चलेंगे, कभी तुमने घेर वाले cycle देखी है, कभी तुमने घेर वाला cycle दे तो actual में, वो क्या करता है, पता है, जिस पर तुम paddling कर रहे होता है, उससे chain से connected होता है, इसकी size को बढ़ा या छोटा कर देता है, तुमने कभी यह नहीं सोचा कि जिसमें paddling करते हैं, और paddling से chain से connected तो पीछे वाला wheel होता है, छोटा क्यों होता है, अगर हम दोनों का wheel जाबर रेडियस का रख दे, तो क्या होगा, कौन जादा पेज चलेगा, तो देखो, मैं बताता हूँ बेटा, यह जो पत्टा है ना, chain जो फसा हुआ है, जितना tangential velocity यहाँ पे होगा V2, उतना ही tangential velocity यहाँ पे होगा V1, क्यों? सोचना, सोचना, बहुत important चीज़ बता रहो सोचना, अगर मान लो कि V2 जादा है, और V1 कम है, तो सर्च यह जादा आगे निकल जाएगा और पीछे चूट जाएगा, तो रसी तो टूट जाएगा, रसी तो लमर जाएगा लेकिन इसका लेंग तो फिक्स होता है, तो अगर ऐसा हो कि V1 जादा और V2 कम हो, तो यह कम आ और ये हो जाएगा स्मॉल रोमेगा वन आप जानते हैं कि आपका जो इस्मॉल र है वो छोटा है कैप्टल र से तो ओमेगा वन बढ़ा हो जाएगा क्योंकि दोनों का प्रोडॉक्ट तो कॉंस्टन अगर यह चीज अपको फील नहीं आई आई तो जोरदार फील कराने के लि के चल रहा है पटा इसली रहा यहीत धूमारई यहीतों कि इसको खुमार आप ने कि इसके स्पीड जाता है आज खुद देख करने किसकी स्पीड जादा कि स्पीड जाताना फिल करके बताईंक लिड़ें लाइफ देख रहे हैं लगवक उन्तीस सो पंद्रा बच्चे लाइफ देख रहे हैं चुप-चाप अब तुम यहां पर बकलोली कर रहा है खुट मारूंगा बहुत मारूंगा यहां समझा रहा हूं जान लगा के यह नितागिरी कर रहे हैं बना दिख रहा हैं बताये जिनको यह छीजा त्यों आया यह दिखराया है समझके बताईए क्या हो रहा है कि देखिए ये धीरे-धीरे गुम रहा है क्यूंग रहा है क्यूंकि इसकी टेंजेंचालоль Close Tea क्या है बराबर है अगर मालों ये अलफा ऐंगुले से चले क्या हो इसका टेंजेंचाल एंचेटिवीचेटि अटी और इसका टेंजेंचाल एंचेलाएंच बराबर हो Pikachu टैंजेंचल enceleration 81 बराबर टैंजेंचल enceleration 82 होगा, दोरू का टैंजेंचल enceleration क्या होगा बराबर होगा, अगर इसका radius आपने आर बोलाई, इसका radius ए स्मॉल आर बोलाई, अगर ये alpha 1 से accillerate होगा, ये यहां पर होगा तो यह यहां पर वैलिड होगा क्या यह समझ में आया देखिए ध्यान से दियान से क्या हो रहा है यहां पर देखिक गूमेगा तो गूमी जा रहा है चला बंद कर देते हैं अमझा जाए यह चीज़ अरे वाँ ले साइज बढ़ा करके घुमा देता हूं थोड़ा सा देख ले देख अब ले रहे यह बात चला आगे बरे बिल्कुल फील आगे उद्देस भी यही था कि आपको फील आ जाए नेग्स देखिए टै Piece ट्रैंसलेशनल मौशन के कुछ पैरामीटर होते हैं वह पैरामीटरस एक लिए टर्लता इक हिंटार अपन्ने परत उसको है ट्रीवाइज कर लेथे शंग्पर फ्रत्वक्रेंट कर तो ईका होता है स्वेलासिट्री और्च of change in velocity is called acceleration force होता है बेटा rate of change in linear momentum इसको हम में से बी रिपर्जेंट कर सकते हैं लिख सकते हैं हाला कि यह newton second law नहीं लेकिने बराव में होता है momentum क्या होता है बेटा p vector होता है mb vector work क्या से लिखते है f dot s kinetic energy pure translational motion में क्या होता है half mb square या p square बटा 2m power हम कैसे define करते है force into velocity के dot product से या total work done divided by total time से impulse क्या होता है mass into change in velocity यह जो translational motion के parameter हमने यहां पर लिखे है translational motion के parameter इसके कोई खास बात नहीं है यह सब कुछ sequence में as it is आपने पढ़ा हुआ है ठीक है अब उसी के जगह पे rotational parameter exactly यहां पर चिपक जाएगा exactly चिपक जाएगा angular displacement यहां पर हो जाएगा theta जैसे linear displacement एस होता था angular velocity जैसे अभी अभी आपने circular motion पर आए उसमें पढ़ा होगा आपने angular velocity होता है d theta by dt angular acceleration होगा d omega by dt जिस तरीके से आपने लिखा था force बरावर ma उसी तरीके से torque बरावर होता है बेटा i alpha torque बरावर क्या होता है i alpha torque को हम rate of change in angular momentum भी लिख सकते हैं इसे हम f को लिखते है rate of change in linear momentum उसी तरीके से हम torque को लिख सकता है rate of change in angular momentum यह पढ़ाऊंगा definition बस ऐसे लिख रहा हो अच्छा linear momentum बरावर आपने क्या लिखा था mv उसी तरीके से angular momentum होता है i omega work done यहां पर क्या हो जाएगा torque into theta, torque into d theta, kinetic energy pure rotational motion में हम लिखते है pure rotational motion हो half i omega square यह l square way to exactly systematic तरीके से हमने इसको copy कर दिया वहां से उठा के और कुछ नहीं किया power क्या हो जाएगा torque into angular velocity power हो जाएगा power क्या हो जाएगा जैसे वहां पर power क्या लिखते थे आप power लिखते थे force into velocity का dot product instantaneous power होता था रोटेशनल motion का instantaneous power होगा torque into omega क्या आपको यह बात समझने में कोई दिक्कत है क्या systematic तरीके से copy हो जाएगा वह चीज systematic तरीके से exactly copy हो जाएगा impulse होता है change in momentum angular impulse है तो angular impulse हो जाएगा बेटा angular impulse हो जाएगा angular impulse हो जाएगा change in angular momentum सर ऐसी चीजे आपने exactly to the two copy करके क्या समझाना चाहरे हो क्योंकि छोटे-छोटे सबाल आ सकते जैसे तुम्हें टॉर्क और angular velocity दे देगा और वो लेगा rotational power बताओ तो तुम्हें अगर linear power पता है force into velocity होता है तो rotational force हो गया torque and rotational velocity हो गया omega inka dot product rotational power होगा समझ में आया समझ में आया चलिए आगे बढ़िए चलिए आगे बढ़िए motion यह सारी चीजे आपने पढ़ा हुआ है कहांपे equation of motion कहांपे पढ़ा हुआ है equation of motion आपने पढ़ा हुआ है pure translational motion के लिए इसी तरीकि सब रोटेश्नल motion के लिए everything question of motion क्या हो जाएगा rotational motion के लिए वह equation of motion as it is copy हो जाएगा जैसे आपने circular motion में ये चीज पढ़ी हुई है हम सवाल पर आते है डारेक्ट ये आपने पढ़ा हुआ है ठीटा बढ़ाव initial angle speed t omega 0 t half alpha t square final angle speed is equal to initial angle speed plus alpha t इन सब चीजों की जवरत थोड़ी थोड़ी पढ़ेगी इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है ये सारी चीजे as it is copy हो जाएगी rotational motion में ये सब कुछ आपने as it is पढ़ाए अब मैं आप से एक सवाल पूछना चाहता हूँ is inertia oppose motion is moment of inertia inertia oppose rotational motion ये बताइए ये जो स्टेटमेंट में लिखा है ये थू है ये फाल्स है येस और नो अरजीत सिंग करना है येस बाकि बहुत सारे बच्चे कहना है नो कुछ बच्चे कहना है यप अंगरेजी में जवाब दे रहे यप not always actual में ये दोनों स्टेटमेंट नहीं में भी में भी क्या बोलना आपको बोलना है मैं true और false पूछू तो आप दोनों स्टेटमेंट के लिए बोलेंगे false मतलब मोमेंट ओफ इनर्सिया रोटेस्टनल मोशन को अपोज नहीं करता नहीं रोटेस्टनल मोशन को तो सपोर्ट भी करता है सर मोमेंट ओफ इनर्सिया ज्यादा होता है ठीक है ठीक है बहुत बढ़िया अब मालो एक M मास का R रेडियस का रिंग ओमेंगा इंगले स्पीट से घूम रहा और और M मास R रेडियस का डिस्ट ओमेंगा इंगले स्पीट से घूम रहा रिंग भी ओमेंगा इंगले स्पीट से घूम रहा सेम मास सेम रेडियस का और डिस्ट भी हुआ कि समझार रहाowana किसको को रोकने ईजाव को किसका मुशन स्टॉब करने वहान अ रू किसको अध्यूति इस का मुमेंट ठीक से जाधा है जो जो जे दो इस का रोटेस्ट पहगी Chi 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 दस मीटर पर सेगेंट से भाग रहे हैं दोनों दस मीटर पर सेगेंट से भाग रहे हैं तो किसको रोकना मुस्किल होगा किसको रोकना इजी होगा जो दस केजी का है दस मीटर पर सेगेंट से भाग रहा है तो इसको रोकना असान है फुद्दूस आतमी इसको तुरंत रोक ल पेज़े होगा उसी तरीके से जिसका moment of inertia जादा होता है उसको rotational motion में लाना भी मस्किल है और उसका rotational motion खतम करना भी मुश्किल है फिल आये की नहीं आया बताओ को तो फिर moment of inertia होता क्या है moment of inertia motion को अपोज नहीं करता moment of inertia या अपोज अपोज चेंज इन चेंज इन रोटेशनल एस्टेट भाई साहब लॉज ऑफ मोशन पढ़ाया था तो तो कितना अच्छे से पढ़ाया था आपको कि इनर्सिया मोशन को पोज नहीं करता इनर्सिया चेंज इन स्टेट को पोज करता है उसी तरीके से, Moment of Inertia, Opposed Change in Rotational State, This is True Statement, This is Actual में सई स्टेटमेंट है, अब बताओ, Moment of Inertia किसको अपोज करता है, Rotational Motion को अपोज करता है, या Rotational Motion में Change को अपोज करता है, Rotational Motion में Change को अपोज करता है, सर, Rotational Motion में Change लाएगा कौन, Rotational Motion में Change लाएगा कौन, Rotational Motion में Change लाएगा, जो Physical Quantity, उसी हो कहते हैं, Torque, अच्छा, Translational State में जो Change लाता है, उसको कहते हैं, Force, and Rotational State में जो Change लाता है, उसको हम कहते हैं, Torque, बताओ, मज़े आए कि नहीं है, हाँ, छी क्या बनाए है हमने, हमने बनाया है, एक Nut, और ये रिंच, Nut और रिंच बनाया है, अच्छा, इसको हम कहते हैं, पाना है, ये पाना देखो ने, ये Green Color का पाना, ये Nut है, ये इस Exist के बाउट घूम सकता है, इस Exist के बाउट क्या कर सकता है, ये घूम सकता है, ये Exist, इस Exist of Rotation ऐसे घूम सकता है, तो क्या हम इस पर Force लगाएंगे, तो घूम जाएगा, नहीं, अगर किसी Object के Rotational State में चेंज करना चाहते हैं, तो आपको चाहिए एक Physical Quantity, जिसको हम कहते हैं, Talk, अब मैंने बोला, रामलाल, एक काम कर, इसको जड़ा घूमा, तो रामलाल लाया अपने घर से पाना, रामलाल क्या लाया, पाना लाया, अब रामलाल का जो है ना, बड़ा छोटा है, रामलाल का है बड़ा छोटा, रामलाल का एकदम इत्तीस होए, ऐसे, अब लगी, लाते हैं सर, गुमा देंगे एकदम तलका मचा देंगे इसको हम लगा के और नचा देंगे अब लाया राम लाल अपना अब राम लाल का इतना छोटा है कि इसको लगा कभी राम लाल क्या कर पाएगा बता अब इसने लगाया तो सही अब लगा के ऐसे रिंच लगा के और ऐसे फोर्स लग हाँ इसका भूद चोटा एक दिखक्त होता है नहीं घुमां पाएगा जाए अब मैं अपना रिंज लाओं गार जो दो इस बहुत बढ़ा है श्था करे दिस मेरा लगी है और अधर ना आशान अशान होता चीजों घुमाना अगर आप किसी को घुमाना चाहते हैं तो जितना दूर से उसको घुमाएंगे, उसको रोटेट करना उतना असान होगा, जितना पास जाके उसको घुमाना ही कोशिस करेंगे, उसको घुमाना उतना मुस्किल होगा, तो हमने यह लाया, और मैंने इस रिंच को यहां फसाया, और ऐसे फोर्स लगाया, बताईए कि इस force से, बड़ी असानी से, ये रिंच घूम जाएगा, इस force से ये रिंच नहीं घूमेगा, क्यों नहीं घूमेगा, हम इस axis of rotation से, आर डिस्टंस पर force लगा रहे हैं आर डिस्टंस पर force लगा रहे हैं लेकिन जब हम यहाँ सर फोर्स लगा रहे हैं तो यह घूम नहीं रहा, क्यों नहीं घूम रहा Michaels यह जो force है वो आर के parallel हो गया मतलब जिस point पर force लगा रहे है जिस line के long force लगा रहे हैं वह लाइण और और नहीं कर पाएगा तो कोई बीस और भी ऐसे ऐसे चैशल सेटेट में का काम, यह नहीं कर पाएगा तो कुई भी ऐसा वो सो आजगे पैर लिऊ हो हमारे काम का नहीं होता है तो हम किधर लगाए फोर्स सरे काम करो आप फोर्स को किसी इस एंगल पर लगाओ मालवार वेक्टर आगे जा रहा उससे एंगल बन रहा है ठीटा और इधर आपने फोर्स लगाया कुछ इस एफ का ठीटा एंगल पर यह कंपोनेंट और यह होगा एफ साइं ठीटा प्रैक्टिकली सोचो ना फॉर्मूला से नहीं प्रैक्टिकली घुमाने का काम कौन कर रहा है एफ साइं ठीटा कर रहा है तो यहां पर जो रोटेशनल इफेक्ट पैदा करता है उसको कहते हैं हम और इस रोटेशनल इफेक्ट थोडस को हम लिखते थीटा इसका फॉर्मूला हो जाएगा और कॉर्स प्रोडक्ट में ही सांठीटा राता है अब इसका जो तॉर्मूला है मैं एक अलग तरिके से अपना फॉर्मूला बताता हूं धैन रखना बढ़क रहा दिआयेगा लि अर्फ कि अर्दिसम्स थिस ना मैं उ सकूंस्द और डिसेंट boa फचेन्ट लेकी बात फेन लेकिंडिकुलर डिससों फॉर्ट लॉजह है ॢ३र्ट vibrations और आपकी ओव्हॐ rares ? वह प्यूद्व है ? वडिस न Android लागा उसक किसी लाइनْ गला रहा होगा देख भाई ते फिनेशन को इतना आसान बना रहा हूँ न यह किसी किताब में नहीं लिखा लेकिन अगर तु एक बार इसको समझ लेगा न तो टॉर्क लिखना तुम्हारे लिए बतलब बाएं उंगली का खेल हो जाएगा अग्दम देख अब सुन हमें क्या करना है परपेंडिकुलर डिस्टेंश लेना है फ्रॉम एक्सिस ऑफ लाइन ओफ फोर्स जिस पॉइंट पर फोर्स लाइन पर लग रहा न वहां से परपेंडिकुलर डिस्टेंश लो जैसे यह फोर्स तो यह इस लाइन हो गया इस force का, तुम यहाँ से R का perpendicular distance ले लो इस line of force से, यह R perpendicular, R perpendicular into F लिख लो, यह इसका उल्टा, F का वो component जो R के perpendicular है, दोनों component यहाँ पे लिख सकते हैं आप, इन्टू F लिख लिजे, दोनों definition लिख सकते हैं, सर कौन सा दोनों definition देखिए, टॉक का दो definition आप लिख सकते हैं, कौन सा, R perpendicular into F, या, F perpendicular into R, यही तो है cross border की कहानी, कि दो vector का perpendicular component लेके हम उसको product कर देते हैं, दो vector का perpendicular component लेके हम उसको product कर लेते हैं, यही तो cross product है, अब एक बात बताओ, torque किदर होगा, सर्थ torque का direction always, always, perpendicular to force and position vector होगा, क्या सही बात है, जिस दो vector का हम cross product लेते हैं, उसका result, उस दोनो vector के perpendicular होता है, अब साहब NEET में सवाल पूछता है, इस पे बड़ा जोरदार, और उससे जोरदार, हम आपको सिखाएंगे, answer निकालना, मज़ा जाएगा, निट में पिछले साल ऐसे दो या तीन सवाल पूछे थे, ऐसे सवाल पूछा जाता किताब में, solve नहीं करना, मैं तुम्हें सवाल देखके answer निकालना सिखाऊंगा, सवाल देखके, सवाल देख, अब इस रोटेटिंग अब ऑटकष एक एक अंगुलर अस एकल अलफा अंगुलर अससन अल्फा іया है, अलफा काप प्लस तू जय कप नहीं centralized left NP, अचलफ टियांच अब तुम्हें सब्सक्ठाइब्ड hasusa video, मैंने बताया था टेंजेंचल एसिलेशन होता है बेटा आर क्रॉस अलफा यह रिलेशन है दोनों के बीच में हाँ भला ही टॉर्क नहीं निकालना है लेकिन क्रॉस प्रोड़क्ट का ही तो अप्लिकेशन है न हाँ अब क्या करो के बताओ सब आर और अलफा में दिया हुआ है हम इसको क्रॉस प्रोड़कर के अंसर निकालेंगे नहीं तुम मुझे यह बताओ क्या टेंजेंचल एसिलेशन आर से और अलफा से दोनों से परपेंडिकुलर होगा हां दोनों से परपेंडिकुलर होगा अब तुम क्या करो ध्यान सुनना यह उठाओ इसका इसके साथ डॉट प्रोड़क लो अगर डॉट प्रोड़क जीरो हो जाए तभी दो वेक्टर परपेंडिकुलर होता है यह क्या है तुम्हारा 80 का एंसर दिया हुआ है ऑप्शन में 80 अलफा से क्या होगा बोलो 80 जो है अलफा से परपेंडिकुलर होगा यह वाला पर लुट COMM का लड़ यह रहा तुम्हारा अलफा इसका डॉट प्र लो आई और माइनस से लेवशन ही तो इह हो जाएगा माइनस से ग्या रा दोग और दस पाँच छीरो यहा रहा दो साथ है मतलब यह स槈 हो सकता है अभ इसका डॉट प्र लो पाँच और alfa ये रहा 5 और एक क्या होगा बोलो 2 और minus से 11 हो जाएगा minus 22 और 7 3 21 क्याısı का dot product 0 आ रहा नहीं, आपने इसका इसके साद dot product लिया है क्या ये 21 और 5 बहुत ज़्याद हो गे ये 0 नहीं आ रहा नहीं सर ये नहीं आ रहा चलिए ये चेक करते हैं 3rd option check करते हैं 11 आई यह रातिर आलफा यह बता क्या होगा सरी 11 यह पांस दुना 10 11 और 10 21 साथ 3 एकेस यह भी 0 आ रहा तीसरा option भी 0 आ यह चेक कर यह चेक कर इसका देख तो 5 यह 5 आ जाएगा माइनस 5 यह जाएगा माइनस 5 यह जाएगा माइनस 5 11 दुना यह हो जाएगा 22 और 7 31 तो यह दोनो प्लस रहेंगे यह भी नहीं आरा तो यहीं दोनों मेंसे एक इंसर हो सकता है सिर्फ dot word करके अगर check करोगे तो तुम्हें ये समझ में आ रहा कि यही दोनों में से एक answer हो सकता है कि यह बात clear है कि नहीं clear है यह बता दीजे कि यह बात clear है अब यह वाली चीज इसके साथ भी dot word लेके 0 आना चाहिए अब तुम अगर इसका dot word इसके साथ 0 लोगे तो यह होगा तुम्हारा minus 22 और यह हो गया तुम्हारा minus 15 minus 15 और minus 22 कभी भी इसके साथ 0 नहीं हो पाएगा मतलब पहला गलत है तो तीसरा सही answer है C is the correct answer खतम खतम और पता है यह question लंदी भी इतना क्यों हुआ क्योंकि दो option में dot word जीरो आना था अलफा से अब मैंने क्या किया बता है मैंने क्या किया यह तुम्हारा आर वेक्टर था आर का 80 के साथ dot word जीरो आना चाहिए क्योंकि यह जो 80 है वो आर के perpendicular होगा इसका dot word जीरो आना चाहिए देखना यह माइनस बाइष और माइनस पंदल बैस माइनस पंदल प्लस साथ से जीरो होगा यह तो यह गलत है चीट नंसर आ गया और तुम फटा फटा क्या से कर सकते व सवाल कोई दिक्कत नहीं है समझ आ रहा है, मैंने क्या किया है, ऐसे सवाल बहुत बार पूछे जाते हैं, ऐसे सवाल पूछे जाते हैं, चलो यह देखो, आ सिंगila Gross, एक सवाल पार्टिकल सिचुएट अन निगàiटिव एकसिन देखी धूरिजीन इस इन डॉजिटीव जात, इन फ्रॉर्स इस किदार होगा यह पूछाएं, ठर्वन मतलब यहां पे कौई पािटिकल है, जुछारो पार्टिकल है, ज़ा और जो तो इस दोर्स इसा तो इसका R क्या हो जाएगा, पीछे की तरफ हो जाएगा, ठीक, और तुम्हारा जो टॉर्क है, वो किस तरफ है, तो टॉर्क आपको दे दिया है, निगेटिव Z-axis में, तो टॉर्क जो तुम्हारा है, वो के कैप में, टॉर्क किदर है, के कैप में, आर किदर है, माइनस आइक कैप में, तो बोलाए कि फोर्स किदर होगा, तो एक बात बताओ, कई लोग कह रहे हैं, इंसर रॉंग है, ग्यारा दुना बाइस, डॉर्क लेंगे हम तो यह आएगा बाइस, और पांच त्याई पंदरा, माइनस पंदरा, और माइनस साइट, तो सही है, यह जीरो आड़ा, लेकिन यहाँ पे यह होगा, माइनस बाइस, और प्लस पंदरा, प्लस साथ, अच्छा, इसके साथ भी जीरो आ रहाएक है, डॉर्क परड़ाट, अच्छा, दोनों के साथ डॉर्क परड़ाट जीरो आ रहाएक है, कोई दिक्कत नहीं है, हमें काम कर लेते हैं, 80 का एक टर्म सिर्फ सॉल्व कर लेते हैं, आई, जे, के, आर बताईए क्या है, आर यह है, टू, माइनस थिरी और वन, और आपका अलफा क्या है, अलफा है वन, टू और थिरी, अगर हम आई को बाहर निकालें, तो यह हो जाएगा, तिन तीन तीन नो, माइनस नो, ओके, औ 11 दूना 22, 11 दूना 22, और यह माइनस है, और यह माइनस हो, तो प्लस पंदरा होगा, प्लस पंदरा, और साथ तरी एक एस, अच्छा, बतलब ऐसे सवाल बहुत रेर बनते हैं, जिसमें, आर के साथ, 80 का डॉट पर और, अलफा के साथ, 80 का डॉट पर दो आपसन में, एक्ज जीरो आ रहा है, तो उसका भी एक आसान सवाल है, उसका भी एक आसान सवाल है, हम एक आसान तरीके से यहाँ पे कर सकते हैं, कि हम सिर्फ आई केप चेक कर लेते हैं, हमने डॉट पर देखा, तो दोनों आपसन में, डॉट पर जीरो आ रहा है, तो हम सिर्फ पहला टम चेक क पहला टंबस चेक करो समझ में आया पहला टंबस चेक कर लो चलो मैं एक काम करता हूं तुम्हें नहीं आ रहा समझ तो कोई दिक्कत नहीं है हम इसको सॉल भी कर लेते कोई खास बात नहीं है 80 बराबर होता है 80 बराबर होता है R cross alpha ठीक वई तो 80 is equal to हो जाएगा cross product का concept बहुत असान है कोई खास बात नहीं है कि आई जे कि पहले यलिकेंगे पहला रार क्या है तो मांटस थिरी और वन अल्फद एक मेंट एक मेंट वन अच्छा यहां पर है ना यह कंफ्यूज कर रहा था है वन यह वन 2 MP2 यह थीख अब यहां पर हम Rom प्रटेट कैसे करते हैं आई के बाहर निकालते हैं इसका इसके साथ करते हैं तो यह हो गया माइनस नौ और यह हो गया माइनस दो अब फिर हम लेते हैं माइनस जे फिर हम क्या करते हैं इसका इसके साथ करते हैं चे और इसका इसके साथ करते हैं तो यह हो जाएगा माइनस दो एक MINUTE ये क्या है और आर का है value one अर यह तीन एक मिनट एक दो तीन एक ऑर है अरे Yared एक दो और तीन है न यूल अल्फा ए वह तो यार क्या लिखाया टेंदेशेनय दूए पॉइट है वेक्टर आर आर यह तुम्हारा अच्हांद दो is मैनस् mentally और एक यह क्या है एक गो दो थीन सही तो है चिक वह हम जह देखेंगे तो यह सो जह घंगे ट Jewish तीन जुन मैंनस्थ एक और प्लस जब हम के देखेंगे के अर छार आर ये यहा यहीं यहीं है येके यह तुम्हार और होगिया यह तुम्हार्ण ऐल्फ ऐत्ट रखते हैं फिर शोल्प रखते हैं ह। रहए बाहरda निकालते हैं इसको भाइबल निकालते इसको इसके साथ करतेैं कि दीब है पिटा वो सभी बात है यह अंसर आ गया तो ऐसे ही कर लेना कोई खास बात नहीं बट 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 जो मैंने लॉजिक आपको बताया है उसे अच्छी सवाल एक एक लाइन में स्वाल हो जाते हैं अब क्या रॉंग है भाई साहव अब क्या रॉंग है इसमें अब तो ठीक है ना भाई स्रेश गुप्ता कह रहें रॉंग सर्जी पलट गया सर्जी नहीं पलटे हैं यह सवाल में दो अप्शन में सही आ रहा बाकी तो यह दोनों गलत प्रूफ किया न बेटा इसमें डॉट प्लट जीरो था तो इसमें यह दोनों अप्शन गलत हुए न जिसको मैंने गलत बोला था वो तो गलत ही होगा जिसको मैंने गलत बोला वो तो गलत आया ना जिसको मैंने गलत बोला वो तो गलत आया अब इस दो अप्शन में डाउट था इस दो अप्शन में डाउट था उसका पहला उप्शन चेक करके भी निकाल सकते कोई दिक्कत न और और इसका पोजीशन वेक्टर है माइनस आई के तो फोर्स किदर होगा सबसे पहली बात क्या फोर्स टॉर्क से तो पर्पेंडिकुलर होगा हाँ तो जे डिरेक्शन वाला औप्षन तू गलत है क्यूँकि जो फोर्स होता है वो टॉर्क से परपेंडिकुलर होता है जो फोर्स होता है वो टॉक से परपेंडिकुलर होता है जो फोर्स होता है वो टॉक से परपेंडिकुलर होता है देख बराबर आर रे भगवान ला मैं एक वर ठीक से कर देता हूं गजब बच्चे हो यार रो रहे हो ला ला कर देता हूं देख वह वासा बिलंब के लिए मैं माफी चाहता हूं मैं कर देता हूं पूरा एटी बराबर आई कैप पुरान ले लो टीचर का छोड़ना मत आई कैप जे कैप के कैप सबसे पहले पहला वेक्टर हम लिखेंगे आर है ये टू माइनस थिरी ये वन और अलफा आपका ये रहा वन दो और ठीक है जब हम क्रॉस प्रोड़क्ट करते हैं तो सबसे पहले इसको हम लेते हैं तब इसका और इसका प्रोड़क्ट होता है तो तीन और माइनस तीन क्या हो जाएगा माइनस नौ तोनों के बीच में माइनस होता है दो और एक तो दो ही रहेगा माइनस जे बाहर निकालेंगे जब माइनस जे बाहर निकालते हैं तो इसका इसके साथ करते हैं ये छे और ए यहां से माइनस 9, माइनस 2 हो गया, माइनस 11, I-6 में से एक जाएगा, माइनस 5, J-cap, plus, 4, और plus 3, 7, K-cap, असान ही है, आसान ही है, तू ऐसे ही करना, ऐसे ही करना, ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अब देखे, अब बताये Пред तॉन सुनेएगा जो टॉर्क का डारेक्षन आपको निकालना होता है। यह सेकेंड वेक्टर है । यह क्या है सेकेंड वेक्टर है तो राइट हैंड रूल क्या कहता है कि, कि फर्स्ट वेक्टर की तरफ अपना हाथ रखे फर्स्ट वेक्टर की तरफ हाथ रखे सकेंड वेक्टर की तरफ गुमाएं तो जो आपका रिजल्टेंट है वो थम्ब की तरफ आएगा रिजल्टेंट आपका किधर है बाहर की तरफ रिजल्टेंट तो उसने बोला है ना कि टॉर्क positive Z मे, टॉर्क अगर positive Z में तो thumb आपका positive Z में यह आना चाहिए, origin के respect में position vector पीछे है, तो force कहां जा सकता है, सनल पीछे ही आरा है, सै आरा force, इसको हम गुमाएंगे, तो minus Y के direction में आएगा, in the negative Y direction, यह answer होगा, दूसरे तरीके से, अगर आप basic formulae से जाएंगे तो आपको torque बता दिया गया है कि k cap में है R बता दिया गया है minus i cap में है तो अब बताइए force किदर होगा इसका direction आपसे पूछा है कि force किदर होगा अब मुझे बताओ अगर मैं यहाँ पे j cap लेता हूँ हम minus बाहर रको अगर मैं इसको जे के सकते हूं हटे लेंगे लेंगे तो आई मैंनस और यह माइनस पहले से दिया हुआ इह पोजिशन विथर minus i में है है इसको अगर हम minus j में माने क्योंकि तीसरा direction तुम j ही क्या बचा i a हो गया k a हो गया अगर minus j में मानोगे तो minus minus ये plus i cross j k बन गया तो या तो तुम formulae से कर लो या right hand thumb rule से कर लो right hand thumb rule से कैसे करोगे ये तुमारा क्या हो गया बेटा origin हो गया origin से first vector तुमारा position है उसकी तरफ हाथ रखो और second vector की तरफ गुमाओ thumb direction दे देगा resultant का तो जैसे r इधर हो गया r की तरफ तुम अपना right hand रखो position vector की तरफ अपना four finger रखो position vector पहला vector तुमारा r है उसके तरफ four finger रखो और force की तरफ गुमाओ बता फोर्स कहां लग रहा सर्व हमें नहीं पता resultant पता है क्या हां सर्व प्लस के में तो प्लस के कहां है ये बाहर अगर प्लस के तुम बाहर रखोगे positive के तो बाहर होता ना ये x axis है ये y axis z बाहर होगा तो तुम position vector r की तरफ हाथ रखो थम तुमारा बाहर की तरफ आना चाहिए तो हाथ कहां गुमेगा नीचे ही गुमेगा इसलिए minus y direction इंसर आएगा अरे नेता मतबन कर दियानक प्लस प्रडेक्ट से उसके पीछे घुच जाओ को क्या एक डम लब गजब बात है यार सर डॉट अलफा गलत अब भारी concept सिखा रहा हूं कि अगर दो वेक्टर ये इससे प्रपेंडिकुलर होना चाहिए तो इसका डॉट प्रड़ जीरो होगा अब मुझे गुना भाग नहीं करना तुम्हारे लिए कि मादा वेचर जाओ के एक दोर समझा रहा हूं मैं तंसेप्ट सिखा रहा हूं कंसेप्ट सीख कि मैंकंसप्ट सीख अगर ये इन दोनों से परपेंडिकुलर होगा तो इसका इसके साथ डॉट पर और इसके साथ डॉट प्रड़ जीरो होगा और जो भी इनसे तरह क्रोस प्रड़ करके आया है उसका डॉट परक ले आरो एससे जिरो आ रहा है कि नहीं आरा बता है मुझ बाड़ी सी बात नहीं समझ में आ रही कि प्रिचे बढ़ गे उसको एक्दम अले यहां पर बारे घंटे खड़ों के परहाना असाब लग रहा तुम्हें कि अ कि माघ खराब कर रहे हैं कि बाटो कि यह है ते रार फॉर्स्ट वेक्टर की तरफ अपन क्या रखते हैं फोर्र फिंगर रखते हैं सेकेंड वेक्टर की तरफ फोर्र Gibson को खुमाते हैं तो थम हमारा इस नहीं क्या बोला कि origin के about हमें torque देखना है, देख क्या बोला है, a single force x on a particle situated on the negative x-axis, the torque about the origin in the position jet, जिस point से हमें torque पूछ रहा है, जिस point से मेरे से torque पूछ रहा है, उसके about हम देखते हैं, ठीक है, उस point से में देखना है, तो torque किस से पूछ रहा है, origin से हो, origin से हाथ इधर रखोगे बेटा, और force की तरफ घुमाओंगे, सर्फ फोर्स का तो direction ही पूछा है, तो कोई बात नहीं, thumb तुम्हारा कहा है, resultant, torque की तरफ होना चाहिए, thumb, thumb resultant को बताएगा, torque तुम्हारा k दे दिया, तो इसको k की तरफ रखो, अब अब तो हाथ कहाँ गुमेगा, सिर्फ नीचे गुम सकता है तो यह answer होगा, और वैसे भी, जिधा torque उदर force हो नहीं सकता, torque अगर Z में है, तो Z में force नहीं होगा, यह और यह गलत है, तो इन दोलो को चेक कर लोगे करके, मालनो force positive Y में है, यह R और force positive Y में तो torque अंदर आ रहा, मालनो R इदर force negative Y में है, तो torque बाहर आ रहा, तो बाहर टॉक दिया हुआ है, इसलिए negative Y वाल answer होगा, बता समझ आए कि नहीं है, negative Y वाल answer आ गया ना, चला आगा देख, चलो, अब देखना, छोटे छोटे सवाल कैसे पूछते है, 3 force of magnitude F, F and root 2F, 3 force F, F and root 2F, acting on a periphery of a disk of mass M and radius R and so on in the figure, the net torque about the center of the disk is, center of disk के about आपसे torque, पूछा है, center of disk के about torque पूछा है, चली बताईए, center of disk के about torque, बताईए, समझ आगया ना, बहुत भूद धन्यवाद, बहुत भूद धन्यवाद, अजन्यता गिरी मत किजिए, master इंसान होता है, एक दो mistake को calculation में कर सकता है, भगवान नहीं होता वो, तुमको concept गरत नहीं पढ़ कोई बात नहीं, आईए, चली देखिए, भाई साब, मैं तुम्हें 83 स्लाइट पे हूँ, 83 स्लाइट पे, अगर एक स्लाइट पे मैंने डॉट परड़ गहीं, गलती ले ली, तो तुम तो एकदम सर पे सावार होगे, एकदम, यह मादा पे सावार हो गया, भगवान तोड़ी नहुए आर में, कल इसको कर, यह तुम्हारा position vector r और यह f, इसका torque किदर होगा, तो सुनो torque कैसे निकालते हैं, torque वेटा ढंग से समझातों, देखो, torque होता है हमेशा r vector cross f vector, r के तरफ first vector है, r के तरफ four finger रखो, और उसको force की तरफ ऐसे गुमाओ, यह जो thumb है, वो torque का direction देदेगा, थम क्या देदेगा, torque का direction देदेगा, ठीक है, अब देखो, यहाँ पे ध्यान से देखोगे, तो इसका जो torque है, वो किदर लगेगा, यह हो गया तुम्हारा r और यह हो गया force, तो तुम्हारा torque का है, की तरफ मतलब cross, यह, बाहर की मतलब हम dot ले लेंगे, अब इस root 2f का 45 degree पर component लोगे बेटा, तो root 2f cos 45, cos 45 होता है, 1 by root 2, root 2 से root 2 कटेगा, यह f बचेगा, मतलब इस root 2f का component आगे f, और इधर भी f, अब सुनो अच्छे से, कि इस r से, यह वाला force parallel हो गया, तो इसका torque हो जाए इसे बाहर की तरफ आ रहा, तो यह- साइगा, Fr dot, इसका बिजूसे टॉक got to R और इफ, यह अंदर की तरफ, तो यह ओजाएगा, if, आर cross, डो टॉक रॉक क्रोस क्रोस अंदर की तरफ, और एक बाहर की तरफ, तो net torque बचेगा, if, आर, cross, cross मतलब अंदर की तरफ मतलब minus cake है तो minus ifr cake है बता answer क्या रहा दूसरा दूसरा answer रहा बताओ समझ आया अच्छे से समझ आया अच्छे से बढ़िया अब देख भई मान लो देख होना जाना तो तुम्हारा कुछ है नहीं बाद में सबजी की दुकान तुमने खोली मान लो क्या खोली सबजी की दुकान खोली उससे पहले एक चीज और बता दू किसी भी body पे जब हम net torque लिखते हैं तो net torque हम r cross f net नहीं लिख सकते हैं net torque और net force में कोई direct relation नहीं होता है relation होता है net torque का पहले force का torque लिख लो plus दूसरे force का torque लिख दो plus तीसरे force का torque लिख दो plus so on क्या आप net force का direct torque लिख सकते हैं yes or no में जवाब दीज़ेगा क्या आप direct net force निकाल के उसका torque लिख सकते हो एक रिपीट कर दो किसको repeat करो मेरे भाई मेरे लाल यही तो तुम्हे समझाया था यह R है और यह F है R और F पैलल हो गए यह origin से यह position vector और यह force यह force इसके पैलल हो गए तो गलत हो गया मतलब इसका torque 0 हो जाएगा इसका torque 0 यह root to F का यह component R और F इसका torque बाहर इसका torque अंदर इसका torque अंदर तो दो अंदर एक बाहर बरी गुट सिर्फ एक है पता नहीं कहां से आया है चुमू रहाँ लिख सकते हैं डैस नहीं लिख सकता तू नेट पोर्स का डारेक टॉर्क नहीं लिख सकता टॉर्क हमेशा इंडिविज्वल फोर्स का निकाल के ही एड करते हैं हम डारेक्ट टॉर्क नहीं लिख सकते हैं हम डारेक्ट टॉर्क नहीं लिख सकते हैं समझ में आया कि नहीं है हम डारेक्ट टॉर्क नहीं लिख सकते हैं कभी भी हम डाडेक्ट टॉर्क नहीं लिख सकते हैं कभी भी हम डाडेक्ट टॉर्क नहीं लिख सकते हैं यह देखो यह देखो, माल लो, कि तुम पार्क में गए, पार्क का बढ़िया गेट होता है, और तुम जा रहे थे, पार्क के जैसे गेट होता है, जहाँ पर सेंटर पर फिक्स होता है, ऐसे ऐसे खुलता है, तो तुम माल लो, कि भाग के गए, और पार्क को गेट के खोलने ही कोसिस की F force लगा के, तो net force इस gate पर कितना लगा, तो same direction में देखो, दो force लगे, F और F, 2F, अब मैं पूछू, net torque कितना लगा, तो माल लो कि center से ये distance है वेटा, कुछ आपका, यहाँ पर force लगा रहा है, यह हो गया line of force, और ये axis of rotation है, इससे distance है इसका R, और similarly, ये axis of rotation है, इससे भी इसका distance है, अब मैं इस पर net force आप से पूछू, तो 2F है, net torque पूछू तो बताओ कितना होगा, सुनो अच्छे से, ये axis of rotation के about आपको torque लिखना है, torque हमेसा किसी point के about लिखते है, ये R, R और F उपर, देखो, ये line of force उपर जा रहा है, तो ये R, देखो न, इधर है R, इस point से, इस point प इसा हो जाएगा, बाहर की तरफ, तो इसका torque हो जाएगा, FR, dot, plus, इसका torque क्या हो जाएगा, सर ये position vector पीछे और force उपर, तो इसका torque अंदर हो जाएगा, FR, cross, तो net torque क्या हो जाएगा, 0, इसलिए आप देखते होंगे, gate नहीं खुलता है, ठीक है, gate नहीं खुलता है, ठीक है, उधर से कोई पार्क से बाहर निकल रहा है, और इधर तुम पार्क में जा रहे है, और दोनों ने बढ़िया force लगा, F और F, तो net force external बाहर से कितना लगा, 0, मतलब इस rod पे या इस system पे, अगर मैं आप से पूछू कि net force कितना लगा, तो क्या बताओगे, 0 लगा, net force तो इस इतना है, तो सर ये R और उपर F, तो ये हो जाएगा, FR dot, यहां से ये R और force नीचे, तो ये R और force नीचे, तो ये भी हो गया, FR dot, ये हो गया, FR dot, और ये भी हो गया, FR dot, तो बताओ क्या हो गया, 2 FR dot, क्या हो गया, 2 FR dot, लूट है एव नहीं टू एफर रहें तो बता यह एकल करा तो वेपो गया कि टूएफार डॉठ हो गया नीट डॉक बताएं कि इतने लोगोंψ अच्छे से ने ने टॉर्क बताओं रखेंगे फोर्स उपर बाहर की तरफ हांत रखेंगे फोर्स नीचे लग आएसे तो डॉट बाहर आया तो यह होगा टू एफर डॉट तो अगर मैं कहूँ किसी system पर net force 0 है उस पर torque non 0 हो सकता है अगर मैं कहीं statement लिखूँ if net is 0 then torque may or may not be 0 may or may not be 0 if net force 0 then net torque may or may not be 0 true है कि false है true है कि false है this is true statement or false yes this is 100% true statement एकदम सही है मतलब net force लगा ही नहीं लेकि net torque लग सकता है yes this is correct net force is 0 then torque may or may not be 0 true है और यह true कहां है इस case में और इसी case को हम क्या कहते है couple कहते है couple कहते है couple force couple force जिसमें दो equal and opposite force लग रहे होते हैं same distance पे clear है clear है क्या यह बात clear है क्या यह बात चलिए अब आते हैं अपने system पे मान लो तुम्हारा कुछ नहीं हुआ भविस्य में तो तुमने हार के बेचारे घरीब भिखारी आदमी तुमने खोला सबजी की दुकान और भाइशाब बढ़िया सबजी की दुकान तेरा चल रहा बढ़िया कमा रहा एक दिन माइ आया तेरे पास और वह बोला कि आज तो एमार को में ठग लूँगा मैंने तुमसे एक किलो आलू मांगा तो तू मुझे एक किलो ही आलू देगा, कि थोड़ा कम देगा, कि थोड़ा जादा देगा, बता कितना देगा, माल ने तूने सोचा कि MR को ठगना चाहिए, तो तूने axis of rotation कहीं यहां बना दिया, यह distance x1, और यह distance x2, राजू ऐसी होता है न, बीच से पकर के उसको balance करते हैं, यह A है, यह B है, अब तूने सोचा कि MR को आलू तो मैं कम ही दूँगा, कम दूँगा, देख, कितने dash dash बच्चे हैं, बोले कम देंगे, कम देंगे, कम देंगे, चल ठीक है, कम देगा, तो बता, तूने क्या क्या कम देने के लिए, axis of rotation को थोड़ा पीछे shift कर दिया, यह, य यह तरह हींज पॉइंट है, जिसके अब तराजू ऐसे से बैलेंस करता है, यह तरह ओ पॉइंट, ठीक, यह हमारा O पॉइंट है, अब क्या हुआ, ए और B तुम्हारा इधर बात, इधर आलू या इधर आलू इधर बात, अब बता किसमे बात और किसमे आलू रखोगे, त किदर आलू किदर बात, बता, किदर आलू और किदर बात, किदर क्या रखेगा, बोल, किदर आलू किदर बात, बता, किदर आलू किदर बात, बता आलू किदर रखेगा, A में आलू, B में आलू, A में आलू, B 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 म के चाहिए और पेमें1 जी का बालु रखते हैं का मालो इसके लॉट बाउट कि इस इधर जुग गया तो क्या करोगे इधर जुग गया मतलब यह नीचे क्या होना चाहिए जीरो होना चाहिए इसी को हम कहते हैं जब कि किसी सिस्टम पे नेट्ट टॉक जीरो हो तो उसको हम कहते हैं rotational equilibrium तो जब तराजू rotational equilibrium में आता है तभी तो तुम मुझे अलू देते हो हाँ सर है ठीक है इधर से मान लो यह फोर्स लगाया F A और यह फोर्स लगाया नीचे F B इसके बज़े से नीचे जो टेंचन लगा F B नीचे F B और यह X2 यह होगा FB into X2, बराबर, इधर होगा F1 into X1, अब मुझे बताओ, टॉर्क बराबर है, तो इसका इसका टॉर्क हमने बरावर कर दिया, देखो न, इसका टॉर्क इधर, ऐसे, और इसका टॉर्क ऐसे, जितना टॉर्क यह अंदर लगा रहा, उतना ही टॉर्क यह बाहर लगा, यहां से, पोजीशन वेक्टर इधर पीछे होगा, इसका, यह पोजीशन नीचे फोर्स लग रहा, देखो न, इसको पकर के नीचे खीचला, और यह नीचे इधर खीचला, तो यह पोजीशन यह टॉर्क, इसका टॉर्क तर अंदर, इसका टॉर्क बाहर, तो जितना अंदर एकसे अगेटे ऐखे अब तू तो चलाता मुझे ठगने लेकिन है तो दिमाग से पैदल अब ठगने के चक्के में तुम्हें लग रहा कि मैंने मास्टर को ठग लिया और तू सब को ठगना शुरू कर दिया और ठगते ठगते साम को बता चला कि दुकान नुक्सान में चला गया साब दुकान नुक्सान में क्यों चला गया क्योंकि तुमने क्या किया तराजू को बीच में ना रखके इधर रखा इधर रखोगे तो इधर डिस्टेंस कम और टॉर्क बराबर करने के लिए जितना अंदर उतना बाहर टॉर्क करने के लिए जितना अंदर उतना बाहर टॉर सभ frels लगेगा है एने से फोर सेंटु बीस्टस का प्रोड़क्ट तो सबस्तू कि समें ये बात किके किस में डालोगे आलू हम बी में डालेंगे और बात हमे में डालेंगे ताकि हम किसी को बहुत अच्छे से थख पाये ताकि हम किसी बहुत दोटीखें पार्क में चलो चलेंगे खेलने अब आगर में खेलने गया मोटी तो हवा में उरा देगी उरा देगी तो मेरे पास आया रामलाल रहें बोला है आप barbecue ने कि अगर मैं कि इस हिंज़ पॉइंट से इसस्टन्स को मैं यहार क्या फिक्ष्थ हो बताओ, देखो सवाल लिखा है, rod is massless, rod का कोई mass नहीं है, इधर pinky बैठ गई, मोटी pinky, और इधर बैचारा कुपोसित रामलाल बैटे गा, 40 kg का है, pinky इसके double weight की है, rod is massless, then find relation between L1 and L2, so that system is in rotational equilibrium, so that system is in rotational equilibrium, rotational equilibrium होने के लिए, इस O point के बाउट, torque होना चाहिए, 0, pinky जब इस पे बैठेगी, तो इस rod को नीचे दवाएगी, और pinky वैसे नीचे दवेगा, mg force, और ये आदमी इसको नीचे दवाएगा, नीचे धक्का नहीं मारेगा, normal, normal जो इसके mg के बढ़ाबर होगा, तो इसके बज़े से, m1 जी बोल देता हूँ, इसके वैसे m2 जी बोल देता हूँ, तो जितना torque ये लगाएगा, उतना ही torque ये लगाना चाहिए, किस point से distance पीछे है, तो L पीछे, force नीचे, तो torque बाहर, बाहर की दरफ torque बोलो, m1 जी इन्टु एल बढ़ा position vector इदर, हाँ sir, force की दर नीचे तो ऐसे torque लगेगा, ऐसे अंदर की दरफ, और ये बाहर की दरफ, तो net torque क्या होगा, ऐसे देख सकतो, ये इसको clockwise गुमाएगा, और ये इसको anti-clockwise गुमाएगा, तो net torque हमें 0 करना है, तो G से G cancel, m1 है तुमारा 40L1, बराबर 80L2, तो आज की नहीं है, L1 बराबर 2L2, समझ आए की नहीं है, बताइए, मज़ा आए की नहीं है, अब ये सवाल देखिएगा, अब मैंने जो torque का definition बताया था नहीं, देखिएगा, कितना का में रहेगा, एक बाल को, ओरीजन से प्रजेक्ट किया, जिसका मास M है और स्पीड यू से प्रजेक्ट किया, जब वो maximum height पे था तब भी उसके weight मतलब gravitational force की बज़े से point of projection origin के respect में कितना torque लएगा ये बताओ कितना torque लगेगा ये बताओ ये सवाल तुमसे पूछा है अब देखना मैं जो तुम्हें बात बोल रहा हूँ gravitational force कि धर लगता है vertical downward vertical downward gravitational force लगेगा अब हम इस point पे position vector जो लेंगे क्या ये position vector क्या ये position vector इस line of force के perpendicular है नहीं सर ये तो ये तो आपने कोई भी position vector ले लिया है ये line of force के perpendicular तो नहीं है तो क्या ये तुम्हारा vertical line of force है हाँ तो इसका horizontal component x वाला ही r perpendicular होगा मानता है क्योंकि force y वाला तो distance origin से x वाला लेंगे हाँ अगर ये maximum height पे है तो ये range का आधा हो गया हाँ तो इस point के about में जो torque होगा हो mg into r by 2 होगा मानता है हाँ सर mg r by 2 mg r by 2 range क्या होगा range हम जानते u square sine 2 theta by g range होता है उसका आधा हमें लेना है तो सर एक मिनट जी से जी कटेगा mu square sine 2 theta by 2 होगा mu square sine 2 theta by 2 दूसरा जवाब होगा बोलो एकदम चमका की नहीं एकदम बढ़िया तरीके से हां देखो ना देखो ना अच्छे सबरो ना बताओ फोर्स किदा रहे सर वर्टिकली डाउनवर्ड को में कोई साभी distance ले लेना है कि अगर फोर्स वाई में तो में x वाला distance लेना है तो तुम्हें किसी चीज़से मतलब नहीं हो जिस पॉइंट के बाद टॉर्क निकालना है उससे फोर्स के परपेंडिकुलर डारेक्शन वाला distance ले लो फोर्स अगर वाई में है तो ओरिजिन से इस लाइन ऑफ फोर्स को मिला दो हम उस पॉइंट का पोजिशन वेक्टर ले की लाइन का पोजिशन वेक्टर ले बताओ हम किसका पोजिशन वेक्टर ले पॉइंट ऑफ फोर्स का की लाइन ऑफ फोर्स का बोल हम पोजिशन वेक्टर किसका ले पॉइंट ऑफ फोर्स का की लाइन ऑफ फोर्स का हम position vector लेंगे line of force का तो अगर gravitational force अगर gravitational force ऐसे लग रहा ऐसे लग रहा तो ये line of force बना किस line of force को origin से मिला दो बस बात खतम हमें उस point का position vector नहीं लेना जहाँ पर फोर्स लगना है हमें line of force का position vector लेना है यहाँ से line of force का समझ रहे मैं क्या कह रहा हूँ हमें point दोना है कि line of force दोना है line of force दोना है यह line of force उसको हम origin से मिला देंगे अगर यह चुछ तुम सीख लिये ना अब तु कहीं जाके torque लिख वाई सब मजा आजाएगा कहीं भी जाके torque लिख वाई सब मजा आजाएगा clear है अब देख a moment of force acting at this point about the point इतना is given by अब सवाल पर अच्छे से the moment of force moment of force मतलब torque पूछ रहा force acting at this point इस point पर force लग रहा about the point ये मतलब किसके about तुम्हें टॉक निकालना है इस point के about निकालना है मतलब हमें position vector लेना है उस point पर जहाँ पर force लग रहा है उसके respect में जिसके about हुमें calculate करना है हमें force का position vector चाहिए हमें force का position vector चाहिए force यहाँ पर लग रहा है जूस्त के respect में एक चुक्रवर्ती का रहा साइन ठीटा क्यों किया भाई साब range का formula होता e square sin 2 theta भाई जी ये range का formula होता है है ना देखो अब बताओ यहाँ पर force का position vector क्या है minus 1i cap plus 1j cap plus 3k cap यह force का position vector है ठीक है और किसके about torque लिखना है इस about के torque लिखना है तो जिस के about हमें torque लिखना है उसके respect में position देखना है तो यह position हो गया तुमारा 2i cap minus j cap plus k cap है ना तो position vector जो तुमारा निकल के आएगा minus 1i cap minus 2i cap minus 3i cap plus 1j cap minus j cap तो यह क्या हो जाएगा यह minus of minus j cap है minus j cap तो यह minus minus plus j cap यह j cap तो 2j cap बनेगा देखो नहीं यह minus अंदर जाएगा ब्राइकेट के बाहर है और 3k cap में से यह minus k cap जाएगा तो plus 2k cap आएगा यह मैंने ठीक लिखा है क्या इसको देख लीजे जो मैंने position vector निकाला है देखो बेटा यहां पर force लग रहा है तो यह force का position vector होगा हमें force का position vector कहां से देखना होता है जिस point के वाउट हम torque निकालते हैं उसके बाउट हो इस point के वाउट हम torque निकाला है इससे हम minus कर देंगे प्लस 4J cap माइनस 8 k cap अब obvious सी बात है obvious सी बात है हम अपने तरीके से करेंगे तुम अपने तरीके से कर लो कोई दिक्कत दी है dot product check करके बेटा कर सकते है वैसे i cap, j cap, k cap सभी कर सकते है वो भी easy है जैसे करना चाहो सब सही है ठीक है torque यह हमें दिया हुआ है torque का dot product force से 0 आना चाहिए मानता है यह बात torque का dot product force से 0 आना चाहिए यह तुमारा torque है और यह तुमारा बेटा force है इसका dot product रो लो गे तो 2 i cap ए 24 i cap तो यह क्या होगा 24 और 2, 48 20 j cap और 4 j cap तो यह ओगए 80 minus 16 और 8 तो यह ओगए तुमारा 128 यह 128 और एक्साइट कैंसिल हो जाएगा मतलब यह 0 आ रहा है यह answer हो सकता है मैं करूँ यह answer हो सकता है अब जब आप ध्यान से देखिए बिटा ध्यान से देखिए अब जब आप इस force से यह force यही तो है 2 i cap plus 4 j cap इसका dot पर लेंगे तो minus 24 और यह minus 24 और यह minus यह negative में आएगा 48 minus 48 यह तुम्हारा 20 j cap यह 40 j cap 80 j cap और minus minus यह भी प्लस आएगा यह plus यह प्लस और यह negative यह कभी 0 नहीं हो पाएगा यह तुम्हारा answer नहीं हो सकता यह तुम्हारा answer नहीं हो सकता अब हम इसका dot product सब्सक्राइब,지के यह वह तुम्हारा निगेटिव और यह भी वह तुम्हारा नीगेटिव और ये निगेटिव और ये भी निगेटिव ये तो आए गई निए इंसर ये देख भाई ये माइनस और ये प्लस तो निगेटिव ये भी निगेटिव और ये प्लस ये माइनस ये भी निगेटिव ये इंसर नहीं आएगा समझ आ रहा समझ आ रहा ये भी टेक्निक सीख ले ने क्या जाता है तेरा बता ठीक है ये गलात है देखना इसका डॉट परड़ इससे ले क्या एगा माइनस 48 इसका ले माइनस 80 इसका ले ये भी माइनस तो सारे माइनस होंगे लेकिन डॉट परड़ टॉर्क और फोर्स का जीरो होना चाहिए कि ये बात तु मानता है ये बात बता दे मानता ही की नहीं मानता है ये बात बता दे मानता ही की नहीं मानता है अब इसका डॉट परड़ अगर तुम इसके साथ लोग यह नीगिटिव यह नीगेटिव अर्य प्लस यह भी जीरो आ रहा यह भी जीरो आ छाइह संद ब्रिवघिर विक्र माईनस एट के क्या से फ् 거ाहि पॉजिटर इसका इसको लोग है तो माइनस il अधर आएगा किश्षक्व है इससे देखो यह पोजिशन वेक्टर यह तुम्हारा क्या है तॉर्क है इसका डॉट वड़ लो यह निगेटिफ यह निगेटिव यह निगेटिव यह निगेटिव आएगा बत्तिस और यह जीरो देही निपाएगा यह एंसर होगा अब मैं तुम्हारा कन्वेंशनल तरीके से भी कर देता हूं वह नहीं छोड़ूँगा मैं कर दूंगा आई केप जे केप चौथा एंसर आना चाहिए चौथा एंसर आना चाहिए हलाकि तुम मत करना तुम कन्वेंशनल में थाड़ी कर लेना कोई बात नहीं सबसे पहले तुम आई को बाहर निकालो इससे मल्टिप्लाई करोगे यह माइशनल और इससे मल्टिप्लाई करोगे माइनस कर सकते हैं पूरा कर लेते है इस से घलत आघा फिर माइनस ये जब जब माइनस बाहर निकालेंगे इसको इससे multiply करेंगे तो यह हो जाएगा तुम्हारा यार्ट हिर 24 से ना क्योंकि दोनों माइनस है प्लस चॉषे और ये दो दूना चार माइनस चार चॉबिस में से चार जाएगा तो यह हो जाएगा 21 किस जी थेख रिख बीज द्री स्ट्सेल से ANGOR तो इसमें पूला कर लेते हैं किये निकालेंगे यह जब भाहर निकालोगे तो यह सै मपाराँ भाराग तो दुना चार और थार फ् understands माइनस तो यह आ जाएगा माइनस चॉबीश आई के माइनस ट्वंटी जे के माइनस सोला के कर यह अंसर आए कि अधिक है कि कि यह बात कि माइनस एंवन एंठी में से जब हम इसको घटाएंगे दो माइनस एक और एक दो माइनस और एक माइनस एक में से माइनस दो जाएगा माइनस तीन एक में से माइनस माइनस प्लस टू जे कैप तीन के कैप में से माइनस के कैप गटाएंगे तो टू के कैप एकदम सही है चौथा इंसर आ रहा दोनों तरीके से कर दिया बेटा दोनों तरीके से कर दिया क्लियर है अब यह सवाल करो और रोड पाई वोटेट अबाउट अबाउट असेंटर 10 न्यूटन फोर्स अप्लाइट 4 मीटर फ्रॉम दाउट पाई वोटेट पॉईंट एक रहा पॉजीशन वेक्टर समझा दो देख बेटा टॉट किसके बाउट निकालते हैं सर किसी एक्स चलते आफ लेक्षोव पॉजीशन फ॔र यूडिखते हैं धर इसप्रॉजीशन और इक्सियों से तो जोेश किसले कोwenगर तो उसके टीजिशक में पहुजीशन निकलेगा वे भाई शाहिए में पड़ाई रिलेल्टिव्ट विलैटिश्ट इसे निकालते हैं र vídeo फिली टि अच्छे से सवाल करना पिटा फट तुम्हारा समय सुरू होता है अब एंसर ए पंदरा मीटर मैंने देख लिया एंसर मैंने देख लिया 10 का इसके वाउट निकालना यह तेरह औट पाई भोटिट इस पवाउट के वाउट कि अना करो कि करो कि जिवांसो जोसी अरे बेटा क्या डॉट पर होड़ा नहीं होड़ा वो तुम डाल लो दो वार सॉल कर दिया दो तरीके से इंसर 14 मतलब इंसर 14 होगा समझ में आया कंसेप्ट कुछ गलती कर रहे हो उसको ध्यान देखो स्पैम करने से कुछ नहीं होगा अध्यादगर लेजा जीरो नहीं हो ना घर ले जा कर दो जांट कर दो इस वह फार्मुला भार मुला या आई कैप जे कैप क्रॉस प्रॉडट करने का मैट्रिक्स मेथाड फॉर्मुला है चलो यह बताओ फट आफट सुना बताता हूं अब से पहले सबसे पहले किस पॉइ यह यह fixed point है, इससे इसका position vector 4 meter है, यह 10 newton का force लग रहा, 10 newton का आगे वाला जो component होगा 10 sin 60, इसके वैसे torque आएगा 0, क्यों भाई? क्योंकि यह position vector के parallel लग रहा, और इधर आएगा तेरा 10 sin, 10 cos 60, cos 60 होता है बेटा हाफ यह आजाएगा 5, अब मुझे बताओ यह position vector 4 और यह force आपक 5 newton का, तो 5 और 20 का torque लगेगा, clear है, okay sir, अब भाई साब यह 5 newton का यह component इधर, एक component पीछे, इसको में लेने की जौत नहीं, यह हो जाएगा तुम्हारा 5 sin 30, sin 30 बेटा होता है यहाँ, 5 बटा 2, यह distance axis of rotation से कितना है, sir, 2 meter, इसका torque बताओ, पीछे लग रहा force, sorry, पीछे देख कितना है, और नीचे लग रहा force, इसका torque बताओ, 5 बटा 2, गुना 2, ऐसा है torque, बाहर की तरफ, dot आएगा, ठीक है, इसका distance charge force 5, 5 और 20, बाहर की तरफ, और यह किदेर है, यह भी बाहर, यह बाहर की तरफ है क्या, यह भी बाहर की तरफ, यह भी बाहर की तरफ, यह बाहर और अच्छा दोनों बाहर लग रहे तो दोनों बाहर लग रहे तो पांच उख 20 प्लस 5 बटा दो गुना दो फचीस न्यूटन एंसर आएगा थर्ड है थर्ड नॉट फरस्ट है थर्ड आएगा 25 न्यूटन आएगा मैंने देखके डारेक्ट बोला था बट एंसर इससी वाई क्योंकि 20 टॉट बाहर आ रहा और यह पांच भी बाहर आ रहा मैंने देखा एक आगे पीछे तो मैंने घटा दिया था लेकिन यह नहीं देखा कि पॉजीशन वेक्टर आगे फोर्स उपर तो पॉजीशन वेक्टर रागा दियर बेटा अब यह देखो सवाल एक राट राट का मास है मं लेंठ यह इरोड ऑफ मास मैं लेंठ ल थेंचिन इन द्ल इन फाइंट टेंशन इन बोटिस्टिए रोड पैटा जिसका मास मैं लंध लेका सेंटर आफ मास बीच में होगा और इस सेंटर आफ पर इस रॉड पे नेट फॉर्स क्या है ये बता रॉड पे नेट फॉर्स अगर मैं पूछू इस रॉड पे नेट फॉर्स क्या है तो क्या बोलोगे सर रॉड पे नेट फॉर्स जीरो है क्योंकि रॉड तो रिस्ट में अगर मैं तुम से पूछू बस ऐसे ही टाइम पास के लग रहा जीन एक अगर मैं आपसे पूछँ कि रॉडवे न्यक्ट कितना लग रहा कि जी रूग लेकिन किसके आड़ करें कि अगर टॉर्क लगता आप और तुम था अगर टॉर्क लगता तो यह अगर लेकिन किस पॉइंट के वाउट किस पॉइंट के वाउट किस पॉइंट के वाउट किस पॉइंट के वाउट तो यहां पर लिखना है इबाउट एनी पॉइंट क्यों कि अगर कोई अब्जेक्ट नहीं घूम रहा रिस्ट में है तो चाहिए किसी भी पॉइंट के वाउट अ लिखे तो कि एक घूम रहा है क्या पहले रेस्ट में ता क्या घूमना शुरू कर दिया नहीं तो टॉक जीरो होगा अब मैं अगर तुमसे पूछू कि मुझे टीए की वेल्यू निकाल लिए तो बताओ तुम्हें एंसर एक लाइन में चाहिए कि एक पेज में चाहिए बोलो एक लाइन में चाहिए कि एक पेज में चाहिए एक लाइन में चाहिए एक लाइन में चाहिए तो सुनो ध्यान से अगर तुम्हें टीए की वेल्यू चाहिए तो तुम क्या करो कि इस भी पॉ लिख रहे हो तो टेंशन टीए की बज़े से टॉर्क क्या होगा टीए की बज़े से बी पॉइंट के बाउट टॉर्क क्या होगा टीए की बज़े से टॉर्क होता है फोर्स इंटू पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस तो टीबी तो यही लग रहा बी पॉइंट पे तो इसके व लगा लगा लगाई फोर यह दिस्टेंस क्या होगा लगाई फोर तो एमजी के बैसे टॉर्क होगा एमजी इंटु एलबाई फोर क्लोकवाइस के एंटी क्लोकवाइस बाहर की अंदर ऐसे पॉजीशन वेक्टर यह तुमारा आरल वाई 4 और फोर्स नीचे लग रहा मतलब ब टॉर्क किदर हो जाएगा अंदर यह लिखेंगे आप थिरी एलबाई 4 इंटू पिए इंटू क्रॉस और नेट और क्या होना चाहिए जीरो तो अब्वेसी बात है यह तो तुमारा जीरो है जितना टॉर्क अंदर की तरफ उतना बाहर की तरफ तो इसको बरावर कर दो तो टॉर्क बालेंस कर दो इंसर आग मधी व तूप टुट कह रहा है बच्चा नहीं बटा से क्या होगा घंजी इन्ट मजी इन्ट इसके वाइसे होगा इसके वैसे होगा पृए इंटी इन्ट थी दून इसEd तो तुम्हें टोगorm यह 10 ड्य नेए कैसे अजिनलग लगाएगा से अट crypto लगा अधेर थंटव ईल भा फोर इल वाइफyesus bn जी टेगा तो टी यह पराबर सिंपल आरहा मजी बाई धिरी एंसर है यह से खतम कि समझ आया है है समझ आया कि समझ आया और अगर तुम्हें निकालना है त्ये शूरा यह निकालना है तो अच्छा नांति हताइसे मस्क्राइब seu isse of rotation वानने के लिए हो तो यहीं पर फोर्स लगरहा टी यह तो यह का फोजिए फोर्स का टॉर्क इस पॉइंट के बहुद जीरो हो जाएगा क्योंकि टिये फोर्सीसिफ फॉय्ट फोईरे कर लगा तो इसका बढ़ित्टर जीरोसं पॉजिसन वेक्टर L written down F होका स्वेस्छ। होगा 3L by 4 TV यह हो जाएगा TV into 3L by 4 सिंपल सी बात है तो सर यहाँ पर लगाई टू से लगाई टू कटूंगा तो इधर आ जाएगा तो टीवी बरावर आ जाएगा टू उपर 2MG by 3 यह रहा तुमारा टीवी एक लाइन में इंसर आ गया है समझ आ रहा ही यह बात समझ आ रहा ही यह बात बहुत असान होते हैं यह चीजे और रोड अवेट 20N is supported by two parallel निफ रोड अवेट 20N supported by two parallel निफ is A and B and it is an equilibrium in a horizontal position the naps are at a distance two meter मालो यहाँ पेक नहीं फेए और यहाँ पेक बी है इन दोनों के बीच में distance 2 meter का है इन दोनों के बीच में distance क्या है 2 meter का है the center of mass is a distance 0.75 meter from A मालो तुने इसको A बोला इसको B बोला तो center of mass 0.75 meter है मतलब 0.75 meter है इस से from A then normal reaction at B तुमें normal reaction किस के बाउट पूछा है B के बाउट sorry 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 normal reaction कहा पे पूछा है B पे तो जिस point के past normal reaction पूछ रहा इस rod पे normal reaction यह उपर लगाएगा NB उसी के बाउट टॉक 0 करोगे कि जिस unknown point जिसको छोड़ दिया उसके बाउट टॉक 0 करोगे मैं A point के लगाएं पूछ जी लो करतू यह फी पॉइंट के बाउट टॉक 0 करतू कि यह center आप मास के बाउट के बाउट टॉक 0 करतू क्योंकि टॉक जीलोट तो होगा क्योंकि rod equilibrium में घूम नहीं रहा अगर rod equilibrium में है घूम नहीं और निया के रहा है तो किस प्वालिन्ट के बाउट मैं टॉक jira करूं एक वाल्थ संट्र अव मास्फ के बिए घख जिरो करूं एक डॉक लिए ऑल्ट सुनों हमें इसका नॉइंग में इसका नॉर्मल पूछा है तो mg इंटू यह distance 0.75 मीटर बराबर जितना टॉर्क यह clockwise ऐसे लगाएगा उतना ही टॉर्क यह anticlockwise लगाएगा देखो आगे distance force उपर तो nb इंटू 2 मीटर क्या है nb इंटू 2 मीटर अब ध्यान से देखो अब ध्यान से देखो mg का value 20 न्यूटन दिया था इंटू 0.75 को हम 3 by 4 लिख सकते हैं क्या है अना 3 by 4 लिख सकते हैं इसको देखो पॉइंट आओ नीचे 100 लिख हो गए 25 दिया बचातर 25 योगा सो इन भी इंटू 2 2 से 20 गाटों को तो 10 यह हो गया तुम्हारा 30 बटा 4 इन भी आ जाएगा 30 बटा 4 मतलब 7.5 न्यूटन ऐसे सवाल नीट में लगातार कई बार रिपीट हुएं कई बार नीट में लगातार रिपीट हुएं या तुमको समझ आया कैसे सॉल्व करना है या तुमको फिल आये कि हमें अप्रोच क्या रखना है यहां पे बी पे हमें इसको बैलेंस करना था तो हम ने क्या किया किए पर बैठ के हमने टॉक 0 कर दिया पर बैठ के एक अब टॉक जीडियो करेंगे तो यह तो यहीं से पास कर रहा अब देखो यह पॉजिशन नीचे फ रहे हैं लेकिन इसको तो बहुत आसान होगा लेकिन अब करेंगे तो बहुत असान होगा चलिए हम्हें क्या करना है यह कह रहा है कि balance me, balance करना है, कैसे balance करना है, यह तुम्हारा hinge point है, इधर 10 kg का object है, इधर मेरे पास एक 5 kg का object है, अब मैं 5 kg के object को कहां रखूँ, जैसे मैंने mark कर दिया, है ना, अब बताओ मैं इस 5 kg के object को कहां रखूँ, कहां रखूँ, ताकि जब इस support को मैं हटाऊं, तो यह balance हो जाए, बोलो, इस support को मैं हटा दूँगा, इस support को मैं हटा दूँगा, तो यह balance हो जाए, इसके लिए मैं 5 kg को कहां रखूँ, बताओ, 5 kg को मैं कहां रखूँ, इस 4 पे रखूँ, इस 6 पर रखूँ, 8 पर रखूँ, साहथ पर रखो दोपर रखो घूष यह दोनों तरफ बालेंस हो जाए टॉर्ग बालेंस हो जाए मज़ा जाएगा बता मसा आजआगा बता है का रखो तो तो मदलेखक पलीज कुछ लोग कह रहें दो पर रख दो कुछ लोग करें आठ पर लगदो दो पर रख दो इसको दो पर रख दो भाई साब अगर दो पर रख दिया मैं मुझे नहीं लग रहा बैलेंस हो पाएगा करूचे के एक बार का रखो बताओ नहीं हो रहा बैलेंस प्राइगें आठ पर रखता हूं अब देख बालेंस हो गया च्यू जं て ओडेंस हो एक्ब्सक्राइप अगर में इसको एक मीटर माञ दो एक मीटर और सोब दडस चार न्यूटन का टाइप लेक टrences ऑख और यह 10 चेजी तास दस एंबतट Ragman लो ना एक दस दस जी न्टु चार और इधार आधा मास है तो मास आधा तो आधा फोर्ष लाएगा तो डिस्टेंस डबल होना चाहिए चार तो देखो यह आठ अब बता मज़े आए की नहीं एकदम मज़े आए की नहीं ए ठीक है करो तुमको सबसे टफ लेवल पिले चलते हैं अब ये सिस्टम बना हुआ है अब तुम्हें यह बताना है कि जब मैं इन दोनो बंबू को हटा दूंगा इस दोनों बंबू को हटा दूंगा तो ये रोड इस तरफ जुकेगा बैलेंस रहे मखा जाएगा आब मज़ा जाएगा अब चलो करके दिखाओ समझ रहो सवाल गया है सवाल बहुत असान है इधर 20 कजी का अबजेक्ट है एक पर यह 4 कजी का अबजेक्ट है यह 3 कजी का अगर मैं इस दोनों सपोर्ट को हटा दू यह 20 से हिंज्ड है तो पहला दूसरा की तीसरा कौन सा बनेगा यह वाला पहला दूसरा की तीसरा कौन सा बनेगा पहला फोटो दूसरा फोटो तीसरा फोटो बता कौन सा फोटो बनेगा बोलो पहला दूसरा तीसरा कुछ बच्चे कहने है तीसरा कुछ बच्चे कहने है पहला मुस्किल हो गया क्या सवाल नहीं कर पा रहो नहीं कर पा र उसकी लोग है कि सवाल दूसरा पहला दूसरा पहला दूसरा तीसा सब मिक्स दे रहे हैं देख ऐसे सोच ऐसे सोच देख भई यह 20 केजी है और एक तो 20 इंटू एक और 4 दूना 8 तो 28 का रहा इधर और यह बारह का रहा तो इधर इदर किरेगा पर शfish वास मिल इस आख से इधर इदर किरेगा इधर इस तरफ इधर इस तरफ इद टेगरत करें अच्छा यह बताओ तो जवाब एक साइए इधर गिर गया आइसा अब देखो यह 20 कजी का फोर्स है और यह दो 4 कजी का तो 20 कजी का 1 मीटर पर और 4 कजी का 2 मीटर तो 4 दुना 8 और 20 दुना एक जी को तो दो न Fast लोगे तो बीस गुणह एक बीस और चार दुनाट अठाइस और यह तुम्हारा चारत यह बाड़ा तो गर्वर हो गया ना यार गर्वर हो गया ना यार नेक्स्ट चलो यह करके दिखाओ अब इस राम लाली को मैं कहां रखूं कि यह बालेंस हो जाए 45 केजी और 30 केजी तो सोचो 45 का चार कितना होगा बोलो तो सर यह हो जाएगा 180 और तीस 210 तो सत्री के साथ पर रख देता हूं प्या गहते हूं साथ पर रख देता हूं अब मेरी साब सोच यह बालेंस करना चाहिए कितने लोग का जबाप था शाथ क्यूजंदर संस्त्रा पालेंस हो गया कैसे ऑना जो साथ तरी कीस दो सबस्क्राइब तीस कुना एक और पैटालिस सोका चार्ज दोनों तरफ बैलेंस हो गया है मज़ा आए कि नहीं है मज़ा आए कि नहीं है चलो अब बताओ मुझे कि कमास बताना ही गया कि इर रेंट कर रहा है कि इसकते सब्सक्राइब बंगर घृए कि इस दोनों तरफ दोनों अगर आलो इसका मास जादा होता है मालनो मास एसे रख दूख ऄह एहाँ रख दूख ऴदर करेक टॉक जादा होगा अबKO त्टुट का वध कलक अभी नहीं रहाँ कि अभी बैलेंस ओटाइक है इसका महास महल इसका अधी कितने मंत एसकी सवाल ऑता है फ़ है अब ऐसे ही तो सवाल आते हैं नीट में वर्वर किसका मास बताओ कितना हो चलो मास बताओ कितना होगा सर्ष का मास हो जाएगा चार यह 12 इधर बारा नाची तो साथ होना चीमास देख करते हैं अब इसी चीज को सवाल के फॉर्मेट में देते हैं बस जो तुमने कंसेट गेम गेम में सीखा उसी को सवाल के फॉर्मेट में देगा अब यह सवाल है कोई खास बात नीफॉर्म रोड और 20 kg हैंगिंग और जुन पॉजिशन बिद दा हेल्प तूटेट इस अलसो सपोर्टे केजी मास देखो 40 kg का मास यहां पर एल बाई फोर लिंद पर टैच कर दिया कितने पर बिटा एल बाई फोर्ट और इसका मास खुद 20 kg का है तो इसका मास सेंटर आफ मास यहां पर लगेगा यह हो जाएगा तुम्हारा 20 kg मतलब 200 न्यूटन और 40 kg था तो यहां पर फोर्स ल मैं तुमसे पूछ दूँ कि मुझे नाम इस टीवी की वैल्यू बताओं यह किन करोगे जहने को तो यह बहुत मुश्किल सवाल है लेकिन एक लाइन में सॉल होगा यह एक लाइन में एक लाइन में सॉल होगा कैसे इसके अबाउट टॉक जिरो कर दो और के बाउट एजिरो कर दो और के बाउट एजिरो करोगे यहां से यह है 400 इंटु एल वाई 4 लॉक बाइस यह हो जाएगा तुम्हारा दो सो इंटु एल वाई टू बराबर पीवी इंटु एल यह तो लिखोगे असर सही है तो एल से एल से एल कैंसल होगा यहां जाएगा सो यह तुम्हारा दो सो मतलब टीवी बरावर तीन सो न्यूटन इस तो न्यूटन आएगा न मेरे सबसे गलत तो नहीं कर रहा है देख लेता हूं एक वार 20 kg है तो जी भी तो मल्टिप्लाइगा इसमें तो इन जी आएगा उसमें तो दोनों तरब मास मास था ना इसमें तो फोर्स पूचा है ऐसे गलती मत करो बताव तो अच्छे से सबस्किल होता है कि अब यह सवाल है बहुत इजी है एक लाइन में कर लोगे यह एन एन बी की वैल्यू पूचेगा यह होंबग दे देता हूं बेटा दो तीन है ना टॉक बे आपने बहुत अच्छा सा concept सीख लिए यह सवाल देखो यह बहुत बार पूचा जाता इसलिए कर रहो तो आंस अप दबालेंस are two arms of a balance are unequal length an object when placed in a left pan the balance weight is 4 kg the same object when placed in the right pan then weight is 9 kg then actual mass of the object is then what is the actual mass of object what is the actual mass of object देखो यह क्या कह रहा है कि यही तराजू वहला सवाल है कि इधर से distance मालो x1 है इधर से distance x2 है तो जब हमने किसी unknown mass m को इधर रखा unknown mass m को इधर रखा है ना left pan में कहीं रखा तो 4 kg readings हो किया मतलब यह 4 kg के weight से balance हो और जब हमने उसको इधर रखा तो 9 kg के weight से balance हो तो इसका actual weight क्या होगा कुछ नहीं है दोनों केसे balance कर रहे हैं तो टॉर्क बरावर होना चाहिए तो इसके बावब टॉर्क बरावर कर रहे हो तो m into x1 बरावर 4 into x2 होगा क्या यह equation समझ में आया अब जब इधर m रखोगे इधर m रखोगे तो इधर 9 kg से balance हो रहा तो 9 into x1 बरावर m into x2 दूसरे case में m into x2 इसको divide कर दो x2 से x2 कटेगा x1 से x1 कटेगा यह cross multiply equation कर दो तो m square बरावर 4 गुना 9 तो m बरावर हो जाएगा root under 36 बरावर 6 kg दूसरे answer 6.5 kg नहीं बटा 6 kg आर एक्जेक्ट नहीं समझे तुम यह सवाल कहने का यह मतलब होता है कि जब मैंने इधर रखा m को तो 4 kg से balance हुआ तो talk बरावर लिखेंगे m into x1 बरावर 4 kg into x2 पहले case में दूसरे case में हमने इसको m को इधर रखा तो इधर 9 kg से balance हुआ तो 9 into x1 बरावर m into x2 ऐसे सवाल करते हैं ऐसे सवाल करते हैं समझाए कि नहीं आई यह बात इस तरीके सवाल करते हैं नीट 2013 में यह रॉड वाला बहुत फेमस सवाल है कैसे सवाल देखिए और रॉड PQ of mass M and length L, hinge at point P, hinge at point P, hinge at point P, अचा P पे hinge है यहाँ पे, यह P पे क्या है बेटा, hinge है अचानक से इस स्ट्रिंग को क्या कर दिया हमने काट दिया, तो इसका initial angular acceleration क्या होगा इनिश्यल angular acceleration क्या होगा, एक बात बताओ, अगर मैं यहाँ पे vertical support में रखूँँगा तो नॉर्मल इधर लग रहा होगा इसका, यह बात समझी में आता है, यह देखो न, ऐसे hinge किया, ऐसे hinge किया तो नॉर्मल इधर लग रहा होगा, यूँकि vertical support दिया, और नॉर्मल हम इसका contact के perpendicular लगता है, ठीक है से, जब इसको cut कर दोगे, तो यह तो lose हो गया, एक force इसके center of mass में लाएगा mg, तो तुम यहाँ से लिख सकते हो, लिख सकते हो, torque due to p बराबर i into alpha, बताओ torque कितना लग रह यहां से बेटा, m से m कटेगा, तो alpha is equal to आएगा, l सə l square कटेगा, तो alpha is equal to आएगा, 3g by 2l, l square तो 1L बचा है, 3g by 2l, clear है क्या है यह? clear है क्या? अच्छा बेटा, यह किस point का angular acceleration है? चलो यह बताओ, यह किस point का angular acceleration है? यह किस point का angular acceleration है, हर point का angular acceleration, angular acceleration of all point क्योंकि rotational motion करेगा न, यह axis of rotation के बाउट अगर मैं तुम से बोलू कि tangential acceleration निकालो center of mass का तो center of mass का tangential acceleration होगा r into alpha यहां से कितने distance पर है, l by 2 पर l by 2 और alpha की value लिखेंगे 3 g by 12 यह होगा 3 g by 2 l तो यह हो जाएगा 3 l से l कटेगा 3 g by 4 अब यह किसका tangential acceleration center of mass का क्या सबका tangential acceleration same आएगा, नहीं pure rotational motion में सबका tangential acceleration same नहीं होता है सबका tangential acceleration same नहीं होता है यह देखे, tube y are horizontal rod of length l and weight w through is to end, tube y are holding a horizontal rod दो लर्का एक horizontal rod को पकरे हुए ऐसे ऐसे, मतलब ऐसे समझो दो लर्का पकरे हुए length l and weight w through its to end now one of the boys suddenly leave the rod what is the instantaneous reaction force experience भाई दादर बुआ है यहां पर instantaneously normal reaction क्या होगा अ बात बताओ एक चीज रुकना यहां पर यह गलत बताया बेटा сорी मैं समझाता हूँ, थोड़ा समझाता हूँ यहाँ पे न बेटा, यह जो normal direction होगा, वो आगे नहीं होगा मैं reason बताता हूँ आगे इसलिए नहीं होगा अज्या भाई, आगे इसलिए नहीं होगा, एक बात बताओ gravitational force नीचे, हाँ सर अच्छा, इसको जब हटा दोगे और तुम कहोगे कि normal आगे लग रहा तो horizontal direction में एक normal आगे है और mg कहां लग रहा है, नीचे vertical direction में लग रहा है तो क्या horizontal direction में यह जाना चाहिए अगर normal, horizontal direction में लगा दो तो horizontal direction में जाना चाहिए लेकिन क्या यह रोड हो आगे जाएगा नहीं रोड तो ऐसे गिर रहा नॉर्मल आगे नहीं होगा है तो सर्वल नॉर्मल अगर आप बोल रहो हो कि यहां से हिंज करेंगे तो हिंज करने का मतलब क्या है ऐसा हिंज करने का मतलब यह है कि हमने क्या किया है जैसे यह rodeıy मानलो और यहां से हिंज ऐसे कर रहो तो rode gust lived да नीचे जाना चाहेगा । जैसे ऐसे आ सैशे रखोगे रौत जब नीचे जाना चाहेगा नीचे भागना लगेगा हुआ कि नॉमर्मल कहां लगेगा ऊपर लागर कीलिष को नीचे गिरने से रोकेगा तोनॉर्मल लगेगा ऊपर लगेगा सronica अब बोले कि जैसे ही दूसरे आंड़ से इसको छोड़ा तो ये अब बताओ सवाल क्या पूचा है सवाल क्या पूच यह बताओ, सवाल क्या था? सवाल यह था, कि इस हिंज पर नॉर्मल रियक्शन कितना लगेगा? Instantaneously नॉर्मल रियक्शन, मतलब जिस इंस्टेन पर चोरा, उसा इंस्टेन पर यहाँ नॉर्मल कितना लाएगा? तो आप लिखेंगे फोर्स निकालने के लिए ट्रांसलेशनल मोशन का एक्वेशन ट्रांसलेशनल मोशन की एक्वेशन से नीचे फोर्स लग रहा है Mg उपर फोर्स लगा नॉर्मल बराबर मास इंटू एसलरेशन ऑफ सेंटर उफ मास जब भी किसी ऑब्जेक्ट पे आप कहीं भी फोर्स लगाएं ट्रांसलेशनल मोशन में निट फोर्स बराबर सेंटर उफ मास का एसलरेशन होता है इन को अधर ले जाओ इन हो जाएगा पॉजिटिव यह होगा Mg माइनस M एसलरेशन ऑफ सेंटर उफ मास मतलब इसंसिंट्फ पे छोडेगा बूसी इस्टेंट्फ यहां पर जो नॉर्मल लगेगा विसके वेत बटा 4 के बरावर लगएगा कि आपको यह बास समझ में आ रहा रहा है कि बेटबटा 4 के बरावर लगवर लगेगा समझ आ रहा है ये बात MgY4 वेट बढ़ा 4 के बावर लाएगा अब सुनो A uniform rod AB of length L mass M is free to rotate about an axis passing through the end A and perpendicular to the length ऐसे axis है और ऐसे ये rod चल सकता है The rod is released from the rest and shown in a figure then initial angular acceleration of the rod is इसी instance से अगर rod को मैं छोडता हूँ तो इस rod का initial angular acceleration बता हूँ यहां से मैं release कर रहा हूँ पहले मैं horizontal position से release किया था अब मैं इस टेरे position से release कर रहा हूँ मतलब rod ऐसा था पहले मैं क्या कर रहा था यहां से छोड़ रहा था तो rod घूम कैसे गया था अब मैं यही से छोड़ रहा हूँ आपको जान लगा के कंसेट भी सीखना परेगा मुझे बस इतना बताईए यह रॉड हमने लिया हम रॉड को खोरना की पहले साथ डिगरी पर गिरा लिया पहले साथ डिगरी पर गिला रिया अब बताईए अब बताईए कि इसे इंस्टेंट पर जब मैं छोड़ूँगा तो लग अब कितने एंगुली असलेशन से जाएगा क्या पूचा है इनिशेल एंगुली असलेशन करके दिखा तो मान जाओंगा बता कैसे करेगा तो सुन रॉड है सेंटर आफ पर फोर्श लाएगा mg मानता यह बात हां सेंटर आफ मास पर यह तो फोर्स लगता है mg अब इसक mg बनाएगा और इस of line of force से ये distance देख लाएगा बस सर अगर ये distance है आधा L by 2 की को center of mass हिंज L by 2 है तो L by 2 का ये component लेंगे तो L by 2 cos 60 into mg ये हो जाएगा तुम्हारा torque बता मानता है कि नहीं हमें क्या करना है vertical force तो horizontal distance देखना है अगर ये L by 2 है तो L by 2 का ये component होगा L by 2 cos 60 बराबर I into alpha ये हो जाएगा L by 2 cos 60 होता है बेटा half into mg I हो जाएगा ML square by 3 ML square by 3 into alpha mg L by 4 ध्यांस देखिएगा M से M कटेगा L से L कटेगा तो L बचेगा alpha is equal to आ जाएगा 3 G by 4 L 3 G by 4 L चौथा answer आ रहा अब बताओ मज़े आएगी नहीं आए ये सवाल कितना सांदार है दूंगा छुटी ब्रेक दूंगा सवाल इतना बढ़िया करा रहा हूं तो देख नहीं रहा है यहां से alpha बता क्या आ जाएगा जब 3 इधर जाएगा तो बेटा 3 G by 4 L अब ये सवाल करके देखिए बहुत असान मतलब इससे असान सवाल तो कुछ होई नहीं सकता देखो 2 equal and opposite force are applied tangentially to uniform disc of mass M and radius R if the disc is pivoted as center and free to rotate its plane then angular acceleration of the disc is सुनिये ध्यान से अभी हमने talk लिखना देखा था ओ प्वाइंट के बाउट जब इसका talk देखेंगे तो यह होगा एफर प्लस यह भी होगा एफर यह total torque आएगा torque बढ़ा होता है I alpha is equal to 2fr हमसे alpha पूछा है angular acceleration पूछा है alpha is equal to हो जाएगा 2fr बट आई I disc का क्या होता है center के बाउट MR square by 2 तो आर से कार कटेगा नीचे आरा जाएगा ऊपर चला जाएगा 2 4f by m है क्या जवाब 4f by mr एक अचा एम आर भी rb आर से आरे सकार कटेगा तो आर बचेगा 4f by mr हाँ couple of force बिल्कुल सही बात है couple of force चाहिए बिल्कुल सही बात है couple of force है यह देखें नीट 2018 का सवाल है अराम से पर यह बहुत असानी से जवाब देपाएंगे 3 object A solid sphere a thin circular disk and a circular ring each having the same mass m and radius r they all spin with us same angular speed omega their own symmetry symmetry मतलब center of mass then amount of work required to bring them rest rest में लाने के लिए किसमें सबसे ज़्यादा work करना पड़ेगा तो A है तुम्हारा solid sphere solid sphere B है तुम्हारा disk और A है तुम्हारा ring तो मेरे हिसाब से A को रोकने के लिए सबसे ज़्यादा work करना पड़ेगा क्योंकि A का moment of inertia सबसे ज़्यादा होता है अब बश्य बात है same mass है same radius है same angular speed से चल रहा है तो A को रोकने के लिए सबसे ज़्यादा work करना पड़ेगा फिर भी फिर आएगा तुम्हारा C ये रहेगा answer अगर तुम्हें concept अच्छे सीखा है एक line में answer निकाल सकते हो कुछ प्यूच्छे A जवाब दे रहे है देखते हैं यह कहने ही कि सर सी मतलब छोटना सबसे जोगा है चाहेशड़ किया हरा एक मैट ये सी है न सौरी सौरी train सी है हसी रिंग में ठल्ला सबसे मुस्किल आए यह होगा रिंग को रोकना सबसे मुझ्किल होगा फिर डिस्क सबसे इजी होगा अच्छ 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 एंसर आएगा सभी कह रहा हूं कि अज़ा कुछ बच्च भी कह रहा है अरे भाई साव अपना बुद्धी लगा यार तो अच्छ धंग से देख यह क्या है कि एंफ है किया है मोमेंट अफ इनच्छ या टू अपाई फाइव इमारे स्कॉर डिस्क बता इमारे स्कॉर्इबे 2 रिंग बता इमारे इसक्वर चल बता का का मुझ्टिल चीज ए बश्क्वर्इब सबसे मुश्किल किसको रोकना रिंग को सी को रोकना सबसे मुश्किल होगा और सी एक यह अप्सन में आरा है मतलब एंसर है कि एंसर है अरे बाल कितना हसाना 3 अब्जक्क एंसर scholarsit War अंसरे मां एंसरे-स उचर अरीशिंट आरीश सी psychology अऩीरिश की सम्क ट्रालियों के लग३ में का रोकना ऐस चाला मां thermal कितनी। जिसका था इंतजार जिसका था इंतजार बहुत जोरदार एक मिनट लॉज ओफ मोशन में अधर चलेगा कि एंगर गया कोई बात निया पर देख पा रहे हों यह नीचे जा रहा है और यह स्लाइड कर रहा है यह देख पा रहे हैं थे क्या आप क्नीच कि यह देखो कैग यह देखू एक जोरदार चीज बनाएं कि देखना ध्यानसे देखना द्यांसि से देखना ध्यानल से मज़ा जाए आज को देखना द्या केसरा कि मिखना ध्यान से ऋटांगीओ यहां पर क्या हो रहा हो यह रहा कि यहां पर बहुत सारा स्ट्रिंग मैंने लपेट के रखा था तो देखो यह स्ट्रिंग स्लिप करके नीचे गिर रहा यह स्ट्रिंग स्लिप करके नीचे गिर रहा लेकिन यह जो वील है वो रोटेट नहीं कर रहा यह वील रोटेट क्यों पही कर रहा यह जो केस है एक्जेक्ली आपने M llm में यह चीज बढ़ा था ऐनलमे क्या पर आदा था violent इनलम में आपने ideal पुल्ली पुल्ली पढ़ा था क्या मतलब होता ideal पुल्ली का मतलब है यहां पर friction है zero, friction is zero, जिसके वबसे यह चिपक नहीं रहा समझ में आये की नहीं आये? चिपक नहीं रहा, इसको यह घुमा नहीं पा रहा है स्रिफ यह translational motion कर रहा है क्या आप कोई सीज चीज का feel यहारा है कि दम जोदार लेकिन अब हम जो rotational motion में करेंगे रोटेशनल मोशन में करेंगे, रोटेशनल मोशन में क्या होता, अब यह आपने क्या देखा, यहाँ पे जो फ्रिक्षन है वो जीरो है, क्या है यह स्मूथ है, इसको हम कहते हैं आइडियल पुल्ली, इसको हम कहते हैं बेटा, आइडियल पुल्ली, ठीक है, अब ध्यान से द जिपकने से यह इस पर टॉर्क लगाकर इस एक्सिस ओप्रोटेसशन से इसको घुमा देगा ये तुम्हारा नॉन ऐडियल का केस हो गया इसको नॉन ऐडियल केसी हो इसको बेटा यहां पर ये टेंशन नीचे लगरा इस टेंशन की तुम गोज़े से ये इस पर सफिसिंट फ कोर्स लग रहा मिम यह हम क्या करती इसको ठोरा सा चलाकर में छला रोकते हैं कि हदा इस पर नीचे में लग रहा यहां पर टेंशन लाएगा और यहां पर टेंशन नीचे लाएगा है इसके भई कर रहा बोड़ थोड़ा वगे दिक्खत नीए फीक, फूवीदिक्कत ने, अब बताओ, यहाँ पर है, यहाँ पर T sixty लाएगा, हां सर, यहाँ पर T Tenter नीचे लाएगा, इस Sני के भाओ, यह गून रहा था, के लिए रहा है तो इसका ट्रांसलेशनल मोशन के लिए क्या ब्लॉग का तो ट्रांसलेशनल मोशन हो रहा हां तो इसलिए ट्रांसलेशनल मोशन के लिएक्वेशन लिखोगे mg-t बरावर m into a मानता ये बात कितना बता ये समझ में आये कि नहीं है अब बेटा इस ओक एबाउट ये रेडियस मानलो आर है इसका मास हम मान लेते हैं ये क्योंकि ये एक्सिस ओप्रोटेशन से घूम रहा है इंटू आर बरावर हो जाएगा बेटा आई अल्फा अब यह दो एक्वेशन आया अब यहां पर इतना सफिसेंट प्रिक्शन ताकि स्लिप नहीं कर रहा था तो यहां पर जो टेंजेंचियल इस पॉइंचल एसलिपेशन होगा इस डिस्क का स्टींगे दैंजेंचल एसलिपेशन इसलोसन अलफा बोलते हैं सटुशस को बेटावर स्टीन के ब्रावर होना चाहें कि और नुस्लिपिंग का क्या यह बात आप समझते हैंaráज। यहाँ पर no sleeping का condition क्या होगा no sleeping का condition यह होगा no sleeping का condition यह होगा कि जितने acceleration से यह string नीचे जा रहा उतना tangential acceleration से यह disc भी घूम रहा उतना ही tangential acceleration डिस्क भी घूम रहा यहां से को बोल सकते हैं Aba r alpha को रख देंगे एबाइ यार यहां पर लिखेंगे mg भी माइनस टी बराबर मलचाँ लिए लिकले यह में बराबर एमजी वाइन स्थे institutions एम भाइने और इस तरह क्या बचाएगा म में और एम आई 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 ज्ट करें से एम प्लस I by R square तो यहां से Tangential Acceleration क्या आ गया यहां से Tangential Acceleration क्या आ गया Tangential Acceleration आ गया Mg बटा M plus I by R square लेकिन इसका एक आसान तरीका मैं बताता हूँ याद रखने का यह Actual में यह Translational Motion किसके बज़े से कर रहा था Actual में Translational Motion इस Object के Gravitational Force की वैसे कर रहा था जैसे आपने Laws of Motion ने बढ़ रहा था न Net Pulling Force बटा Net Mass तो Net Pulling Force कौन है Mg तो यह Tension Approach कर रहा लेकिन Tension जितना इस पर लग रहा उतना इस पर लग रहा था पूरे सिस्टम पे Tension तुमारा हो गया Internal Force पूरे सिस्टम पे Rotational Mass में बोल देता हूँ I by R² क्योंकि देखो जब हम दो चीजों को आड़ करते हैं तो Dimension सेम होना चीए Moment of Inertia का Dimension होता है M into Distance का Square तो हमने क्या कि जो भी Circular Object होगा उसका Moment of Inertia बटा R² Rotational Mass बोल देते हैं Moment of Inertia बटा उसका Radius का है तो देखो कितना असान है यह चल रहा है तो Translational Mass यह घूम रहा है तो Rotational Mass यह हो गया तुम्हारा जोड़दार MR Star Rotational Motion का अब कोई भी सवाल करो असानी से solve होगा जैसे यह सवाल है देखो यह पर लिखा है Mew sufficient friction है Mew क्या है sufficient है जब मैं इसको रिलीज करूँगा तो किसी एसी लेशन से नीचे जाएगा हां सर यह अलफा से गूमेगा हां सर मालो इसका मास M है Moment of Inertia यह रेडियस आ रहे है इसका मास स्मॉल में तो कितने असी लेशन से जाएगा तो देखो जितना टेंशन इस पर उतना ही टेंशन इस पर टेंशन को मानो तुम इंटर्नल फोर्स टेंशन को मानो तुम इंटर्नल फोर्स तो नेट एक्सटैनल फोर्त इसम्टी बद अने तो स्लिंडर का रखो यह तुम्हारा इसलरेशन का इंसर आगया और अगर तुम्हें सिलरेशन डिर्क याद रखोगे तो टेंशन निकालना तुम्हारे लिए बहुत असान है तुम्हें बाइब अगर तुम्हें इस रिलेशन पता है तो एक बात बता नीचे एम जी उपटी तो एम जी माइनस टी बराबर एम इंटुए ए तुम अगर निकाल लिए तो एक ही वैलुई यहां पर रखो तो Come I shower अगर अलफा पूछे तो अरे भाइं अलफा तो अलफा इस उकुल टू एब इंसर आ गया तो सब खत्म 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 अब तुम सवाल करो डारेक्ट हर सवय के साफ तो ड्वह सवाल हुए तो अब दो पुल्ली वाले एक तो तुमने पढ़ा NLM में और एक परोगे तुम रोटेशन में देखो दौनों में क्या फर्क होता है जुरदार तरीके से ये बनाए इक ध्यान से, पेधना ध्यान से, चल्ले भाई ये तुम्हारा कौन सा सिस्टम है इनने बहुंगी रोटेशन मोसेरी मला बता, अब क्या होगा कि ये नीचे जाँरा जित्ने सी लेसंस है ये ब्ल्रोग उत्ने सी लेसंस उपर उठिगा है और ये डिस्क देखो ऐसे घूम रहा इंदीया। कि यह वाला कौन ऍसस्टेम है सपर यह वाला तो राटेशन का सिस्टम लग रहा देखू निहीं को द्याल से कितना जोरदार है बवाई साथ किया यह स्प्रिंग इसन पया बेश सर्ग कर रहा है यह बोशलीपšर कर रहा है कि धाने छिवक कर रहा है मैं कडिए न सलिपिंह एक सिदिपिंग नोजपिंग इस नो-सलिपिंगस्टिपीत आखिए yes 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 the rotation Elevenrare Cancer वृ किसका रूटेशन वेलत द्चिंगे मने यह रूटेशन वाला के इस और यह और यह और यह गाई ज़्फैंनु सहागस कर सिसकर्ण यह रोटेशन वाला केस है और यह अनलम वाला है दिखाओ अनलम वाला देख कर देख देख अनलम वाला वाला है यह तो पुरा का पूरा स्ट्रिंग इस पर स्लिप कर रहा है हाहाँ यह पूरा का पूरा स्ट्रिंग इस पे सलिप करहा है यह आइडेल पुल्ली हो गया क्या हां यह निच्छ जाता है उत्ने इससी कॉपर उटता है यहां पर यह स्मूत होता है तो यह इस इंग होता है चाहिस इस भार में जुब्लु नहीं घुमेंगा और कितना बना के लए और तुम ब्रेट ब्रेक चिल लाराओ सर्म नहीं आ रहा इतने अच्छें चीजी विजुलाइज शोचो कि सोचने वे इसको बनाचे में और execute करने में कितना मेहनत लगा होगा और बाद में यहाँ पे लाके परहाने में एक बार का मेहनत नहीं है इसको सोचा concept सोचा फिर इसको animate करके technology का use करके बनाया और फिर लाके तुमको यहाँ पे दिखाया गजब करते हो साब यहाँ पे यह ideal पुल्ली है mu 0 है पुल्ली का मास भी हम लोग 0 ले लेते हैं अगर पुल्ली का मास कुछ होगा भी तो इसमें smooth होने की वैसे slip नहीं करेगा अच्छा इस string में अगर tension T है तो यहाँ भी string में tension T होगा यह बात मानते हैं आप हाँ अब चलो यह देखो अगर बेटा इसका मास मैं M1 बोल देता हूँ इसका मास मैं M2 बोल देता हूँ इसका disk का मास जो भी circular object है मास M, moment of inertia I और radius R बोल देता हूँ ठीक है बेटा, radius क्या बोल देता हूँ R बोल देता हूँ तो it's okay about यह घूमने वाला है अब मैं तुमसे सबसे पहले एक सवाल पूछता हूँ कि मानले यहाँ पे tension लग रहा T1 और यहाँ पे tension लग रहा T2 मानले तो यह दोनों tension है तो एक ही string, दोनों tension बराबर होगा equal होगा कि different होगा दोनों tension equal होगा या different होगा यह बता मैं अभी ब्रेक दे दूंगा तो बता बस कि दोनों टेंचन एकुबल होगा जैम और डिफ्रेंट अथैंचेंशन इहां पर जो टेंचन लग रहा और यहां पर जो टेंचन लग रहा वू सेप और दिफ्रेंट होगा अराम से सोच के बताना अच्छे से देख के बता या पर डाइग्राम देख के बता से मोडिफ्रेंट कि से बडिफ्रेंट कई लोग कहने एक्वल और सेम जो कि एकदम गलत जवाब है बेटा तुम्हें रोटेशन का ना आर नहीं आता है लिख लो ढंसे अई है जग है जगा पेन पे खाली है जगा मैंदलब कहीं पेज वेज खाली है वहाँ पे लिख लो कि मुझे रोटेशन आर नहीं आता है गधे कहींगे, डिफरेंट होगा, T1 and T2 is different, और मैं बताता हूँ क्यों होगा डिफरेंट, सुन, जोरदार तरीके से समझाता हूँ, एकदम तगरे तरीके समझाता हूँ, सुन, बता, इस सेंटर के बाउट, इस डिस्क पर यह लगाएगा टॉर्क T1R, और यह लगाएगा ट टॉर्क T2R, इधर पोजिशन वेक्टर टेंशन नीचे, तो इसका टॉर्क आएगा अंदर की तरफ क्लॉक वाइस T1R, और इसका आएगा एंटी क्लॉक वाइस T2R, अगर T1, T2 बराबर हो गया, तो टॉर्क बराबर, तो इधर T1R, और इधर T1R तो घूमी नहीं सकता, मत T1, इधर बोला T2, अगर दोनों तरफ टेंशन तुम बराबर कर दोगे, तो घूमेगा कैसे, इधर T1R, इधर T2R बराबर हो गया, सेंटर के बाउट, तो जितना टॉर्क लगा के यह से घूमारा, उतना ही टॉर्क लगा के यह से घूमे गई नहीं यह, घूमे गई नहीं यह, NLM में सेम होगा, यहां सेम होगा, यहां T सेम होगा, लेकिन यहां T different होगा, और छोटा सवल यही पूछ सकता कि T बताओ, T different होगा, अगर T सेम ले लोगो तो खुमेगा कैसा, दूसरी बात एक और बताता हूँ, यहां पे string slip कर रहा, लेही किन यहां पे string चिपक के चल यह तो चिपका हुआ है यहां पर इतना तो कभी सोचा ही नहीं था सोचना परेगा बैटा सोचना परेगा देख इदर यह टेंशन लगा कि इसको घुमा रहा ऐसे और यह इसको अपोच कर रहा घूमने से लेकिन इसका टेंशन ज्यादा रहोगा यह भी बता कि टीवन चाने में सक्षम है जीत गया इसलिए टीवन जादा होगा क्या आपको इतना फील आ गया अब इतना फील आ गया तो भाई साब बहुत सुप्रीम है बहुत अच्छा कंसेप्ट सीखा आपने अब थोड़ा इमार स्टार भी लगा के जल्दी एंसर निकालना सीखे जल्दी जुकशन एंसर निकालने का लिए जंदी एंसर निकालने का मतलब है कि मान लिजेए कि यहां पे फोर्स लग रहा है म ONE जी क्या पे लग रहा कुछ टी वञевой नीचे लग ती यहां लगेगा T2, उपर लएगा T2, नीचे लएगा M2G, तो क्या आप कह सकते हैं, T1, T2 सब इंटर्नल है, तो net pulling force अगर मान लीजे, A से नीचे जा रहा है, A से उपर जा रहा है, तो M1G minus M2G net pulling force आगया, यह translate कर रहा, यह भी translate कर रहा, तो translational mass इसका M1, इसका translational mass M2, प्लस यह rotate कर रहा, तो इसका rotational mass IYR square answer, अब पूरा देर पे solve करके यह answer आएगा, जो मैंने एक line में तुमको लिख दिया, पूरा देर पेज करके answer जो आएगा, मैंने एक line में लिख दिया, यह, यह answer आएगा, done, 200% done, यह answer आएगा, बताओ, वह दिक्कत, नहीं, यह answer आएगा, अब देखो, फड़ा फड़ा इंसर, चलो इसका answer निकालके दिखाओ, अ 16 kg block attached to the cord sweeping round of the rim of the rim of a flywheel of a diameter इतना and having vertically as shown in figure, the rotational inertia of the flywheel is itna, rotational inertia इसका दे दिया, आई दे दिया, where the block is released and the cord unwind, then acceleration of the block is, ऐसे खुल राही है, तो acceleration of the block पूछा है, direct answer लिख सकते हैं, आप, a बराबर, इसका mg क्या हो जाएगा, 16 into g, बटा, इसका mass, 16, प्लस, इसका moment of inertia, i, i की value 0.5, i की value 0.5 मतलब 5 बटा 10, बटा r square, अगर diameter इसका 0.4 है, तो यह हो जाएगा, तुम्हारा r square का मतलब हो गया, दो दुना 4, बटा 100, 100 उपर चला जाएगा, सही लिख रहा हूँ कि एकदम, हाँ, अरे भाई सहाब, यह है तुम्हारा diameter, तो यह हो जाएगा, दो बटा 10 radius, दो बटा 10 कॉलिस पर यह लिखोगे, 0 से 0 कैंसल होगा, और यह हो गया, तुम्हारा 10, 50 बटा 4, 12 के आसपास, 16 और 12, 20, 16 जी बटा 20 के आसपास आ रहा है यार, मतलब 0.5.6 आएगा, यह अंसर है क्या, स्थी अंसर है, 0.56 जी, भी है रहा है, यह calculation बड़ा जीब सा दे दिया, सोलर डिवाइड़ बटा 20, 57, हाँ ठीक तो है, 0.56 जी आज़ा है, सी थर्ड आड़ा, सी आड़ा, सी, अरे सी आड़ा यार, यह 8, 18 के आसपास आएगा नीचे, यह अल्मोस्ट बारे ले लिया मैंने, तो 28 आजाएगा, आठ बटा 14 जी आज़ा है, तो नीचे 7, उपर 7 होता तो 0.5 आटा, उपर थोड़ा ज़्यादा है, अरे 0.5 से तोड़ा ज़्यादा आना चीए, यह आज़ा, 0.5 से तोड़ा ज़्यादा, घड़ी आज़ा, थड़, अरे B नहीं आ रहा भाई साहब, एक बात बता, एक बात बता, यह तुम्हारा, आठ चौद़ा दुना आज़ी, आठ दुना सोला, आठ जी बटा 14 आ रहा, आठ बटा 14 गर उपर 7 होता तो 0.5 बता, 7 से तोड़ा ज़्यादा आठ है, तो 0.5 से तोड़ा ज़्यादा होगा, कहां से आरा B? वो इस पैम करने वाले बच्चा है, अच्छा ठीक है, कर ले, कर ले, जितना करना है, कर ले, चल, यह सवाल बता, अच्छे से सवाल करना, बढ़िया सवाल है, जभी ह है नीचे चला जाएगा, तो इस ब्लॉक का स्पीड कितना होगा, एक बात बताओ, क्या यह कॉंस्टेंट एसलेशन इसे गिरेगा, हाँ, तो हम लिख सकते हैं, डारेक्ट कि स्पीड हाइट गिरने पर होता है, रूट अंडर 2GH, अज़े थर्ड एक्वेशन अमोसन से, सिंपल, यहाँ पर रेस्ट से रिलीज हुआ, तो एक साइट गिरने के बाद, वे 0.4 डामीटर है, तुमको रेडियस लेना है 0.2, हर सवाल गलत करता है, चल दे किदर, तो वेलोस्टी रूट अंडर 2, 2 A H होगा, एसलेरेशन, एसलेरेशन, 2 A into H होगा, अब एसलेरेशन कितना होगा साब, तो एसलेरेशन होगा, 2 इसका, नेट फोर्स M जी, नेट मास M, प्लस, इसका मोमेंट ओफ इनर्सिया देखो, क्या है, डिस्क है, और मास M है, तो इसका मोमेंट ओफ इनर्सिया हो जाएगा, MR स्कॉाइर, बाई 2, बटा, R स्कॉाइर, यही लिखते हैं किया, आपको क्या मैंने सिखाया है, आपको क्या सिखाया है, आपको मैंने सिखाया है, एसलेरेशन लिखने का फॉर्मूला, देखिए, रूट अंडर 2, एसलेरेशन होगा, नेट पुलिंग फोर्स M जी, बटा, नेट मास M जी, प्लस इसका मोमेंट ओफ इनर्शी या डिस खैसले माम स्कॉएर वैट तुँ यह मोमेंट ओपने से में सकॉएर वेटु बटार स्कॉएर या जाएगा ईन्टू एच Mg R² से R² कटेगा और नीचे तो मास ही लेखना है सब मास M प्लस M by 2 तो क्या हो जाएगा 3 M by 2 यह क्या हो जाएगा 3 M by 2 2 उपर चला गया तो यह होगा 4 M से M cancel 4 G H by 3 का रूट 4 G H by 3 का रूट यहाँसर दो अंदर जाएगा तो रूट के अंदर यह आजाएगा 4 तो अंदर जाएगा तो रूट के अंदर क्या जाएगा यह 4 इसका acceleration मतलब तुम से पूछा इसका angular acceleration क्या होगा या इस तरह का system का लिख सकते हूँ या इस तरह के system का tangential acceleration अप लिख सकते हैं हाँ जैसा NLA में आपने पढ़ा था उसी तरीके से कुछ यहाँ पर पढ़ना है उसी तरीके से कुछ आपको करना है क्या करना है ध्यान सुनिए ध्यान सुनिए acceleration बराबर होगा इसका force mb into g क्या समझ गया आप mb into g net pulling force है बटा इसका mass mb इसका mass ma plus इस disc का moment of inertia i और radius अगर r है i बटा r square क्या आपको इस बात का hundred percent feel आया और अगर a निकाल लेंगे तो alpha बराबर होता है a by r simple इसका answer आएगा 25 radian per second square यह सवाल मुझे आदे आपको इस चीज़ का feel आये की नहीं आया बताइए पहले अब समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ एक कह रहा है यूवराज कुमार पिछले वाला 16 बटा 20 आएगा मैंने solve किया है गलत किया सर आपने क्या कह रहा है 26 बटा 20 कहा रहा है 16 बटा 20 16 बटा 20 कैसे आ रहा है यह मास 16 जी हो गया ठीक है और मास 16 यह लिखेंगे प्लस आई बटार इसको आई क्या इसका 0.5 0.5 को मैं लिख सकते हैं पाँच बटा 10 ठीक है और यह हो जाएगा पॉइंट डाइमीटर यह है तो रेडियस हो जाएगा आपका दो बटा 10 तो दो बटा 10 का होल इसको है तो यह 4 आपको इस बात का फील आए कि नहीं है आप पहले पता दो अराम से तब ही हम आगे बरेंगे अ कोई बात नी छोड़ दे बेटा स्थी कर ले उसको ऐसे स्पैम नहीं करते हैं अच्छे आदत सीख गंदी आदत मत सीख अब बता इस बात का फील आएगी नहीं इस बात का अगर फील आगया तो हम आगे बढ़ते हैं इस बात का फील आएगी नहीं अब सुन तुने तीन सिस् सिस्टम ले सकते हैं, अब चाहे कोई भी connected body rotation हो, जैसे ये घूम रहा है, ये चल रहा है, ये चल रहा है, ये चल रहा है, ये घूम रहा है, क्या हर एक का answer बहुत असानी से तु निकाल सकता है, पील आ गया ना बेटा, बहाद बढ़िया, repeat कर दीजिए, कर रहा हूं, देख, इस पर gravitational force नीचे MBG, ये external force होगा, तो tension internal हो गया, इस पर tension T, इधर T, इधर T, इंटर्नल हो गया, उसको गोली माल, तो ये MBG आपका external force आ गया, translational mass इसका M, प्लस इसका M, और इसका rotational mass, आई बटा R square, बस, ये होगी कहानी, ये होगी कहानी, ठीके, ये देख, ये need का सवाल प आद मैं break दे देता हूं, सिर्फ 10 मिनट दे दे मैं break देता हूं, सिर्फ 10 मिनट दे दे, सिर्फ 10 मिनट पर दे दे, आई इतना, आई इतना, and is making 20 revolution per second, then torque needed to stop in 10 second is इतना, then is dash into 10 to the power minus 2 torque है, तो यहाँ पर torque की value क्या लिखी जाईए, ये पूचा है, तो मुझे ये बता, कि moment of inertia क क्या दिया हुआ है, 5 into 10 to the power minus 3, क्या ये मोगाई है, हाँ सरी, ये moment of inertia है, making 20 revolution per second, क्या ये omega है, 20 RBS per second, क्या ये omega है, क्या ये omega है, क्या ये omega है, हाँ ये omega है, हाँ ये जवाब दे, नहीं, ये omega नहीं है, क्योंकि omega का unit radian per second होता है, omega ये होगा, 22 pi f होगा, ये frequency है, तो ये होगा, 2 pi into 20, ये तुम्हारा omega है, कितने देर में रोकना है साफ, 10 second में रोकना है, simple equation लिखेंगे, टॉर्क बराबर I alpha, टॉर्क पूचा है, आई दिया हुए 5 into 10 to the power minus 3, alpha क्या हो जाएगा, alpha होगा, change in omega into time, और final omega तो 0 है, तो final angle of velocity 0 है, तो alpha को हम लिख सकते है delta, delta omega by delta t, finally तो rest में आ रहा, तो सीधा लिख सकते हैं, omega by t, omega by t, तो यहां से लिखेंगे, 5 into 10 to the power minus 3, omega की वेल्यू बोल, सर 40 pi, बड़ा time हो जाएगा, तुमारा 10, तो 0 से 0 cancel कटेगा, पांचोक 20, पांचोक 20, तो 20 pi into 10 to the power minus 3, यह minus 2 दिया हुआ है, यह minus 3 है, तो इसको minus 2 में जब लिखोगे, तो क्या हो जाएगा, सरी हो जाएगा, 2 pi into 10 to the power minus 2, तो minus 2 तो दिया ही हुएगा, 2 pi तुमारा answer आजाएगा, ए यह clear यह बात, यह answer आ रहा, बहुत बढ़िया बेटा, यही उम्मीद थी, यह answer आना चीए, अब यह सवाल देखो, AIPMT 2,000 एगा रखा है, यह सवाल AIPMT 2,000 एगा रखा है, क्या कह रहा है, instantaneous angular position of a point on a rotating wheel given by the equation यह, बेटा, यह angular position दिया हुआ है, then torque on a wheel becomes 0 is, एक बात बता हो, किसी wheel पर torque 0 कब होगा, जब उसका alpha 0 होगा, सिंपल सी बात है, torque बरावा alpha, देखो किसी object पर solution कब 0 होता है, जब external 4 0 लगाते है, अगर body है, तो उसका moment of inertia है, तो होगा ही न कुछ, तो torque 0 कब होगा, जब alpha 0 होगा, और alpha 0 कब होगा, तो theta दिया हुआ है, d theta by dt आपका omega होता है, तो यह हो जाएगा 2, यह sorry, 2t cube है, sorry, 2t cube है, यह क्या है, 2t cube, तो 2t cube का differentiation करेंगे बेटा, 2t cube का differentiation करेंगे, तो यह हो जाएगा तुमारा 6t square, minus 12t, और omega का differentiation करेंगे, तो यह alpha होगा, यह होगा 12t, minus 12 is equal to 0, तो t बरावार आजाएगा आपका 1 second, कितना असान सवाल है, कितना सवाल है, मैं एकजाक बनादा तो कितने सवाल बात मैं चुप्ती दूंगा, मैं एकजाक ली बताते तो तुमें, बस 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 रोलिंग मोसन मुझे बादम पराना, अरे बाई साब, और बई साव, एक सचोधा, 10 सवाल है, 10 सवाल में कुछ होंबग भी दे दूंगा, चिल्त about the horizontal axis massless string is bounded round the cylinder with one end attached to it and other hanging freely tension in the string required to produce an angular acceleration two revolution per second square is यह यहां पे जो two लिखा है यह गलत टाइप किया है यहां पे होना चाहिए यहां पे होना चाहिए यहां पे होना चाहिए minus second revolution per second square अब यहां पे यह जो सवाल है इसको ध्यान से परो solid cylinder of mass इतना and radius इतना free to rotate about is horizontal axis अब solid cylinder कहीं horizontal axis के बाउट घूमने के लिए free है तो तुम solid cylinder लोगे कि disc लोगे और इस पर रसी ऐसे बांद के ऐसे खीच रहा है फोर्स से तो simple torque बराबर आई अल्फ आपको करना है तो क्या होगा तो रसी में माल लीजे फोर्स आपने एफ लगा रेडियस आ रहे हैं तो यह जाएगा चोने फ्र होगा एल्फ आए क्या होगा same r-square बाय थू बस आल्फा च्या होगा तो यह ल्फा नहीं है ल्फा तू रिवलूसन पर सेकेन इसुएं नहीं होता अल्फा होगा टू पाइएंटू इन्टो टू रेडियन पर सेकेन इसक्षूर समझ रहे हैं आप यह अलफा होगा तो अलफा की वेल्ट करेंगा और पाई तबस इतना समझ़ लो एंसर तुछ तुम्हारा आ जाएका है reflex लो एंसर तुमारा जाएका है समझे यह वाली बाद समझ यह इतना समझी एंसर आजाएगा अलपा तुम्हारा क्या होगा अगर यहाँ पर लिखा हुआ है एंगुलर एसे लेशन टूरीवलूरूशन पर सेकेंड श्कॉयर तो रिवलूशन पर सेकुन पर सब्सक्राइब करना थूहां से यह रेडियस का स्कॉयर कटेंगे आ रहे M R 2 Pi M R 157 Newton answer sayyara D एकदम sayyara एकदम sayyara D answer are चलो नीट 2017 रोप is bounded around the hollow cylinder of mass 3 kg and radius 40 cm what is the angular acceleration of the cylinder if the rope is pulleded with the 430 Newton same question है same question है क्या करना है same question है क्या करना है torque बराबर I alpha torque बराबर I alpha torque क्या हो जाएगा F into R बराबर I alpha इसमें force दे दिया है तुमसे क्या पूचा है तुमसे पूचा है तुमसे पूचा है तुमसे पूचा है angular acceleration alpha पूचा है alpha पूचा है direct answer आ जाएगा meter per second square to answer हो गाई नी ये दो answer तो गलत है तो क्या एंसर आएगा एंसर आएगा इसका सी एक लाइन का कैलोकुलेशन है ऐसे सवाल चार मैंने रिपीट कर दिये हैं नीट 2016 सुनिए द्यांसे नीट 2016 क्या सवाल पूछा था और यूनिफॉर्म सर्कुलेट एक सुन 14 13 16 17 हर बार सेम सवाल पूछ रहे हर बार सेम सवाल परपेंडी कुलेट्टर प्लेय औन पॉछ तुदर सैंडर सब्जक्ट्टेट ओटॉटर पॉच है 617 के बाद अब तु सवाल पूछ सिस नसक्ड्र पूछ भाइए ऊटुन सतन हुलिपिंट की एट गोर्न य़ॉचै पूछाय थेच़ीजियर पर्पेंटर प्लेन पासिंग दो सेंटर सब्जेक्टिटी टॉक बीचिस प्रडूर्स अ कॉंस्टेंट एंगुल एसलेशन इतना इस नेट एसलेशन एन मीटर पर संगिर्स का अध दे इंड आफ तू सेकेंड अपसुन अलफा से जब यह डिस्क घूमना सुरू किया इन डाफ टू सेकेंड एं दो सकेंड अटो तो इसका टैन्जीन असिलेशन क्या हो जाएगा आर इन्जैन लख दिचलेशने हो जाएगा और जाएक और इन जोबल कि इस अगीटशेist सब्सक्राइण है पर 2 अगर होगे तो दो कॉल सकार बटा यह आप आएगा यह आजाएगा तुम्हारा 8 8 meter per second square सुन ध्यान से तो 2 second के बाद तुम्हारा 80 है 1 और यह है 8 अब net acceleration जो होता है वो meter per second square पूछा है तो net acceleration में आपको alpha नहीं लेना क्योंकि alpha तो radian में है यह तुम से net acceleration जब भी पूछे तो net acceleration जो होता है वो 80 plus AC का vector सम होता है 80 बोलो क्या है यहाँ पर बच्चा यह गलती कर सकता है कि वो वो लगातार alpha को यूज करनी कोशिस करेगा उसको लेगा acceleration मतलब alpha नहीं alpha मतलब angular acceleration यह net acceleration पूछा है बढ़िया सवाल है यह net acceleration पूछा है यह क्या पूछा है net acceleration लिखा भी unit अरे भाई net acceleration meter per second square में alpha तो नहीं नहीं हो सकता है अगर कहरें meter per second square meter per second square में alpha तो नहीं आएगा यार meter per second square में alpha तो नहीं आएगा यार पैसे करेंगे solve पूरी solve करके दी है मैंने alpha में पता है तो 80 निकाल लेंगे और acceleration हमें पता है is always coincide with the center of gravity नहीं छोटे object के लिए center of mass और center of gravity coincide करता है लेकिन बड़े object के लिए coincide नहीं करता है center of mass of a body a point with the total gravitational torque on the body 0 yes क्योंकि center of mass पे gravitational force लगता है और उसी के about gravitational force का talk देखेंगे तो 0 आएगा a couple on a body produce both translational and rotational motion नहीं couple में net force 0 होता है mechanical advantage greater than 1 means that small effect can use to lift a large load yes बेटा ऐसी case में हम mechanical advantage define करते हैं कि मान लीजिए यहाँ पे मैं एक इसमाँ यहाँ पे मैं यहाँ पे मैं एक small force F1 लगा के क्या इसके विए से large force F2 produce कर सकता हूँ हाँ क्योंकि sorry एक मिनट एक मिनट F2 छोटा लगा के small रखके क्या यहाँ पे large amount का force produce कर सकता हूँ हाँ अगर इसका distance कम रखोगे तो यह force जादा होगा यह distance जादा रखोगे तो यह force कम आएगा तो यहाँ पे apply किया मैंने small force apply a small force और इसके विए से produce large force हो जाएगा तो इसका mechanical advantage होता है बड़ा वाला force बटा छोटा वाला force हमेशा क्योंकि mechanical advantage हो तो advantage तो एक से जावा ही होना चाहिए येस तो दो और 4 आपका सही जवाब है क्या सही जवाब है दो और 4 समझ में आया दो और 4 आपका सही जवाब है next AI PMP 2007 wheel of angular acceleration इतना and initial angular acceleration इतना in a time इतना it has rotated through the angle अरे बहुत असान है direct equation of motion यूज़ करके solve हो जाएगा next torque बढ़ावर I alpha ध्यान रखेगा ये RPM दिया है मतलब ये omega नहीं है ये frequency है बस इस बात का ध्यान रखेगा torque बढ़ावर I alpha से direct आपका solve हो जाएगा torque बढ़ावर I alpha से direct solve हो जाएगा moment of inertia of a body about a given axis is इतना initially the body at rest in order to produce a rotational kinetic energy इतना joule the angular acceleration is इतना per second square must be applied about the axis of a duration of क्या पूछा है moment of inertia of the body is इतना moment of inertia दे दिया the body at rest order to produce a rotational kinetic energy इतना angular acceleration इतना must be applied about the that axis of for a duration of a अच्छा moment of inertia इतना है body,at rest order to produce a rotational kinetic energy इतना कितना rotating kinetic energy developed करने के लिए कि इतने टाइम तक इतना acceleration दूँगा देख,ो कह रहा है an angular acceleration इतना must be applied about that axis of rotation इतना angular acceleration कितने time तक दूंगा कितने time तक दूँगा बरा logical सवाल है बरा logical सवाल है सवाल बरा logical है यहांस दिखिएगा क्या rotational kinetic energy को हम half i omega square लिख सकते हैं? हाँ sir अच्छा, omega क्या होता है? alpha t लिख सकते हैं? तो अगर हम alpha t लिखे तो alpha square t square आएगा? हाँ, answer फिटा, इस तरह के सवाल ना भले ही तुमको परने और समझने में दिक्कत आ सकता है लेकिन करने में नहीं करने में नहीं इसका answer आजाएगा आपका 2 seconds अब कर लीजिएगा kinetic energy half i omega square और हम जानते हैं omega बना और alpha t होगा तो इतनी speed develop करने के लिए हम omega को alpha t रखेंगे तो omega square मतलब alpha square t square हमें क्ये ही पता है हाँ, i पता है हाँ alpha पता हाँ, t निकालो सीधा value रखेंगे answer खटा-खट आएगा, खटा-खट आएगा solid cylinder 50 kg radius है यह तो कम कर चुके 175 newton यह तो हम कर चुके यह तो हम कर चुके यह सवाल तो हम कर चुके हैं यह 2017 वाला भी सवाल हम कर चुके हैं बस दो सवाल बचा बेटा, सिर्फ बड़ा चेप्टर नहीं है, और बड़ा चेप्टर है उस बड़े चेप्टर में बहुत बड़ा कंटेंट पर आ रहा हूं छोर कुछ भी नहीं रहा हूं तो ध्यान से सुन, application of conservation of mechanical energy COME, application of conservation of mechanical energy in pure rotation in pure rotation find the velocity of A when collide with the ground look, velocity of A नहीं इसका दूसरा सवाल पहले करते हैं यह सवाल कर uniform rod smoothly pivoted at one of its end is released from the rest its swing in a vertical plane, then maximum speed of the end P of a rod is, अरे भाईस, अब speed ही पूछ रहा, कोई angular speed पूछ ले यार भाईस, अब rotational motion में, angular speed निकालना easy है, कि translational speed निकालना easy है, बस ले यह बताओ rotational motion में angular speed निकालना easy है, कि rotational stop 태image रोटेशनल speed निकालना easy है, कि rotational speed . क्या निकालना इजी है? angular reason बता हूँ reason बता हूँ what is the reason behind this? what is the reason behind this? इसके पीछे reason बड़ा छोटा सा है कि हर point का omega सेम होगा जब ये rod horizontal पहुचेगा उस instant पर omega बताना है मैंने vertical positions इसको छोड़ा है find angular velocity of rod when it becomes horizontal मैंने इसको vertical position से release किया है जब ये horizontal हो जाएगा उसी instant पे मुझे उमेगा बताना है कुछ नहीं करना आपको stew एमी लगाना है conservation of mechanical energy कहता है kinetic plus potential का initial value बड़ाबर kinetic plus potential का final value मुझे बस इतना बताओ जब ये वर्टिकल है तो हम इस reference point पे potential energy को हम zero मान लेते हैं अगर हम potential energy को इस line पे zero मान लेतो इस rod की potential energy क्या हो जाएगा अगर center of mass पे हम सारा मास मान ले तो इसकी potential energy हो जाएगी mg l by 2 इसको release किया है angular speed zero है तो kinetic नहीं zero जब ये horizontal हो जाएगा तो इसका potential energy क्या होगा जब ये horizontal हो जाएगा तो इसका potential energy zero और kinetic हो जाएगा half i omega square क्योंकि ये rotate कर रहा pure rotational motion कर रहा है axis of rotation के about तो हम ये equation लिखेंगे तो sir ये हो जाएगा mg l by 2 is equal to half i omega को हम लिख लेंगे omega moment of inertia को हम लिख लेंगे 1 by 3 ml square into omega square ध्यान से देखेगा बेटा 2 से 2 cancel होगा m से m cancel होगा l से l cancel होगा तो l बचेगा omega square आजाएगा आपका 3 इधर 3 g l नीचे 3 g by l तो omega आजाएगा root अंडर 3 g by l ये आपका angular speed आया है किसका all point का क्यों सारे point का omega सेम है लेकिन हर point का velocity सेम नहीं होगा सारे point का angular velocity सेम होगा लेकिन हर point की velocity सेम नहीं होगा अब ये सवाल पूछ रहा यहां से छोड़ा है तो बोलाएगी find velocity of a when it collide with a ground जब ये ground पे collide करेगा तो a point की velocity कितनी होगी अब a point की velocity निकालना असान है कि पूरे lord का omega निकालना असान है पूरा omega सबका सेम होगा omega सबका सेम होगा तो omega निकालो omega हमने निकाला भी 3 g by l यही आया है क्या omega असर omega आया है 3 g by l अगर मेरा omega 3 g by l है तो हम speed v बरावर r omega लिख लेंगे यहां से length इसका l है तो length l omega हो जाएगा 3 g by l l को अंदर निकालना ले जाओगे root 3 g by l is your answer root 3 g by l is your answer अब ऐसे सवाल कुछ भी पूछे जैसे यहां पूछ रहेक सवाल यह rod है इसको horizontal position से release किया जब यह rod vertical हो जाएगा तो इस p point की velocity पूछे अरे यह तो सेम सवाल है answer यह आएगा कैसे सियो मी लगा लो vertical से जब यहां तक आया तो जितनी energy loss की उतना kinetic में गया यहां से जितनी energy loss करेके 90 degree पे यहां आएगा जाएगा मेरे सबसे इंसर आना ची मेरे सबसे एंसर आना ची करके देकलो यह इंसर आएगा करके मीं ऐंसरा एगा सेंमिल करें सीवमी से सेम Cathीर रूटNat 6 जी वाई ये ला रहा है समय कुम प révले है कि तुम ट्माही है सभाटन में है मुनात क्लाएं सभाद भी अरु सब्सक्राम पर को पूए अचा नहीं नहीं सहीन बोल रहा वह कहरें सेंटर ओष्ट को इतना आग आगा हाँ अगर इसी पॉजिसन पर तुम्हें सेंटर उप likewise पूचिये अरे बाइस आफ जोड़ा लगा दिसमें अगर सेंटर ऑफ मास की उविवशिटिय रहा यार शिक्स कहा रहा रहा यह करेक्ट था है बहुत बढ़िया चल फिन मीटर स्केट वर्टिकली प्लेसिंग अलोवर एंड हैंगिंग ऑन फ्लोर अलाउट फॉल कल्कुलेट दे विलाउस्टी अपर एंड वन इट फ्लोर बहुत असान है यह सवाल हमने करी लिया यह सव 11 20 एम ठीक है रोलिंग मुशन बहुत जोरदार पराऊंगा रोलिंग मुशन में विलास्टी निकालने वाले सवाल और इंक्लाइन प्लेन पर रोलिंग मोशन हर एक सवाल हर एक सवाल एक लाइन में आप सवाल पर कर पाएंगी यह मेरी गारेंटी है अब अब पार में करा दूँगा मतलब सवाल fraction of second में सवाल कर पाएंगी अभी तक moment of inertia और और rotational dynamics में आपको थोड़ा calculation करना पराना करना पराना अब मैं तुम्हें सिर्फ 45 मिनट पराऊंगा उसके बाद कलम रख दूँगा और 40 सवाल में कराऊंगा कम से कम एक भी सवाल में कलम उठाने की जौत नहीं होगे सारे सवाल नीट की होंगे और नीट में जो पूछे जा आ सकते हैं यह नीट में जो आए हैं वो सारे कि ए मैं अरे एक मिनट कि इतने का प्रेक क्षा इदिया मैंने तो मैं पढ़ा ही नहीं पाऊंगा दो घंटे बाद तो मैं इसको आफ कर रहा हूं इसके लिए हो सकता है आपको थोड़ा सा स्क्रीन थोड़ी देर के लिए ब्लैंक दिखे पांच-दस मेंट के लिए थोड़ी देर के लिए आपको स्कीन ब्लैंक दिखे लेकिन घबराएगा नहीं मैं सिस्टम को आफ कर रहा हूं यह तो मैं परहा नहीं पहूंगा ठीक है धन्यवाद कि आप पॉइंट 5.6.6.7 बहुत सही बहुत तेज हो रहा हो बहुत बढ़िया बिल्कुल इसे सवाल से उड़ाएंगे गर्दा एक दम ज्यादा टॉपिक नहीं बचे रोलिंग मोशन और कंजर्वेशन ओफ एंगलोर मोमेंटम यही तो बचे है बस झाल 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 हलो हलो क्या हाल चाल रामलाल स्वापस आ गए क्या सभी बच्चे वापस आ गए क्या सब के सब एकदम त्यार जोरदार चलो शुरू करे कारे करम अब होगी महारंगल अभी कहा अभी तो बस सुरुबात है अभी तो सुरुबात है इतने जल्दी ठक जाओगे क्या अभी तो बहुत लोगों की नींदे उरानी हैं आज खुद की नींद उदा रहे हैं भबिस्स में लोगों की नींद उराएंगे अभी तो हम अपना नींद खराब कर रहे हैं अभी बहुत लोग की नींद खराब करनी है साहब बहुत लोग की नींद खराब करनी है एक बार आज हम अपना कर लेते हैं ता चले एक छोटी से सायरी पहले आपको सुनाते हैं, फिर कारे करम को आगे बराते हैं, तो रुख जा भाई, ऐसे मत कर, ठीक है, जीत के खातिर जुनून चाहिए, जीत के खातिर जुनून चाहिए, हो उबाल ऐसा खून चाहिए, आसमा भी आएगा जमी पे, बस इरादों में जीत की गूंज चाहिए जीत के खातिर जुनून चाहिए हो उबाल ऐसा खून चाहिए आसमा भी आएगा जमी पे बस इरादों में जीत की गूंज चाहिए इरादों में जीत की गूंज शुरू करते ही आईए आप कारे करम सुरू करते हैं रोलिंग मोशन का रोलिंग मोशन क क्या होता है सबसे पहले एक translational motion करता हुआ अब object ठीक है इस point की velocity मान लिजे v1 इस point की velocity v2 इस point की velocity v3 है इस point की velocity मान लिजे v4 है हर point की velocity अगर same हो जाए तो हम उसको कहते है pure translational motion pure translational motion में velocity of each point will be same यह बहुत अच्छे से हमने आपको animation और stimulation दोनों से ही सिखा दिया है ठीक है साब? ओके अब pure rotation क्या होता है pure rotational motion वो होता है जब कोई भी object fixed axis of rotation से आप special case ले रहे हैं हम center of mass यह hinged है और omega angular speed से खूम रहा है अगर यह omega angular speed से खूम रहा है तो किसी भी point का मैं angular velocity आप से पूछू किसी भी point का किसी भी point का मैं angular velocity आप से पूछू आप क्या बोलेंगे? omega चाहिए वो point कहीं भी हो हर point के angular velocity क्या होगा? omega अगर मैं यहाँ पे इसका tangential speed पूछू क्या होगा? तो बोलेंगे r omega, इसका tangential speed स्पीड क्या होगा सर आरो मेगा डारेक्शन नीचे इसका टेंजेंशल स्पीड आरो मेगा इसका टेंजेंशल स्पीड आरो मेगा क्योंकि रेडियास और एंगलर स्पीड ओमेगा तो टेंजेंशल स्पीड लिखा है यह रोमेगा प्योर रोटेशनल मोशन का टेंजेंशल स् यह तुम्हारा फ्यो capable रोटेशन एक ही point पर और कि का जब एसे और करेगा तो इस point की विलॉसिटी की यह इस point की पीछे और अगर सेंकर मास की में पूछू तो क्या हुजाएगी चेरो अब हमें क्या करना है कि कि जो दोनों motion है, उसको combined कर लो, combine कर लो मतलब translation plus rotation दोनों होगा, क्या होगा, translation plus rotation दोनों होगा, जब translation plus rotation दोनों होगा, तो sir, translational motion की बज़ाज से, इस point की velocity थी, माल लिजे, हर point की velocity आपने बोला, same है, इस point की velocity में VCM बोल देता हूं, क्योंकि जो center of mass की velocity है वही हर point की है translation की वज़ा से तो मैं यहाँ पर बोल देता हूँ कि VCM है VCM यहाँ पर भी center of mass की velocity VCM यहाँ पर भी translation motion की वज़ा से VCM यहाँ पर translation motion की वज़ा से VCM यहाँ पर translation motion की वज़ा से क्या होगा VCM अब मैं exactly यह वाला photo और ये वाला फोटो क्या कर रहा हूँ एड कर रहा हूँ अभी मैंने सिर्फ ट्रांसलेशनल मोशन का पार्ट दिखाया है रोटेशन की वेजल से इस पॉइंट की विलासिटी क्या होगी सर आरोमेगा आगे यहां पे होगी पीछे आरोमेगा यहां पे होगी इस तरफ आरोमेगा यहां पे होगी इस तरफ आरोमेगा अचा सेंटर पर रोटेशन की वैसे विलासिटी क्या होगा सेंटर का Center का Rotation की वैसे Velocity क्या होगा सर्ष Center का Rotation की वैसे Velocity होगा यहां पे Zero Center of Mass पे ही हमने Axis of Rotation बनाया Center of Mass के भाुट यह घूम रहा है तो Center of Mass के भाँट अगर घूम रहा है सेंटर of Mass की Velocity Rotation की वैसे क्या हो जाएगी Zero तो अगर मैं तुम्हें पूछू इस white color का तो यह होगा आरोमेगा यह होगा आरोमेगा यह होगा आरोमेगा तो हर point की velocity अब net translation plus rotation का add हो जाएगा लेकिन center of mass की जो velocity होगी क्या वो pure translation रह जाएगी center of mass की जो velocity होगी क्या वो pure translational रह जाएगी हाँ एना में जवाब दीजेगा प्योर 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 रोटेशनल प्योर सेंटर अगर मैं उसका फोटो बनाऊँ और net velocity आपसे मैं पूछो net velocity मैं आपसे पूछो net velocity मैं आपसे पूछो तो इसका होगा आरो मेगा प्लस भी सीएप इसका क्या होगा 90 वी सिंग पीछे आरो मेगा यहां पर और यहां पर आगे वी सीम रहे गाए जटिस ठीक है ओके अब मैं एक पहला case लेता हूं एक छोटा सा case ए जाएगा, Case 1, VCM जादा है R Omega से, मतलब Translation की बज़ा से, Center of Mass की जो Velocity है न, R Omega, वो जादा है, Sorry, VCM VCM जादा है, इसके Tangential Velocity से, तो Translation की बज़ा से आगे VCM से जाना चाहेगा, और पीछे ये R Omega से जाना चाहेगा, ये वाला Point, Bottom वाला Point, ये आगे जाएगा VCM से, इधर जाएगा R Omega से, यहाँ पे आगे VCM प्लस R Omega, यहाँ पे आगे VCM प्लस R Omega, अब मुझे बताईए, ये Ground पे क्या Slip करेगा, ये Ground पे क्या Slip करेगा, हाँ या ना में जवाब दीजीगा, क्या ये Ground पे slip करेगा, हाँ साब, ये ground पे slip करेगा, यहाँ पे 20 cm जादा है, तो ये forward slipping होगा, क्या होगा बेटा, forward slipping होगा, क्या ये forward slipping के बज़ा से, जब ये आगे slip करेगा, तो friction force पीछे लाएगा, हाँ सार, friction जो होगा, वो backward लगेगा, और backward friction जो होगा, वो kinetic होगा, क्योंकि slip कर रहा, ये point क्या कर रहा, slip कर रहा, slip करने में कौन सा friction लगता है, कानिटी friction लगता है, work done, why friction क्या हो जाएगा, निगेटिव, exactly ऐसा case कब आता है, exactly ऐसा case तब आता है, जब आपको चलते-चलते अचानक से cycle का break लगाते हैं, तो आपका जो पहिया होता है, वो आगे की तरफ क्या कर जाता है, skid कर जाता है क्या ये चीज आपको बहुत अच्छे समझ में आ गही? हाँ सर, अब अगर मैं बोलू कि R omega जादा है VM से, तो क्या होगा? अगर R omega जादा है VCM से, R omega जादा है VCM से, चुषा कैसा होगा कैसा ऒए कैसा होगा इसके वैसे वर्क मांगा। निगेटिव हाइगा क्योंक्य फिछन स्लाइड कर जाएगा क्लिर है ये बात जब आपका मड में टायर फस्स जाता है और आप अचानक से करते हैं तो घुमता बहुत तेजी से है लेकिन आगे नहीं जा पाता अब हम केस थर्ड की बात करते हैं जहां पे सेंटर ओफ मास के वैसे ट्रांसलेशनल विलॉसिटी और और ओमेगा बराबर है अगर वी सीम बराबर और ओमेगा हो जाए तो क्या होगा देखिएगा ध्यान इसलिए क्या जाएगा रिस्ट में सर यह वाला पॉइंट वी सीम से आगे जाएगा यह वी सीम से आगे जाएगा आर ओमेगा की वैल्यू वी सीम के बराबर है तो यह वी सीम से नीचे जा रहा होगा यह आगे जाएगा वी सीम से उपर जाएगा वी सीम से क्या यह बहुत अगर मैं इसको point नाम देता हूँ O यह है आपका center of mass यह है आपका A, यह है आपका B, यह है C तो बताओ O point की velocity क्या हो जाएगी 0, क्यूं? क्योंकि जिस velocity से translational motion आगे ले जाना चारा था rotation इसको पीछे slide करेगा तो मैं क्या यहाँ पर कह सकता हूँ कि sir यह instantaneously wrist में रहेगा instantaneously wrist में रहेगा मतलब यहाँ पर friction अगर लगेगा भी तो कौन सा friction लगेगा static क्योंकि यह slide नहीं करेगा यह slide नहीं करेगा यह point slide नहीं करेगा यह no sleeping का condition आएगा no sleeping यह आपको समझ आए यह कौन सा sleeping था forward sleeping था क्योंकि vcm जादा था आपको समझ आए कि backward sleeping क्यों था क्योंकि r omega पीछे की तरफ जादा था क्या आपको यह समझ में आए यह no sleeping हो जाएगा यह आपको यह समझ में आए no sleeping हो जाएगा हाँ इस no sleeping का एक नाम होता है जिसको हम कहते है pure rolling नो स्लीपिंग का एक नाम होता है, जिसको हम कहते हैं, प्योर रोलिंग, मतलब यह बोड़ी प्योर रोलिंग मोशन में है, तो सर B पॉइंट की विलोस्टी तो सबसे ज़ादा होगी, बताओ तो B पॉइंट की विलोस्टी क्या रही, सर 2 VCM, बताओ तो सेंटर व मास की विलो की दूसरा नाम प्योर रोलिंग है इतना बात समझ में आ गया ठीक है, अब एक चोटा सा सवाल पूछते हैं, क्या सवाल पूछते हैं, ध्यांस देखेगा, एक चोटा सा सवाल पूछते हैं, कहते हैं कि बॉडी, बॉडी, प्योर रोलिंग मोशन में, प्योर रोलिंग मोशन में, एक पॉइंट A बना दिया, ये B बना दिया, C बना दिया आंख बंद करके बोलिए VA से जादा होगा VB से जादा होगा VC क्यूंकि अगर ये ऐसे घूम रहा और आगे जा रहा आगे जा रहा V से तो ये पॉइंट की बात करेंगे तो V आगे और टेंजेंचल ये आरोमेगा पीछे हाँ सर तो इसमें एंगल थोड़ा कम होगा और उपर में देखेंगे तो ट्रांसलेशन की वैसे इसका आगे और टेंजेंचल विलासिटी इसका आगे तो यहाँ पे VCM मतलब जो भी आरोमेगा होगा उसके बीच एंगल कम होगा यहाँ पे रीजल्टेंग सबसे जादा यहाँ पे मतलब अच्छे समझते हैं हा सर इसमें तो कोई खास बात नहीं है यह तो उमनें बताइए आपको इसमें कोई खास बात नहीं है इसाब हमने पढ़ा दिया अब देखियो प्योर रोलिंग मोशन में देखिए, मान लिजिए, ऐसे घूम रहा था, omega से, और vcm से आगे, चारा है, अब मान लिजिए मैं point लेता हूँ एक contact o, एक point लेता हूँ, यहाँ पर q, जो यहाँ से r y 2 पर है, एक point लेता हूँ p जो r y 2 उपर है, एक point यहाँ पर लेता हूँ c, ऐसे ले लिया है, यह center of mass है अब मैं अगर तुमसे बेटा पूछू velocity O का, Q का CM का, P का और point C का, या point C बोल देता उपर तो धंक से इन सारे point की velocity बताईए इन सारे point की velocity बताईए अच्छे से सारे point की velocity हम कैसे निकाले इन सारे point की velocity आप इस तरीके से कुछ निकालेंगे, देखिए ध्यान से इसका velocity 0 होगा, हाँ अच्छा बताईए, Q point का translational motion की वैसे velocity क्या होगा, center of mass आगे VCM से जा रहा था, तो translation की वैसे आगे VCM से जाएगा और ऐसे घूम रहा है अगर कोई body ऐसे घूमड़ा, तो इस point पे tangentially पीछे की तरफ होगा देखो, ऐसे circle बनाओगे ना पीछे की तरफ होगा R omega भाई तो Q point का आगे velocity भी जो की R omega के बराबर है और ये होगा सिर्फ R omega y2, ये R omega y2 क्यों है बताओ, क्योंकि tangential velocity जो होता है ने बैटा, R into omega तो angular velocity तो आगर तुम्हें R omega है और radius center से हम लेते हैं अगर ये हां का distance लोगे तो ये R है लेकिन ये R by 2 पे है तो ये हम R by 2 ही लेंगे R by 2 ही लेंगे और direction निकालना अगर तुम्हें देखना है तो मैं एक बार और अच्छे से बता देता हूँ जैसे मान लो ये circle बनाया है जैसे मैंने circle बनाया अब तुम्हें अगर omega से घूमता हूँ और V से आगे जाता हूँ बताया है तो बेटा ऐसे एक circle बनाओ अगर तुम्हें यहां पे translational velocity देखना है तो translational velocity जो translational motion की बज़ए से आएगा क्या हर point का सेम होगा translational velocity जो translational motion की बज़ए से आएगा क्या हर point का सेम होगा हर point का सेम होगा हर point का सेम होगा ये VCM ये V, ये V, ये V, ये V, कहीं कहीं भी देखो और rotation की बज़ए से जो tangential velocity आएगा वो होगा बेटा rotation की बज़ए से जो tangential velocity होगा वहोगा अपका रोमेगा अगर इस प्लॉइट के टैंजेंसल य Durham लेकिन अगर तुमपर टैंजेंसल पर टैंजे WOR निकालोगे तो और सबीकिन अगर तुम सोबकर साथ कैंने की वैसे कमाये यहां पर दे offers लोगा यहां इधर होगा, यहाँ पे टेंजनिंश लॉस्टी आगे होगा, यहाँ पीधर होगा, यहाँ पीधर होगा, यहाँ पीधर होगा ऐसे होगा, क्या आप को से और इस वाद का में आया है? कि माल लो यह डिस्क है और मैं यहां पर टेंजेंशल वेलोसिटी पूछूँ, अगर ऑबजेक्ट ऐसे घूम रहा है तो वो तो टेंजेंट की तरफ होगा ऐसे, यह टेंजेंशल वेलोसिटी है क्या इसका फील आया, यहां पर देखोगे तो ऐसे, ऐसे, टेंजेंशल वेलोस वेलोस्टी पिया है यह आगे कि तरफ तर आगे कि तरफakah यह प्लस्वाहत्य से agt कि छूलेशनल मोशन पर वेलोस्टी वी ऊगा अब हर पॉइंट का विनकालो फर पॉइंट का velocity निकालो अच्छे से तो जो contact point है तुम्हारा O, O की velocity होगी 0, अब Q की velocity देखो, Q की velocity क्या होगा, देख भाई, आगे V, ठीक है सर, पीछे क्या होगा, पीछे R omega 2 होगा, और R omega को मैं V लिखूँगा, R omega को मैं V लिखूँगा, जो translational motion center of mass की velocity है, तो यह Vy2 पीछे, आगे V, पीछे Vy2, तो बताओ क्या होगा, Vy2, center of mass की velocity क्या होगा, center of mass की velocity तो pure translation वाला वो V ही रहेगा, अगर मैं P की पूछू, तो P की velocity क्या हो जाएगा, सर, P की velocity translation की वैसे V, और हम जानते है आर ओमेगा बर और V है, तो आर ओमेगा को हम भी रखेंगे, तो Vy2, आगे V, और आगे Vy2, तो यह हो जाएगा तेरा 3 Vy2, और topmost point का पूछेगा तो 2 V आएगा, topmost point का पूछेगा तो क्या आएगा, 2 V आएगा, तो क्या मैं कह सकता हूँ कि इस point के about tangential velocity linearly variable है, tangential velocity linearly variable है, अरे बता दे बाई, इत्ती रात को भी सर कित्ती मिनत कर रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, हाँ बेटा, धन्नेवाद, आप भी पढ़िए, आप भी पढ़िए, कौन है, प्लीज, रिपीट सर, मैं फोकस नहीं कर पा रही हूँ, because of z, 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 बिद्ध्या कुमारी, दो थपर खीच के मार, तुम्हें नीट की कसम है अभी, अगर नीट निकालना चाहती है, तो दो थपर खीच के मार, क्या velocity linearly variable है, हाँ, जैसे जैसे उपर भाग रहे है, velocity linearly vary कर रही है, देखो, point 3 है, यह point नीचे 4 है, उपर 1 है, यह point मालो, यहाँ 1 है, यह 3 है, यह 4 है, यह 1 है, यह 5 है, यह 2 है, तो velocity इस तरीके से vary करेगा, यह photo में एक बर और बना देता हूँ, अच्छे से, यह, अच्छे से बना देता हूँ, देख, मालने यह point हमने बोला था O, यह point बोला था मैंने Q, यह point था center of mass, यह point था P, और यह point था C, तो देखो, center of mass की velocity वी दिया हुआ है, और pure rolling तभी होता है, जब translation की वैसे velocity, यह velocity translation का वज़ा से, जो center of mass की velocity हो, यह translation का होगा original, वो R omega के बराबर हो जाए, तो pure rolling होता है, जहाँ पे omega यह है, तो बेटा, tangential velocity हमेशा tangent की तरफ होगा, ऐसे घूम रहा, तो यहाँ पे tangential velocity आगे होगा, कितना होगा tangential velocity, सर, distance, अगर यह R y 2 लिख रहे हैं, तो R omega by 2, यह rotation की वैसे tangential है, ट्रांसलेशन की वैसे जितना center of mass का उतना यह V, तो R omega को V बोला है, तो यह आएगा V by 2 और यह V, तो बताओ क्या होगा, 3 V by 2, translation की वैसे आगे, और rotation ऐसे हो रहा, तो उपर वाले point का आगे, नीचे वाले point का R omega by 2, पीछे, तो यह आएगा V by 2, rotation की वैसे tangential velocity हम R omega लिखते हैं, translation की वैसे जो center of mass का होता है, वही translation का आता है, वही translation का आता है, समझाया, समझाया यह point, बेटा, अच्छे से सब को समझा आ गया क्या, यह translation की वैसे आगे जाएगा V से, यह भी translation की वैसे आगे जाएगा, यह भी translation, यह भी translation, यह भी translation की वैसे है इसलिए डिका है 球 मेंगा वी के बराबर है तो ये वी बैई 2 आएगा पीचे ये वी आँगे तो वी माइनस बाई 2 ये बचेगा वी बाई 2 बैट ये 3 वी 2 ये 2 भी तो हम कह सकते हैं कि ये फिंह पूरी बॉड इलीगि और फिंटे 2007 कर रहा है क्योंकि pure rotation में हम क्या कहते है सर्प्योवरोटेशन में कहते हैं कि fixed axis of rotation के about constant angular velocity omega से घूम रहा है तो इसको हम कह सकते हैं instantaneous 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 axis of rotation और इसके about यह r by two distance पर इसलिए इसकी net velocity आई है r omega by two देखो यह v को हम आरो मेगा लिखेंगे तो आगे आरो में पिछारे ओमेगा आंगे तुर निटक्रा सटिक आ söylगाए गारो मेगा बाइट वह इसलीए आ रहा क्योंकि इसका डिस्टेंस आरो मेगा इंवड़िस्टी तो भी मतलब V को मार ओमेगा रखेंगे, तो 2r ओमेगा आया, तो इसकी डिस्टंस यहाँ से 2r, तो देखो यह 2r into ओमेगा, तो हम कह सकतें, इंस्टेंटेनिऄसली, यह पूरी बोड़ी ओमेगा के बाउट इस पॉईंट से घूम रही है, ओमेगा के बाउट इस पूरी करते हैं या वाई कि या दिक्रते हैं या नहीं परना तो निकल जा कर देख इनकेस और प्योर रोलिंग मोशन वर्ट विल भी देख तू तो है चूरन गैंग का नेता तू तो बस में चूरन बेचेगा और वह भी सरकारी बस में अले दूसरे को तो पढ़ने दे तो लेकिदर इनकेस और प्योर रोलिंग वोट विल भी देव लॉस्टी ओ पॉइंट ए और रिंग और रेडियस और चल्दी बता पॉइंट अ कहां यहां पे यहां पे ट्रांसलेशन की विज़े से आगे वी से रोटेशन की वैसे उपर वी से तो यह रूट टू वी से आएगा बी एंसर हो जाएगा अला चूरन चाप विकल जाया से लाई चूरन तुम्हारा नहीं भिका तो तुम हमको आगे डिस्टर करोगे चलिदर अब यह करके दिखा जितने भी लोग बहुत अच्छे से सिंसेरली पढ़ रहे थे इस सवाल को करेंगे बिटा बहुत बढ़िया से सुन्दर सवाल बना है बहुत अच्छा सवाल बना है मजाज आएगा कर लोगे तो चलो देखो यह पॉइंट है जो कि यहां से आरवाई 2 पे 60 डिगरी का एंगल बना रहा ठीक है यहां पे पॉइंट है यहां पे पॉइंट है हमसे पूइंट की विलस्टी क्या होगी लेखो अच्छे से करो पॉइंट का नेट विलस्टी पूछा है न तो पी पॉइंट पर आगे की तरफ कैसे घूम रहा है ऐसे घूम रहा है तो पी पॉइंट का ट्रांसलेशन की वैसे आगे विलस्टी हो जाएगा वी और और रोटेशन टेंजेंशेली इधर होगा हो टेंजेंचल डिर्एक्षिं में होता है रोटेशन वी और यह होगा तेरा वी टू यह होगा तेरा वीटो क्यूंकि आर्वय टू डिस्टेंस पे तो वीटू होगा अरे वही आरो मेगा वाइट्व आर ओमेगा कॉमी लिखेंगे देखो कि प्लेद प्योर रोलिंग मुझन कर रहा है तो साब यह 60 है यह 90 तो यह 30 हो जाएगा तो यह 60 हो जाएगा अगर यह 60 हो जाएगा तो नेट वेलोस्टी जो आप निकालेंगे वो होगा V square प्लस V square by 4 प्लस 2 इंटू V into V by 2 into cos 60 इसको जब आप solve करेंगे तो यह वी square plus V square by 4 2 से 2 कटेगा V square cos 60 की value होती है 2 मतलब 1 by 2 cos 60 1 by 2 अगर इसका आप LCM लेंगे 4 तो यह जाएगा 4 V square plus V square plus 2 V square चार दो छेक साथ रूट 7 V square by 4 रूट 7 V by 4 इंसर आ रहा है यह रहा है क्योंकि भी भी को हम आर ओमेगा नॉट कहेंगे कितने लोग का एंसर आ रहा है दो दो इंसर लिखा गया option C 3 option 3 कितने लोगा option 3 आ रहा है अब तुम बोलोगे लेशनल वेलोसिटी वह हमेशा आगे होता है वी तो आगे वी और यह वी वाइटू यह एंगल अगर साथ है यह 90 तो यह हो जाएगा तुम्हारा 30 और रेडियस से पर पेंडिकुलर तो यह 60 तो यह एंगल 60 आ गया अब 60 डिग्री पर वी और वी वाइटू का सम करना है 60 डिग्री पर वी और वी वाइटू का सम करना है बोलो समझ आए कि नहीं है कि बोलो समझ में आए कि नहीं है कि यह करके दिखाओ सवाल देखना अच्छे से इस पॉइंट की बताओ बहुत असान है यह तो सरकंफरेंस पे बहुत असान है और यहां पर रोटेशन की वैसे टेंजिंशिल आरोमेगा जो की वी के बनार होगा यह वी के बनार होगा इसके बीच का एंगल क्या होगा यह देखो सुनो अच्छे से अगर मैं यह डॉटेड लाइन बनाओ थीक है डॉटे लाइन बनाओ थो यह साठ है यह 40 है तो यह 30 होगा अ会ण यह 30 होगा अगर यह 30 है अगर यह 30 डिगरी है तो यह कितना होगा एक मिट हमें क्या करना है यह एंगल देखना है हमें इन दोनों के बीच का एंगल देखना है इन दोनों के बीच का एंगल हम कैसे देख सकते हैं रुको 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 बताता हूं यह तो 90 है पूरा अरे बहुत असान है यार बहुत असान है यह तुम्हारा क्या होगा अगर यह 60 यह 90 यह 30 अगर यह 30 तो यह क्या होगा यह 60 और तुम जानतों यह पूरा लाइन यहां से हँआ है 120 डीडरी डीडरी का sum लेना हाँ वी और वी का sum घ्रैइगा एंसर 14 और शाहाब आग लगा अजय कोई कहरा एंसर S, C, 3rd आएगा, कोई कह रहा 2 आएगा मेरे हिसाब से इंसर तो B आएगा सर क्या गजब कहा रहा हूँ ये V और ये V का सम भी एक 60 डिगरी पे दो वेक्टर सेम magnitude के वेक्टर का सम सेम ही रह जाता है ठीक है समझ में आएगा आप से अच्छी फिल्स पढ़ा लूँगा तो मैं कह करूँ कि तु खराब पढ़ाएगा तो अच्छा पढ़ा सकता है लेकिन दिक्का देकि तिरसे कोई पढ़ेगा नहीं तु बेचेगा फिर भी चूरा नहीं चलागे देखते हैं मैंने कब बोला कि तु खराब पढ़ाएगा तु मेरे से बहुत अच्छा पढ़ा सकता है बहुत बहुत अच्छा बता यह दोनों सवाल करके मज़े आए की नहीं है हाँ अब देको प्योर रोलिंग में कि मैं कहां कहा रहा हूं कि तु खराब पढ़ायगा है काइनेटीग एनर्जी फीओ रोलिंग मोशन से इसमें काइनेटीग एनर्जी ब्योर रोलिंग मोशन में का इनेटीग मशन सब्सक्राइब कि देख ऐसा है कि जो स्पैमर आते हैं उनसे परसान नहीं होना चाहिए मैं परसान नहीं होता हूं उसमें क्या करना चाहिए कि वह आते हैं फन के लिए तुमको मजा देने के लिए तुम मजा लो ना यार उनसे मजा लो उनसे कि अधर हैं उनसे मजा लो और उनको थैंक्यू बोलो, कि तुम इतने स्ट्रेस में हो, देको पढ़ाई बहुत असान नहीं है, पढ़ाई करना मतलब सच में बहुत मेहनत का काम है, तुम मेहनत का काम हो, बहुत स्ट्रेस में कर रहा है, आखिर तुम हसे किसके वैसे बताओ, और किसे इंसान की वैसे में हसान है की कोशिस कर रहा, धन्यवाद बेटा, धन्यवाद, चलो, देखो, धन्यवाद बोलना चाहिए, टोटल एनरजी इन रोलिंग मोशन, टोटल एनरजी इन रोलिंग मोशन, रोलिंग मोशन में जो टोटल एनरजी होगा, देखो, ट्रांसलेशन भी है, और की काइनेटिक एनरजी उसमें ये ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनरजी और ये रोटेशन वाला काइनेटिक एनरजी हाफ एम वी सीम स्कॉयर तो रहने दो एक बात बताओ हम आई को व हम यहां पर उमेका स्कॉयर को लिख देते हैं वी स्कॉयर बटा अधी अब नोठर में से क्या कॉमन निकलेगा दोनों term में से क्या common निकलेगा? यह बताए, दोनों term में से क्या common निकलेगा? सर, इन दोनों term में से common निकलेगा half m v cm का whole square. तो यहाँ पर क्या बचेगा 1? यहाँ पर क्या बचेगा k square बटा r square. यहाँ पर यह रहा आपका k total. क्या यह translational kinetic energy है? हाँ सरी ये side में जो यहां पर निखला है वो translation kinetic क्या करते हैं सको kinetic energy translation लिखते हैं कैयी translation कि इस total kinetic energy को नीचे लेयाते हैं के çare मैंने क्या किया यह किया के ऑट ले seven और के टोटल को नीचे लेया बबना इसको आह लिएँगे तो और आगे के पूरे rolling motion में यह जो term होगा वो हर तरह के expression में यह काम आता रहेगा तो यह term as it is हमेशा रहेगा मतलब दिखाऊंगा मैं तुम्हें अलग लग expression में, इस पूरे term का नाम देदे तो मैं बीटा, इसको नाम दिया मैंने, बीटा हो क्या नाम दिया, 1 divided 1 plus k square by r square, देखो बीटा हो क्या नाम दिया, यही translation, मतलब translational kinetic energy divided by, यही total is equal to बीटा, where बीटा is nothing but 1 divided by 1 plus k square by r square, और हर अलग अलग चीजों के लिए जो बीटा होता है, वो अलग अलग होता है, अगर बीटा मैं रिंग के लिए बीटा निकालू, अच्छा एक बात बताओ, सबसे ज़्यादा moment of inertia किसका होता है, बोलो, सबसे ज़्यादा, same mass और same radius का, उससे कम hollow sphere का, उससे कम disk का, और सबसे कम solid sphere का, अब जानते हैं सबका moment of inertia क्या होता है, सब की किये रखेंगे आपे calculation करके, समय नहीं है बेटा, है ना, एक दिने पुरा rotation खतम कर रहे हैं, मैं exactly बीटा की value बता देता हूं, बीटा की value आएगा, बीटा की value आएगा, रिंग के लिए half, hollow sphere के लिए बीटा की value आएगा, 3 by 5, इसके लिए, इसके लिए, डिस्क के लिए बीटा की value आएगा, 2 by 3, और solid sphere के लिए बीटा की value आएगा, 5 by 7, अब ये बीटा की value आपको याद अगर हो गया, माल लो, बीटा की value अगर आपको exactly याद हो गया, तो क्या आपको translational by total kinetic energy का fraction याद रहेगा क्या, माल आओ, क्या आपको translational by total kinetic energy का fraction याद रहेगा क्या, हाँ, बीटा की value ये है, क्या आप इसको याद कर सकते हैं, नहीं, ये 5 by 7 नहीं आएगा, 1 मिट, 2 by 7 आएगा, sorry, 1 मिट, sorry, 0.5, 0.6, मैं निकाल लेता हो न, solid sphere के लिए चलो, निकाल लेता है, एक calculate क कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा, 1 divided by 1 plus, k की value बोलो, तो solid sphere के लिए, moment of inertia, mk square is equal to 2 by 5 mr square, एम सेम कटेगा, k square की value आएगी, 2 by 5 mr square, तो ये होगा, 2 by 5 mr square, बटा r square, तो ये कट गया, 5 नीचे, lcm लोगे, तो 5 तो 7 उपर में चला जाएगा, तो 5 बटा 7 आ रहा, सही है, सही पांच बटा 7 ही लिखा था मैं, तो ये value क्या आप याद रख पाएंगे exactly, तो ये value exactly आपको याद रखने में थोड़ी आएगी दिक्कत, ये value कैसे आई, देखो नहीं, यहापे solid sphere के लिए निकाला, अरे भाई साब, एक तो समय नहीं है, पूरा परना भी है, लेके रख ल क्या, तो r square बराबर हो जाएगा k square, clear है क्या, हाँ सर, अब यहाँ पे k square के जबटा exactly r square अगर मैं रख दू, तो बीटा की value क्या आएगी, तो 1 divided by 1 प्लस, यहाँ पे k square को क्या रखोगे, r square, तो r square बटा r square क्या हो जाएगा 1, तो 1 प्लस 1 टू, 1 बाइटू, ये हो गया रि स्वेर का बीटा अगर निकाले, hollow sphere का बीटा निकाले, तो hollow sphere का moment of inertia होता है 2 by 3 mr square, और इसको हम mk square के बराबर लिखेंगे, तो m से m कटेगा, k square की value आगे 2 by 3, अब हम लिखेंगे बीटा is equal to 1 upon 1 प्लस, अराम से देखो, k की value क्या है, 2 by 3, 2 by 3 r square, यह काम करो ने, काम करो ना, इस r square को नीचे ले जाओ, तो 2 by 3 is equal to आजाएगा k square by r square, अब exactly बीटा की में बुट कर दो, यह है 1 divided by 1 plus, k square by r square को 2 by 3 रखतो यहापे, 2 by 3, तो 3 ncm लोगे, तो 3, 2, 5, 3 उपर चला जाएगा, तो बीटा आजाएगा तेरा 3 बटा 5, उसी तरीके से अगर डिस्क के लिए निक बाला था, बीटा आजाएगा 5 by 7, तो क्या सब की बीटा exactly याद रखना, आपके लिए असान है क्या यहाँ पे, रिंग का बीटा क्या है, रिंग का बीटा है half, इसका बीटा क्या है, 3 by 5, इसका बेटा क्या है, 2 by 3, इसका बीटा है 5 by 7, सिर्फ यह kinetic energy, translation by total का ratio नहीं देगा पूरे rolling motion में सब का जवाब बीटा ही है, तो क्या यह बीटा याद रखना आपके लिए असान होगा क्या, यह बीटा याद रखना आपके लिए असान होगा क्या, बहुत असान है क्या, बीटा याद रखना क्या आपके लिए बहुत असान है क्या, रिंग की बीटा आपने half निकाली है, इसका बीटा आपने 3 by 5 निकाला है, डिस्क का बीटा आपने 2 by 3 निकाला है, solid sphere का बीटा आपने 5 by 7 निकाला है, यह इन सब का बीटा याद रखना आपके लिए बहुत असान है क्या, नहीं, आप भूल जाएंगे क्या बूल जाएंगे, कल को आप बूल जाएंगे कि यह 2 बटा 5 था कि 3 बटा 5 था यह 3 बटा 5 है कि 2 बटा 3 है, यह 2 बटा 7 है कि 5 बटा 7 है कि 5 बटा 2 है, बूल जाएंगे तो सर कैसे याद रखेंगे, जोड़दार तरीक है इसका बीटा exactly देखोगे तो यह 0.5 है क्या, हाँ, 3 by 5 क्या 0.6 होता है, हाँ, 2 by 3 क्या 0.66 होता है, हाँ, 5 by 7 क्या 0.71 होता है, हाँ, तो division में हमें pattern नहीं दिख रहा था, लेकिन, मतलब division में हमें pattern नहीं दिख रहा था, लेकिन fraction में करने सरे pattern दिख रहा है, यह 0.5 है, 0.5 यह गटा तो होता है, यह 0.6 ह होता है अरे भाई 0.66 हम जानते हैं 2 x 3 1 x 3 होता है 0.33 2 x 6 होता है 2 x 3 0.66 और 5 x 7 हो गई 0.71 यह तो जादा असान हो गया है 0.5.1 6.6 6.7 1 0.5.6.6 6.7 1 यह बीटा कितना असान हो गया इस अगर यह बीटा असान हो भी गया तो division करने से चलो हमको याद रह जाएगा मान लो division करने से मान लो याद रह जाएगा उसका फाइदा क्या होगा उसका फाइदा ये होगा ये आपको अगर ये बीटा याद है तो आपको translational kinetic energy by total kinetic energy का fraction बीटा होता है ये याद है अगर हंडेट से दोनों तरफ multiply कर दोगे तो total energy का कितना परसेंट translation हो याद हो गया total energy का कितना परसेंट translation हो याद हो गया ये बीटा को हंडेट से multiply किया तो हाँ अच्छा kinetic energy दो ही सिम रचाए translation और rotation अगर मैं rotation का fraction देखू कि translation में बीटा गुना गया है तो total energy का कितना गुना rotation में जाएगा total energy का कितना गुना rotation में जाएगा total energy का कितना गुना rotation में जाएगा तो energy दो ही हिस्से में बट रही है energy दो ही हिस्से में बट रही है एक जा रही है translation में एक जा रही rotation में एक जारी रोटेशन, एक जारी ट्रांसलेशन, अगल ट्रांसलेशन में बीटा गई, तो रोटेशन में क्या 1 माइनस बीटा जाएगी, क्या रोटेशन में 1 माइनस बीटा जाएगी, अबिसी बात है सर, अबिसी बात है, एक में से ट्रांसलेशन का घटा देंगे, तो रोटे क्या फायदा होगा अभी देख क्या फायदा होगा अगर परसेंटेज में देख तो सौ से मल्टिप्लाई करेंगे तो पचास परसेंट आएगा हाँ यो साच परसेंट आएगा हाँ यो छाचाट परसेंट आएगा हाँ यह 20% से मल्टिप्लाई करते ही जो फ्रेक्शन हे वही तो इंसल हो जाएगा डिस्मल अटा दो सौ से मल्टिप्लाई करेको तो पचास परसेंट, 60%, 69% और 30% खुब सारे PY की पूचे है, खुब सारे PY की उचे है, rotation by total का fraction क्या होगा, rotation by total का fraction 1-beta करेंगे, beta 0.5 तो 1-beta भी 0.5, यह 0.6 तो यह 0.3, यह 0.66 तो यह 0.33, यह 0.71 तो यह 0.28, यहाँ पे आप कह सकते हो, कि बेटा, यहाँ पे एक्ता माता आगे, 1-1, तो इसको 0.28 के fraction में आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तो सर, अगर rotation by total आगया 0.5, तो यह भी 50%, हाँ साब, यह 60, तो यह 0.4 आएगा, 1-0.6 तो 0.4 आएगा, तो यह 40%, यह 33%, और यह 28%, यह 71.99 आता है, बेटा, एक्जेक्ट यहाँ पे, डिसिमल, 71% नहीं आता, थोड़ा सा आगे होता है, तो यह हम कहा देते हैं, 71%, बहुत असान, यह 0.5, यह 0.6, 0.66, यह 0.71, 0.5 में से, 1 में से 0.5 गटाओगे, तो 0.5, तो यह भी 50%, 1 में से 0.6 गटाओगे, क्या समझ में आया, निरुपम सिंग कहा रहा है, सर प्लीज, बैक अलग सर, अरे तेरे घर गया अलग सर, पता घर देख उदर, देख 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 घर घर में है, अरे, देख देख, तेरे घर में अलग सर, मैं तो गुटका निकाल दूँगा, लेकिन जो निकलना चाहिए न, वो निकल चुका है, जाके देख, चच्चा देखो इधर, आओ, यह 50%, यह 40%, यह 33%, यह 28%, क्या यह चमका, हाँ, अब सवाल करके दिखा है, आओ, आओ, keeping moment of inertia constant angular momentum of the body, अच्छा यह कुछ और सवाल रुख जाओ, अच्छा, वेट, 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 अच्छीन उनिफॉर्म इस्फिरिकल सेरिंग, प्योर रोलिंगोशन, रेशियो फोटल काइनेटिक, रेशियो फोटेशनल काइनेटिक एनर्जी, टू टोटल काइनेटिक एनर्जी, यह 1 मैनिस बीटा पूछ रहा है क्या, किसका, यूनिफॉर्म इस्फिरिकल सेल, इस्फिरिकल सेल मतलब हॉलो इस्फियर, हॉलो इस्फियर, हॉलो इस्फियर का बीटा क्या होता है, सर पॉइंट सिक्स, तो यह क्या होगा, पॉइंट फॉर, पॉइंट फॉर मतलब दो बटा, पॉइंट फूर का मतलब हो गया चार बटा दस मतलब दो बटा पाँच दो बटा पाँच एंशचर चो था कर ले सवाल देख ले सवाल सवाल देख्ट में शवाल कवाल देख देख uniform spherical cell cell मतलब hollow sphere इसका बीटा होता है 0.6 हम 1-beta क्यों देख रहे हैं हम 1-beta इसलिए देख रहे हैं कि यह पूछ रहा है rotation by total 1-beta 1-beta 2-beta पाचिए अंसर बता बता आगे देखेगा solid spherical ball solid sphere मतलब solid sphere हो गया roll on a table ratio of its rotational kinetic energy to total solid sphere का rotational kinetic energy रोधा 0.28 0.28 को हम कह सकते हैं 28 बता 100 तो यह हो जाएगा बेटा 7 चुग 8 थाइस 25 7 बता 25 एक मेंट एक मेंट एक मेंट 0.28 ना 0.28 को हम ऐसे कह सकते हैं 28 बटा 100 हाँ कह सकते हैं तो यह हो जाएगा तुम्हारा साच्चों कठाइस एक मिट को सॉलिड स्फेर का बीटा क्या होता है बीटा होता है आपका 5 x 7 बीटा होता है 5 x 7 1-5 x 7 1-5 x 7 7-5 x 7 2 x 7 जाएगा तुम्हारा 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 2 x 7 जाएगा त और थोड़ा सा 0.99 का इसो है इसले वो fraction match नहीं कर रहा, कोई दिक्कत नहीं है बदाओ, आगे देखो, आगे देखो, आगे देखो, a solid spherical ball rolling without slipping drops on inclined plane, fraction of its total energy associated with a translation, क्या है solid sphere, solid sphere कहा हमें बीटा लेना है, बीटा होता है इसका 5 by 7, 5 by 7, ठीक है सर, 5 by 7 हमें लेना है, ओके, 5 by 7 हमें लेना है, तो 5 by 7 answer होगा, B answer है, क्योंकि यह पूछा है, fraction of its total energy associated with translation, मतलब यह कह रहा है कि total energy का कितना translation में गया, क्ये ट्रांसलेशन by क्ये टोटल, क्ये टोटल, यह रहा, देखो न, ससते उन्चास, तो 0.71 ही तो आ रहा, 0.7 ही आ रहा, और 2.7 अगर करोगे, तो 0.28 ही तो आ रहा, सही तो आ रहा, 0.28, कैसे, 2 by 7 करो, तो साथ दुना चो, साथ रिये 20, अगर यह 21 होता, तो यह 3 आता, 21 से कम 2 है न, तो यह 0.28 आएगा, अगर यह बेटा, 21 by 7 होता, तो क्या आता यह, 3 आता, लेकिन यह क्या 2 है, तो 0.28 आएगा, यह 2 by 7, 0.28 क्या हो जाएगा, 2 by 7, रो 5 by 7 एंसर आ गया, समझ में आ गया, अभी तो रुको, अभी तो यह सुरू हुआ है, अब सुनना ध्यान स क्या कहणा, वेन बॉडी इस अंडर प्योर रोली, दा फ्रैक्शन अफ इस टोटल एनरजी, बिच इस प्योर ली रोटेशन इस 2 by 5, मतलब प्योर रोटेशनल एनरजी का जो फ्रैक्शन है टोटल में से वो 2 by 5 है, 2 by 5 है, तो बॉडी कौन सी योगी यह पूछा है, तो सर यह 2 by 5 है, 2 by 5 है, तो 2 by 5, 0.4 ही तो हुआ, तो सर यह तो hollow sphere है, अगर तुम्हें यहां भी नहीं समझ में आ रहा तो, रोटेशन वाला फ्रैक्शन 1 माइनस बीटा होता है, जो 2 by 5 है, तो बीटा को उधर ले जाओगे, तो 1 माइनस 2 by 5 हैगा, यह निकालोगे तो 5 माइनस 2, 3 by 5, 3 by 5 बोलो क्या है, 0.6, 0.6 किसका बीटा होता है, hollow sphere का, 0.6 किसका बीटा होता है, hollow sphere का, अब बोलो, अब बोलो, क्या तुम्हें मज़े आ रहा है कि नहीं सवाल स्वाल करके ले, hollow sphere, ऐसे सवाल पूरा भर भर केके page में करते हैं, सवाल गुगल करके देख ले ना, का 50% rotation है, तो ऐसा तो चमतकार सिफ रिंग में ही होता है, रिंग बोलो, या मैं, hollow cylinder बोल दूँ, एक ही बात है क्या, हाँ, क्योंकि, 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 ring और hollow cylinder का moment of inertia, central axis, कौन से axis बेटा, central axis के बाउट, सेम होता है, central axis के बाउट क्या होता है, सेम होता है, हाँ, तो क्या हो प्रांसलेशन होता है, समझ आ रहा की नहीं आ रहा, समझ आ रहा की नहीं आ रहा, चलो आगे देखते हैं, अब देखो, वेना, sphere of moment of inertia rolls, down on an inclined plane, the percentage of total energy, which is rotational, क्या है, sphere बोला, तो solid sphere लेंगे, solid sphere में क्या पूछा है, rotation वाला, rotation वाला 28%, rotation वाला 28%, ले करके दिखाता हूँ, पहले क्या लिया, ring, फिर क्या लिया हमने hollow sphere, फिर क्या लिया हमने disc, फिर हमने क्या लिया, solid sphere, धागा खोल दिया, सब धागा खोल दिया, 50, 0.5, 0.6, 0.66, 71, यह होगा 50, 40, 33, 28, बोल, बोल, बोल धागा खोल दिया के नहीं खोल दिया, बता, धागा खोल दिया, क्या है, calculate the energy rolling, rolling ring of mass इतना kg about and axis passing to the center of mass m and perpendicular to it, if center of mass moving with velocity दा रहे यार, यह काया total energy बता, तो total energy होता है, half mb square into 1 plus k square vr square, यही तो निकाला था, जब हम rotation plus translation add करते तो यही तो आता total energy भाई, अगर तुम 이십, कैसे करहेगा, ऐसे कर ले, ऐसे कर ले, ऐसे कर ले, ऐसे कर ले, translation kinetic energy half mb square, rotation half i mr square, rolling motion का total kinetic energy, rolling motion का total energy, rolling motion का total energy होता है, वो translation plus rotation का sum होता है भाई साफ, translation plus rotation का sum होता है अखो, और, और आओ, spherical cell, मतलब hollow sphere, tube without slipping, what is the percentage kinetic energy, परसंटेज के फ़र्म में बता परसंटेज के फ़र्म में बता क्या अएगा अधा कोल दिया था सब कि ऐसे कैसे अभी तो रुक है बदाओ है कि आप बता रोलिंग नहीं आप स्मूथ इन क्लाइंड प्लेंड में हम फ्रिक्शन क्या लेते हैं जीरू ठीक, ओके, तो इस पर टोटल फोर्स कितने लागव रहोंगे, सिर्फ दो, एक mg, हाँ सर, एक नॉर्मल, एक नॉर्मल, अब ध्यान से देखो, ध्यान से, एक दम ध्यान से, तो mg का एक कंपोनेंट नीचे आएगा, mg साइन ठीटर, यह आपका सेंटर आफ मास, translational motion के लिए equation अगर लिखोगे, along inclined, तो नीचे mg साइन ठीटर, along inclined लिख रहा हूँ, along inclined, नीचे mg साइन ठीटर, और इसी तरफ अगर, सर, एसी लेशन से चलता हूँ, हमानेंगे, तो net force mg साइन ठीटर, बड़ावर m, m से m कटेगा, a बड़ावर g साइन ठीटर, sir, a बड़ावर g साइन ठीटर, तो sir, उसका भी एसी लेशन होता, जो q या कोई भी object रख दे तो, हाँ, यहाँ पे rotational motion के लिए, क्योंकि center of mass की outer object घूम के जा सकता है, torque अगर ढूंडेंगे, तो दो force लग रहा है mg, क्या mg center of mass से पास कर रहा है, क्या normal center of mass से पास कर रहा है, तो net torque क्या हो जाएगा, जीरो, तो यह rotate नहीं करेगा, और अगर rotate ही ना करे, rotate ही ना करे, तो साहब rolling कहां से आएगा, तो sir, यह तो pure translation करेगा, हाँ, smooth inclined plane पे अगर object को रखके छोड़ते हो, object को रखके छोड़ते हो, release करते हो, तो pure translation करता है, जिसका acceleration होता है, g sin theta, क्या करता है, pure translational, जिसका acceleration होता है, जी साइंटिट इटां तो कई बार बच्चे एकदम बन जाते हैं बेवकूफ उनको कहा जाता है, श्मूट इनक्लाइन प्लेन है कैसा है, लिखा है यहां पर, श्मूट इनक्लाइन प्लेन अब बता उसका ऐसकासि लेशन क्या होगा रे, तो एक statement लिखा है मैंने, pure rolling motion is not possible on a smooth inclined plane, क्या ये सही है, pure rolling motion is not possible on a smooth inclined plane, क्या ये सही है, pure rolling motion is not possible on a smooth inclined plane, क्योंकि ये सवाल आप से पूछेगा, this is true or false, एक कह रहा है कुछ, एक बहुत सब formula बेजा, ठीक है वो formula सही होगा, आप उसको लगा के solve करिए, मिला answer तो बड़ा आसानी से आ जा रहा है, 0.5, 0.6, 0.71, आप जीसे साब से कर रहा है न, आपको समझ आया, कलत कुछ नहीं है, आप सही कर रहा है, आपको समझ आगे बहुत plugin, आपको समझ आवर जान से कर रहा है, आपको समझ आपको नहीं होगा, आपको समझ आपको 52, 0.40, 11. इसे पसमेंग को पिलन प्यूर ट्रांसलेशन करेगाrist school receiving that ru प्यो रोलनिग द्वासुआ हैете वर डॉटूस बनेौन अग्जट अगर मैं रक दूत रोली मौश होगँ कि यह बता है र्योक्त थूं में देखे तॉर्क नहीं लगा इसलिए रोलिंग स्टार्ट नहीं हुआ अगर मैं पहले से कोई रोल करता हुआ अब्जेट रख दूँ पहले से घुमता हुआ लट्टू नहीं फेक नहीं है जैसे इसे घुमा के रख दिये जैसे मालो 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 यह बॉल है और यह मेरा हाथ is smooth in-clined plane है अब मैं पहले सही हाथ से घुमा के छोड़ दू मैं पहले सही उसको घुमा के छोड़ दू अगर पहले से घुमा के छोड़ दूगा तो चलता रहेगा मतलब rolling motion नहीं जाएगा ना कि तॉरक उसको नहीं मिल रहां कोई तॉरक उसको नहीं मिल रहा, तो कभ करेगा pure rolling motion, जब हम इसको sufficient friction देंगे, क्या देंगे, sufficient, sufficient friction देंगे, तब वो, परक की बवचे से pure rolling इस्टार्ट कर सकता है। अगर मैं sufficient friction देदू rolling motion on a rough inclined plane, अगर मैं sufficient इस पर friction देदू, तो इस पर total कितने force लएंगे, सर तीन लगेंगे, एक mg, दूसरा normal, और जब इस mg के component की बज़े से इधर slide करना चाहेगा mg sin theta, inclined plane के long mg sin theta, इधर लगेगा mg cost theta, जो की normal के बलावर होगा, तो पीछे friction लगके यहाँ पे इसको जाने से रोकेगा, और जैसे friction मैं कहता हूँ, कि इतना sufficient है, कि इसको slip नहीं होने देगा, इसको slip नहीं होने देगा, तो यहाँ पे translational motion का equation जब लिखोगे, तो translational motion की equation में नीचे क्या आ रहा बेटा, नीचे आ रहा mg sin theta, mg sin theta, ऊपर क्या आ रहा, friction, बराबर m into a cm, क्या दो force लग रहा है along the inclined plane, हमने लिखा है, translational motion along inclined, कहां लिखा है, along inclined, कहां लिखा है, along inclined, inclined plane, inclined plane के लोंग, हमने लिखा है, along inclined, inclined, inclined plane के लोंग दो force लग रहा है, mg sin theta और एक लग रहा friction, एक लग रहा mg sin theta और एक लग रहा friction, समझ में आ रहा ही ही बात, समझ में आ रहा ही ही बात, ठीक है, तो यह equation 1 एक बनेगा, सर अगर rotation के लिए equation लिखे center of mass के बाउट तो अगर आप rotation के लिखेंगे तो torque बराबर आई alpha अब बदे torque लगा कौन रहा है क्या mg mg साइन टीटा यह mg कॉस टीटा center of mass के बाउट टॉर्क लगा रहा है नहीं क्योंकि यस तीनों ही component देखो या main mg देखो उór center of mass से पास कर रहा है यह normal center of mass से पास कर रहा क्या है यह normal center of mass से पास कर रहा है तो normal का टॉख जीरह तो torque लगाया क्यों friction में क्यां टॉर्क लगा रहा है हाँ friction Fuck r X r यह torque बराबर राबर i into alpha होगा यह दूसरा equation होगा तो क्या दो ही equation से सवाल सवाल होंगे, नहीं, एक तिसरा equation और होगा, जो कि no sleeping के condition से आएगा, तर कहा no sleeping का condition है, बेटा ये point अगर तुम बोलोगे pure rolling है, तो pure rolling motion नाम बाद में आया, पहले इसको हम no sleeping कहते हैं, बताओ ये slip कब नहीं करेगा, जब टेंटरोब मास्क एसलेशन ACM के बरावर इसका नीचे एसलेशन होगा, बट अलफा से घूमने की बज़ा से, इसका टेंजेंशिल एसलेशन उपर आर अलफा होगा, ये अगर condition satisfy हो गया, तब जाके हम कहेंगे, तब जाके हम कहेंगे, कि pure rolling motion होगा, तब हम जाके कहेंगे अलफा को ACM बट आर लिख सकते हैं, अलफा को उठा के यहां रख दे value, रख दो सर क्या हो गया, तो यहां पे friction बरावर हम क्या लिखेंगे, बताओ, आर को इधर ले जाएं, तो आई, आर नीचे, और अलफा को लिखेंगे ACM बाई आर, तो बताए नीचे, एक आर आएगा की दो आर, फटाफट कमेंट करके बताएं, तभी हम आगे बढ़ेंगे, अलफा की value क्या है, ACM बाई आर, अलफा की value क्या है, ACM बाई आर, यहां रखेंगे ACM बाई आर, इस जो main equation आया, दो का, जो main equation दो है, उसको मिहां रखते हैं, तो friction बराबर आया, आई, ACM बटा, आर square, अब इन दोनों को क्या करो, add करो, इन दोनों को क्या कर दो, add कर दो, तो अगर हम इन दोनों को add करेंगे, तो friction से friction कट गया, तो इधर बचा, mg sin theta, इधर क्या बचा, तो इधर ACM बाहर निकाल लो, इधर बचेगा, m प्लस, i by r square, इहाँ से, ACM is equal to आएगा, mg sin theta, बटा, m प्लस, i by r square, एक बाद बटा बटा, i को mk square लिख सकते हैं, अगर मैं इसको mk square लिखू, इसको m बाहर आजाएगा, हाँ सर, mk square लिखेंगे, इसको mk square लिखेंगे, तो ये m, और ये mk square में m बाहर, m से में कटेगा, तो acceleration क्या बचेगा, सर, उपर g sin theta, और नीचे, 1 plus k square by r square, अब याद कर, कि 1 divided by 1 plus k square by r square को ही क्या तुने बीटा बोला था, याद कर, तो सर, ये तो आ रहा, g sin theta into beta, और सर, बीटा की value तो में याद है, तो हमें तो सब कैसे लेशन याद हो गया फिर तो, सर, अगर बीटा की value में याद है, तो हमें तो सब कैसे लेशन याद हो गया, जै महराज की, हमने तो फिर गरदा हो याद है, सर, हमें तो सब कैसे लेशन याद है, सर, बताओ, ओई दादा, तो सर, ऐसा हुआ, कि acceleration on inclined plane, तो ये हो जाएगा, g sin theta by 2, 0.5, ये 0.6 मतलब 3 by 5 g sin theta सर, ये 0.66 मतलब 2 by 3 g sin theta, और सर, ये 0.71 मतलब 5 by 7 g sin theta, और देखो ये 5 by 7 कैसे याद रखोगे, याद को बेटा, ये 5 को साथ से डिवाइड करोगे, तो क्या यहाँ पर 0 करके 50 लिखोगे, और सथ सते उन्चास तो साथ लिखोगे, ये 49 यहाँ से आएगा 1, तो 1 0 और कि नहीं, सर, तीन भी तो आगया, तो मैं पर 2 आएगा और और क्या करोगे, तो 0.71 लिखो ये 0.72 लिखो, अप्रोक्सिमेटली 0.71 लिख लेते हैं, तो ऐसे याद रखो ना, बताओ, यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो, कि हमने, 1 अपाउन, 1 प्लस के स्क्वार भी यार स्क्राइब को जी साइंट, बीटा कहते हैं, तो सर, जी साइंटी टेंट बीटा बचेगा, सर जी, सर, जहाँ जी वहाँ बीटा, भाई सहाब, हमसे पढ़ गया, हमी को सिखाओगे, कोई बात हैं, बिल्कुल सही बात है, मैं यह थोड़ा बैच में बाद में बताता हूं, लेकिन यह है उमीद, और यहाँ पर समय है, तुम्हारे पास बहुत कम, तो आगे confusion ना हो, उसके लिए याद रखना, कि बहुत सारे वैसे सवाल करोगे, तो बीटा से confused मत हो ना, जहाँ जी, वहाँ बीटा, वैसे मैं बता दूँगा, जहाँ जी, वहाँ बीटा, यह कहरा सर नींद आ रही है, तो सो जा ना, बेटा, सो जा, क्या करेगा, तो क्या जा तो हमेशा के लिए सो जा और क्या करेगा, अच्छा बेटा, अगर तुम से, translation by rotation का ratio पूछ रहा है तो बीटा बटा ये .5 ये .5 तो 1 is to 1 आएगा अच्छा ये है .6 ये .4 तो तीन बटा दो आएगा ये .66 से .33 तो दो बटा एक आएगा और यह है तुम्हारा 5 by 7 और यह होता है 2 by 7 तो डिवाइड करोगे तो 5 by 2 आएगा 14 दून अठाई 14 पच्छे सत्तर 5 वटा दो सही 14 पच्छे सत्तर 14 दून अठाई 5 वटा दो अरे बाई साथ मुक्ष मिल गया बे मुक्षा बदाया था ना इस टॉपिक का नाम है रफ्तार व अब तुम्हें अगर एसलेशन का कोई सवाल पूचता है सवाल पूचता है तो क्या कर लोगे 2 identical ring are moving with equal kinetic energy one ring rolls without slipping and other ring is pure translational motion then ratio of their respective speed of center of masses अच्छा बेटा अभी यह स्पीड तो बताएंगे रुख जा थोड़ा सबर कर यह बता an inclined plane makes an angle 30 degree with the horizontal a solid sphere rolls down this inclined plane from the rest without slipping has a linear oscillation बता 0.5, 0.6, 0.7, 5 बता साथ विता हो गया तर पाँच बता साथ जी साइन बता हो गया हाफ 5 जी बता हो गया हाफ 5 जी बता च्छा बता स्राम लाल हूँ तो क्या करूँ मैं स्रान आम सुनके फ्लावर समझाता है गया फायर है फायर फायर इंसर इंसर 5 जी बता चौदा प्राइए नमाज आई और पढ़ेगा यह पर सॉलिड स्फियर अफ डिफरेंट मास रेडियस अन देंसिटी रोल्स डाउन रॉफ इंक्लाइन प्लें अंडर दा इडेंटिकल सिचुएशन दे टाउन इस इंडिपेंडेंट अपन देर एक बात बताओ तुमने जो एसलरेशन निकाला थो क्या निकाला था पर हमने निका है सब यूश का भीड हाँवाथ आता है कि डो क्याि अगर मैं सॉलिड स्फियर लेता हो डिफरेंट मास का डिफरेंट रेडियस डिफरेंट रे डिफरेंट रे डेंसि तो क्ते थे तरह Western का में किसी थे तरह के जालीन स्फियर गыт इंसर, जी साइन ठीटा इंटू पांच वटा साथी होगा, हाँ, कि डंसिटी पे डिपन नहीं कर रहा है, ना, मास पे नहीं, डंसिटी पे नहीं, रेडियस पे नहीं, किस से इंडिपेंदेंट है, सब से, आरे भाई सहाब, जो तुम बीटा निकाल रहे हो, वो किस रिंग का निकाला, तरचार रिंग कैसा भी हो, उसका बीटा हाफ आता है, मतलब, रिंग रडियस को या टूर रडियस को, रिंग किसी भी तरह के देंसिटी को, सोच, क्या हर तरह के लिए, तुने गी साइन ठीटा इंटू बीटा ही तू निकाला है, और बीटा किसे डिपेंड करता है, एक्टोर डिफेंड करता है, पिटा depends on, take benefits on geometry, 据ेट्रे shape and size, eap सेब ऐख deconst이고, अर cambi shape not size, सेब ऑडेख, peł जो ऐख सइ्प सेब्च, रिंग रिंग के बीटा अलग होगा, डिस्क डिस्क का बिट अल अलग होगा solid is, solid is, solid is टोभा इसका भीलग होगा रूक्ट मंजा यह नहीं है बता मगा यह की नहीं है मज़ाय इक नहीं है बता मज़ए ङुड़ सेff sixte आइम इसको च्छुड़ा यह से यह रिलीज कि आप मंदelijk से लिजाराया इसका से का से एस बराबर, हाफ एटी स्कार क्यू, क्योंकि release किया है, तो इसका velocity initial क्या होगा, जीरू, तो सर, यह बराबर आएगा, रूट अंडर 2S बटा A, हाँ, A की वेल्यू बोल, सर, 2S बटा, A की वेल्यू होगा, G sin ठीटा, इंटू बीटा, मतलग time is inversely proportional to क्या रहा, बीटा रहा, time is inversely proportional to क्या रहा, बीटा रहा, जिसका बीटा सबसे ज़ादा, उसको गिरने में उतना ही, कम टाइम लगेगा, जिसका बीटा जितना ज़ादा, उसको गिरने में उतना ही, कम टाइम लगेगा, अगर मैं 4 different object को, तो सबसे पहले नीचे कौन पहुँचेगा? सबसे पहले नीचे कौन पहुँचेगा? सबसे पहले नीचे कौन पहुचेगा? जल्दी बताओ देखो आगया देखो अगर मैं यहां से यहां से देख रहे हो यह रिंग है यह सॉलिड स्फेयर है green वाला तुम्हारा इस्फेरिकल सेल है मतलब green वाला इस्फेयर है पहुचेगा? एक कहला रिंग बेटा सुन थोड़ा सा मुझणा कान कोल के सुन रिंग का moment of inertia सबसे ज़्यादा होता है और moment of inertia जितना ज़्यादा होगा उसको rotate करा के नीचे लाना उतना मुस्किल होगा उसको घुमाना उतना मुस्किल होगा और ring सबसे धीरे-धीरे आएगा अचा वैसे देख खुरा सा दिमाग भी लगा ring का भीटा का 0.5, hollow sphere का 0.6, disc का, disc मतलब solid cylinder का 0.66, solid sphere का 0.71, अब बीटा इंटू G-scientit यथिते लाइब जितना डाइस इसी लिस्वे संगतना यूथ टैम उतना कम लगएगा możली आ कॉन पहले पहुंचे गातुम केवधा अन МУЗЫКА और हितना इस नुद्धा कॉन पहुंचेगे उसलिग जाना कि लिए आचल कीो इंगल तुरह कम करते दीरे दीर आएगा अब बता कौन पहले पहुंच रहे यह सबसे पहले पहुंच लिए देख साथ, और सबसे पहले पहुंचा एंग है। क्योंकि इसका एस्यलेश्न सबसे ज्यादा तो टाइम कम लाएगा। उसके पीछे-पीछे, साथ, सबसे पीछे रिंग है। जो होेए पहुंचा ए तो सबसे कम टाइम कॉन लेगा Sao Lotus Sir, Cube रख रहे हो wanna, Cube रख रहे हो सराएको सबसे पहले क्यों पहुंच जा रहा है भ recommend sitten Qadam सब पॉर्णपी से मज़ने आए की नहीं, दिखा दियाना चला के, अब कर, two identical ring moving with equal kinetic energy on the rolls without slipping and other, अरे भाई साभी स्पीड अभी आएगा, रुख जा, स्पीड वाला सवाल है, कैसे घुज गया, करते हैं, ये बोल, hollow cylinder, solid cylinder rolling without slipping down and inclined plane, then beach of these reaches earlier, सबसे पहले कौन पहुंचेगा, मैं पूरा basic से बताता ह बीटा, अब जिसका acceleration सबसे ज़्यादा, वो सबसे कम टाइम लेगा, तो acceleration सबसे ज़्यादा किसका होता है, जिसका बीटा सबसे ज़्यादा होगा, बीटा सबसे ज़्यादा किसका है, solid sphere का बीटा सबसे ज़्यादा है, तो इसका सबसे ज़्यादा होता, time सबसे कम लेगा, एं सालिट कौन पहुंचेगा जिसका रेसे लेसें ज्यादा उसका टाइं म्तलब जल्दी पहुंचेगा जल्दी कौन पहुंचेगा जल्दी कौन पहुंचेगा। सॉलिट सिलिंडर और हॉलो सिलिंडर का बीटा कम होता है, सॉलिट सिलिंडर का बीटा ज्यादा होता है, सॉलिट सिलिंडर मतलब डिस्क और हॉलो सिलिंडर मतलब रिंग, हॉलो सिलिंडर मतलब रिंग, यह हॉलो सिलिंडर, रिंग, हॉलो सिलिंडर मतलब रिंग, सॉलिट सि least then find velocity at the bottom of inclined plane if surface is smooth अगर बेटा surface smooth है तो bottom of the inclined plane पे इसकी velocity क्या होगी इवरा रूट अड़े 2GH होगी हम जानते हैं कि जितना vertical height होता है conservation of energy के according ये इसकी velocity आती है जब smooth surface लेंगे तो क्या लेंगे? smooth surface लेंगे तो लेकिन अगर rough surface लोगे और COME लगाओगे तो यहाँ पर reference potential energy मालनो 0 initially इसकी potential energy क्या हो जाएगी? MGH plus kinetic 0 जब यहाँ पहुचेगा तो sufficient friction है तो roll करता हो पहुचेगा तो 2 kinetic energy होगी, 1 half mb square एक होगी half i omega square और plus potential energy हो जाएगा 0 सर ये वाला term तो हमने कई बारा भी calculate किया है इसको तो हम direct ऐसे लिख सकते है half m ये center of mass की velocity से kinetic energy vcm का whole square into 1 plus k square भी r square इसको हम लिख सकते है हाँ लिख सकते है और ये हो जाएगा MGH M से M कटा हाँ कटा इसको इसको हम बीटा कह सकते हैं कि 1 upon beta अराम से सोच के बताना इसको बीटा बोला था कि 1 upon beta 2 इधर चला जाएगा 2GH is equal to VCM का whole square ये बीटा ये वाला term यही पे ये वाला term बीटा है कि 1 upon beta है याद करो अभी अभी तुम्हें मैंने पढ़ाया है अभी अभी मैंने तुम्हें पढ़ाया है ये बीटा है कि 1 upon beta है इस बीटा और 1 upon beta क्या है ये इस बीटा और 1 upon beta क्या है ये बीटा है कि 1 upon beta है क्या है ये क्या है ये इस नौट बीटा बेटा ऐसे मत करो 1 upon beta है ये रिवाइस करो देखो जाके मैंने भी क्या समझा है ऐसे मत करो बेटा मजा नहीं आया सिर्फ बीटा हम नहीं नहीं एक बार रिवाइज करो जाकर पीछे देखो चल दिखाता हूँ ऐसे करोगे तो मजा नहीं आएगा पाइगा जैसे मजा आएगा आएगा यार ऐसे करोगे तो यहां पर में मालते हो सबसे मुष्किल लेकिन मैं पर हां उतनी energy सरॉओ देख वह डेन अपन गें कुणने बीटा वोल आँट वह नपन ओन अपन के सकवée हुँआ गार इसान देख तए-प्लश £CJP ये ये वन आपन बीट आ अलए ये यह दो औन अपन बीटा यहां पर है इधर क्या जाएगा बीटा तुम्हें confusion से दूर रहने के लिए मैं एक डारेक्ट जिक बताता हूँ जब भी बीटा आएगा तो जी के साथ होगा तो बीटा यहां आ जाएगा तो क्या हो जाएगा टू जी एच इन्टू बीटा तो सर अगर प्योर रोलिंग मोशन करते हुए कोई object inclined plane के नीचे गिरता है प्योर रोलिंग मोशन करते हुए कोई object inclined plane के नीचे गिरता है तो हमें तो कुछ नहीं करना हम सिंपल लिख देंगे root अंडर 2GH इंटू बीटा और बीटा तो आही दादा मासा अल्ला बीटा तो आही दादा मासा अल्ला है कहा अरे कहा खो गया बीटा तो बीटा तो अपना यार है अपना यार है अच्छा टाइम का फॉर्मला क्या था अगर इंक्लाइन प्लेंट का लेंद्ध एस है तो ट्वेस बटा जी साइन ठीटा इन्टू बीटा था बीटा की वेलू रखते जाओ यह निकलता जाएगा वह टेवल का आदा पा आप बंटो फेन क्लाइन प्लेंट लस्टी ये यह आट व instruments असुल्हा तो रिंग है वही छॉसीलिंड़ ररी हरे सा ब arises ने does और डिसंत्य है तो सौलिट श॑लू धिटे रहे लिस्क है तो इसक है, डिस्क है तो सॉलिट स्लिंडर है और यह सॉलिड स्फेर है सबकी विलस्टी बोलते जाओ तो सर पहले वाली की विलस्टी आएगी रूट अंडर 2GH इंटु बिटा बीटा की वेल्यू 1 by 2 तो सारूट अंडर जिये चाहेगा ये तो, भाई साव आग लगा दिस, ये अलो स्फेर, तो रूट अंडर 2 जी एच, और होलो स्फेर की बीटा की बेली होती कि क्या, 3 भाई 5, 3 भाई 5, तो ये जागा 6 भाई 5, हाँ भाई, 0.6, 3 भाई 5 भी 0.6 होता है भाई, 3, 5, 35, 35, 35, 35, ये 0.6 है, 0.66, 0.66 का मतलब है 2 भाई 3, तो 2 जी एच इंटू 2 भाई 3, तो ये तो 4 जी एच भाई 3 आएगा, एक 2 जी एच इंटू 2 भाई 3, सही एकदम, और ये हो जाएगा तरह 2 जी एच, इंटू बीटा की वेल्यू 5 भाई 7, तो 10 बटा साथ, यार है तू, यार है तू अब देख, अब देख, अब देख, अब देख चमतकार, आंदे सवाल, ये सवाल है, ये क्या है, ये सवाल है, इसको क्या करते सवाल है, इसको क्या करते सवाल है, सॉलिट सिलिंडर मतलब डिस्क, और डिस्क मतलब 0.5, 0.6, 0.6 मतलब 2 बटा 3, 2 बटा 3 मतलब 2 एक और एक कि आलचाल कि अर्भ यावा सजब सब्सक्राइं कुछ आयो। उब्सक्राइब को च'll!! क्या morning दॉज खाल ऑफ श्राइन का पतलut जीरो जब यहां पर आया तो पोटेंशल जीरो और काइनेटिक ट्रांसलेशन रोटेशन क्यों आएगा भाई कि सब्सक्राइब में तो साइन है हाँ तो एक काम कर एक काम कर एच डिस्प्लेश्मेंट चलने के बाद यहां पर विलास्टी क्या वह सोकॉ एक्षल में क्ल्कुलेट कर्व एच के टाम्स में साइन कट जाएगा क्यों जाएगा साइन कट जाएगा जाएगा किल्वा्ट साइन कट जाएगा किल knit कराई हces आय जाएगा कि지लT Aliube तुम तो गोवर्गनेश तुमको एंसर भी तो टिक करना बढ़ेगा कम से कम गोवर्गनेश कहीं कि देखे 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 तर फाइंड मैक्सम हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट इस प्योर रोलिंग मोशन अब यहां पे छोटा सा कंसिप्ट यूज होगा कि जब स्मूथ इंक्लाइ पे रोलिंग मोशन खतम भी नहीं होगा मेरी बात सुनेगा ध्यान से क्या यह पहले से रोलिंग मोशन करता हुआ है हां यह पहले से प्योर रोलिंग मोशन करता हुआ जा रहा है यहां पे सबसे जादा गलती करते हैं बच्चे सबसे जादा गलती जो बच्चे करते हैं वो और फोर्स लगेगा एक एक जी जार हे तू रहतू और एक नॉरमल उर्ट और mg का torque center of mass about 0 और normal का torque center of mass about 0 तो net torque तो लगा ही नहीं, net torque अगर नहीं लगा तो omega constant रहेगा, क्योंकि torque 0 तो alpha 0, मतलब इसका omega change नहीं होगा, लेकिन, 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 center of mass के motion के opposite direction में, mg का component आएगा, जिसको आप mg sine theta कहेंगे, उस mg sine theta की वैसे, इसका speed कम होगा, speed कम होगा, क्योंकि retard हो रहा, लेकिन, omega कम नहीं होगा, क्योंकि alpha नहीं लगा, उसर होगा क्या, यह maximum height पे जाएगा, जहांप इसकी tangential velocity 0 लेकिन, omega agities रहेगा, तो क्या omega की वैसे उप पर ले जाने का कम, omega तो ही न कर रहा, center of mass को तो tangential velocity ले जा रहा, पुसर यहांपे कितनी height तक जाएगा, चलो एकदम conceptually और आराम से पूरा drive करके बताता हूँ, यहांपे लगाएंगे, हम COME, friction तो है भी नहीं हो, इसे भी, energy तो dissipate होगा नहीं, यहांपे हम reference मान लेते है, potential energy 0, यहांपे potential wall, 0, kinetic wall, sir, translation वाला half m vcm का square, plus kinetic half i omega square, जब object यहांपे h height पे पहुंचा, तो इसकी potential wall, sir, mgh, kinetic wall, sir, v की बाएसे 0, लेकिन omega as it is रह गया, तो half i omega square, exactly same omega रह गया, तो half i omega square से half i omega square cancel हो जाए, तो साब यहांसे vm से m cancel, तो vcm का whole square by 2g, बड़ाबर h एगा, sir, यह तो हमने work energy power में भी यही पढ़ा था, अगर किसी v velocity से ball को fake दे, smooth surface में जाना friction ना हो, तो maximum height जो attain करता हो, v square by 2g होता है, यहां भी v square by 2g होगा, यहां भी v square by 2g ही होगा, यहां भी v square by 2g ही होगा, यहां भी v square by 2g ही होगा, बीटा क्या, बीटा आएगा, बीटा आएगा, कब आएगा, सर, बीटा कब आएगा, बीटा तब आएगा, जब यहां पर friction sufficient होगा, बीटा तब आएगा, जब यहां पर friction sufficient होगा, उससे क्या होगा उससे होगा यह उससे होगा यह जब यह अबजेक्ट उपर चड़ने की कोसिस करेगा तो यहां पर वहां पर एक जो mg है एक क्या है बेटा के स्पीड को कम करेगा क्या करेगा स्पीड को कम करेगा और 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 chair mr लगातों मानले फ्रिक्षन में नीचे लगाता हूं और यह अबजेक्ट ऐसे घूम रहा था तो फ्रिक्षन नीचे जो लगेगा उमेगा को बढ़ाएगा की घटाएगा जब अबजेक्ट उपर जा रहा होगा तो नीचे की डायक्षन वाला फ्रिक्षन उमेगा को यह घटाएगा बढ़ायेगा यह घटाएगा एक सब्सक्राइब बहुत इंपोर्टेंट और इंप्रिक्षिन है उसका टॉर्क अभी अगर मैं पीछे फ्रिक्षन लगाऊं तो को बीटा को बरारा की खटा रहा है सोच के बताना इंसर गलत है इंकरीज चल देख बतातो गधा कहीं का यह सेंटर उप मस है इसके रिस्पेक्ट में टॉर्क बता कैसा है इसका डिक्री तो यह इसका रिडियस वेक्टर ऑफ नीचे रहा है अंदर की तरफ मतलब और यह घूम कैसे रा श्री अगर किसी object ka omega class a और तुम alpha दोगे तो इसका omega बढ़े गाना सहब मेगा क्लाइक्रीज होगा कैड दोनों चैता का अगर किसी चल्ग वाइज है अल्फा उसके अपॉजिट लगाओ एंटी क्लॉक वाइस तब जाके इसका ओमेगा डिक्रीज करेगा ना यार बेसिक सी बात है तो अगर तुम बोलो कि फ्रिक्षन नीचे लग रहा सर तो अगर तो अगर तो आप क्या चाहते हो जब बॉल उपर जा रहा और इसका रफ्तार उपर लगेगा हां जब उपर जाएगा तो फ्रिक्षन उपर लगेगा अगर फ्रिक्षन उपर लगा अब बताओ इस फ्रिक्षन की वाज़े से टॉर्क का डारेक्शन सर आर ऐसे फ्रिक्षन उपर लगा है मतलब एंटी क्लॉक वाइस तब इसका अल्फा आएगा एंटी में बनाओ जब यहां पर फ्रिक्शन लग रहा तो फ्रिक्शन का क्या काम है। मोद जिएलें जी चरफ क्वे और इसका वी भी जीरो और ओमेगा भी जीरो मतलब दोनों एनर्जी स्की खतम हो जाएगी तो सिंपल सी बात है इसका जो हाइट होगा वी सीम का हॉली स्कॉाइर बटा टू जी इन्टू बीटा नीचे आएगा वो डेरिवेशन करके आप देख सकते हैं आप एक लिक जो है कि जहाँ जी वहाँ बीटा तो जी नी चैनल जगज आएगा परना कि अटे वां Kinetic Energy loss करके potential में जा रहा है तो अब इसी बात है यह relation आएगा अब इस सवाल का जवाब अच्छे से पढ़ के दीजिएगा अच्छे से पढ़ के दीजिएगा A spherical cell of mass M and radius R is rolling up without slipping rolling up without slip नहीं हो रहा है Rough inclined plane as shown in a figure then direction of static friction acting on the cell is downward along the inclined plane, upward along the inclined plane may be upward and downward along the inclined plane so static friction will not act, upward along the inclined plane और अगर यह pure roll कर रहा है तो अब्यसी बात है static friction ही लगेगा rough inclined plane है तो upward along the inclined plane क्या लग रहा upward along the inclined plane क्या लग रहा दूसरा लग रहा, clear है clear एकदम clear एकदम, चलिए आगे देखे अच्छे सवाल पढ़ियेगा a sphere rolling over a rough horizontal surface encounters a rough inclined plane as shown in a figure it roll up certain height and then comes down by rolling which one the following statement is correct due to friction mechanical energy of the sphere decreases एक minute sphere rolling over a rough horizontal surface encounter a rough inclined plane as shown in figure it rolls up to certain height and then comes slowly by rolling which one of the following statement is correct due to friction mechanical energy of the sphere is decreases friction acting on the sphere is directed down the plane when it rises up ये तो गला थे friction acting on the sphere is directed down the plane when it is rolling down friction acting on the sphere is directed up the plane whether it is rolling down or rolling up ये सई है अब यहां करें कि rolling over a rough horizontal surface मतलब slipping नहीं बोला ये pure rolling का कैस है जैसे rolls बोले ना जब slipping ना बोले तो pure rolling ही मानोगे अब अगर ये pure rolling हो रहा है तो ये point instantaneously क्या होगा rest में और instantaneously rest में होगा तो ये फ्रिक्शन कैसा लाएगा static और static friction की वज़े से work क्या होता है जीरो और work जीरो तो इसके वैसे energy loss नहीं हो रहा और यहां करेंगा due to friction mechanical energy of the sphere will decreases ये हो जाएगा गलत यहां पर ध्यान से देखिए कि मैं आपको साइध यहां पर नहीं लिखाता मैं यहां पर लिख देता हूं यह बात आपको यहां पर लिख देता हूं यह बात आपको यहां पर लिख देता हूं कहां पर कहां पर कहां पर कहां पर कहां पर कहां पर यहां पर लिखना भूल गया था क्या यहां यहां पर force into displacement का concept लगाएंगे तो काम नहीं कर रहा ना बेटा हुहां पे, वो काम हुहां पे नहीं कर रहा है, ठीक है, अगला सवाल ही हुई है, बेन बोड़ी इसन रोलिंग बिदाउट स्लिपिंग और रफ और और सर्फेस, then work done by friction is always 0, work done by friction is always 0, yes, work done by friction is always 0, अब होगी शुरू, तांडव, अब तुम सवाल का एंसर रफ्तार में निकालते चलो, रफ्तार में निकालते चलो, देखो, two identical ring, whose are moving with equal kinetic energy, one ring rolls without slipping and other rings in pure translational motion, then ratio of their respective speed of the center of masses, देखो, two ring are moving with equal kinetic energy, one ring rolls without slipping, तो जोर, without slipping जा रहा, उसका kinetic energy होगा, half mb square, पहले का, one plus, one plus k square by r square, यह होगा, और बोला, तूसरा है करेंगा, जिसकी भी kinetic energy सेम है, लेकिन वो सिर्फ ट्रांसलेशन कर रहा, तो सिर्फ ट्रांसलेशन कर रहा तो होगा, half m, v2 का square, क्यूंकि सिर्फ ट्रांसलेशन कर रहा तो यह यह आती है, हाँ सर, तो m by 2, m by 2 identical है, cancel हो जाएगा, v1 का all square by v2 का all square, बरावर 1, upon this time यह बीटा हो जाएगा, बीटा की value क्या होती है, बीटा हाफ, तो v1 by v2 आजाएगा, 1 by root 2, बीटा कितने काम का है, आप फिल कर पा रहे हैं, बीटा कितना खतरनाक है आप फिल कर पा रहे, एक बच्चा कह रहा है, one is to one, है, मैं कल्लत स्वाल कर रहा हूं क्या, एक बार, two identical ring और moving with equal kinetic energy, बोन की kinetic energy कोले, two identical ring moving with equal kinetic energy, one ring rolls without slipping, tala ring rolls without slipping, other ring pure translational motion, other ring pure translational motion, then ratio of respective speed of the centre of masses, एक बताव तो तो अधिया नहीं कह रहा है जाले अब तो सोजा तो जाना बस शूट गई ना तो घरी परिवार भूखे अमर जाएगा और तुम्हें क्या दिक्कत है सब पढ़ रहे हैं तुम्हें क्या दिक्कत होड़ा है वेटा जि series कि ब móर ठाएगा अच्छा लगा अजाओं भूके मर जाओगे आई देखो अब गाली पी उतरे पहले गाली नहीं देते होगे हैं पक्का देखो चमतकार देखोगे और दिखातों इक बात बताओं यह है रोलिंग मोशन और रफ इंक्लाइन प्लेन ठीक है इसमें कितने इक्वेशन बनायते हैं तीन एक प्रांसलेशन का एक रोटेशन का एक नो स्लिपिंग का उससे असलेशन तुम्हारा यह आ गया अब अगर मैं पूछ हूँ प्रिक्शन की वैल्यु क्या होगी, फइंड फ्रीक्शन निकालने के लिए तुम्हे नहीं लगता, यह तुम्हें, ब्रीक्शन बराबर है आई A C M by R square और A C M तो जानता है बता A C M क्या जानता है बता A C M की वेल्यू बता तर A C M तो G sin इंटा है टू बीटा खौद सुन्दर रख आई बता R square इन्टू A C M है G sin theta बता 1 प्लस K square by R square फिर ठीक है ओके ठीक है अब ध्यान से देखो बिटा I को मैं M K square लिख सकता हूँ हाँ सरा I को M K square लिख लो कोई दिक्कत नहीं है M K square G sin theta बता square 1 प्लस K square by R square बिटा एक काम करो यहां से K square by R square को common निकलो बाहर या एक और काम कर सकते है S square को नीचे लो अगर इस के zahl को नीचे लाओगे तो यो जाएगा M G sin theta अगर खेस्वार को नीचे लाओगे तो यहां आएगा कि इसके भी नीचे चला जाएगा सब इसके भी नीचे चला जाएगा तो Okay आद है कि यहां तक मैंने ठीक लिखाए जैहां तक मैंने wykor치क है कि यहां तक मैंने ठीक लिखाए है कि अब इस आरस कोर्ड ज़त को अंदर घुषाए वह यहां ng sin theta divided by R square by k square अगर अंदर आया तो हम बचएगा R square by k square plus यह R square by k square है और यह के square by R square हो कि चैंसे HOW कि वन बचेगा मैं एक बार और बताओ यह R square by k square है यह के square by K square है तो K square से K square R square कट एक यह बचेगा इस friction को मैं लिख सकता हूं बड़े अराम से इमजी sin theta divided by 1 plus R square by K square अब मुझे बताओ ये term बीटा है क्या? नहीं बीटा तो ये था 1 divided by 1 plus K square by R square ये बीटा था तेरा अभी तो तुने यहाँ पे जब ACM की value लिखी थी G sin theta into beta बटा ये R square है ये ACM की value लिखी G sin theta into beta बीटा की value क्या लिखा? 1 upon 1 plus K square बीटा है लेकिन ये क्या है धान से देखो? बीटा बड़ा 1 divided 1 plus K square by R square यहाँ क्या है? 1 plus R square भी K square ये उल्टा है तो क्या ये 1 by beta होगा क्या? ये क्या होगा? आज तक किसे भी किताब में आज तक मैं बोल रहा हूँ किसे भी किताब में ये term solve करके नहीं लिखा है कुछ solve करके नहीं बता था मैं चेक कहते हैं कि do one thing, do one thing अब direct एक काम करो ना इसकी value put करके friction निकालते रहो इसकी value put करके friction निकालते रहो इसकी value put करके friction निकालते रहो लेकिन मैं दिखाऊँगा तुम्हें चमतकार मैं दिखाऊंगा तुम्हें चमतकार किया चमतकार ऐसा क्या दिखा दो गया पहली बार में इस का इन्विंशन कब किया जब मैं बैठे आराम से एक सवाल कर रहा तो और जब मैं सॉल्व करते करते हैं पर पहुंचा तो मुझे अचानक से दिखा आड़े यार यह जो टर्म है कि यह तो साला ऌन मायनिस बीटा आणा एक्सेकली तुम हम बाइन स बीटा लीको बीटा की वैल्युए ऐसा उठा करते हो यह सॉल्व करके आता है वन बटा वन प्लस आर स्क्वाइर वी के स्क्वाइर मेरा तो चक्रगन्नी घूम गया कि अगर ये वन बटा वन प्लस आर स्क्वार वी के स्क्वार वन मैनिस बीटा हुआ तो साला तो फ्रिक्शन तो मुझे यादी हो गया अगर यहां पर स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा है तो mg sin theta के बढ़ाबर होगा असर पढ़ा था यहां भी तो स्टैटिक फ्रिक्शन है अथो होगा ना स्टैटिक फ्रिक्शन है तो mg sin theta into 1-beta बोल mg sin theta into 1-beta और बाई साहब गजब की चीज है अब यहां पर एक और चीज निकालते हैं कंडिशन ओफ मिनिममम कोफिस्येंट और फ्रिक्शन यह सवाल नीट में तीन बार आज तक पूछा जा चुका है मुझे एक बात बताओ यहां पर जो फ्रिक्शन की मैक्सिमम आउकाद होती है वो क्या होती है सर्फ फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम आउकाद है वो लिम्टिंग है और लिम्टिंग फ्रिक्शन तो म्यू mg cos theta होगा अरे म्यू एन और यहां पर जो इन है वो mg cos theta के बार नहीं है क्या तो यह प्रिक्शन की मैक्सिमम आउकाद है अगर मैं कहूं कि इस आउकाद से यह वाला फ्रिक्शन जो अभी प्योर रोलिंग मुशन करते समय लग रहा था इतना requirement है यह यह इंसर आये requirement है और यह वकाद है अगर यह जदा है तो क्या रोलिंग मुशन होगा है अकशल में लग रहा है रोलिंग मुशन के लिए रोल अगर ऐसा है तो च्थच है इंसर यह तो requirement हो कि इतनी लगनी चाहिए इतनी लगनी चाहिए और ओकाद इतनी है आपके ओकाद का में लग जादा रहा ऐसा तुरी नहोता है तो rolling motion, pure rolling not possible pure rolling not possible rolling not possible देख रहा कितना smooth और easy concept है साहब कितना smooth और easy concept not possible this is not possible at all no, नहीं होगा नहीं होगा नहीं हो सकता कभी नहीं होगा होई नहीं पाएगा अरे इतना actual friction लग रहा और तुम कहे रहे हो maximum वकाद इतनी है तो maximum वकाद से ज़्यादा कैसे लग जाएगा तो sir आप यह कहना चाहते हो mg cost theta mu mg cost theta अभी देखना तुम्हारे तीसरा आप नहीं कोल दिया ना भी तारे 1100 बच्चे जो देख रहे हैं तुम्हारे तीसरी आप खूलेगी देखना मजा आ जाएगा तुम्हें एकदम चरक सुक्य निभूती होग एकदम extreme happiness होगा मजा आ जाएगा सब देखना म्यू mg cost theta म्यू mg cost theta शुट भी greater than or equal to actual में जो friction लग रहा है एफ आर जो तुम्हारा ये है mg sin theta into 1 minus beta ये क्या है mg sin theta into 1 minus beta ये जो तुम्हारा है ये जो friction actual में लग रहा है friction acting friction acting तो बताओ अगर ये friction acting से आउकाद जादा होई तो ये pure rolling motion होगा actual friction कौन सा लगता है ये लगता है और औकाद से अगर कम लग रहा है तो उतना सप्लाई करेगे तो maximum possible हुई नहीं बेटा तो यहां से आएगा म्यू mg cost theta बराबर friction की value रख देंगे यहां पर mg sin theta mg sin theta into 1 minus beta अब देखना अब देखना सर mg से mg काट लो हां काट दो कॉस को उधर वेज़ दो सर यह ज़्यादा और बराबर लिख रहा था अपने हां कॉस को उधर वेज़ दो तो म्यू बराबर क्या आ रहा है कॉस उधर जाएगा तो साइन बेटा कॉस 10 theta into 1 minus beta अगर मैं mu minimum की बात करूँ तो minimum minimum इतना होना चाहिए कि इसकी बराबर यह ज़्यादा हो तो चलेगा लेकिन minimum इसके बराबर होना चाहिए तो mu minimum आएगा 10 theta into 1 minus beta NLM में आपने क्या पराथा यह बताओ NLM में आपने पराथा अगर mu 10 theta के बराबर है तू भाई साब यह तो बस 비ड़ का गे में बाकी बाकी concept तो पहले से आता है बीटा का गे में बाकी concept तो पहले से आता है फ्रिक्षर में बस बीटा लगाना है बाकी concept पहले से आता है वाओ आओ आँदो सवाल आँदो सवाल आँदो अचा यह तो मैं तुम्हें पीछे ले जाके जहां पर इंक्लाइन का डेरिवेशन किया था अब देखो एच मैक्समुम तुम्हारा होता है वी सीम का होल स्कॉर बटा टूजी इंटू बीटा इसके इसाब से बीटा की वेल्यू आँद्धा विटू बोलायना इसका बोलो है क्ता गीटा पिर्टाइन थिटा थीठा थीवाई फाइटेटा थीफिटी अन्ट हुम्हें टूजी ख्त्म तो यह बीटा वन माइनिस बीटा तो सही में यार गजब का चूरण छाफ है गजब का चीज है यार मतलब आग है आग यह चीज क्या है यह तो आग है अब यह सवाल तुम्हारे सामने नीट का पूछा हुआ सवाल पर तुम्हें कलम चलाने की जौत नहीं पड़ेगी सवाल पर कलम रख देता हूँ कलम रख देता हूँ नीचे सवाल पर नीट का पूछा हुआ है सवाल पर थिखत हुआ है मृत्तिамि मेनिमनम में कर देगा टक्तिम्हुआ है मीनिममम मीनिमम क्यों पर जीडों हो जाति हुआख तो रोलिं कड़ेगे हुआ हि औं! श्लेड है मिनयिमम क्यों करेगे हमना? प्रस्ट आ मेरा भी आ है मेरा भी आ है प्रस्ट ना मेरा भी आ है और देखेगा आगे देख 2-disc having mass in the ratio 1 is to 2 radius in the ratio 1 is to 8 roll downs without slipping by 1 from inclined plane of 5-daces then ratio of their linear velocity on reaching the ground oh my go to rule of D I think D what you think I think D what you think I think D what you think call to otheréquence to be to the जो आज़ा ज़ो जवाज आज़ा जवाज निकाल पिछले सवाल में भी वाज नहीं थिक यहां बहुत दिस्क है अब मतलब डिस्क ही हैं दोनो तो वेलोसिटी होता हा, रूट अंडर, 2GH इंटो बीटा, दोनो डिस के लिए बीटा सेम आएगा, उसके मास और रडिस पे डिबेंद नहीं करता, इसलिए मैंने हापे ठीक किया है, 1 is to 1, 1 is to 1, 1 is to 1, समझा रहा, समझा रहा, हां, कर दिया, कर दिया, आ बारी, आगे, आगे, वो किया थे, बीच अब बीच आप पोलोईशिए, इप मास और दिएस और रडिस आ रजिम के इन रोटेशनल फॉर्म, मतलब रोटेशनल एनरजी, टोटल का किसमे सबसे जादा होता है, और बताओ, और बताओ, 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 भाई साहाब सवाल करने के लिए ना कलम ना आवाज ना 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 बुद्धी ना दिमाग ना कोपी न सवाल जड़त है तो सिर्फ बीटा के जडरत है तो सिर्फ बीटा की जडरत है तो सिर्फ बीटा की प्यांजर होगा प्याइनसर होगा 10.5 0.6 0.77 0.65 0.6 0.71 kinetic energy का Progress uniqu rotation का देखो कि 0.5 0.4 0.33 3.28 ये जवाब हो का आप करिंग, ये जवाब हो का आप करिंग, बताईए, मजा आया, और देखेगा, और देखेगा, आ, solid cylinder of mass and radius r rolls down in inclined plane, जानज देखना, height is an angular velocity of the cylinder when reaches the bottom, क्या है, solid cylinder disk, disk मतलब, disk मतलब 0.5, 0.6, 0.66 मतलब 2 by 3, मतलब 4 वाट आया, 4 वाला answer, 4 वाला, अंदर 4 आनाची, अंदर 4 आनाची, तो वहाँ निगल के 2 हो जाएगा, मेरी साब से answer C आएगा, 4 वाट थीन, 4 वाट थीन, 4 वाट थीन, किसी मिनी दिखेगा, C answer होगा, C, hello, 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 see this answer, hello, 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 see this answer, see, okay, so speed of uniform solid cylinder after rolling down inclined plane vertical height h, क्या आयार, क्या आयार, भुला, चैन्स कर यार, solid cylinder, solid cylinder, होगा, कब से कर रहा, hollow कर, hollow की साब sensor दीजिएगा, प्लीज, hollow की साब sensor दीजिएगा, प्लीज, hollow cylinder, मता ही, hollow cylinder, मतलब ring, ring, और rolling down inclined plane, अच्छा, जब यह सवाल पर होगे, तो सवाल में एक बार यह जरूर देखने ना, कि the speed of the uniform hollow cylinder after rolling down and inclined plane, of vertical height h, तो कहीं smooth inclined plane तो नहीं लिखा हुआ है, अगर smooth लिखा होता, आगर smooth लिखा होता, अगर smooth लिखा होता, अगर smooth लिखा होता, तो velocity होता root under 2g h, यह ना, लेगन smooth नहीं है, अच्छे से, लिख रहा है, rolling मतलब, कुछ नहीं लिखा है, तो pure rolling होता, और hollow cylinder का मतला होता रिंग, रिंग का बीटा होता हाफ और विलास्टी हो गया, रूट अंड़, 2GH इंटु बीटा, ये कटेगा, रूट जी एच इंटु बीटा, ये कटेगा, रूट जी एच इंसर आएगा, दन, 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 नेक्स्ट, चलिकरी, दा उनिफॉर्म सर्कूलर र of rolling down an inclined plane of inclination 30 degree, बेच लिपी, linear acceleration along the inclined, विला रूट इंसर अच इंसर इंसर आप मत कर ना, जी एच जी एफोर, अरे, जी, sin theta इंट बीटा, sin 30 half, कि बीटा भी half, जी बटा चार, चल, तो तैन, ठीटा और मिव बूखके अफोजित है, भी हम लुम्टिंग कणडिशन देखेंगे बिलेstyle. 10-1-1-beta अब बताओ यह क्या है तर्क्या है मतलब cylinder of radius are roaring rolls without जब सिर्फ sphere लिखा होता है सिर्फ cylinder लिखा होता है तो आप solidstylinder होते है solid cylinder मतलब disc disc का मतलब 0.5 0.6 0.66 मतलब 0.33 0.33 तो यह आएगा तुमहारा 3 मतलब यह आएगा तुमहारा 1 वट्रा 3 एक वटा तीन उधर चला जाएगा तो या जाएगा 3 mu is equal to 10 theta theta is equal to 10 inverse 3 mu मैंने इसाब से answer C आएगा मैंने इसाब से answer C आएगा DR है क्या बताया तुम्हें mu मैंने ये बताया था 10 theta into 1 minus beta ये बेटा एक वटा तीन आएगा तो एक वटा तीन mu के साथ multiply हो के उदर थी हो जाएगा बदर थी हो जाएगा और thin circular ring first slip down a smooth inclined plane and rolls down a rough inclined plane geometrically from the same height ratio of time taken in the motion is ये सवाल पूछा जाता है अच्छे से कर लेता है देखू आ thin circular ring first slip जब slip कर रहा है smooth पर तो उसका time होगा simple root under 2s बटा g sin theta simple और जब वो रोल करता हुआएगा तो होगा root under 2s बटा g sin theta into beta जब आप divide करेंगे क्या करेंगी बेटा divide करेंगे तो 2s से 2s कटेगा g से g कटेगा sin theta है sin theta कटेगा नीचे बीटा है उपर root beta होगा तो t1 by t2 यह जाएगा root under beta root under beta beta की value होती हाफ मतला 1 upon root 2 cn से रहेगा अच्छा सवाल है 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 बने बोरी जो लिए बिदाउट अच्छा सवाल है कुछ सवाल रिपिटेट है क्या यहाँ पे कुछ सवाल बिलकुल दिख रहा है यह सवाल करो यह सवाल करके देखा और शॉलिट पर यह स्मॉल अब्जेक्ट और इलिफर्म देंसिटी रोल्स आप एन काल्ट सर्फेस बित इनिशल वेलोसिटी भी इत्रिस अप्टू मैक्समाइट इतना देन वित रिस्पेक्ट तो दे इनिशल पोजिशन देन अब्जेक्ट इस और इस फेर रिइंग डिस्क और शॉलिट इस्फेर डिस्क चार बटा तीन का फैक्टर तो डिस्क में ही आता है चाहिए वेलोसिटी हो हाइट हो हमें तो बीटा देखना है उपर देख नीचे देख बीटा ही तो देखना है उपर देख नीचे देख कई से देख बीटा ही तो देखना है नेक्स इस प्योर रोलिंग मोसन और होरिजॉन प्लेन ये बेटा नीट के स्लेवस में इतना नहीं है जादा लेकिन फिर भी आपको थोड़ा पढ़ा देते हैं। यह inclined plane नहीं है। यह क्या है? रफ horizontal surface है। और इस पर हम coefficient of friction कुछ mu मान लेते हैं। अब अगर अगर यह pure rolling motion कर रहा है, तो pure rolling motion में यह point instantaneously wrist में होगा। चाहे वो horizontal surface हो या inclined plane हो। चाहे वो horizontal surface हो या inclined plane हो। क्या pure rolling motion में यह wrist पर होगा। हाँ। यहाँ पर जो friction लेगा हो कैसा लेगा? static और static friction बेटा आगे भी हो सकता है, पीछे भी हो सकता है, इससे कोई फरक ने पड़ता। मालो तुमने यहां force लगाया, तो center of mass का acceleration हो रहा कुछ ACM और alpha से रोटेट कर रहा। क्या हो रहा? alpha से रोटेट कर रहा और ACM से आगे जा रहा। तो friction को तुम आगे या पीछे कहीं भी मान सकते हो, यह तुम्हारी choice है, आगे या पीछे कहीं भी मान सकते हो, यह तुम्हारा choice है, अब देखना मजा आ जाएगा, translational motion के लिए, और जो इंटल डारेक्शन में F आगे और friction भी आगे, तो क्या लिखोगे? सर, F plus FR is equal to MACM, तो को force बेटा कहीं भी लगे, translational motion के लिए force कहीं भी लगे, net force बरावर, mass into center of mass का acceleration होता है, तो ठीक है, rotational motion के लिए क्या होगा? तो rotational motion के लिए इसका torque होगा, F into H, F into H कैसा torque होगा? clockwise, जिदर accelerate, alpha आपने माने उदर का torque, और इसका torque उल्टा है, तो आप लिखेंगे friction into R, minus friction into R, is equal to I alpha, यह दूसरा equation होगा, सर, इस equation में काम करते हैं, R से हम दोलों तरफ divide करते हैं, तो यह बन जाएगा, FH बटा R, sorry, sorry, FH बटा R, minus, FR is equal to I alpha बटा R, और आप no sleeping के condition से यहां पर कह सकते हैं 80 बराबर और अलफा को हम कह देते हैं अलफा को देखो बेटा, क्या तुम्हारा ये friction cancel हो गया? तो ये बच्चेगा FH by R plus F क्या बच्चेगा हैं बताओ? क्या बच्रा इधर बोलो? Sir, FH by R plus F, तो F common निकाल लो, तो ये बच्चेगा HYR plus 1 is equal to ये तुम्हारा ACM क्या है? ACM और ACM common आएगा M plus I by R square ACM अगर बाहर निकाल दूँ तो ये आएगा M plus I by R square तो यहां से center of mass कैसी lesson क्या है? यहां से center of mass कैसी lesson आगया? FH by R plus 1 divided by देखो H by R plus 1 divided by M plus I by R square M plus I by R square तो देखो ये factor तो वही वाला रहा न नीचे linear mass और rotational mass linear mass and rotational mass वही तो चीज़े रही न तो ठीक है लेकिन सर इसको याद रखना है क्या? बिल्कुल भी नहीं बिल्कुल भी याद नहीं रखना तो मुझे बस इतना बताओ कि अगर बेटा मैं H को 0 रखू इसका क्या मतलब है? तो photo देखे बता पाओगे? H को 0 रखू कि इसका क्या मतलब है? H को 0 रखू मतलब force center of mass पर लगा रहे मतलब force हम center of mass पर लगा रहे अगर हम force center of mass पर लगाएंगे तो acceleration of center of mass क्या आएगा? अगर मैं H को 0 रख दो तो उपर F pulling force बटा यही rotate कर रहा और यही ACM से आगे चल रहा तो आप कहेंगी C का mass M plus I by R square यह आएगा तो यह भी ठीक है अच्छा अगर H को मैं R के बरावर रखो इसका क्या मतलब है H को R के बरावर रखने का मतलब है कि Sir आप यहाँ पे maximum height पे force लगा रहे है अगर मैं H को R रखता हूँ है एच को R तो R से R कटके एक आएगा एक एक दो तो यहाँ से center of mass का ऐसे lesson आएगा 2F बटा M plus I by R square अच्छा अच्छा बटा अगर H को R by 2 रखोगे तो तो अगर H को R by 2 रखोगे तो अगर H को R by 2 रखोगे यहाँ पर जो ACM आएगा देखो क्या आएगा मैं लिखता हूँ तुम बताना आ रहा की नहीं आ रहा 3 by 2 F बटा M plus I by R square क्या यह आएगा है अगर तुम ढ़ंग से देख पा रहे होगे तो तुम्हें यहाँ पर ने एक चीज देखेगा एक चीज देखेगा और वो साला ऐसी चीज देखेगा ऐसी चीज देखेगा जिसे और जुन्टल सर्फिस का रोलिंग मुशन खतम डारेक टेंसल आएगा डारेक टेंसल आएगा देखते हैं उसको दिखेगा की नहीं दिखेगा देखते हैं उसको दिखेगा की नहीं दिखेगा अगर नहीं दिख रहा कोई बात नहीं आप तीन इक्वेशन बनाके सॉल्व करो पहला एक्वेशन ट्रांसलेशन का दूसर रोटेशन का तीसरा नो स्लिपिंग का और दिख़ा तु सीधा एंसर लिखो इसधा एंसर लिखो बीटा ओटा नहीं है बीटा ओटा नहीं है ना ना बीटा ओटा नहीं है आगे पीछे ऊपर नीचे नहीं है आगे पीछे उपर नीचे नहीं है, चलो, हम तुम्हें पुरानी दुनिया में ले चलते हैं, अब तुम्हें काम करो, यहां पे अलग-अलग पॉइंट की विलॉस्टी देखो एक बार क्या है, तो अलग-अलग पॉइंट की विलॉस्टी देखो एक बार क्या है, तो अलग- V by 2 है यहाँ पर 0 है अब वही term exactly same आरा क्या है यहाँ पर इसका reason है इतिफाक नहीं है it's a have a some sense have a reason ऐसी बात नहीं है कि इतिफाक है यह तुम देखोगे तो sir यह तो pure rolling motion के case में हम जानते हैं कि अगर center of mass की velocity V है तो इस point की velocity होती है V by 2 इसकी velocity होती है 0 इसकी velocity होती है 3V by 2 और इसकी velocity होती है 2V तो जिस point पर हम force लगा रहा है उस force को velocity के fraction से multiply कर देते है velocity के fraction से multiply कर देते है और velocity के fraction से जैसे multiply करेंगे वहाथ हमारा answer दीख जाएगा इसका reason भी है बट अभी नहीं यकीन में अर्जुना में हर बैच में मैंने इसका reason समझा है अभी आपको बस इतना ही समझा सकता हूँ या तो पूरा solve करो नहीं तो मेरी बात मानो और निकलो यही समझा सकता हूँ देखो यहाँ पर force लगा है मैंने कहाँ पर इसेंटर से यह एक सेंटर से मेजर कर रहा है आरवाई टू पर तो सेंटर से रवाई टू पर क्या फ्रेक्शन आता थी वाई टू अग्जेकली ऊपर में इसेंट फ्रेक्शन है म्यू इसकेंड डिस्क बोलो या सॉलिक सिंटर बोलो एक ही बात है प्लेस्ट और रफ सर्फेस देन फाइंड असिलरेशन उपर टॉप्मोस में भी फोर्स लगाया है मैंने यह इसका सेंटर ऑफ मास यह रेडियस आ रहे सिधा लिख सकतो तो ACM is equal to 2F बटा इसका मास M प्लस I क्या होगा तो डिस्का मोमेंट ओफ इनर्सिया होता है MR square by 2 बटा आर स्कार आर स्कार स्कार कटेगा M plus M by 2 तो यह होगा 3M by 2 2 उपर चला जाएगा 4F by 3M is your answer सर अगर friction पूछे तो एक बात बता तू मान ले की friction आगे लग रहा है मान ले मान लिया और translational motion का अगर तू equation लिखता है तो आगे F plus आगे F R बराबर M into acceleration of center of mass हाँ सर अगर acceleration of center of mass हमने यहां निकाल लिया 4F by 3M रख दे तो friction बराबर आ जाएगा आपका M 4F by 3M यह relation की value पूट कर यह वाला F इदर ले जा माइनस F तो यह हो जाएगा सर M से M कटेगा 4F by 3 minus F 3LCM लोगे 4F minus 3F बटा 3 तो यह कट के आएगा F by 3, F by 3 आ रहा हा और friction अगर positive आया और तुमने माना आगे था तो friction आगे लग रहा है तो forward direction में forward direction में friction लगेगा F by 3 खतम अब इसका एक sotrick होता है friction देख की बता सकते हो कि कहा लग रहा है देख की बता सकते हो कहा लग रहा है लेकिन बेटा वो चीज एक्स्टा याद रखने की जवाथ नहीं लग रहा मुझे यहां पर क्या तुम्हें acceleration निकालना आ गया हां तुम्हें acceleration निकालना तुम सीख गया तो friction की direction आगे मानो एक equation लिखना है Translational motion का friction का answer तुरंत आ जाएगा तुम्हें अगर practice करना है तो एक सवाल में दे रहा हूँ माल लो ये ring है sufficient friction दिया है हाँ पर मैंने mu और इस ring के topmost point पे मैं force लगाडा है ठीक ring के topmost point पे मैं force लगाडा है ring है of mass M radius R then find acceleration and value of friction or acting on ring find acceleration find acceleration and value of friction value of friction on ring friction on ring अब क्या करना है देखो तुम्हें acceleration direct लिखने है 2F बटा M plus IBR square ये तुम्हारा funda होना चाहिए तो 2F बटा M moment of inertia ring का क्या होता है MR square तो I को रखोगे MR square स्कूर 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 कटे का M तो ये आ गया तुम्हारा सीधा F 2F बटा 2M 2 से 2 कटेगा F by M आ गया ठीक acceleration of center of mass तो F I M आ रहा ठीक है अब मानलो की rough surface friction आगे लग रहा होगा तो आगे friction आगे applied force F plus friction FR बराबर mass into center of mass की acceleration translational motion मानते हो ये equation लिखोगे हाँ FR is equal to क्या होगा F minus M ACM की value एक मेंट एक मेंट गलत लिख लिए FR is equal to M ACM की value बता क्या है F by M F by M ACM की value F by M ESF को उधर ले गया M से M कटेगा F minus F बराबर 0 तो क्या sir friction 0 लग रहा है rough नहीं है क्या surface rough है लेकिन इस horizontal surface पे अगर topmost point पे force लगाओगे तो बिना friction का ये pure rolling motion कर जाता है यहाँ पे friction की ज़रत नहीं पड़ती होता है कई के object होते sir अगर मैं इस force को यहाँ लगा दू तो बीच में लगा दू या center of mass में लगा दू बस ये चीज calculate कर मेरा step समझना मैं तुम्हें क्या सिखा रहा हूँ बस ये चीज calculate कर ये चीज calculate कर friction आगे मान ले आगे का force plus friction total force बराबर mass into acceleration acceleration तेरा निकला हुआ है रख दे if applied force है यहाँ से friction निकल जाएगा तो कोई एकसा और चीज में बताओ जिससे तुम्हें देखते ही answer निकाल दोगे कि तुम देखते ही ये जालो और एक equation लगाके solve कर लो ज्यादा दिमाग मत लगाओ क्योंकि वो चीज तो बहुत जावर दस्त है मुझे सवाल देने कोई भी कई भी force लगा दे मैं देखके बता दूँगा कि का friction आगे लग रहा है कि पीछे लग रहा है कि जीरो है देखके बता दूँगा लेकिन वो चीज सीखने के लिए वेटा समय देना वो चीज सीखने के लिए समय देना पर है और उस समय की अपने पास है बहुत भारी कमी देखो मैं क्या कर रहा हूं मैं जोरदार कंसिप्स चिखा रहा हूं यह कह रहा है तर ठक गया ब्रेक दे दो और कितने आवर चलेगा अगर यह चीज नहीं आया तो डायक्ट भी आप निकाल सकते हैं अगर यह चीज तुम्हें आ गया यह चीज तुम्हें आ गया तो यहां से direct ACM नीकालो आगए friction माल लो applied force f plus f r और mcm का सभाइबð एक Państwo करा ने तहुगे में एक सवाल लए तो जिसमें इत्टी वाएगाम सप्सटेई कर निगेटिव आएगा करे भाई साहाब का समझाए मुझे इन प्रिक्षन पाश्टिव आएगा कम नगेटि वाएगा है चलेख आए sphere, ठीक, यह क्या hollow sphere में center of mass पर force लगा रहा है क्या लगा रहा, center of mass पर force लगा रहा है, hollow sphere का mass म है, radius आ रहा है find sufficient friction mu दिया हुआ है, find acceleration of center of mass and value of friction value of friction value of friction value of friction ठीक है चल, क्या करेगा बता center of mass पर direct force लगा रहा है हो पहली बात तो हमें सीधा force का fraction F लेना है center of mass के लोश्टी वी होती है, one fraction आएगा mass M plus moment of inertia होगी hollow sphere की 2 by 3 2 by 3 MR square बटा R square हम यहाँ से solve करोगे, तो यह होगे 5 उपर चला जागा, 3 F by 5 पर यह होगा center of mass का isolation मानता है यह तो ठीक है अब हम से friction पूछा है, हम क्या करेंगे कि आगे की तरफ हम friction मान लेंगे हम आगे की तरफ मान लेंगे translational motion के लिए आगे F और आगे ही friction बराबर M ACM हमने ACM की value यहाँ से निकाली हुई है 3 F by 5 हम रख देते हैं M into 3 F by 5 M F R F को उधर ले जाते हैं जब हम इसको solve करेंगे M से M कटा LCM लोगे, तो यह होगा 3 F minus 5 F बटा 5 अब मुझे बता, 3 F में से 5 F जाएगा, तो क्या बचेगा? सर यह बचेगा minus 2 F by 5 मतलब यह friction की value आई 2 F by 5 और किदार आई? minus, minus मतलब जिदर तुमने माना था उसके से minus आगया मतलब पीछे लग रहा है minus आगया मतलब पीछे लग रहा है, यह पीछे लग रहा है clear है क्या? 180 page हम पर चुके हैं भाई साहाब, गरदा उड़ा दिया अब हमें आगे पढ़ना है आपको दो चीज एंगुलर मोमेंटम and conservation of angular momentum and toppling, पूरा पराऊंगो एक दम जोरदार conservation of angular momentum के collision से रिलेट करके जोदार concept और आज तक के conservation of angular momentum में जितने सवाल पूछे गए हैं आज तक, जितने सवाल पूछे गए हैं दोजार सोला से लेकर के जितने सवाल आप आज तक पूछे गए हैं बारा पंदरा सत्तरा चौदा बारा सत्तरा सब कराएंगा सब कराएंगा दोसो सत्तरा पेज और अभी हम कहां पे हैं अरे बाई सब ज्यादा नहीं बचा भी मतलब चालीस पेज और बचा है चालीस पेज मतलब मैक्समम डेर्स दो गंटा हम आपको ब्रेक देते हैं मिल्कुल ब्रेक की जौद पड़ती है बैटा ब्रेक अप इनर्ची तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने आप भी पराना शुरू किया है और कसम से कह रहा हूं मतलब यह पचास पचपन देख पचपन पचास एक बात अएम हो गया तो पीम नहीं अधिक कि मैंने पचास पचास एक पचास ठीक है कि जीत के खातिर जून चाहिए और वाल ऐसा खूंच चाहिए कि आसमा भी आएगा जमी पर बस इरादों में जीत की गूंज चाहिए कि आईए मिलते हैं फोरी देश में कि बारा मिनिट का ब्रेक है बस पचास पर मिलेंगे अन्य वाद आपका बहुत ब्रेक मत दी से मारा मन लगाने सोनम आईए तो सोनम के साथ ब्रेक में तो मन लगाए गवे यह भी चिखाना पड़ेगा अभी तुमको बहुत कुछ सिखाना अभी पढ़ा के तुमको कॉलेज बेजू पर कॉलेज में जीवन कैसे जिएगा हो भी सिखांगा चल झाल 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 प्लीज एक वार थम सब कर दीजिए मंजिलों से गुम्रा भी कर देते हैं कई लोग हर किसी से रास्ता पूछना अच्छा नहीं होता बहुत ही बढ़िया गुलसंजी बहुत बहुत धन्यवाद कि हैपी वर्डे कौहन बोल रहा है यार और बोल रहा है पी वर्डे वेर आड़ यू क्या हाल चाल बदाईए क्या हाल चाल उसकी सूरत पर कैसे कोई किताब लिखू उसके सुखी लगवो कैसे कोई किताब लिखू सारे सायर बन रहे हो गलत जगा आगव बेटा हिस 3 बजे गी आज। देंखो भई 3 बजे और 4 बजे कोई इस रंघर्संगर का कोई अल्टरनेट नहीं हैं संगर तो में करना है मैने करना ही पड़ाज में पड़ेगा और यंधियो घ्र आक्राइब रहे हैँ अ्यानोरण dog क्यित हैं चलिए थीज गती स्थ से आगे भी बढ़ रहे हैं सबसे पहले हम समझते हैं कि अंगुलर मोमेंटम क्या होता है अभी तक हमने नहीं करी है क्या होता है साफ अगुलर मोमेंटम तो देखिए quantity of motion contained in a body यह होता है linear momentum quantity of motion contained in a body यह ओता है आपका linear momentum अगर बोलू, quantity of motion contained in a body is linear momentum, then quantity of rotational motion contained in a body quantity of rotational motion contained in a body is called angular momentum देखिया, अपर लिखा है, quantity of rotational motion contained in a body is called is called angular momentum is called angular momentum is called angular momentum एंगुलर मोमेंटम प्योर रोटेशन मोशन के लिए प्योर रोटेशनल मोशन के लिए कहीं प्योर रोटेशनल मोशन हो रहा हो फिक्स एक्सिस ओप रोटेशन के बाउट तो हम लीनियर मोमेंटम के कंसेट से मतलब यहां पे लीनियर मोमेंटम आप जानते हैं ना बेटा mb vector होता है तो यहां से as it is symmetrically हम लिख सकते हैं अगर कोई object pure rotational motion में हो, किस में हो बेटा pure rotational motion में हो, angular momentum i into omega vector होगा omega बेटा axial vector है axial vector है इसलिए angular momentum भी आपका axial vector होगा axis of rotation के about होगा axis of rotation के about होगा लेकिन ये तो बात किसकी हो गई? pure rotational motion की बात हो गई क्या हमेशा rotational motion के लिए ही angular momentum defined होता है क्या translational motion के लिए angular momentum defined नहीं हो सकता translational motion के लिए भी angular momentum defined हो सकता है जैसे मान लो, तुम यहां पे बड़े उदास, तनहा, अकेले जीवन में खरे हो अचानक से, अचानक से, अचानक से, अचानक से, अचानक से, यहां से तुम्हें स्कूटर पे एक बहुत ही सुन्दर लड़की जाते हुई दिखी, स्कूटर पे, है न, सुन्दर लड़की बना देता हूँ बस, अचानक से क्या करोगे, सुन्दर लड़की, ऐसे जाते हुई तो अचानक से स्कुटेज जैसे तुम्हें सुन्दर लग्टी जाते हुँ देखें को लिए ऐसे तुम्हारा नजर उसकी तरफ जाएगा और जैसे तुम्हारा नजर इस पर अटकेगा तो जैसे जैसे आगे बरहेगी तुम्हारे डिस्पेक्ट में इसका पॉजीशन करता हुआ सीधे जा रहा था तो जब तुमने इसको देखा तो तुम्हारा पॉजीशन वेक्टर मतलब इसका पॉजीशन वेक्टर पहले यह था थोड़ी दिर बाद इसी लरकी का पॉजीशन वेक्टर क्या होगा सरी यह होगा मतलब पॉजीशन वेक्टर क्या किसी एंग से घूम गया तो बिटा ये हुआ इंगूलर डिस्प्लेस्मेंट और जहां वान वचने 2007 veal अगर एकुलर कि मोशन है फैं अनगूलर मोशन है तो थो ऑगेड़मों मोमिन्टम होगा अब एक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट अगर पॉजीशन वेक्टर ठीटा एंगल से घूम गया तो इसका एंगलर मोमेंटम डिफाइन हो जाएगा लेकिन उसको देखने वाले तुम अकेले तो नहीं हो कि माल लो कोई यहां बैट के रोड पे ऐसे खड़ा हो के पहले से उसको देख रहा था तो जब यह लरकी यहां कलुआ है तो कलुआ के रिस्पेक्ट में इस लर्की का पॉजीशन वेक्टर की डारेक्शन चेंज हो रहा क्या है कलुआ के रिस्पेक्ट में इस लर्की के पॉजीशन वेक्टर का डारेक्शन चेंज हो रहा क्या हां नहीं हो रहा मतलब पॉजीशन वेक्टर का मैगनिटी उट चेंज़ और लेकिन दट्रेंज निग और तो कलवा के रिस्प्रेक्ट में एग्लार स्ब्सक्राइश जीरो है थ那我們 जाएगा भाव तो प्यक्वनृ जाएक जाएगा लो एट्च्ट सॉनम का है ठीक है सोनम का को थे कि में चॉनम का टीक है बताओ यह उनम का ऐले का लिटाल चे कहाना नहűंड है सोनम का बन मूमिंटम कहले के रिस्प्रेक्ट में क्या जीरो और नॉन्जीरस एंगोर मोमेंटम का सोजses पता है observer भी तो 2-2 है observer भी तो 2-2 है अब क्या आपको ये बात समझ में आया कि एक ही object का angular momentum अगर ये देखे तो 0 है और ये देखे तो not equal to 0 क्या ये feel आया तो sir ये decide कैसे होगा decide कैसे होगा decide कैसे होगा बताता हूँ यहां पी मान लो एक object है M mask और वो V velocity से X axis में जा रहा है तो इसका linear momentum हो जाएगा M V vector हाँ हो जाएगा अब इस velocity मतलब इस object को इस origin के respect में अगर मैं देखूँ तो ये इसका हो गया position vector अब इस velocity का बेटा दो component में ले सकता हूँ एक वो component जो इस position vector के लोग जैसे ये velocity है ना तो ये component V इक परपेंडिकुलर कंपोनेंट V साइंट इटा अब मुझे बस इतना बताओ इस velocity का एक component V साइंट इटा एक component V कॉस इटा कौन सा component इस position vector का magnitude बढ़ा रहा है इस position vector का magnitude बढ़ा रहा है position vector मतलब जहां से आप reference define कर रहे हैं या जहां से आप बाउट आप टॉर्क या जिसके बाउट आप एंगलर मोमेंटम या मोमेंट आफ इनर्सी या जो भी चीज़ आप लिखना चाह रहे हैं यहां पर एंगलर मोमेंटम है तो आपका reference point यह ओरीजिन है कर रहा है इस position vector का मेंट बढ़ा रहा है कि position vector की कि यह जो ही खौ स्थिटा है वो क्या कर रहा है शरी यह जो ही खौस्थिटा है आप पा डिर को डारेक्ट आर का magnitude बढ़ा रहा है कि हिससे बजाए से यह position एप आपका लिनियर मोमेन्टम हो गया तुद्म सकते हैं पॉजि एम भी तो आपका लिणार मोमेन्टम होगे आप लिग सकते यह पी वेक्टर लीनियर मुमिन्टम आपका हो जाएगा M B R into Sin Theta, Sir M B को आप P लिख सकते हैं, हाँ, यह P R Sin Theta, तो जब भी Sin Theta किसी फॉर्मॉले में आता है, तो आप Cross Product में लिख सकते हैं, हाँ Sir Cross Product लिख सकते हैं, तो यहां से Angular Momentum हो जाएगा, R x P R x P, यह Angular Momentum हो जाएगा बेटा, R x P एक मिनट रुकना को जाएगा बेमॉले में अुर में रिख सकता है, फसकते हैं, हैस। नेकीनम द्वनस है, तो चैक्ते हैं 1, 2, 3, 2, 3 1, 2, 1 I am sorry, I am sorry, एक छोटी सी मिस्टेक हो गई है यहां पर, I am sorry, I am literally, literally, I am very, very, very sorry बेटा, यह छोटी सी मिस्टेक हो गई हां पर, आप में से बहुत सारे बच्चों ने भी ध्यान नहीं दिया या बहुत ध्यान दिया होगा, तो मैं नहीं देख पाया, यह फॉर्मूला एक्चुल में गलत है, अच्छा हुआ कि मुझे याद आ गया अचानक से यह फॉर्मूला गलत है, होता है बिटक, जब एक बार पूरा चेप्टर हम पढ़ा रहे हो, तो कोई कंसेप्ट, अचानक से हम कुछ गलत लिख देते हैं, फिर उसी पे हम आगे बढ़ते रहते हैं, अचानक से, यह मैंने लिखा, यह एक्चुल में गलत है, यह फॉर्मूला गलत है, यह फॉर्मूला रॉंग है, टाइम रहते हैं, मैंने इसी वीडियो में सुधार दी आच्छी बात है, अभी मैं इसको बताता हूँ, कि इसको याद कैसे रखना है, यह एक चुल में रौग है, यह एक चुल में रौग है, इसका सही फॉर्मूला क्या होगा, इसका सही फॉर्मूला होता है, 80 बराबर पर करो सार अब इसको याद रखने का मैं तरीका भी आपको बता रहे हूं देखो इसमें हम यह बताते हैं कि जो तेरा पॉजीशन वेक्टर है हमेशा हमेशा पिर यह इंसर सही कैसे आया इसमें इंसर तो गलत आना चाहिए यह इंसर सही कैसे आया यह क्या परसान कर रहा है मुझे देखो हमेशा हमेशा पॉजीशन वेक्टर हमेशा इंगुलर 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 वेक्टर के बाद आता है पॉजीशन वेक्टर हमेशा तो जो पॉजीशन वेक्टर हमेशा और यह तुम्हारा इंगुलर वेक्टर है ये गलत है, अंगुलर मेंटम होता है R cross P, तो क्या यहाँ पे ये अंगुलर वेक्टर है, इसके बाद पॉजीशन वेक्टर आया है, इसके बाद पॉजीशन वेक्टर आया है, हाँ सर इसके बाद पॉजीशन वेक्टर आया है, अब यहाँ पे देखोगे तो relation कुछ ऐसा बन और यह आपका क्या है पॉजीशन वेक्टर है यह आपको इस बात का फीला है मैं आपको कह रहा हूं चाहे फॉर्मूला कोई सा भी हो जो पॉजीशन वेक्टर है वो एंगुलर वेक्टर के बाद आता है जो पॉजीशन वेक्टर है वो एंगुलर वेक्टर के बाद आता है ठ कि यह समझ में आरा आपको बात कि आपको यह बात समझ में आ रहा है कि आपको यह बात समझ में आ रहा है अब जहां तक इस सवाल की बात है इस सवाल की बात है तो मैं इसको सॉल्व करता हूं रुकू इसको मैं सॉल्व कर देता हूं कोई खास बात नहीं है इसको मैं सॉल्व कर देता हूं कोले में इसको मिटाग है मैं Fitzee Solve कर देता हूं a which is possible कि मार एंसर है गोटोनो प्लस बाद वाला माइनेस अना चाहिए है है दोनों प्लस वाद वाने से और खैंसर अथाट एंसर तु है इसह है J ये क्या है हमारा दो नो और पॉजिट हो जाएगा ना डायक्षन हमने फॉर्मूला गर उल्टा लिखा तो इंसर पॉजिट हो जाएगा तो यह दोनों प्लस और यह माइनस हो जाएगा तो तुम्हारा सभी एंसर जो आएगा एक्च्वल में थार्ड आएगा फॉर्स्ट नहीं आएगा सभी तो है प बहुत दिनों बाद रोटेशन पढ़ा रहे थे पूरा चेप्टर एक साथ यह मुझे ब्लेंडर नहीं करना चाहिए था लेकिन ब्लेंडर अगर हुआ और मुझे अचानक से इंगलर मोंटम बढ़ाते समय याद आया तो चलो मैं इसको ठीक करा दिया और दूसरी बात इसक पर माइनस कर दीजिए तो यह प्लस यह प्लस और यह माइनस हो जाएगा तो देखिए यह प्लस यह प्लस यह माइनस हो जाएगा यह आपका एंसर हो जाएगा कि वाज में आया अजी आ यार मतलब यह मैं अपने एंप से नहीं कर हमव依नमबर पहे हैं पिज नंबर पेस्थ नंबर प् необход नहीं को अब आप आपको को ये जो मैंने गल्टी किया मेरे गल्टी से भी थोड़ा सीखने कोसिस करिए मैंने जो गल्टी किया धी क्या उससे आपको फायदा हुआ की नहीं हुआ या यह फायदा हुआ भूल सकते यह आपका position vector है, हमेशा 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 हमेश is equal to is equal to r vector cross f vector ये लेते है sorry r vector cross p vector angular momentum is equal to r vector cross p vector angular momentum ये लेते है, r vector cross p vector ठिक है? अच्छा, ये भी palशा है या जैसे आप लिखते होना v vector बडावर और omega तो ये होगा omega cross r omega cross r क्या होगा ओमेगा क्रोस आर और यह जो हम वेलासिटी लेते हैं that must be perpendicular यह आर वेक्टर जैसे कभी-कभी ऐसा सवाल आता है कि मालो एक रॉड है मालो एक रॉड है रॉड की वेलासिटी इधर है V1 ऐसे दे दी कुछ भी वेलासिटी इधर दे दी V1 ठीटा 1 एंगल पर और इस से पूछा कि रॉड की इंग्लर वेलासिटी बताःए फाइंड एंग्लर वेलासिटी आ फ्रॉड को ऑन ए नोड हें अ अग्यवां विलासिटी अगुअ ने ये थोड़ा अच्छ सवाल है पाउंड इंगलर विलासितल राट सबसे पहले तो यह बताऊ क्या तुम्हें यह फॉर्मुला समझ में आया कि आपको ये फॉर्मुला समझ में आया कि आपको ये फॉर्मुला समझ में आया कि एंगुलर वेक्टर ये है और एंगुलर वेक्टर के बाद ही आपका पॉजिशन वेक्टर आता है अब यहां से मैं अगर तुम्हें पूछू तो अगर यह R है, अगर यह R है, तो sir, angular velocity आप पूछ रहे हो, तो या तो इस point के about पूछोगे नहीं, तो इस point के about पूछोगे, कोई तो एक point पे बैठके निकालोगे, या center बैठके निकालोगे, तो यह जो velocity का यह component होगा, यह इस velocity का यह component होगा, यह आपके काम का नहीं होगा क्योंकि R के पैडलल आ गया यह तो कौन सी विलासिटी काम क्योंकि V1 का एक कंपोनेंट आएगा इधर V1 साइन ठीटा 1 और इसका कंपोनेंट आएगा एक इधर V2 साइन ठीटा 2 अगर तुम इसके रिस्पेक्ट में A के रिस्पेक्ट में अगुलर विलासिटी पूछते हो इस रॉड का तो तुम A के रिस्पेक्ट में यहाँ पे बैट जाओगे इसको रेस्ट में मान लोगे इसको रेस्ट में मान लोगे तो इस पॉइंट की विलासिटी इसको पॉजिट करके इधर दोगे है ना इसके respect में A पर लिखते हो omega with respect to A omega with respect to A अगर तुम निकालते हो omega निकालते हो, तो तुम लिखोगे velocity relative perpendicular to relative perpendicular velocity होगा V1 sin theta 2 plus sorry V2 sin theta 2 V2 sin theta 2 plus V1 sin theta 1 but R, यह answer हैगा अगर इसके respect में निकाले तो कोई बात नहीं बेटा, ऐसे देखो यह इधर जा रहा है, इधर V2, ऐसे जा रहा है यह V1 sin theta 1, यह V2 sin theta, यह velocity दिया होगा है तो मुझे बस इतना बताओ, यह velocity का जो यह component होगा क्या R के parallel होगा क्या हाँ लेकिन यह जो velocity यहाँ पर tangential आप लिखते हैं, वो इस R के और omega के दोनों के perpendicular आना चाहिए, यह तो cross product का concept है हाँ, तो जब omega define करोगे ना तो इस omega में यह velocity और यह R perpendicular होने चाहिए, तो इस velocity का यह component omega के लिए नहीं आएगा इसके respect में लिखोगे, तो इसकी velocity उल्टा करके इसमें जूर दो तो यह तुम्हारा हो जाएगा angular velocity इस rod का तुम्हें बस यह सीखना है कि cross product हम जब लेते हैं, क्या लेते हैं, तो सबसे पहले velocity is equal to r cross omega होगा कि omega cross आएगा, कई बार यही पूछ लेते हैं पूछ रहा है, तो क्या करोगे angular velocity पूछ रहा तो इस velocity का यह component हमारे काम का नहीं, इस velocity का यह component जो r के लोंग है हमारे काम का नहीं हम perpendicular component इसका उठाएंगे तो perpendicular component हो जाएगा v1 sin theta 1 plus v2 sin theta 2 अचा ऐसा होता तू अचा ऐसा होता तू, यह होता यह v1 और इधर होता v2 यह होता theta 1 और यह होता theta 2 और यहाँ पर length होता हर, इसमें omega क्या बोलते एक respect में, इस rod का omega एक respect में क्या बोलते बताओ इस rod का omega एक respect में क्या बोलते बताओ इस rod का omega एक respect में क्या होगा बताओ सबसे पहली बात इस line के long, rod के length के long जो velocity होता है न, वो हमारे काम का नहीं है V1 cos theta 1, V2 cos theta 2 नहीं है इधर velocity हो गया V1 sin theta 1 इधर velocity हो जाएगा V2 sin theta 2 इसके respect में देखोगे तो यह उपर जा रहा यह भी उपर जा रहा तो इसके respect में देखोगे तो इसकी velocity को यह पर माइनस करोगे ओमेगा with respect to A होगा V2 sin theta 2 माइनस V1 sin theta 1 बटा आर क्या यह clear है यह बात यह बात clear है अरे भाई यह बताना है आर अच्छे से समझ क्या यह formula clear है बस यह formula important है उसके बाद क्या यह बात clear है समझ गए समझ गए पर्पेंडिकुलर का concept समझ में आया चलो ठीक है यह समझ आना चीए अब यहाँ प्याओ अब बताओ मुझे क्या यह cross product में first vector है हा सर फरस्ट vector है क्या यह second vector है यह सर यह second vector है क्या यह angular momentum तुमारा result है तो जब भी तुम डारेक्ट अगर angular momentum निकाल रहो तो right hand thumb rule कैसे लगाओगे right hand thumb rule कैसे लगाओगे minus इसलिए हुआ बेटा minus इसलिए हुआ कि माल लो कि यह rest में होता और यह v से जा रहा होता तो r distance में v बढ़ाओ और r omega direct define करते अब यह भी उपर जा रहा तो इसके respect में यह कमी उपर जाएगा तो relative velocity यहाँ पे बैठ की देखोगे तो इस velocity को घटाओगे इस से इसलिए बेटा यहाँ पे घटाया है इसलिए यहाँ पे घटाया है इसमें जोड़ा क्यू है? एचा एक बात बताओ तुम ऐसे सोचो ऐसे सोचो सर इसका velocity अगर V हमें दिया हुआ है हम इसके velocity को अगर यह omega से घूम रहा होता तो हम इसके velocity को लिखते आर omega यह velocity आर परपेंडिकुल है तो हम लिख लेते V is equal to V बटा omega is equal to V बटा लिखते की नहीं लिखते बोलो हासर easy है अब मान लो अगर यह rod यह जारा V से और यह भी जारा V से अब इसका angular velocity बोलो तो बोलो इसका angular velocity बोलो तो सर यह end जारा V से और यह भी end जारा V से अब इस rod का angular velocity बोलो सर यह V से उपर और यह भी V से उपर तो इसका angular velocity तो 0 आएगा सोच के बता सर अगर यह V से उपर जा रहा, यह V से उपर जा रहा, तो यह सीधा ही निकल जाएगा, यह घूमेगा कहा, कैसे आया, तो सर ऐसे देखते हैं, उमेगा बराबर, V perpendicular, बटा R perpendicular, तो R यह तुम्हारा distance हो गया, radius, अब बताओ, इस point के respect में इसकी velocity देखोगे, तो सोचो, इसकी velocity म सही है, माइनस करोगे, तो 0 ही velocity आ गया है, अब बताओ, सोचके, सब सही है, अब थोड़ा चमका, अब मान लो कि यह रोड है, यह जा रहा, V से इधर, R distance अपर, यह point जा रहा, V से नीचे, अब इसके respect में अंगलर velocity बोलो, तुम्हें ऐसा नहीं लगता, यह बुगनी गती स घूमता हो नजर आएगा, हाँ, ओमेगा, वित रिस्पेक्ट तो A हो जाएगा, तू भी व्योटार, कैसे, इसके respect में निकालोगे, तो जिसके respect में तुम निकालोगो, उसकी velocity उल्टा करके इसमें जोड़ दो, यह 2B हो गया, समझ में आया, क्या यह तीनों केस समझ में आया, क्या यह तीनों केस आपको समझ में आया, क्या आपको यह तीनों केस समझ में आया, एक केस आपका यह है, यह केस यह है, और एक केस यह है, समझ आया, अब तुम्हारा जब यह तीनों केस easy वाले समझ आ गए होंगे, तो यह मुष्किल वाले समझ आ जाएंगे इसी वाले अगर समझ आ गए तो मुष्किल वाले समझ आ जाएंगे Clear है किया ये बात Clear है किया ये बात हाँ अब देखो अब देखो प्यादर होगे तो किसी के reference points से या किसी origin से तुम्हे angular momentum पूछे तो सबसे पहले आप, R first Vector की तरफ अपना 4 finger रखेंगे, और second Vector की तरफ घुमाएंगे, second Vector की तरफ घुमाएंगे, क्या करेंगे ? second Vector की तरफ घुमाएंगे, तो जिदर second Vector घुमके जाएगा, thumb आपका angular momentum का direction रिपरजेंट करेंगा, thumb क्या करेंगा ? एंगुलर मोमेंटम का डिरेक्षय रिपर्जेंट करेगा चलिए सवाल देखे फाइंड एंड एंगुलर मोमेंटम अबउट ओर इंग कांज सक्व हाँ को उब्जेक्ट में आप इंगुलर मोमेंटम पूछा थे problें रिस्पेक्ट में आपसे एंगुलर मोमेंटम पूछा है पताए क्या होगो और इसन के रिस्पेक्ट में इसका एंगुलर मोमेंटम हो जाएगा जीरो आप इसको दो तरीके से एक्स्पेट कर सकते हैं पहला तरीका यहां पैठ गाए जब पार्टिकल यहां था तो पॉजीशन वेक्टर का लेंथ लगातार बर्रा डारेक्शन और पॉजीशन वेक्टर चेंजी नहीं हो रहा पहला तरीका तो theoretical explain करने का है, दूसरा तरीका explain करने का यह हो सकता है, कि सर आप ध्यान से यहाँ पे देखे, तो इसकी velocity इधार है और position vector यह है, तो जब हम लिखेंगे, R, P, R sine theta, जहाँ पे theta क्या है, theta is nothing but angle between R and P, अब यहाँ पे R and P में angle क्या है, तो इसका momentum इसकी velocity के तरफ, और R इधर, X2C degree, और sin X2C की value क्या होती है, 0, तो R, P, sin X2C, sin X2C की value क्या होगी, 0, तो angular momentum होगा, 0, सर अगर particle यहाँ पे पहुच गया तो, तो particle की velocity इधर, तो momentum इधर, और position vector इधर, तो यहाँ पे angle होगा theta, मतलब जीरो, और sin 0 की value क्या होती है, 0, क्या आपको सवाथ का पूरा feel आया, अब 1991 में एक जोरदार सवाल पूचा था, उससे पहले मैं चाहता हूँ कि यह सवाल आप पहले कर ले, कौन सा सवाल, यह सवाल पहले कर ले, यह सवाल आप पहले कर ले, यह सवाल, उससे भी पहले मैं चाहता हूँ कि आप यह सवाल कर यह सवाल कर ले चलिए, यह सवाल कर ले, यह सवाल कर ले, अब इस सवाल को धंसे देखिएगा, अब पार्टिकल ओफ मास M, मुविंग इन दा एक्स वाई प्लेल इलाउंग दे स्टेट लाइन वाई इकुल तो थी, यहां से य का लेंथ है बेटा थी, और एक पार्टिकल ज इसका मास M है, constant velocity V से, इसे स्ट्रेट लाइन पर चल रहा है, constant velocity V से, इसे स्ट्रेट लाइन पर चल रहा है, with constant velocity V, it's angular momentum about the origin O is, तो इस O के about, इसका angular momentum क्या होगा, first decreases then increases, first increases then decreases, remains constant in magnitude but changes in direction, remains constant both in magnitude and direction, बताइये, बताई क्या होगा बताई क्या होगा तो इसका सही जवाब होगा फूर्थ रिमेंस कॉंस्टेंट बोथ इन मैंगनिट्यूड डिरेक्शन कैसे मैं बताता हूं देखो, जब particle यहां है, तो तुम्हें angular momentum का जो formula लिखना होता है, वो ये लिखना होता है, r perpendicular to p, या p perpendicular and r, ये लिखना होता है, यही तो cross product में मैंने सिखा है, तो sir, r perpendicular किस से, momentum से नहीं, यहां भी एक जूरदार concept torque जैसा मैं बताता हूं, सुनो द्यान से अब आर पर पिंट पर्पेंडिकुलर लोग एलोंग दा लाइन ऑफ मुमेंटम है टूदा लॉलाइन आफ मोमेंटुम्टम्टम्ट? यह प्रपेंडिकुलर Precis'd को दा लाइन आफ मोमेंटूंट मोमेंटम की डारेक्शन से तो इसा नहीं कि पार्टी र सिर्फ आम पर्रेंटिक्टर बनाओ फिर उसका प्रपेंडिकुलर और अल कैसा नहिंग यह वेलोसिटी इस तरफ है, तो मुमेंटम इस तरफ होगा, इस मुमेंटम के लाइन से पर्पेंडिकुलर कंपोनेंट, तो इस मुमेंटम के लाइन से पर्पेंडिकुलर कंपोनेंट तो इसका यह होगा, और पार्टिकल है तो भी पर्पेंडिकुलर कंपोनेंट होगा, पा समझ में आ रहा, समझ में आ रहा, यह बात समझ नहीं कोसिस करो, तुम देखोगे ना, confused रहोगे ऐसे, कि यह origin है, हम क्या कर रहे हैं, पार्टिकल है तो यहाँ पर पोजिशन वेक्टर ले ले लेते हैं, तो इस पोजिशन वेक्टर का वो परपेंडिकुलर कंपोनेंट लेते के परपेंडिकुलर होगा, वो लिखना समझना ठीक होगा, कि मैं कहूँ कि मुमेंटम एक वेक्टर है, तो मुमेंटम के डारेक्शन में एक लाइन ओफ मोशन मनेगा, तो यहाँ पर मुमेंटम का लाइन ओफ मोशन क्या है, यह मुमेंटम है, अब इस लाइन से मुझे पर perpendicular distance किदर होगा बताई मतलब देखो ने यहाँ पे velocity vector जीदा रहे उधर ही होगा तुम्हारा momentum vector तो momentum vector यहाँ पे किदा रहे सर x axis में तो तुम्हें यह position vector लेना है कि वो position vector लेना है जो momentum के perpendicular हो अगर momentum x में है तो r का तुम y-th component लोगे और r का y-th component मानलो यह triangle बनाते हो तुम यहाँ से theta angle है तो इस r का 2 component होगा एक यह होगा और एक यह होगा यह r का देखो यह position vector का x component होगे यह y component होगे ज़िए तुम यह लोगे क्योंकि अगर momentum x में तो position vector y वाला लोगे और position vector y वाला तो यही component आएगा ना जो यह y is equal to 3 के बरावर है यह y is equal to 3 के बरावर है अब जब particle यहाँ पहुचेगा, इधर इसका momentum है, तो यही perpendicular distance होगा, particle जब यहाँ पहुचेगा, तो इधर momentum है, यह position vector है, अब इस position vector का दो component, इस position vector का दो component, एक x वाला और एक दूसरा y वाला, तुम y वाला यह लोगे, हमेशा object x-axis में चल रहा है, तो angular momentum इसका remains constant both in magnitude and direction, angular momentum remains constant both in magnitude and direction, मैं बढ़ा diagram बनाके बता देता हूँ, मैं क्या समझाना चाहरहा हूँ, बढ़ा diagram बनाके बता देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, बढ़ा diagram बनाके बताता, तो देख, ऐसे object चल रहा, चिंता मत कर, चिंता मत कर, ऐसे object चल आख, अभी मान ले object का מס m है, और इसकी velocity कुछ V इधर है, ठीक, object का mass M है, इसकी velocity कुछ V इधर है, ठीक, हमें इसके about angular momentum लिखना है, तो बेटा क्या करोगे, सर ये point यह है, हमें इसके about लिखना है, तो ये हो गया इसका position vector, सर ये position vector होगे, क्या ये जो position vector है, वो velocity या momentum से perpendicular है, नहीं, momentum पूरा का पूरा हमारा x-axis में है, तो हम क्या करेंगे, कि मान लो कुछ ठीटा angle assume करते हैं, इस R का एक component ये होगा क्या, ये होगा R का x component, और ये होगा R का y component, ये ही तो हम component लेते हैं ना भाई साब, अरे ये R का ये vertical component, यहां से यहां तक R का y component होगा, अब अगर momentum x वाला है, तो हम ये R ले के angular momentum define करें, ये R ले के angular momentum define करें, कि ये R ले के angular momentum define करें, ये R लेंगे, और ये R exactly यहां से यहां का ही तो लिंथ होगा, अब मान लो, अब मान लो कि object यही पे हैं कहीं, यहां पे, यही पे object है, सर इसका momentum आगे होगा क्या हाँ इसका momentum आगे होगा इस line को मिलाओगे बेटा ये position vector हो गया अब इस position vector का कौन सा component चाहिए तुमें इस position vector का component लेते हैं triangle थी वर हमसे देखो सर इस आर का ये x component ये y component तो इसका perpendicular distance जो momentum से वो तो यही बनेगा तो हम क्या करते है origin से वो distance लेते हैं जो line of momentum से perpendicular हो line of momentum से ये perpendicular होगा अब बता अब चाहे object अगर constant velocity से चल रहा वी से चल रहा object यहाँ हो यहाँ हो यहाँ हो यहाँ हो कैसे यह r और velocity momentum इदर तो एंगलर momentum किदर होगा अंदर की तरफ कि समझ आया कि समझ आया कि समझ आया मैं क्या समझाना चाह रहा हूं चलो अब यह सवाल स्वाल करूं अ पार्टिकल ओप मासे मूफ सिन आ एक्सवाई प्ली इतर वलास्टी वी रोंग दर स्टेट लाइन अबी इव था एंगलर मोमेंटम अप्टिकल बित रिस्पेक्ट तू ओर इजिन घट्री फी separate पर है तो उसका अंगलर मोमेंटम है यहां से अब हुआ अब ढ़ खन से देखना अ पर आंगलर मोमेंटम जादा होगा की बी पर बतरह यहिंसर क्या होगा ए पर ज्यादा होगा एंगुलर मोंटम की B पर A पर ज्यादा होगा एंगुलर मोंटम की B पर बताईए A पर जब पार्टिकल यहाँ पर A पर है तो एंगुलर मोंटम ज्यादा होगा कि B पर है तो एंगुलर मोंटम ज्यादा होगा कुछ बच्चे जवाब दे रहे A बाकि 99% जवाब दे रहे बच्चे C, जो की सही है, मैं individual photo बना के तुम्हें दिखाता हूँ, देख वई, ऐसा है, कि जब particle app है, तो इसका momentum का line ये है, हमें क्या करना है, कि इस line of momentum से perpendicular distance लेना है, हम कोई सा distance ये तो नहीं ले लेंगे, हम कहेंगे इस से perpendicular distance हमें ये चाहिए, इस अब्जेक्ट जा रहा, इस line of momentum ये होगा, तो हम ये distance ले लें कि ये perpendicular distance लेंगे, अब मालो कि object यहाँ है, तो ये इसका position vector होगा, अभी इसका line of motion ये है, line of momentum ये है, तो हम ये R लें कि हम इस R का perpendicular component लेंगे, इस R का perpendicular component लेंगे, देखो, body जब straight line पे चल रहा होता है, तो किसी fixed point से उसका angular momentum constant ही रहता है, ये आएगा, अगर कोई body straight line पे चल रहा है, तो किसी fixed point से उसका angular momentum same ही रहता है, same ही रहता है, मिसा क्या रहता है, same ही रहता है, अब देखो, यहाँ से हम calculate करते है, particle of mass M5 is moving with a uniform speed, V is equal to 3 root 2, in the X, O, Y plane, along the line Y बरावर X plus 4, अब ध्यान से देखना, ये X axis है, ये Y axis है, Y is equal to X plus 4 का line कैसे बनेगा, तो इसको Mx plus C से गर हम compare करे, तो आपका slope होगा plus 1 और intercept होगा 4, मतलब ये line बनेगा देख, ये cut कहा करेगा, 4 पे और ये angle बनेगा 45, मानता है, हाँ सर, magnitude of angular momentum of the particle about the origin, इस origin के about angular momentum सुनना, पार्टिकल कहां पर होगा तो angular momentum पूछाय ये बताया क्या कही, अब पार्टिकल of mass 5, केजी में दिया होगा, moving with uniform speed इतना, इस constant speed से पार्टिकल चल रहा है जिसका मास इतना है, along the plane, in the plane X, Y and O, on the line Y, इस line पर चल रहा है, the magnitude of angular momentum of the particle about the origin, तुम से angular momentum पूछा, पार्टिकल कहां पर था तो angular momentum पूछा, क्या ये बताया, नहीं, क्यों नहीं बताया, बता, तुमें सवाल में ये बताया क्या, कि किस point पर particle है, उसी point पर angular momentum बता, क्या particle यहां था, तो पूछा, क्या particle यहां था, तो पूछा, क्या particle यहां था, तो पूछा, क्या particle यहां था, तु बता वोέ के रहा है कि इसलाइन के चल रहा है है अगललो मेंटम बताओ भी ऐय में जो कह रहा हूं उसको सुण के समझ के बोलो उसली तो नहीं कह रहा है अब चलो theatre हम क्या करते हैं झिमालो पार्टिकल कहीं यहां इसकी विलास्टी ये दी हुई है, यहां से इंगल 45 दिया हुआ है, ठीके सर, एंगुलर मोंटम कैसे निकालता है, एंगुलर मोंटम का तरीका होता है, या तो R पर्पेंडिकुलर इंटू P लिख लो, या P पर्पेंडिकुलर इंटू R लिख लो, अब मुझे बताओ, ती य स्पेक्ट में यहां पर अंगुलर मोंटम यह R हो गया, और इधर जो मोंटम था, उस मोंटम का पर्पेंडिकुलर कंपोनेंट यह ले लेते हैं, सरी विलास्टी है, तो Mb कॉस्टी फाइब हो गया, तो अंगुलर मोंटम मैं लिख सकता हूं, Mb कॉस्टी फाइब वो कटेगा, पास दिए 15 चुका 60, 60 एंसर आरा, 60 एंसर आरा, अभी नहीं, अभी और सुनी, अब मैं इसको दूसरे तरीके से करके दिखाता हूं, क्या, मैं क्या करता हूं, कि मुझे यहां पर ना विलास्टी पता है, अब इस लाइन ओफ मुमेंटम, यह स्टेट लाइन चल रहा तो यह मुमेंटम का लाइन है, मैं यह पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस निकाल लेता हूं, क्या यह पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस और यह पूरा का पूरा मुमेंटम, Mb से मल्टिप्लाई करूं, तो क्या यही इंसर आना चीज जो यहाँ है हाँ मैं में इसलिए कर रहा हूं कि तुमको मैंतिमेटिकली यह चीज विजुलाइज हो सार यह डिस्टंस कैसे निकाल लोगें असानी से सुन बताता हूं कैया यह हमें चार पता है हाँ यह 45 यह सय हाँ क्या कैसे निकालोगे एक बात बताओ यह एंगल जो बन रहा है वो बेस और हाइपोटनियूस के बीच बनेगा हां तो मैं कह सकता हूं कि कॉस्ट फोर्टी फाइफ डिग्री यहां पर कॉस्ट फोर्टी फाइफ इस इक्वल टू यह बेस और परपेंडिकुलर बटा हाइपो कॉस्ट फोर्टी फाइफ मतलब वन बाई रूट टू एंगुलर मोमेंटम होता है पी इंटू आर परपेंडिकुलर पी की वेल्यू बोल सर मास है आपका फाइब और वेलोसिटी आपका हो जाएगा वोरा थिरी रूट टू रूट टू आर परपेंडिकुलर चार बटा व मैंने यहां पेंडिकुलर मोमेंटम एक बाद कि दिका बाह कोन सा हसान था सर यह दिकना division से यह आर ले लिए और इस मोमेंटम का वह component लिए जो आर के to the रहना चाह रहा था यह देखिए a particle of mass m moving in a xy plane with constant velocity v along the straight line pq along the straight line pq along the straight line pq in a figure its angular momentum with respect to origin o is where theta is the angle between v and x axis तो देखो यह velocity है और यह x axis है इसके बीच का angle v है तो बिले एक बात बता ओ क्या मैं directly angular momentum लिख सकता हूँ कि ये तुम्हारा momentum हो गया mb क्योंकि देखो velocity इधर और object आ मास m है तो momentum इधर हो गया mb जिदर object चलता है उधर momentum होता है इस momentum का ये component होगा mb cos theta तो मैं कह सकता हूँ कि sir angular momentum simple हो जाएगा ये तुम्हारा r perpendicular ये ले लिया r और ये velocity ये दोनों perpendicular है तो हम ले लेंगे mb cos theta into r perpendicular r perpendicular b है तो mbb cos theta mbb cos theta ये आएगा तो जब भी कोई object straight line पे चल रहा है तो किसी fix point के बाट उसका angular momentum constant रहता है clear है ये बात ये आफ होम वर्क कर लिजेगा वैसा ही सवाल है कुछ खास नहीं है mass 300 gram speed इतना और इस line पे चल रहा है ऐसे सवाल तो मैंने करा ही दिये तीन चर when mass is rotating in a plane about the fixed point its angular momentum is directed along अब सुनो rotating in a plane about a fixed point when mass is rotating in a plane about fixed point its angular momentum is directed along दो चीजे है angular momentum r cross p के direction में होगा मतलब r और p के perpendicular होगा या angular momentum pure rotation में मैंने बताया था तो मैं आई ओमेगा अब देखते है angular momentum किदर होगा directed along the radius नहीं तेंजेंट अब द और और बीट नहीं तेंजेंट अब द और और बीट के लोग तो velocity होता है ये गलत a line perpendicular to the plane of rotation line perpendicular to the plane of rotation ये लग रहे है line making angle theta नहीं ये गलत है c कैसे c अब मालो ये v velocity चल रहा है और इसके अबाउट हमें angular momentum देखना है तो मैं ऐसे भी तो देख सकता हूँ ये r position vector ये velocity तो rv का जो cross product आएगा उस plane के perpendicular ही तो बाहर जाएगा ये r है ये v है तो plane के perpendicular बाहर c answer आए क्या answer आएगा c answer आएगा clear है ये बात clear है ये बात ठीक है a position of the particle is given by this and momentum is this that angular momentum is perpendicular to अच्छा ये क्या सवाल है भाई angular momentum is perpendicular to ये काम करते है हम angular momentum निकालते है angular momentum सिंपल है r cross p ठीक है तो हम निकाल लेते हैं आई j k i j k r का value बोलो 1,2, minus 1 और ये बोलो क्या है 3,4, minus 2 फटा-फट i निकाले अगर मैं तो ये क्या हो जाएगा i निकालेंगे तो i निकालेंगे तो minus 4 और minus of minus 4 तो ये cancel हो जाएगा i तो घया minus j करेंगे minus j करेंगे तो ये आएगा तुमारा minus 2 और ये होगा minus 2 तो j में तो बचेगा k अगर निकाले plus k निकाले k अगर निकालेंगे तो ये हो जाएगा तुमारा 4 इन दूना 6 इमें तो बच रहे अच्छा तो i 0 हो गया तुम्हारा j और k बचरा है तो j और k बचरा तो j k plane में होगा और यह पुछा है angular momentum is perpendicular to तो x में angular momentum 0 आ रहा जे और k में तो x के perpendicular ही तो y और z axis होगा तो a answer आएगा बाई साब कितना logical सवाल है कितना लॉजिकल सवाल है बाई सब तुम यहां पे अंगिलर मोनिटम निकालों किया आई वाला कंपोड़ेंट 0 हो गया जे और के 0 नहीं हो रहा है उम निकाल देते आपको निकाल देते यह आपका माइनस जे करेंगे यह हो जाएगा आपका माइनस दो और यह हो गया आपका पलस 3, यह आएगा, फिर k कैप लेंगे, k कैप लेंगे तो यह हो जाएगा आपका, 4, k कैप लेंगे तो 4, 3 दुना 6, माइनस 6, यह आएगा, मतलब J और K में आ रहा, तो J और K प्लेन जो होगा, वो पर्पेंडिकुलर टु एक सेक्सिसी तो होगा, अब हम एंगुलर मोमेंटम लिखते हैं, इन रोलिंग मोशन, एंगुलर मोमेंटम, मोमेंटम इन रोलिंग मोशन, इन रोलिंग मोशन का क्या मतलब है, इन रोलिंग मोशन का मतलब है, ट्रांसलेशन प्लस रोटेशन का सम, रोलिंग मोशन का मतलब है, ट्रांसलेशन प्लस रोटेशन का सम, बेटा ये देखिए ये origin है 0,0 clear अब एक object घूम भी रहा है और चल भी रहा है जब भी कोई object घूम रहा होता और चल रहा होता है तो उसमें दो term आएंगे एक angular momentum आएगा बेटा translation वाला और एक angular momentum आएगा rotation वाला translation वाला origin पर depend करता है reference जहां से आप देख रहे हैं आप अगर origin से ले रहे हैं 0,0 से कहां से ले रहे हैं आप angular momentum ले रहे हैं 0,0 से यहां से तो ये position vector आएगा अब तुम्हें इस position vector का कौन सा component लेना है line of velocity या momentum ये along वाला की perpendicular वाला बोलो अगर ये length तुमारा ये A है और ये B है तो तुम R लोगे origin के respect में लिख रहे हैं तो तुम R लोगे, A लोगे की B लोगे ये बताओ R लोगे, A लोगे या B लोगे ये translational motion V से हो रहा है अब तुमने origin के respect में लिखना है तो origin के respect में ये हो गया position vector तो तुम R लोगे, A लोगे की B लोगे ये बताओ origin से हम वो distance लेते हैं जो line of momentum और line of velocity के perpendicular होता है velocity x-axis में है तो हम perpendicular distance ये वाला लेंगे perpendicular distance ये वाला लेंगे तो हम लिखेंगे M, V, A direction, सर्फ position vector की तरफ आथ रखेंगे velocity की तरफ घुमा देंगे, अंदर की तरफ cross लगाते हैं plus rotation वाला हमेशा चाहे तुम यहाँ बैठके देखो, यहाँ बैठके देखो, यहाँ बैठके देखो यह तुम्हें ऐसे center of mass के बाउट घुमता हो दिखाई दे रहा है तो rotation वाला हमेशा लिखते हैं, ICM into omega vector अगर मैं a पर बैठके देखो angular momentum, अगर बैठके देखू अब इस position vector के respect में, इस position vector के respect में, यह momentum के direction में आ गया मतलब पॉजिशन वेक्तर का विलास्टी से परपेंडिकुलर कंपोनेंट जाई नहीं रहा, तो इसके रिस्पेक्ट में लीनियर मोशन की वैसे अंगुलर मोइंटम होगा जीरो, और रोटेशन की वैसे होगा सिंपल आई सीम्पल इन्टो मेगा, क्योंकि अबजेट घूम त वह दिखाई देगा, समझारा बात, समझारा बात, समझारा बात, समझारा बात, अब जल, अगर मैं इस बी पॉइंट्स लेकू, तो सर्फ बी पॉइंट्स देखोगे, तो अगर वह अबजेक्ट है हाँ पे, तो यह दिस्टेंस लोगे, और यह दिस्टेंस ए के बढ़ाबर है, तो यह होगा, M, B, A, क्रोस, प्लस, I, C, M, इन्टू, ओमेगा, अब यहाँ पे, I, C, M, ओमेगा, कौन सा लोगे, कौन सा, I, C, M, ओमेगा, लोगे, यह बतो, कौन सा, I, C, M, ओमेगा, तो सर्फ यह I, C, M, ओमेगा, कैसे खूम रहा है, क्लोकवाइज, क्लोकवाइज की बैसे अंदर होगा, देको न, अपन उमेगा की तरफ हाथ रखेंगे, ऐसे करलिंग फिंगर रखेंगे, थम जिदर जाएगा, उधर एंगलर मोमेंटम होगा, यह भी क्रोस, और यह भी क्रोस, तो सर, B के बाउट एंगलर मोमेंटम, और से समझा रहा, क्या समझा रहा, अब यह सवाल करके दिखाओ, चलो, सवाल करके दिखाओ, अच्छे से, a solid sphere of mass m and radius r in pure rolling as shown in figure, the angular momentum of the sphere about the origin is, angular momentum of the sphere about the origin, यहां से लिखना है, इस sphere का angular momentum, इस लिखना है, क्या है, solid sphere, solid sphere है, अच्छे से लिखो, अच्छे से लिखो, अच्छे से लिखो, B वाला repeat, ओके, I will repeat, no issue at all, तो घबरा रहा है, फाल तू में, देख B, B point है आए न, हाँ, इसके respect में लिखना है, तो अभी मैं यह position vector बनाऊंगा, object का, बता यह position vector, velocity से perpendicular है, हाँ है, तो बता यह distance क्या है, उतना ही तो यह है, इसी line पे तो चल रहा है, तो यह A ही तो है, तो MBA, और ICM into omega तो कहीं से भी देखेंगे तो लेंगे, अब मुझे बताओ, अच्छे से सोच के, यह वाला जो है, ओंजा वाला, यह वाला, इसका angular momentum क्या लिखो, सुन, यह center of mass, V naught velocity से ऐसे जा रहा है, तो यहां से, इस center of mass का line of momentum यह हो गया, तो यह perpendicular distance R है क्या, हाँ, तो origin के respect में एक angular momentum होगा, M, V naught, R, और position vector यह, और direction आगे, यह आएगा, अंदर की तरफ, मानता है, प्लस, ICM into omega, ICM into omega, तो सर, यह हो गया, M, V naught, R, प्लस, ऐसे clockwise गूम रहा है, तो यह भी अंदर की तरफ होगा, solid sphere है, तो 2 by 5, MR square into omega को हम लिख सकते हैं, V by R, सब इसको solve करें, हम यह भी अंदर, यह भी अंदर, यह cross आ जाएगा, cross मतलब minus के, तो यह हो गया, 5, तो 7, 7 वटा 5, 7 वटा 5 आ रहा, 7 वटा 5 कौन से में आ रहा, 7 वटा 5 सारे में आ रहा, हैं, यह क्या किया है, यह तो गलत है, के के डारेक्शन अंदर की तरफ होगा, यह आई है, यह जे है, के अंदर की तरफ है, minus के के अरे यार, आई के अप लिख दे तो इसको चल, 1 and 3 is the correct answer, yes, 1 and 3 is the correct answer, समझ आया, समझ आया, बहुत अच्छे से, angular momentum and kinetic energy बहुत असान है, जैसे kinetic energy होता है, half I omega square, अब बिटा, kinetic energy में, जो कि है, half I omega square, इसमें I से multiply, और I से में divide कर दूँ, तो ध्यान से देखो, I into I क्या हो जाएगा, I square, I square into omega, L बड़ा और I omega ही तो होता है, तो I square omega square हो जाएगा, L square, L square by 2i, यह तो होगा kinetic energy, क्या होगा kinetic energy, L square by 2i, कोई खास बात नहीं, अब यहाँ पे एक सवाल है, जो NEET 2000, फेज 2016 का सवाल है, यह कौन से कैसे टाइब करता है, चलो कोई बात नहीं, सवाल कभी का हो, सवाल सॉल करजी, two rotating body A and B of mass M and 2M, with moment of inertia I A and I B have equal kinetic energy, kinetic energy दोनों का क्या है, सेम है, इफ L A and L V bear the angular momentum respectively देन, तो बेटा, kinetic energy is equal to होता है, L square by 2i, यही तो होता है, kinetic energy is equal to L square by 2i, अब उसने बोला है kinetic energy दोनों का क्या है, सेम है, अगर kinetic energy सेम है, तो angular momentum is directly proportional to moment of inertia, कह सकते हैं, L square, अब जिसका moment of inertia ज्यादा है, उसका angular momentum ज्यादा होगा, जिसका, kinetic energy सेम है, equal kinetic energy, तो K बरावल L square by 2i, कानेटी की दोनों का सेम है, तो L square is proportional to 2i न, तो angular momentum उसका ज्यादा होगा, जिसका moment of inertia ज्यादा है, moment of inertia B का ज्यादा है, तो मेरे हिसाब से angular momentum उसका ज्यादा होना चाहिए, C answer आएगा, exact relation नहीं बताया है, क्या कहते हो तुम, क्या कहते हो, मिलकुल ठीक है, मिलकुल ठीक है, a particle of mass M is rotating in a plane in a circle of radius R, its angular momentum is L, then centripetal force acting on the particle is, ये कहां गोम रहा है, angular momentum के terms में centripetal force पोच रहा है, particle of mass M, particle of mass M, rotating in a plane, in a circular path of radius R, circular path of radius R, angular momentum is L, then centripetal force acting on the particle is, तो centripetal force होता है, M, omega square R, M omega square R, centripetal force होता है, M omega square R, centripetal force ये ही तो होता है, M omega square R, अब अब ये कहे रहा, angular momentum के terms में लिखना है, एक काम करो, M से, ये तो force है, M omega square R, उपर और नीचे कर दो, M से multiply और divide, और एक R से भी नीचे multiply और divide कर दो, M into M हो जाएगा, M square, omega square R, अब नहीं है, बैठ नहीं है, रुक जा, ये हो गया तुम्हारा, M omega square R, ठीक है, और angular momentum होता है, I omega, I कहीं लिखा नहीं, कोई दिक्कत नहीं, I को हम लिख सकते, M r square into omega, बरावर angular momentum, हमें M r और L के terms पर इंसर देना है, M r और L के terms पर इंसर देना, मतलब omega नहीं चाहिए, omega को हम यहां से लिख सकते हैं, L बटा M r square, omega को लिख सकते हैं, L बटा M r square, यहां से omega को रखेंगे हम M r, और omega square को रखेंगे हम, L square बटा, M square R का पावर 4, ठीक है, तो M से M square cancel होगा, तो नीचे बचेगा M, यह radius वहीं आ रही है, नीचे बचेगा M, L square नीचे बचेगा M, और नीचे बचेगा R और R cube, तो यह R और R का पावर 4, मतलब R cube, L square बटा M r cube, D answer आ रहा, dimension से कर लो, हां dimension से कर लो, विल्कुल सही, dimension से कर लो, dimension से कर लो, कोई दिक्कत नीचे, सब में L की value, put करके निकाल लो, जो भी कर सकते हो, कर लो, dimension से भी कर सकते हो, यह बस समझ में आये की नहीं है, बच्छों बचा, मैंने क्या दिमाग लगा है, कि centripetal force होता है, M omega square हो, ठीक, हमें centripetal force में, omega नहीं दिख रहा, मतलब omega हटाना है, omega हटाना है, angular momentum हम जानते, angular momentum होता है, I omega, I MR square, तो omega is equal to होगा, L बटा MR square, omega की value होगा, put कर दी, solve कर दिया, confuse नहीं होना, confuse नहीं होना, confuse नहीं होना, चलिए, अब conservation of angular momentum, जैसे conservation of linear momentum होता है, कुछ ठीक उसी तरीके से, conservation of angular momentum भी होता है, क्या होता है, conservation of angular momentum समझेगा, conservation of linear momentum हम कहते हैं, कि कर force 0, if, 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 external force acting on a body is 0, then linear momentum will be constant, if external force acting on the body is 0, then linear momentum will be conserved, similarly, similarly, in our previous section, we have discussed that, if external torque is 0, then angular momentum of the system is conserved, यह कहां previous, आगे आभी तो discuss कर रहे है, यहांस देखो, if the external torque, देखना वेटा डंग से, if the external torque, if the external torque, is 0, then angular momentum of the system is conserved, torque 0 है, तो angular momentum conserved हो, देखो, torque बराबर होता है, rate of change in angular momentum, DL by DT, अगर मैं top को 0 कर रहा हूं, जोर को 0 कर रहा हूं, तो DL by DT का differentiation 0 हो, किसी का भी differentiation 0 हो गया, मतलब वो क्या है, constant है, we know that, I omega बराबर, angular momentum I omega होता है, तो I omega बराबर, तो I1 omega 1 बराबर, I2 omega 2, यह pure rotation के लिए हो गया, किसके लिए हो गया ये, pure rotation के लिए हो गया, pure rotation के लिए हो गया, चोटे चोटे इसके example है, a swimmer while jumping into the river from a heavy from a height easily forms a loop in air if he pulls his arms and legs in he spread his arms and legs he keeps himself straight none of these क्या होगा इसका answer होगा वो चाहता है moment of inertia किसी तरीके से क्या करना कम करना गर moment of inertia कम करेगा moment of inertia कम करेगा तो उसको loop में घुमाना क्या हो जाएगा easy हो जाएगा क्लियर यह बास समझ में जैसे dancing गरले इस पर कई सारे आपने सवाल देखे होंगे या करें होंगे मान लो यह लरकी है यह ना dancing गरले यह dancing करले यह आप feel कर सकते हैं यह आप घर पे बैटे बैटे feel कर सकते हैं मान लीजिए मान लीजिए dancing कर ले और यह इसका axis of rotation यह इसका axis of क्या है rotation ओमेगा से गूमड़ी इसके हाथ पथर नहीं मारा किसी ने इसको डंडा नहीं मारा अचानक से हाथ को नीचे फैला ले तो एंगुलर speed बढ़ जाता है अभी तुम एक्सपरिमेंट करके चीज़ देख सकते हो तुम्हें कुछ नहीं कर रहा तुम लेक्चर देख रहे हो क्या खरे हो जाओ अर खरे हो के खरे हो के एक बार हाँ पैर उठाने की जोटनी ऐसे से गुमन ऐसे से नहीं गुमते क्या ऐसे से गुमते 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 अराम से गुमते गुमते क्या करो की दोनों हाथ को चिपका लो तुम्हें लेगा अचानक से तुम्हारा ओमेगा बढ़ गया क्योंकि जब हम देखते हैं कि इसका हाथ यहां तक है मतलब Access of Rotation से दूर-दूर फैला हुआ है मतलब यह हुआ कि Access of Rotation अगर वो हाथ को पास लाती है क्या लाती है हाथ को पास लाती जैसे माल लो यह डांसिंग गरल है और यह डांस करते करते इसने क्या किया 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 कि अपने हाथ को इसने चिपका लिया अगर इसने अपने हाथ को चिपका लिया तो आई ओमेगा बरावर कॉंस्टेंट होगा क्यूंकि यहां पर टॉक तो लगा नहीं तो अगर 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 मोमेंटम कॉंस्टेंट है तो इसका आई कम हो रहा तो ओमेगा अपने आप बढ़ जाएगा तो आप फील करेंगे कि आपका अंगुलर स्पीड क्या हुआ बढ़ गया अंगुलर स्पीड क्या हो गया बढ़ गया बहुत असान है अब इससे सवाल बहुत सारे बनते हैं इस पर देखिए टू डिस्क अगर आपने कोलीजन पढ़ा है कि तीन तरह का कोलीजन होता है Elastic, Inelastic और Perfectly Enelastic, Elastic, Inelastic और Perfectly Enelastic क्या हम कह सकते हैं कि रोटेशनल कोलीजन है कैसे माल लो यह डिस्क है माल लो यह डिस्क है और दूसरा डिस्क यह है यह कोलीनियर एक्षिस के फाइच जो अब अरो रोटेट कर रहा है जैसे देखो यह ऐसे रोटेट कर रहा है, ऐसे रोटेट कर रहा है, देखो, two disc of moment of inertia i1 and i2, इसका moment of inertia i1, इसका moment of inertia i2, rotating about collinear axis, मतलब एक ही लाइन के बार, through their center of mass perpendicular to the plane, एक clockwise omega 1 में घूम रहा है, एक anticlockwise omega 2 से घूम रहा है, एक ऐसे घूम रहा है, एक ऐसे घूम रहा है, एक ऐ opposite direction, are made to rotate combinedly along the same axis, तोनों को चिपका दिया और एक साथ घूम आया, तो हम नहीं कह सकते हैं कि यह perfectly inelastic collision है, हम यह नहीं कह सकते हैं कि यह perfectly inelastic collision है, क्या हम यह कह सकते हैं कि यह perfectly inelastic collision है, सर्फ perfectly inelastic collision में, तो एक दूसरे पर यह torque लगाएंगे क्या, जब मैं इनको चिपका दूँगा, तो क्या एक दूसरे पर torque लगाएंगे क्या, जब मैं इनको चिपका दूँगा, चिपका के एक साथ combinedly rotate कराऊंगा, तो क्या एक दूसरे पर torque लगाएंगे, लगाएंगे, मै अब इसी बात है कि friction force इधर लएगा टेंजेंशिल इसके motion के अपॉजिट तो टॉर्क लगेगा लेकिन अगर मैं दोनों को सिस्टम मान लो तो सिस्टम में बाहर से तो external टॉर्क जीरो लगा हां तो जितना अंगुलर मोमेंटम पहले होगा उतना ही बाद में हो सिस्टम का अंगुलर में लिख हो तो यह होगा आई वन ओमेगा वन और अपॉजिट डेरेक्शन में घूम रहे तो माइनस आई टू ओमेगा टू अब दोनों चिपक के जिसका अंगुलर स्पीड जाधा रहा होगा उसकी तरफ किसी फाइनल ओमेगा से घूम रहे होंगे तो यह हो जाएगा ओमेगा आई वन प्लस आई टू यहां से कॉमन अंगुलर स्पीड आपका आ जाएगा आई वन ओमेगा वन माइनस आई टू ओमेगा टू बटा आई वन प्लस आई टू क्या आपको यह बास समझ में आया तो जवाब क्या होगा आपका आई वन ओमेगा वन माइनस आई टू ओमेगा टू बटा आई वन प्लस आई टू यह होगा और आपसे ओमेगा पूछा है और यह देखो आई ओमेगा बटा ओमेगा तो डाइमेंशनली गलत है और यह डाइमेंशनली गलत है तो यह ही दोनों एंसर होंगे क्या आपको यह समझ आया बहुत अच्छे से कि अच्छे का बहुत कम बचा है कि इतना बचा है और अल्रेडी हम बूलोग बहुत पर चुके हैं अरे बाइज रुख जा अल्लेड हम लोग बहुत आगे निकल चुके हैं देखो 206 पे पहुत चुके हैं चलो मेन मास मास M is rotating in a plane around the fixed point its angular momentum is directed along अरे तो कर लिया हमने तो नहीं कर लिया यह देखो क्या है a disk is rotating with angular speed omega if a child sit on it what is the conserved linear momentum angular momentum kinetic energy potential energy क्या है disk is rotating with angular speed child sit on it what is the conserved child कहां से आके बैठा है यह तो बताओ चाइल भागता हुँ आके बैठा कि चाइल्ड खरा था और बैठ गया तो अड़ा इसको यह देखो करते बेटा करते यह देखो यह नीट 2003 का सवाल है यह देखो यह देखो अ थिन सर्कुलर रिंग औफ मास एम एन रेडियस र एक रिंग है सर्कुलर जिसका मास एम है रेडियस र है मास एम है रेडियस र है मास एम है रेडियस र है देखो जिछ खग के रखएए चार मास को बहुत अराम से धीरे धीरे जाके रखा है एक मास को यहां चिपका के रख दिया एक मास को यहां चिपका के रख दिया, एक मास को यहां चिपका के रख दिया, एक मास को यहां चिपका के रख दिया, रिंग पर, तो finally वो किस angular velocity से गुमेगा, सबसे पहली बात, आप जाके इसको पत्थर नहीं मार रहे हैं, आप जाके बहुत धीरे से चिपका रहे हैं, इनिशल एंगुलर मोंटम क्या है सर्कुलर रिंग है मास कैपिटल एम है और रेडियस उसका स्मॉल र है तो यह मुमेंट ओफ इनर्सिया हो गया इंटु ओमेगा एंगुलर मोमेंटम हो गया पाइनल ही आप देखेंगे तो यह सब कुछ चिपक जाएगा तो सिस्टम का अंगुलर मोमेंट ओफ इनर्सिया इंटु फाइनल हो गया इस पर यह लिखेंगे अब सिस्टम का टोटल मोमेंट ओफ इनर्सिया क्या होगा रिंग का कैपिटल एम आर स्कॉर प्लस फोर मास आर स्कॉर इंटू ओमेगा यह कैपिटल एम आर स्कॉर इंटू मेगा अब ध्यान से देखो तो यह आर स्कॉर यह आर स्कॉर यह स्कॉर कैंसल हो जाएगा तो ओमेगा फाइनल जो आएगा आपका वह आएगा कैपिटल एम ओमेगा कैपिटल एम ओमेगा बटा कैपिटल ए स्फोर यह आपका एंशर आ रहा है यह भी अंसर आ रहा है लेक्त है कितने बचों का ब्या आया है कितने बचों का बीया देखते है नीट 2018 का सवाल है एक बार पढ़ते हैं क्या है solid sphere is rotating freely about the symmetric axis in a free space the radius of the sphere is increases keeping its mass same which of the following physical quantity will remains consobred in the sphere array एक बाद बताँ free space है कोई external force नहीं लगा कोई कोई force ही नहीं लगा मतलब ऐसानी की दो force इकोल डिरेक्स अपॉजी डेक्स मिल कोई force ही नहीं लगा तो जब एक भी force नहीं लगा तो टॉक नहीं लगा तो एंगुलर मोमेंट ऑफिनर्स या एंगुलर मोमेंटम कंजब रहेगा क्योंकि इसका मोमेंट ऑफिनर्स तो बढ़ी रहना अगर फैलेगा मास दूर दो जाएगा तो मोमेंट ऑफिनर्स से बढ़ेगा इसका क्या कंजब रहेगा एंगुलर मोमेंटम कंजब रहेगा क्या कंजब रहे अब यह सवाल थोड़ा पढ़ी अच्छे से टू डिस्क आर माउंटेड ओना फ्रिक्शनलेस बेरिंग ओना कॉमन साफ्ट डिस्क है रोटेटेड रोटेटेड रोटेशनल इनर्सिया आई एन स्पिनिंग वित अंगलर विलस्टी ओमेगा सेकेंड डिस्क आई एक का मोमेंट ओफ इनर्स्या आई है और एक का मोमेंट ओफिनेस्टी ओमेगा से घूम रहा है यह ओमेगा से गूम रहा है कि अपोजी डैक्स मिने गूम रहा है तो एंगलर मुटम गंजर्ब कर तो इसका एंगलर मुटम हो जाएगा जिक्स आई ओमेगा माइनस आई ओमेगा बढ़ाबर जब दोनों चिपक जाएंगे तो थिरी आई इंट ओमेगा डैस आई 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 कैंसल पाई ओमेगा बटा थिरी पहला जवाब आदा बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है अच्छा लगा अच्छा लगा फाई ओमेगा बढ़ी जी और करेक्ट इंस नेक्स देखिए एई पेम्टी 2012 का सवाल है अच्छे समझेगा एस सर्कुलर प्लेटफॉर सवाल कर लेते हैं लोगा सवाल का मतलब यह यह वाला सवाल करके बताओ जल्दी से नीट 2017 का है अच्छे सवाल हर बार पुझे जाते हैं two disc of same moment of inertia same moment of inertia rotating about their angular axis passing through center and perpendicular to the plane of the disc has angular velocity omega and omega 2 has angular velocity omega and omega 2 same direction में कि opposite में जरा पढ़ के बताना सवाल they are brought into contact face to face containing the axis of rotation the expression for the loss of energy सबसे पहले मुझे ये बताना सबसे पहले ये बताना कि same direction में कि opposite में हो में गए अगर मैं perfectly in elastic collision में loss in energy की बात करूँ तो क्या आपने पढ़ा है कि m1 half m1 m2 बटा m1 प्लस m2 into v relative का whole square होता है perfectly elastic collision में एक बच्चा कहरा opposite बेटा कहीं opposite नहीं लिखा है और जब कुछ ना लिखा हो तो हम same direction मानते हैं अब सुनो यहां पर loss in energy हो जाएगा half i1 i2 बटा i1 प्लस i2 into omega relative का whole square देख भाई इसका दो पेज़ का derivation करने का कोई फायदा नहीं है main class में भी मैं directly ऐसे समझाता हूँ यह collision में perfectly elastic collision में तो जब दो object ठकराता है perfectly elastic collision में तो यह loss in energy का formula होता है उसी तरीके से rotational collision है तो यह loss in energy का formula होगा उसने बोला है कि omega और omega 2 से घूम रहा कुछ नहीं बोला तो same direction मानेंगे अब same direction मानेंगे तो relative velocity क्या होगा omega 1 minus omega 2 i into i हो जाएगा बेटा i square बटा i plus i हो जाएगा 2i into omega 1 minus omega 2 का whole square सर यहां से i से i square कटेगा तो i बचेगा i by 4 i by 4 omega 1 minus omega 2 का whole square i by 4 omega 1 minus omega 2 का whole square यह answer है समझ आरा बात आपको समझ आरा बात आपको face to face का मतलब ऐसे चिपका दिया तो जब दोनों कोFormer चिपकांगे तो दोनों एक दूसे पर टर्क लगा गाएगा ल किन और क्या हो गया जिरू एक्सटरनल टॉर क्या हो गया जीरू इस टुफेस मतलब ज्रू किया हो इस लगर फ्च्टु फेस नीट दो जार चौदा का पूचा वो सवाल है स्वाल पर तुफेस आप अफ फेस तुपेस, ओफेस तुपेस, एफ टुपेस, एस सर्कूलर डिस्क अफ मुमेंट ओ इनर्शी अइटी रोतेटिं इन अरिजन टल प्लेन about its symmetrical axis with a constant angular speed omega 1 another disk of moment of inertia IB पहला disk है जिसका moment of inertia IT है और omega 1 से घूम रहा another disk of moment of inertia IB is dropped coaxially coaxially मतलब फिर से face to face rotating disk initially the second disk has 0 angular speed मतलब initially दूसरे disk का angular speed क्या है 0 है eventually both the disk rotate with a constant angular speed omega final then energy loss by the initially rotating the disk to friction is देखो जब inelastic collision होता है तो total momentum तो conserve होता है लेकिन energy तो loss होता है यहां से energy loss होगा कैसे solve करेंगे फॉर्मेट मैंने बता है half IT into IB पटा IT plus IB का whole square into omega relative अब एक चल रहा था दूसरा rest में था तो यह omega 1 का whole square is your correct answer omega 1 का whole square is correct answer D is your correct answer समझ आया समझ आया दो हजार चार का सवाल है यह राउंड disc of moment of inertia i2 about it axis perpendicular to the plane and passing through its center is placed over another disc of moment of inertia i1 rotating with angular velocity omega about the same axis the final angular velocity of the combination is oh यह तो कर लिया आमने आय टू आय टू आय टू आय टू एक्सिस भी थे सप्लेन पासिंग थू थे लिए प्लेन प्लेन पासिंग थू सेंटेंगे आय टू बताया आः पहले आय टू नहीं चल रहा था आई 1 चल रहा था आय यह ओन omega गलत है काहा प्रिंटिंग मिस्टेक कर दिया आई लिए बताओ तुम तो क्या है यह सही है चलिए नेक्सट ये दोज़ा रहे गयारा का सवाल है ये सवाल देखे बड़ा बढ़िया है अच्छा है आए स्मॉल मास अटेस्ट व इस्ट्रिंग रोतेटेटेटरॉन अफिक्शनले स्टेवल फिक्शनले स्टेवल वह एस एस वन इफ टेंशन इन्चिन इस इन्क्रीज बाई पूलिंग दे स्टिंग क्या हो रहा है कि एम मास का एक बॉल है और सिंटर से रसी इसके छेट से घुचा के हाला है मतलब ऐसा कुछ सबसे सर्फिस है ऐस ऐसा हो जो इंटल डेवल बैसे से घूम रहा है यह गलत है लास कुछ से इसक्वायर इसक्वायर नहीं लगा था अरे भाई सहाब कहां इसक्वायर नहीं लगा था कहां स्क्वायर नहीं लगा था बता क्या कहना चाह रहा है तब नीचे स्क्वायर था लेकिन ऑप्सन डी में स्क्वायर नहीं था नीचे स्क्वायर था लेकिन ऑप्सन डी में स्क्वायर नहीं था अब यहां पर तो इसको एड़ी नहोंता है अब यह चोटी-चोटी चीजे तो समझ जाए कर एक बात बताओ मैं इस पेज़ पर यह फॉर्मला सही लिखूंगा इस पेज़ पर सही लिखूंगा देखो इस पेज़ पर सही लिखूंगा इससे पहले मैंने सही लिखा है अब यहां पर आगे गलत तुर नहीं लिख दूंगा यार मेरे लाल घल ठीक है तो यह स्कॉएड नहीं होगा जल ठीक है यह देख यह देख यह देख यह देख तो तो टोर्क क्या जीरो लगा रहा है सिस्टम पे अगर मैं इस पर टेंशन लगा के इसको खीचूंग तो क्या क्या किया किया कि इस पर type 0 यहां क्यूंकि यहां टेंशन लाग रहा है टेंशन ऊरिजिन से पास कर रहा तो टॉक है इनीशल मोमेंटम बनाबर इनिशल उन्डर मो conquestं इसका क्या होगा कि इनीशल उन्डर मोमेंटम फेम जी इस आर देखो 1958 अब मैंने इसके radius को खीचते खीचते आधा कर दिया अगर आधा कर दिया तो velocity V0 माल लो radius RY2 हो जाएगा तो M velocity V0 radius RY2 MR से MR कटेगा V0 बराबर आ जाएगा 2B V0 बराबर क्या जाएगा 2B तो जब हम final kinetic energy देखेंगे तो यह हो जाएगा half M 2V का whole square तो यह हो जाएगा 4 into half Mv square मतलब kinetic energy कितना गुना बर गया increases by a factor of 4 मतलब kinetic energy 4 गुना बर गया kinetic energy कितना गुना बर गया 4 गुना बर गया a uniform circular disk of moment of inertia 2 kg about the axis of rotation with angular speed इतना another uniform circular disk of moment of inertia 1 kg about rotating with angular speed इतना in a same sense same sense then gently brought into contact face-to-face कोई एक सिरो लॉस लीजन कानिटी के इनर्जी वायर एक बढ़िया मतलब उसी पर है है सवाल पर कोईखास बात नहीं है लेकिन अच्छा अजुक्तो जवैरेक्ट crazy जिए निकाल देना कलम चला हेला कि दो रेक वचुंट रिंचे में कालगे थे आंध। कि दूखल में निकाल चॉक स्वेस्क्लाथ यह जिए रच या मरे मरे से सफ़ालू कर रहा है जिखाए याद भी भूखा, चलिए बता, ये बढ़िया सवाल है, देख, एक horizontal disc rotating freely about a vertical axis through its center makes 90 revolution per minute, एक horizontal disc है, और ये omega नहीं है, इसका omega हो जाएगा 2 pi into 90 revolution per second से घूम रहा है, a small piece of wax of mass M falls vertically on a disc and is strict to at a distance smaller, finally small R पे M mass का wax जी पग गया, तो अब ये सिर्फ 60 revolution per second कर पा रहा है, 60 revolution per second कर पा रहा है, then moment of inertia of the disc is, तो disc का moment of inertia क्या होगा ये पूछा है, सवाल क्या है, फिर से मैं पर रहा हूँ, क्या कह रहा है, a horizontal disc rotating freely about the vertical axis, vertical axis से ये disc freely घूम रहा है, a horizontal disc rotating freely about a vertical axis, 90 revolution per second, a small piece of wax of mass M falls vertically on a disc at a distance smaller, at a distance smaller, number of revolution per minute reduced to 60, then moment of inertia of the disc is, disc का moment of inertia क्या रहा होगा, angular momentum कंसर्व करिए, बताइए angular momentum पहले क्या था, तो disc का moment of inertia हमें निकालना है, तो इसको ID मान लेते हैं, into omega था इसका, देखो, 2 pi into 90, 2 pi into 90, बराबर, finally moment of inertia जो होगा, वो disc का ID, plus point mass का हो जाएगा MR square, और इसका angular speed हो गया, 60 into 2 pi, तो सर दोनों तरफ 2 pi से 2 pi cancel, 90 से 60 cancel करोगे, तो यह हो जाएगा आपका, 2 और यह हो जाएगा, 3, तो 3 ID, बराबर, 2 ID, plus 2 MR square, 2 ID को इधर ले जाओगे, 3 ID में से 2 ID जाएगा, तो ID बराबर आएगा, 2 MR square, तो इंसर हो जाएगा आपका, 2 MR square, clear रहे क्या, clear रहे क्या, अब देखिए, यह सवाल हम करते है, बढ़िया सवाल है, 90% बच्चा इसको डाउट में पूछता है, AI PMT 2012 का सवाल है, सिर्फ 10-15 मिनिट रहे गया है, इसको हम कर लेते हैं, सिर्फ 10-15 मिनिट रहे जाएगा, जाँस देखिए, और सर्कुलर प्लेट फॉर्म, इस माउंटेट ऑन अ फिक्शनलेस वर्टिकल एक्सल, इस रेडियास 2 मीटर, इस प्लेट फॉर्म, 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 इस प यहां से एक आदमी यहां से एक आदमी एज पर कॉर्णर पर चलना सुरू कर देता है बिथी स्पीड एक मीटर पर सेकंड और इसका मास है पचास केजी का अब यह एज पर चल रहा है मतलब यह जो मैन है उसको आप पॉइंट मास जैसा मानेंगे यह सबसे इंपोर्टेंट कंसेप्ट है यह जो मैन है उसको आप पॉइंट मास जैसा मानेंगे चलिए सहाब हमने पॉइंट मास जैसा माल लिया तो एक revolution complete करने के लिए man को कितना time लेगा तो सबसे पहली बात तो ये सबसे पहली बात तो ये कि सर जब ये घूमना सुरू करेगा ऐसे तो angular momentum का जर्व होगा क्या जितना initial angular momentum था उतना final होगा सर initial तो system का zero था तो finally man का angular momentum हो जाएगा MBR प्लस disk का हो जाएगा I omega अब्यस सी बात है कि I omega is equal to minus MBR जिधर angular momentum होगा disk का उसके opposite direction होगा man का man का mass बोलो तर man का mass 50 velocity बोलो 1, radius बोलो 2 और इसका I बोलो, तर इसका आई था 200, इंटो इसका angular speed बोलो omega अब जब इसको 100 करोगे तो ये 100 और ये 200 तो omega आगया तुमारा opposite direction में half omega क्या आगया opposite direction में अगर यहाँ से circumference का speed निकालोगे तो man उधर जारा V से तो disk का circumference पीछे की तरफ कितने speed से जाएगा तो V बराबर होता है बेटा r into omega, radius बोलो 2 meter है, omega बोलो half है तो क्या ये 1 meter per second से पीछे जाएगा तो man अगर tangentially 1 meter per second से आगे जाएगा तो disk 1 meter per second से पीछे आएगा अब अगर तुम देखो तो man ऐसे से जाएगा तो disk भी पीछे गुमेगा, तो disk के respect में man की tangential velocity 2 meter per second हो गई गया अगर दो तो time बराबर हो जाएगा distance upon speed distance बोलो 2 pi r, speed बोलो 2, 2 pi radius की value 2, speed 2 कटेगा 2 pi second is your correct answer कोई doubt है तो बिटा पूछ लो कोई भी doubt है यहाँ पे तो पूछ लो, कोई भी doubt है तो पूछ लो, 2 pi second is your correct answer 2 pi second is your correct answer यह देखो यह नीट का पूछा वो सवाल है सवाल देखो a disk of radius 2 meter and mass 100 kg rolls on a horizontal floor its center of mass has speed इतना how much work is needed to stop it बिटा, work energy power वाले चिप्टर में आपने पढ़ा होगा total work done बरावर चेंजिन का ने ठीकिन अचे अब यह translational motion में rotational motion में की rolling motion में और उर क्या है rolls मतलब यह rolling motion में उसर फाइनली तो रुख जाएगा initial kinetic energy को हम यह लिख सकते है half mb square plus half i omega square क्योंकि pure rolling motion में translational plus rotational kinetic energy जी दोनों होता है लेकिन यह पूरा solve करोगे यह पूरा solve mbr इसलिए आया बेटा क्योंकि man को point mass मानेंगे man को क्या मानेंगे point mass man point mass कैसे वो 2 meter का disk है और उसने बोला है कि man edge के लॉंग चल रहा है अगर man edge के लॉंग चल रहा है man edge के लॉंग चल रहा है तो तो point mass जैसा हो गया relative क्योंगे एक बात बताओ disk पर अगर man आगे चलना सुरू कर देगा जैसे disk है मैं तुम्हें बताता हूँ जैसे disk है ठीक है जैसे disk है और man जब आगे चलना सुरू करेगा तो man पर friction आगे तो disk पर पीछे और disk तो free to rotate है तो man आगे जाएगा तो disk पीछे की तरफ गुमेगा तो equal कैसे क्या सर अरे बाई साब equal connection क्या equal connection क्या equal connection एक बात बनाई है man disk को कहा पी धक्का देगा तो disk man पर कहा धक्का देगा आगे man ऐसे ऐसे गुमेगा तो disk पीछे गुमेगा और angular momentum conserve करने के लिए दोनों की angular momentum equal and opposite आएगा minus sign direction बता रहा मतलब अगर man आगे जाएगा तो disk पीछे की तरफ जाएगा चमजाया चमजाया मिला अच्री डो एक एक दो भाई साब doubt पूछने के लिए बोल दिया तो तुम doubt पूछ रहे हो की dash कर रहो ये बताओ doubt पूछ रहे हो की dash कर रहो दो कैसे आए एक बात बता ये man कितने से जारा सब एक मीटर पर सेकेंट से और disk पीछे कितने से जारा एक मीटर पर सेकेंट से तो disk के respect में देखोगे तो disk की tangential velocity उल्टा करके man को दे दोगे या तुम disk के respect में नहीं भी दे रहे हो मालो नहीं दे रहे हो अब तुम्हें बताए कि disk का circumference पीछे एक से जारा आदमी एक से आगे जारा तो एक rotation पूरा करने में एक rotation पूरा करने में अगर ये disk उल्टा घूम रहा और man ऐसे जारा मालो इस point से चला तो ये point खुद पीछे आ रहा और man ऐसे जारा तो जल्दी आ जाएगा ना भाई तो relative velocity आइड करोगे ठीक है अब सुनना यहां पर एक smart work बताता हूँ रोल कर रहा है तो translational plus rotational kinetic energy दोनों लिखोगे तो इसका calculation करना थोड़ा सा मुस्किल हो जाएगा ठीक है मुस्किल हो जाएगा इसका एक आसान तरीका मैं बताता हूँ half m vcm का hall square into beta ये तो तो तुमने निकाला थे एक चुल में परी स्वरी वन बई बीटा हैगा क्या हाँ वन बई बीटा वन बई बीटा ये वर्क होगा याद करो ये वन बई बीटा हैगा यहां तो निकालो गए न तो एक ही लाइन में इंसरा है कैसे half radius 2 मीटर है radius के जोवाथी नहीं छोड़ो सर मास तो 100 है velocity बोलो 20 सेंटीमेटर 20 सेंटीमेटर लंए मैं रशन ल Rice एक बटा पांच तो एक वटा पांच और बीटा क्या होगा तो डिस्क का बीटा होता है ॉसर सोड़ और क्या होता है डेस्क आता है और बालो इस वाइद्स puòइब डेस्क इक तो यह वह गाट टू उपर में थिरी एंसर आएगा तो सर ऐसे तो यह हो गया तुम्हारा दो दूना चार पचीश्यों का सौत सब कैंसल तीन जूल एंसर तीन जूली एंसर और नीट 2020 का सवाल है नीट 19 या 20 का सवाल है इंजू लेंसर बीस बटा साथ कहा रहा तीन जूला र यह राना इंटेलिजेंट तरीके सा सॉल्वी कि एकदम अरे भाई यहीं से तो बीटा निकला था याद नहीं है तुम्हें और इसका टाम ही तो एड़ करके यह आता है अब यह मत बोलना वह बीटा कैसा है बहुत मारूंगा यह हमने बीटा डिवाइन किया था वन प्लस के स्कूर वी आर स्कूर को मने बीटा हो ला था यहां पर वन प्लस के स्कूर वी आर स्कूर उपर आ रहा है तो बीटा नीचे होगा वन अपन बीटा इंटेलिजेंट बेटा इंटेलिजेंट तरीके से सॉल्व किया है यह एक बढ़िया सवाल है एक बढ़िया सवाल है इस बॉटिवच्ची कि एला मैं गए नहीं होगे मॉरम में या मैभी में दिखा ओगा तुम एल्च सर का रिसेंट वीडियो देखा है कि जब अलाग सर एक बॉलते है ऐससे इसे कर सोय धुक्त ए थे तो बॉल जब फेक रहते या जो तो बॉलिंग वाला गेम होता है मौल में तुमने देखा होगा तो बॉल जब हातों से हम फेकते हैं तो बॉल को हम ट्रांसलेशनल प्लस रोटेशनल विलोस्टी देते हैं कि बॉल को सिर्फ हम ट्रांसलेशनल विलोस्टी देते हैं बताओ जैसे यह बॉल है यह बॉल है यह बॉलिंग वाला देखा है वो छोटे-चोटे से गुड्डे करे होते हैं हम पता नहीं हम भी तो गरीवाद में हमने भी नहीं देखा हुआ हमने ज्यादा नहीं देखा व में दो ड्यलम नहीं चल रहा है यार नीट में देख लेनं पूछा था यृक्डिस्क नहीं है तो हम सब्सक्रांशलेशनल मोशन देते हैं कि ट्रांसलेशनल प्ल्स रोडेशन दोनों क्या देती हैं श्यसाने कि या कि बता właściwie क्या देते हैं एक कहला दोनों देते हैं बिटा सच में तुम बहुत भिखारी गरीब और सताय हुए इंसान हो। उसमें देखा होगा साथ दो होल होता है मैं भी थ्पर जादा नहीं देखा हूं दो हो तो जिसमें उसको पकर के हम सीधा फेकते हैं हम क्या करते हैं उसको सीधा suppose और सफेकते हैं और जब expressing और उस लगता है, तो friction के torque की वैसे घूम जाता है, अब ये दोनों नहीं देते हैं, मेरे लाल, दोनों नहीं देते हैं, रे इसको कैसे समझाओ मैं, मिरे पास, ये, हम क्या करते हैं, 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 उसको ऐसे फेकते हैं, हम फेक इस पर परता है तो घूमना शुरू कर देता है उसी पर एक सवाल पूछा जाता है A solid sphere is thrown on a horizontal rough surface with initial velocity U solid sphere क्या है बेटा इसका short trick भी बताऊंगा जोड़दार पहले करा देता हूँ solid sphere है अधे क्या बोला है A heavy solid sphere is thrown on a horizontal surface with initial velocity U इसको U से हमने फेका without rolling velocity U without rolling मतलब घूम नहीं रहा था only translational motion है only translational motion what will be its speed when it starts pure rolling motion अब थोड़ी दिर बाद ये pure rolling motion शुरू कर देगा थोड़ी दिर बाद friction के वैसे torque लाएगा ये pure rolling motion शुरू कर देगा जब ये pure rolling motion शुरू कर देगा यहाँ पे इसकी speed क्या होगी भी नॉट मान ले तो अब दो चीजे मैं आपसे पूछूँगा surface rough है surface rough है तो अगर मैं यहाँ पर diagram बनाऊ तो मैं force पहले दिखा देता हूँ एक normal लेगा उपर अच्छा सवाल है एक mg लेगा नीचे और आगे slide कर रहा था तो friction लाएगा पीछे यह center of mass है और यह contact point हुआ है किस point गे बाउट angular momentum रहेगा about which point angular momentum will be conserved about which point angular momentum will be conserved किस point के बाउट angular momentum conserved रहेगा center of mass के बाउट की O के बाउट दो ही चीज़ है O और center of mass किस point के बाउट angular momentum conserved रहेगा सोच के जवाब दीजे डाक्टर नवनीत कर रहे है COM गलते बेटा किस point के बाउट मैं बताता हूँ जिस point के बाउट टॉक जिरो होगा पॉइंट के बाउट एंग्रोर मुंटम कंजब रहेगा अब ध्यान से देख तो center of mass के बाउट नॉर्मल का टॉक जीरो center of mass के बाउट mg का टॉक 0 क्योंकि center of mass से पास कर रहा लेकिन friction तो टॉक लगा देगा center of mass के बाउट लेकिन contact point से ही पास कर रहा आपका mg contact point से पास कर रहा normal contact point से पास कर रहा ओ तो आपका answer होगा answer होगा about o about o torque is 0 o के बाउट talk 0 है तो o के बाउट angular momentum conserve रहेगा ये theoretical सवाल बहुत बार पूछा जाता है ये theoretical सवाल बहुत बार पूछा जाता है बहुत बार पूछा जाता है यहाँ पर contact point के बाउट friction भी torque लगा रहा mg भी लगा रहा normal भी लगा रहा तो तीनों के torque लग रहे अगर तीनों के torque लग रहे है तीनों के torque लग रहे तीनों के torque लग रहे तोरी, contact point के बहुत, mg का भी talk 0 है, normal का भी 0, friction का भी talk 0 है, mg, contact point से ही normal pass कर रहा, contact point से भी mg pass कर रहा, contact point से friction pass कर रहा, तो इसके बहुत talk देखेंगे, तो क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, क्या समझ में आया, ठीक है, contact point से angular momentum कंजब रहेगा, तो हम क्या करते हैं, initial angular momentum बरावर, final angular momentum लिख देते, contact point के बाउट, जब ये वल्ली translational motion कर रहा था, तो इस point के बाउट, इसका translational center of mass की velocity V, तो center of mass का line of motion ये हो गया, और ये R हो गया, तो initial angular momentum हम क्या लिखेंगे, M U into R plus 0, मानता है की नहीं मानता है, बता, क्योंकि rotational motion है नहीं, सिर्फ translation है, थोड़ी देर बात वो pure rolling motion शुरू कर दिया, वो तो सवाल में दिया हुए pure rolling कर रहा है, मानलों V naught से चल रहा है और omega से घूम रहा है, तो हम कहेंगे, इसका translational angular momentum ओ के बाउट हो जाएगा, ओ तुम यहां रखो, यहां रखो, यहां रखो, perpendicular distance तो आर ही लोगे, तो यह होगा, M V naught R plus I into omega, अच्छा, और rolling motion के लिए, pure rolling motion के लिए, क्या हम V बार और omega लेते हैं, हाँ सर, तो omega को लिख सकत हम VYR, अब ध्यान से देखिएगा, हम solve कर रहे हैं, M U R बराबर, M V naught R plus I को क्या लिखे अगर ही solid sphere है, 2 by 5, 2 by 5 MR square, क्या लिखेंगे, 2 by 5 MR square, और omega हो क्या लिखेंगे, omega हो जाएगा V square V R square, sorry, omega हो जाएगा आपका V naught Y R, V naught Speed से चल रहा है, तो omega को यहां से लिख सकत है, V naught Y R, तो एक R से R square कटेगा, तो R बचेगा, यहां से R से R से R से R कट जाएगा, यहां से इधर मास, इधर मास, मास कर जाएगा, इधर क्या बचेगा, सिर्फ U, और इधर क्या बचेगा, इधर बचेगा, आपका V naught plus 2 by 5 V naught, V naught common ले लेंगे, तो यह हो जाएगा, आपका 7 बटा 5, V naught is equal to U, V naught बड़ाबर आ जाएगा, 5 U बटा 7, 5 U बटा 7, अच्छा जड़ा याद करो, जड़ा याद करो, कि ये कुछ तुमने पढ़ा था, ये तुमने कुछ पढ़ा था, ये 5 बटा 7 value, अड़े तो बीटा है, तो सरी ये V naught बड़ाबर बीटा into U याद कर ले, तो काम चलेगा, भाई सहाब बोल, एमार स्टार बहुत जोरदार, सीधा एंसर आएगा, और इसे सवाल बहुत बार पूछे जाते हैं, सीधा एंसर, हाँ, V naught बड़ाबर बीटा U, और, इससे उपर की चीज़ देखेगा, इससे भी उपर की चीज़, इससे भी उपर की चीज़ देखेगा, पहले ये तो समझ ले, जेल ले फिर बताता हूँ ये तो जेल ले फिर आगे एक चीज़ बताता हूँ, हाँ, एमान स्टार बहुत जुरदार, वीडियो पे हर एक इनसान को एक कमेंट करना है, एमान स्टार बहुत जुरदार, रोलिंग मोशन का एक दम कर दिया तार-तार, एमान स्टार बहुत जुरदार रोलिंग मोशन का कर दिया तार-तार, है न, ये कमेंट करना है, ये ही कमेंट करना है, तब सिखाऊंगा एक जुरदार चीज, ये ही कमेंट करना है, कैसा लगा एमान स्टार, ये ही कमेंट करना ह स्टार बहुत जोरदार सवाल का कर दिया तार-तार .. अब सुरूए.. गभेगा नविसका जोरदार चीज़ बतातो.. सवाल यह भी तो पूछ सकता है यह भी तो पूछ सकता है कि यह डि A disk एग color.. disc have lig only2 and placed on rough surface, then find, then find omega, then find angular velocity, when it start pure rolling motion, when it start pure rolling motion, answer, कर ले यह आएगा answer, कर ले, इस ओके वाउट, पहले सिर्फ इस पे rotational velocity थी, जब यह दीरे दीरे चलना सुरू किया, जब यह एक time आएगा, जब एक time आएगा, जब omega naught और V naught से pure rolling शुरू कर देगा, जब यह pure rolling शुरू कर देगा, तो इसका linear velocity आएगा, क्या होगा, इसका linear velocity हो जाएगा, यह, क्या यह, one minus beta, यह, two minus beta होगा, वाई जब मैं तुम्हें कहां ले जा रहा हूँ तारों की सहर में सर उपर पांच बटा साथ होगा ना सॉलिड इस फियर लास्ट पेज उपर लाइन क्या कह रहा है यह हमने वी नॉट का लिया नीचे पांच आया उपर पांच दो साथ साथ बटा पांच हैं हमें वी नॉट निकाला तो वी नॉट बरावर होगा 5 by 7 सही तो है जार कौन सा नसा कर लिया भाई सहाब निन्द में है गया पता नहीं जी कौन सा नसा करता है ये रामलाल मेरा पता नहीं कौन सा नसा करता है इंसर का इंसर देख के भी दगा करता है रामलाल पता नहीं जी ये रामलाल कौन सा नसा करता है सवाल का सही एंसर देख के भी गलट टिक करता है सही सलुसन देख के भी एंसर गलटिक करता है पता नहीं जी रामलाल का नसा करता है सब्सक्राइब करोडे का इनाम सब्सक्राइब करोर का इनाम एंगुलर इंपल्स का इस सई यूनिट बताने वाले को मिलेगा पूरे 100 करोर रुपे का नगद इनाम पता नहीं जी कौन उन साब करता है आप तुवर्ण अपर से जितने रिखसेंटर बस कंडक्टर ऑट उत हुआ और वह था है न मैं रियलवे शरेशन पए जो नसा करके लेटे रहते हैं उनसे मांग मांग के राम लाल बीरी का नसा करता है इतना भिखारी है पुरे सौ करार रुपए का नगध इनाम आपके पास जीतिने का मौका है नसेरी कहींगा मतलई एंगुलर इंपल्स का यूनिट क्या होगा सर ऐसा है कि एंगुलर इंपल्स जो होता है एंगुलर इंपल्स जो होता है वो होता है वो होता है एंगुलर इंपल्स होता है एंगुलर इंपल्स होता है मैं भूल गया यार एंगुलर मोमेंटम ग्रेंज नियूंट लेंद्व टा लो सर्टी एम भी इंट वेल्ज एम हो गया तुम्हारा मास ऑएल टूरी माइनस यह कुछ हाएगा यार जूल पर सेवं निश्कॉन न्यूतन मीटर पर सेट न्यूटन सेकेंड जूल एक तो इससे आई नहीं रहा है यह जूल कि अधा टॉर्क होता है डी यल वाइड यहीं तो तुम्हारा एंगलर इंपल्स है तो टॉर्क इंटुडीटी तो टॉर्क इंटुडीटी हो जाएगा टॉर्क होगा न्यूटन मीटर इंटु सेकेंड न्यूटन मीटर इंटु सेकेंड और न्यूटन फोर्स इंटु लेंथ हो गया एनरजी सोरी फोर्स इंटु लेंथ हो गया एनरजी तो म्यूटन मीटर इंटु सेकेंड चौता आरा जवाब डी आरा ले दियंजिए लुंट्ड मीटर सेंड ही बताता हूं देख मैं जुद में देख आपे ओर जो कहता है अन्यसारेकत लुट मूवर वे Bloods Impuls I A तो ऑख गडिल वार गगा ट्थिट नो और को अधि way रिट Когда window blur optimistic open true जाएगा छबदा बिटाने कौन सा सॉर गरता है कि इयिवाले कौण से नसा गर रहे थे थी वाले पूरे ध्यान से मन से टेस्ट देना इधर उधर मत देखना चलो किसी का सही जवाब नहीं था किसी का सही जवाब था किसी का नहीं था सौ करोर सौ करोर का हंडेड सी आर का 99.9999% जीएस्टी काट के बता देना मैं दे दूंगा जीएस्टी भी तो लगता वे बिना जीएस्टी का पैसे लेगा गया राम लाल आ यूनिफॉर्म इस पर इस रिलीज़ ने स्मूथ इंक्लाइन प्लेन फ्रॉम दे टॉप ऑफ एट विन मुवस डाउन इंडिस एंगलर मोमेंटम इस कंजर्ब अरे भाई साहब अब कहां तुम इधर लगे पड़े हो अटो बहुत सवाल कर लिए अब मैं अबल दा सवाल ऐसा पूछ लेते हैं कि एक मैंने यह औबजेक्ट रखा ऐसे और ऐसे ही ऑबजेक्ट को मैंने ऐसे रख दिया गुमागे और दोनों पर ही मैंने फोर्स लगाया यहां पर एफ और यहां पर एफ किसके टपल करने की प्रॉबलिटी ज्यादा है ए में की बी अब ट्वर्वबलिटी किसमे ज्यादा है और में की पी में ट्वर्वबलिटी तो चला जाना भाई तेरे ली हो गया चला जा टॉपलिंग की प्रोबाबिलिटी टॉपलिंग की प्रोबाबिलिटी is high in B B में force लगाऊंगा sorry sorry A टॉपलिंग की प्रोबाबिलिटी A में जादा है क्योंकि अगर मैं center of mass came out देखूं तो ये जो force लगा रहा रहा न center of mass से मान लो ये distance ये B है और base इसका A है यहां से ये इसका A है और ये length B है तो जो ये force torque लगा रहा है center of mass से वो torque बहुत जादा है ऐसे torque center of mass के बाउट तो ये इसको जल्दी पलता देगा लेकिन जब हम इसके बाउट देखें तो इसके बाउट center of mass से ये कम torque लगा रहा है तो इसको पल्टाने के probability क्या होगी कम होगी क्या आपको ये बात बहुत अच्छे है समझ में आ गया ठीक है मान लो ये कोई object है ऐसे मैंने रखा इसको horizontal surface पे का रखा बेटा इस horizontal surface पे मैंने रखा है इस horizontal surface पे रखा है जब मैं यहाँ पे force लगा के इसको tuple कराना चाहता हूँ mu sufficient होना चाहिए अगर मान लो mu कम है sufficient नहीं है तो tuple करने से पहले ये फिसल जाएगा तो tuple किसी object किसी surface पे तभी होता है जब coefficient of friction एक गर रुपे दीजिए तो नहीं के साथ नसा करेंगे तो विकारी आदमी कहीं से बिड़ी मांग ले रिक्से वाले से चलता हुआ गाड रिक्से वाले कहीं से बिड़ी मांग के पी लेता तू तो में गार रुपे क्यों चाहिए sufficient friction होगा तभी टपल करने की priority होगी अगर friction कम है तो slide कर जाएगा टपल कैसे करेगा अगर friction कम है तो क्या कर जाएगा बेटा slide करेगा तो बस मुझे इतना बताओ कि जब तुम आगे force लगाओगे तो ये टपल करे मतलब slide ना करे इसके लिए क्या इस force को oppose करने के लिए friction पीछे लाएगा अगर friction पीछे लाएगा अब मैं तुम से अगर पूछ हूँ कि center of mass से इस friction का torque clock wise है कि anti clock wise है तो फटा फट जवाब दो clock wise है कि anti clock wise इस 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 friction का torque इस friction का torque clock wise है कि anti clock wise है center of mass के respect में कर दो कर दो hou कर फिस इस आर avní जवाब शनीक कर दो में फिस्त Stevens कर दो झाल क्या सघन है कर दो झाल यज़ कर रच्त झाल कर दो करन跟我 क्लॉक वाइज ठीक है क्लॉक वाइज तो सर ए flour का ट्रक्विं और यृव इसको ट्रोर्स लागानेपर यह नहीं पलट रहा ऐसा क्यों। ऐसा क्यूंआ, अब मुझे बताओ, इस force का torque कि अधर होगा सर clockwise, friction का torque कि अधर होगा Clockwise, और center of mass पर gravitational force, तो सीधा नीचे लग beim तो center of mass पर gravitational force लगता है तो इसका torque 0, center of mass के respect में mg का torque 0, center of mass के respect में mg का torque 0, center of mass के respect फिक्षन का torque clockwise, fr का torque clockwise, तो तो पलट जाना चाहिए, लेकिन तुरंट force लगाने पर यह नहीं पलटता है, थोड़ा जादा force लगाने से ही पलटता है, toppling मतलब पलटना, कर रहा कि what is toppling, toppling मतलब पलटना जैसे माल लो यह object रखा यहां पर और मैं उपर ऐसे धक्का वारूं तो यह slide करने से पहले पलट जाएगा देखो ऐसे पलट गया तो मुझे बस इतना बताओ कि मुझे तो कोई टॉक लगा नी रहा सेंटर मास के रिस्पेक्ट में प्रिक्सन का टॉक वाइस एक कीड़ कलॉक वाइस तो दोनों टॉक लग रहा है तो तुरंसे क्यूं क्यूं नहीं पलटना फ्राइम क्यू लगता है पलटने में कोई तो ऐसा फॉर्स होगा जो इसको प्लटने से रोक रहा होगा कॉन टॉर्ख है तो यहां प्रेक्च्वर में क्या होता है बेटा कि पहले नॉर्मल उपर लग रहा होता है यहां पर लेकिन जैसे तुम ऐसे धक्का मारते हो तो यह इसको गुवाने कोशिस करता है फ्रिक्षन भी क्लॉक वाइज गुमाता है तो का डाइग्राम बनाके दिखारो एक दम तगड़ा अच्छा यह इतना टेरा नहीं होता तुम्हें विजुलाइज दो इसलिए मैं बता रहा हूं मतलब पीछे से उठ जाता है जैसे आगे दक्का मार रहो तो पीछे से उठ जाएगा जैसे मैं तुम्हें यहां करके दिखा अब बता जब मैं आगे फोर्स लगाऊंगा तो तुम्हें नहीं लग रहा कि पीछे से उठ जाएगा देख दिखाओं और दिखाओं देख बदा पीछे से उठ जाएगा तो नॉर्मल रियक्षन आगे सिफ्ट होता जाएगा जैसे जैसे मैं यहां पे फोर्स लगाके इसका टॉर्क इसका टॉर्क प्लस इसका टॉर्क बढ़ता जाएगा टॉर्मल आगे सिफ्ट होता जाएगा लेकि नॉर्मल मैक्सिमम कहां तक शिफ्ट कर सकता है इस ओ तक इसके आगे normal body को छोड़ के थोड़ी न जाएगा अब मैं कहता हूँ friction देखें आपे मैंने क्या लिखा है देखें आपे क्या लिखा है friction is sufficient hence it will tuple before sliding ये slide करने से पहले क्या हो जाएगा tuple कर जाएगा तो under translational equilibrium जितना आगे applied force लगा है उतना ही पीछे क्या लग रहा है friction लग रहा है just about to just just at the condition of toppling condition of toppling अब तुम्हें एक जोरदार चीज में बताता हूँ जिससे toppling का हर सवाल एक line में solve toppling का हर सवाल एक line में solve अरे जा sorry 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 आरे आरे भोध लटा ना पूर्के अवे भाई साब कोई बात नहीं किया कि सब भूल जाता हूँ कोई नहीं मुझे यह बता है कि जर्स अबाउट टू कंडिशन अफ टॉपनिंग मतलब जर्स अड़दा कंडिशन अफ टॉपनिंग जस्ट वो जस्ट अपल करने वाला है बढ़ा जाएगा है जर्ब फंड जाएगा जब नब फ्ट जाएगा हैं ङ ऑस सिंटर ओफ मास्के पाउड टौक जीयु कर één कि ऑट जर्स अभी घूमा तो नहीं जस्त घूमने वाला है तो उस सट क्रिटिटल चंडिशन में सेटर के ब सकते हो और भी जिरू कर सकते हो और बिटा यह जो मैंने ज्यादा कुमा दिए एक्शन की इतना नहीं गुंता हो जिस से सवाल को सॉल्व करना इजी हो जाए जिससे सवाल को solve करने में असानी हो, देखो critical condition में just वो टपल करने वाला, तो net force भी zero, net torque भी zero हो मानेंगे, तो इस situation में center of mass के भी out भी talk zero है, और okay about भी talk zero है, मैं किसके about talk zero करूँ जिससे सवाल को solve करना easy हो, मैं दोनों तरीके से कर सकता हूँ, मैं दोनों तरीके से कर सकता हूँ मैं okay about torque zero करूँ, कि center of mass के about, तो सुनना बेटा, मैं दोनों तरीके सवाल solve कर सकता हूँ, एक में हो जाएगा मजदूरी, एक में असानी से solve हो जाएगा, मैं क्या करता हूँ, okay about टॉक जिरो करता हूँ, सर इससे क्या फायदा होगा, इससे फायदा ये होगा, कि okay about जब मैं ट कि okay about इसका line of course आगे है, और ये distance मान लो तुम्हारा A है, और ये वाला distance तुम्हारा यहाँ से यहाँ तक distance B है, तो F का torque क्या होगा, F into A clockwise, बराबर, MG का torque क्या होगा, तो सर, MG का torque इससे लोगए, तो MG vertically downward लग रहा है, तो ये distance हो जाएगा, B by 2, MG into B by 2, anticlockwise, तो clockwise torque बराबर, anticlockwise torque रहाँ अखोगे, toppling के condition में, तो बेटा, F की value आ जाएगा, MG into B by 2, na, B by 2, तो बेटा, applied force की value होना चाहिए, MG B by 2A, कितना force लगाओगे, तो just about to tuple होगा, force required to tuple, क्योंकि इस से आगे normal जा नहीं सकता, तो इस condition में ये tuple हो जाएगा, required force पर tupling, required force for tupling, required force for tupling, required force पर tupling, अब मैं center of mass के बाँ talk 0 करके यह insert लादू, तो center of mass के बाँ talk 0 करके कैसे लाओगे, फिर normal का talk लिखना पढ़ेगा, friction का talk लिखना पढ़ेगा, हाँ लिया होंगा, यही answer आएगा, क्योंकि translational condition में friction की value, पीछे उतनी होगी, क्योंकि जितना आगे F होगा, क्योंकि जितना आगे F है, उतना ही, पीछे friction है, तभी तो यह translate नहीं कर रहा, तो हम friction का torque लिखेंगे, friction into A distance हो जाएगा, तुम्हारा पीछे friction यह हो जाएगा, A by 2, F का torque center of mass के बाँट होगा, F into A by 2, तो friction into A by 2, प्लस F into A by 2, और friction अगे बराबर है, तो यह हो जाएगा, F A, is equal to, normal की value mg के बराबर होगी, और center of mass से normal का torque हो जाएगा, normal into B by 2, normal into B by 2, normal mg के बराबर होगा, तो इसको mg कह सकते हैं, तो A बराबर आ गया, mg B by 2A, है ना, rough में solve किया मैंने, तो center of mass के बाँट मैं torque 0 करूंगा, तो भी F की value toppling कराने के लिए, इतनी आएगी, तो हमें किस point के about, किस point के about, किस point के about, किस point के about, torque लिखने से असानी सा सवाल हो जाएगा, तो देखो, जैसे मैं इदर force लगाऊँगा, तो यह पीछे वाला ही सा उट जाएगा, यह यहाँ पे normal हाजाएगा, तो contact point जो O है, यही से friction पास कर रहा, तो friction का torque okay about 0, नॉर्मल का torque okay about 0, तो simple सी वात है, दो force बचे, F और Mg, Mg हमें पता है, Mg का torque इससे लिख लो, तो force नीचे, vertically downward, तो horizontal distance by2, यह force horizontal तो इसका vertical distance एक line में answer, रा, feel आयकदम, feel आयकदम, feel आयकदम, feel आयकदम, अब धेको यह सवाल, अब यह सवाल प्रना अच्छे से, सवाल प्रना अच्छे से, a cubical block of side lentil, cube है जिसका side lentil है, wrist on horizontal surface, बित कॉफिजेंट फिक्षिन मिउ और जोंटल फोर्स एप्लाइड उन दब्लोक एज सोन इन फिगर दप्लाइड अब सुन क्या करेगा जैसे ही तुम्हें आपे फोर्स लगाओ गेना तो टपलिंग के कंडिशन में कुछ ऐसा डाइग्राम बनेगा lijparis इस क learners boa बनाता हूं किसलर से बनाता हूं रेड़कलर से बनाता हूं डाइग्राम बनेगा थोरुदपलिंग के कंडिशन में ऐसा डाइग्राम बनेगा थोड़ा सा ब्लोग क्या होगा उथ जाएगा और अगर थोड़ा सा ब्लोग उठ गया पीछ देखो नीचे काला कर गए तो थोड़ा सा ब्लॉक उठ गया तो नॉर्मल रियक्षन कहां चला जाएगा सर नॉर्मल रियक्षन आपका आ जाएगा यहां पर अगर बेटा नॉर्मल रियक्षन यहां गया तो इधर नॉर्मल हां सर इधर फ्रिक्षन हां सर देखना कितन असान होगा इधर mg हां सर और यहां पे तुम्हारा अप्लाइड फोर्स लग रहा है यहां पे ऊपर में अप्लाइड फोर्स लग रहा है अब दो चीजे हैं एक सेंटर ओफ मास और एक क्या रहा है यही से फ्रिक्सन पास कर रहा है तो फ्रिक्सन गाटो से जीड नार्मल पास कर रहा है इसका टॉर्च इस का यहुंटल-डारेक्शन में लग रहा है F is equal to M G by 2 answer इससे आसान सवाल टॉपलिंगा हो सकता है क्या ऐसे सवाल नीट में B answer हाँ B answer सही है अरे गर्दा उरा दिया यार तुमने भाई साब जोरदार मतलब जोरदार मतलब जोरदार मतलब बहुत जोरदार मतलब अग्दम गर्दा खतम अब यह सवाल है क्यूबिकल ब्लॉक ऑफ मास है अपसाइड ए प्लेस और रफ और जोंटल साब प्लेन एसोन इन फिगार फोर्स एफ इस एक्टिंग ऑन दा ब्लॉक अठाइट 3A by 4 यहां से 3A by 4 पे लग रहा है प्रॉम दा बॉट्टम दा बॉट्टम मिनिममम वैल्यों फ्रिक्शन पूचा है कि फ्रिक्शन की वैल्यू कितना होना चाहिए घवरानी की बात नहीं है सुन ध्यान से जब टॉपलिंग की कंडिशन आएगी तो क्या ऐसा डाइग्राम बनेगा इतना तुम्हें समझ आया क्या आसा टॉपलिंग के कंडिशन में यह थोड़ा सा टेड़ा हो जाता है बस खतम कहानी तो नॉर्मल यहां कि फ्रिक्शन पीछे अज़ार फ्रिक्शन पीछे फ्रिक्शन किदर पीछे अब यहां से सेंटर ओफ मास्स यहां पर लाएग एमजी तो एक की वैल्यू कितनी होनी चाहिए कि टपल करे पहले वह निकाल लो अक इब टोफ जीरो करें यहां से फ्रिक्शन का टॉर्क और नॉर्मल का टॉप लेने की ज़ौट नहीं है Mg into L by 2 Mg into A by 2 बराबर इस force का torque क्या होगा तो यहां से force कितने height पर लग रहा है 3 A by 4 3 A by 4 into F तो sir यहां से A से काटो ना काटो 2 से यह कटेगा तो 2 बचेगा तो F की value आनी चाहिए 2 Mg by 3 कितना applied force होना चाहिए यह बोल रहा है coefficient of friction such that block tuple without sliding block slide नहीं करना चाहिए अगर block slide नहीं कर रहा block is not sliding तो net force एक सेक्सिस में 0 होना चाहिए हाँ एक सेक्सिस में आगे force कितना लग रहा F और पीछे क्या लग रहा friction friction की value को क्या लिखते है maximum maximum mu n और F की value हमने यहां से निकाल ली है 2 mg by 3 तो यहां रखो 2 mg by 3 बराबर normal की value उपर normal नीचे mg पर लिख सकते हो mu mg is equal to 2 mg by 3 mg से mg कट गया mu is equal to 2 by 3 fourth is your correct answer अरे यार गजब मतलब बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया कुम सीख गए देखो इस ब्लॉग पे टोडल कितने फोर्स लग रहा है सर इस ब्लॉग पे अगर हम फोर्स देखे तो चार लग रहा है एक mg दूसरा नॉर्मल तीसरा फ्रिक्षन और चौथा अप्लाइड देखो बेटा कहीं सर्फेस पे कोई चीज रखा है तो mg और नॉर्मल तो लगेगा mg नीचे और ये सर्फेस इसको नीचे जाने से रोक रहा तो नॉर्मल उपर लगा रहा है दो ये और दो ये f और फ्रिक्षन अगर ये बोडी स्लाइड नहीं कर रहा तो उपर वाला फोर्स नीचे वाला फोर्स और आगे f और पीछे फ्रिक्षन ये तो होगा और हमने इस f की value टपल कराने के लिए o.k.bout लिए है o.k.bout लिए है तो o.k.bout टपल करने के condition में f की value आई और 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 क्या तुमने टॉप लिंग सीखा एक बुले टॉप लिंग का पॉजिट क्या होता है टॉप लिंग का पॉजिट होता है बेटा काइनामेटिक्स अलग सर ओपी आप एक आई डी भी हो सकता है सोने दो अलग सर को नहीं नहीं साधी होने वाली है और तुम उम्मीद कर रहे हो क तुम्हें टॉपलिंग समझाए कि नहीं बता हूँ मैंने तुम्हें टॉपलिंग में दो चीजे बताई कि जब भी कोई अब्जेक्ट टॉपल करने कंडिशन में आता है तो लिम्टिंग केस में पीछे वाला उठ जाएगा इसका पीछवारा उठ जाएगा और यहां पे सार सार्प पे कॉंटेक्ट बनेगा क्या बनेगा सार्प कॉंटक्ट बनेगा कि अब सर्प कॉंटेक्ट के कंडिशन में या तो तुम सेंटर ऑफ मास के वाउट ट्रॉक लिए जिरू करो या के बाउटलेक्ट लेक। क्योंकि center of mass के बाउट mg का talk 0 हो पाएगा तीनों का लिखना पड़ेगा ओके बाउट नॉर्मल पास कर रहा हो से तो नॉर्मल का टॉर्क ओके बाउट जीरो फ्रिक्सन का टॉर्क ओके बाउट जीरो दो ही बचा क्या इम्स 2015 यह सवाल पूछा बढ़िया है अलग सरी हैं कि अलग सर अगर चैट में हैं और तुम एम्स 2015 का सवाल करके उनको दे दोगे तो अलग सर से अलग सर को इससे जदा खुशी किसी बात से नहीं होगा अब हम देखते हैं कि तुम कर पाते हो की नहीं कर पर हो, what will be the value of maximum acceleration of the truck in the forward direction so that block kept on the back does not tuple, मतलब इस ट्रॉली पे जो block रख है वो tuple ना करे, कितने कितने maximum acceleration से इसको मैं limiting ले जा सकता हूँ, maximum limiting कितना acceleration होना चाहिए, क्योंकि धीरे धीरे ले जाओंगा तो tuple करेगा नी, समझ में आया कि नहीं है, दीरे दीरे ले जाओंगा तो tuple करेगा नी, तो maximum कितने acceleration तक मैं इसको accelerate कराऊं, ताकि tuple करने की critical condition है, what will be the value of maximum acceleration, maximum acceleration यहाँ पर A मान लो, यह maximum acceleration A है, maximum acceleration A है, what will be the value of maximum acceleration of the truck in the forward direction so that block kept on the back does not tuple, और बहुत मारूंगा अगर solve नहीं हुआ, बहुत मारूंगा अगर solve नहीं हुआ तो, सबका जवाब A आ रहा, उसका जवाब C आ रहा, देखते हैं, बेटे देखो जब यह tuple कर रहा होगा, तो इसको tuple करा कौन रही है, बता सबसे पहले तो, इसको tupling के condition में कौन लाएगा, जब यह आगे slide करेगा ना, तो इसी पर अगर राम लाल को बिठा दोगे, तो यह pseudo force पीछे लगाएगा, कहां, center of mass पे pseudo force पीछे लगाएगा M A, और M G center of mass पे नीचे लगेगा, tupling के condition में surface कैसा होगा, बताओ, tupling के condition में sir, यह वाला portion उपर उठ जाएगा, पीछे की तरह force लग रहा, तो यह condition कुछ ऐसा हैगा, यह मानते हूँ, हाँ, तो normal कहां जाएगा, normal, normal कहां जाएगा, sir normal हीछा से pass कर रहा होगा, और friction पीछे पास कर रहा होगा, friction होगा, तभी तो यह slide नहीं कर रहा, नहीं, और यह सीविडव फोर्स की वैसे स्लाइड कर जाता है इस पॉइंट के माड़ जीड़ करो सेंटर आप मास की कोंटक्ट इस कॉंटाइक मैं ओके वाओ जीड़ करो नॉर्मल का टॉर्क ऑक ऑगट जीरो फ्रिक्षन का टॉर्क ऑक ऑगए बागट जीरो में पीछे लग रहा इससे खुरिजुंटल डारेक्शन फॉर्स है तो वर्टिकल हाइट हो जाएगा एच बाइटू बराबर एमजी का टॉर्क बोलो एमजी इन्टू यह पूरा ए तो इसका आधा होगा एवाइटू चिक है अच्छा नहीं इसको अलफा ही रखो बेटा यह अलफाई रखो अश्चल में यह लिए यह दिया हुँ है ऐसे लेसं से कंफ्यूज मत होना पीछे यहां से ध्यान से देखना तो एम से एम केंसल अल्फाइश एकौल टु से टू कैंसल, अल्फाइश एकौल 2 होगा, जी एबटाएचच, जी एबटाएच, जी एबटाएच, चिटिंग तो नहीं किया था तुमने, एंसर तो आ रहा, लेकिन मुझे हो रहा गाउट, मुझे हो रहा गाउट, कि नहीं नहीं कुछ गरबर किया है तुमने कि कुछ तो गरबर किया है तुने मुझे हो रहा है भैंक का डाउट तुम टॉपलिंग सीख जाओगे वह एंस का सवाज गर लोगे एसलेरेशन वाले केस में बगवास बाते हैं इंसर टाप लिया है तुने है नहीं इंसर टाप लिया है प्येजजी की डिग्री कल सुबह घर भी जवा दिजेगा चलो तो फाइनली हमने अपना गोल पुरा कर लिया गोल पुरा कर लिया सबसे पहला था मुमेंट ऑफ इनर्सिया में तो आपकी जोड़दार पीज़ी हो गई और मैंने कम से कम साथ सवाल आपको कराया हूंगे 50 प्लस बोला था फिल और टॉर्व थॉर्व टॉर्फ टॉर्क समझाया और टॉर्क पे डॉर्टेशनल कनेक्टेड रॉटेशन बोड़ी मोशन परथी पर आए ने रफ्तार सीखी लिया रोलिंग मुशन में तो पूरे में बीटा का गए मैं चाहे रोलिंग मुशन और इंकलाइंड हो यह रोलिंग मुशन और हो यह इस पर आपकी PSD हो गई चाली से ज्यादा सवाल किया है एंड गेम अफ एंगुलर मुमेंटम आपको सच्छे समझा दिया टॉप लिंग का केस भी समझा दिया तो कंप्लीट हमने कर लिया देखो सुनो सबसे पहले ना सबसे पहले ना मेरी बास सुनो ध्यान से तुम्हारे अंदर ना एक ऐसा जुनूर होना चाहिए किसी काम को सुरू करने से पहले इसाब जब मैं इस काम को कर रहा हूंगा ना तो मेरे दिमाग में इस काम के अलाबा दुनिया का कोई भी डिस्ट्रेक्शन नहीं आएगा और यह तभी हो पाएगा जब तुम अपने प्रेटी को लेके कि मुझे यही करना है तो करना है मतलब जीवन में इसके अलाबा मुझे कुछ नहीं सोचना जब तक यह काम ना हो जाए जरूरी नहीं है कि मैं बढ़ाओ इतनी देर दो पार्ट में पढ़ा दू या मैं आदे कोशन कार्ट भी देता तो क्या ही फर्क परता है आदे घंटे कि हमें अगर मैं 30 सवाल कराओं तो हो जाएगा लेकिन हमारा यह था कि हम करेंगे तो बढ़िया से करेंगे और जब हम यह काम कर रहोंगे तो हमारे मन में कोई और डिस्ट्रक्शन नहीं आएगा और आप स्टार्टिंग से यह लेक्च्छर पूरा देखे रोटेशन जो प बता दे तो हम एच्वाइटू कैसे आए तो आए तो देख मैंने बोला था ना चिटिंग किया है इसने बता दे तो हम एच्वाइटू देख वाई देख यहां है तेरा सेंटर हो और यह पूरा एच है तो सेंटर ओफ मास भी तो स्यूड़ो फोर्स एम अलफा पीछे लग आया है तो बहुत अच्छे से आपने रोटेशनल मोशन का चेप्टर खतम किया जो सच में एक बहुत ही भैंकर और बहुत बड़ा सेक्षन है प्रैक्टिस करिए सारे अबस जो भी फिजिक्स केमेस्ट्री बोट नीजो लोजी जो भी है इसी जुनून और इक्षा सक्ति के साथ परहाई करते रहे हैं अच्छा करिए ठीक है धन्यवाद बहुत बहुत फिर मिलते हम अभी और चलिए धन्यवाद एकदम यह अध्भुत आविश्वस्नी है बहुत बढ़िया आपका डेडिकेशन आपका जो जुनून है जोस है बिलकुल अध्भुत और